नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unacademy में। A very good evening to all of you. मेरा नाम है Sandeep Jyani. कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों आज के इस session के अंदर हम बात करने वाले हैं design of concrete structures या फिर आरसीसी जो है reinforced cement concrete, इस सब्जेक्ट के बारे में। इस सब्जेक्ट के बारे में दोस्तों बेसिक से लेके कहां तक एग्जाम्स में हमसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारी बातें जो हैं हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से अपने दोस्तों के साथ इस session को शेयर कर दीजिए जिससे कि सभी जो हैं इसे लाइव अटेंड कर पाएं और साथ ही साथ में आप यहां पर जान पाएंगे कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या-क्या पढ़ना चाहिए आरसीसी के अंदर। क्योंकि आरसीसी देखिए दोस्तों एक ऐसा सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट के अंदर अगर आप पढ़ना शुरू करेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम भी लेगा ये, बहुत सारे न्यूमेरिक पोर्शन होगा, बहुत सारा डिजाइन वाला, बहुत सारा एनालिसिस वाला पोर्शन होगा और बहुत सारा कोडल प्रोविजन भी है यहां पर। तो सारी चीजें जो है मिक्स्ड हैं इस सब्जेक्ट के अंदर, तो इसी कारण से ये सब्जेक्ट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड माना जाता है अगर हम इसे पढ़ते हैं तब। तो क्या-क्या चीजें हैं जिन्हें हम फोकस करके पहले तो हमें एक रेडियस जो है वो डिसाइड करनी होगी, कितनी रेडियस के अंदर हमें पढ़ना होता है, क्या-क्या चीजें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जाती हैं। कोड हमारे पास बहुत बड़ा है तो कोड के अंदर पूरी एक एक चीज तो हम याद कर नहीं सकते हैं, एक एक चीज एग्जाम में पूछी भी नहीं जाएगी। तो क्या-क्या चीजें जो है कोड के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में डायरेक्टली पूछी जाती हैं, क्वेश्चंस में यूज की जाती हैं, उनके बारे में भी दोस्तों हम यहां पर बात करेंगे। पीडीएफ वाले जितने भी मित्र हैं पीडीएफ आपको मिल जाएगी session खत्म होने के बाद। अब session खत्म होने के बाद इससे पहले वाले session की भी पीडीएफ ऑलरेडी आपको मिल गई होगी अब तक। कोडल प्रोविजन पर ज्यादा फोकस करना, जितने भी जो भी चीज इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए सभी चीजों पर बराबर ध्यान देंगे। अगर आपने इस session को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इस session, session को आप लाइक भी कर सकते हैं। मेरा नाम है Sandeep Jyani और दोस्तों हमारा ओवरऑल स्केड्यूल जो अब तक चल रहा है उसके अंदर हम सर्वेइंग पढ़ चुके हैं, बिल्डिंग मटेरियल्स पढ़ चुके हैं, कंक्रीट टेक्नोलॉजी पढ़ चुके हैं, साथ ही साथ में इनसे रिलेटेड जो भी इनके टेस्ट हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, वो भी हम कर चुके हैं। आज बात कर रहे हैं दोस्तों फर्स्ट ऑफ मार्च है और आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। I hope अभी आवाज फिक्स हो गई होगी। चलिए now it should be fine.
चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। और स्केड्यूल के बारे में हम बात कर रहे थे, फर्स्ट ऑफ मार्च आज आरसीसी हम पढ़ने वाले हैं। कल इसी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो हम करेंगे। क्वेश्चंस कौन से करेंगे? कल, कल जो हमारा सेशन होगा, एक सेशन डेडिकेटेडली होगा न्यूमेरिकल्स का, कि जो भी आज हम पढ़ेंगे उनसे रिलेटेड और क्वेश्चन और एडिशनल न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस जो है वो करेंगे। और एक सेशन जो हमारा होगा उसके अंदर जो आज पढ़ लिया हमने कोडल प्रोविजन, जो आज समझेंगे पढ़ेंगे, उन्हीं से रिलेटेड फिर से वहां पर हम रिवाइज करेंगे और क्वेश्चंस के थ्रू। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। First March, second March, eight P M और six P M special class का हमारा टाइम रहता है। So six P M onwards we will continue on Unacademy app RCC का टेस्ट। अगर आप Unacademy पर तैयारी करना चाहते हैं तो दोस्तों Unacademy सब्सक्रिप्शन के ऊपर अभी जो है, अगर आप एक साल या इससे ज़्यादा ड्यूरेशन का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इसके ऊपर एडिशनल सिक्स मंथ्स जो हैं आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ में Sandeep डबल वन अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा और साथ ही साथ में सिक्स मंथ्स आपको, यानी कि एक साल का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो वन प्लस सिक्स मंथ्स इतना आपको ड्यूरेशन जो है वो मिलेगा। इसके अलावा और भी बहुत सारी जो बेनिफिट्स हैं, जितने भी Unacademy प्लेटफॉर्म के बेनिफिट्स हैं वो भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। अगर आपको सब्सक्रिप्शन रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप फाइव टाइम्स एटी फाइव पे डायल करके और उसके बाद वहाँ पर संदीप यानी कि मेरा नाम रेफरेंस देके आप बता सकते हैं। जो भी आपकी क्वेरी हो वो आपको वहाँ पर आंसर की जाएगी। Unacademy के ऊपर full length test BPSC A की अगर मैं बात करूँ तो इसके लिए फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो है वो अवेलेबल है। अगर आप अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो सिक्स्थ ऑफ मार्च को ये होगा इलेवन ए एम ऑनवर्ड्स। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा, टेलीग्राम पर भी मैं इसको शेयर कर दूंगा। उस टेस्ट में एनरोल करने के लिए आप कोड यूज कर सकते हैं Sandeep double one. Similarly UPPSC AE के लिए फिर से सिक्स्थ ऑफ मार्च को ये टेस्ट होगा, उसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हैं। चलिए, तो जितने भी दोस्त हैं यहाँ पर जिन्हें आरसीसी समझ में नहीं आता है वो यहाँ पर ध्यान से आज जो है ये सेशन ध्यान से देख लीजिएगा। Unacademy के ऊपर आपको कुछ भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट अगर दिखता है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाके आप उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। आरसीसी के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो आरसीसी जो है पर्सनली अगर मैं मेरा भी बताऊं तो मैंने भी जब भी पढ़ा था तो आरसीसी मुझे शुरू में अच्छा लगा। क्यों अच्छा लगा? क्योंकि शुरू में डब्ल्यू एस एम चल रहा है या उसके अंदर चीज़ें जो है बेसिक बेसिक में बेसिक सी कैलकुलेशंस चल रही थी। लेकिन जैसे जैसे सब्जेक्ट आगे प्रोसीड हुआ तो वो थोड़ा सा मुश्किल होने लग गया कि पता नहीं लग पा रहा था कितना याद करना है, क्या करना है, क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम जो है आती थी आरसीसी के अंदर। तो आरसीसी के अंदर अभी हम यहाँ पर टॉपिक देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे, टॉपिक देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे, तो रिलेट कर सकते हैं हम कि ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से आरसीसी हमें कितना पढ़ना है। अगर हम सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो उसके लिए तो फिर पूरे प्रॉपर हमें अलग से कम से कम छह सात आठ घंटे जो है आरसीसी के लिए चाहिए होंगे। अगर आरसीसी की मैराथन करें on the basis of mains, mains के सेशन के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो उसके लिए एडिशनल टाइम हमें चाहिए होगा। लेकिन ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स में आरसीसी जो है वो कैसे पूछी जाती है, कन्वेंशनल में जब हमें देखना होगा तो चीजें यही रहेंगी, कॉन्सेप्ट यही रहेंगे, लेकिन वहां पर स्टेप बाय स्टेप जो हम बहुत सारी चीजें दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में जो चीज़ हम यूज़ करते हैं वो एक मेंस के क्वेश्चन के अंदर ही यूज़ आपको सारी करनी होंगी। तो वहां पर सारी चीज़ें जो है लिंक्ड होंगी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक एक चीज़ उठा के आपसे पूछ लेता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों आरसीसी के सब्जेक्ट की। आरसीसी अगर मैं सिर्फ ssc JE की अगर मैं बात करूं तो इसका एवरेज ही रहा है लगभग आठ से दस मार्क्स के आसपास जो है ये पूछा गया। टेन मार्क्स टू थाउजेंड ट्वेल्व से भी अगर आप उठा लीजिए तो ten, twelve, eight, eleven, eleven, ten, nine, nine and so on. Last year भी लगभग ये आठ नौ मार्क्स के आसपास पूछा गया था। और अब तो ट्रेंड यही है कि आप एग्जाम्स की अगर बात करें तो लगभग सभी सब्जेक्ट्स को इंपॉर्टेंट वेटेज, इक्वल वेटेज जो है वो दिया जाता है, ऑलमोस्ट डिपेंडिंग अपॉन सब्जेक्ट कितना बड़ा है उसी के हिसाब से। तो ऐसा कुछ नहीं है कि किसी एक सब्जेक्ट से कोई क्वेश्चन आए ही नहीं, एक से बहुत ज़्यादा आ गए, तो लगभग सारा जो है बैलेंस करके ही आपको दिया जाता है। आरसीसी की बात करें तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि आरसीसी क्या होता है। आरसीसी के अंदर हम बात करते हैं कंक्रीट है, स्टील है, दोनों का कॉम्बिनेशन है। कंक्रीट क्या होता है कल के मैराथन सेशन के अंदर हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। आरसीसी की अगर हम बात करें तो सबसे पहले डेवलप किसने किया था, तो आरसीसी जो है वो डेवलप किया था फ्रैंकोइस कोगनेट ने। तो इनको ऑब्जेक्टिव में अगर आपसे कहीं भी किसी स्टेट के एग्जाम में आपसे ऐसा पूछ सकता है, ssc JE में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, फ्यूचर में भी पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है। अगर आरसीसी के एडवांटेज की बात करें तो आरसीसी का एडवांटेज क्या है, एक मोनोलिथिकल कैरेक्टर होता है, पूरा का पूरा आरसीसी जो है वो एक सिंगल कंपोनेंट की तरह बिहेव करता है, पूरा का पूरा मेंबर जो है। अगर आपने मान लीजिए आपने यहाँ से एक कॉलम कास्ट कर लिया, फिर उसके बाद उसके ऊपर बीम्स कास्ट कर रखी हैं, बीम्स के बाद आपने इसके ऊपर स्लैब कास्ट कर रखी है, और भी जो स्ट्रक्चर्स आपने बना रखे हैं, तो पूरा का पूरा मोनोलिथिकल एक सिंगल स्ट्रक्चर की तरह ये बिहेव करता है। फायर रेजिस्टिंग कैपेबिलिटी इसकी अच्छी होती है, ड्यूरेबिलिटी इसकी अच्छी होती है, और अगर हम बाकी सारे मटेरियल जिनको यूज करके अगर कोई बिल्डिंग बनाएं उनके कंपैरिजन में अगर देखें तो आरसीसी जो है वो इकोनॉमिक पड़ता है और स्ट्रांग होता है, ड्यूरेबल होता है, लंबे समय तक चलता है, सालों साल चलता है, और मेंटेनेंस भी मिनिमम होती है इसकी। तो इसीलिए आरसीसी जो है वो इसका एडवांटेज है। आरसीसी की अगर हम बात करें तो कितने पार्ट्स में क्लासीफाई किया जा सकता है, इस तरीके से क्वेश्चन जो है वो पूछा हुआ है। तो आरसीसी की अगर हम बात करें तो आप इसको किस तरीके से बता रहे हैं इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आरसीसी को आप, अगर आप ये कहते हैं कि कास्ट इन सीटू है या फिर प्री कास्ट है, तो इसके हिसाब से दो टाइप्स हो जाते हैं। तो अच्छे से क्लासीफाई कैसे करना है उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन जो है आपसे वो पूछना चाहिए। वॉइस फिर से प्रॉब्लम कर रहा है क्या?
चलिए I hope now it should be clear. बीच बीच में प्रॉब्लम क्रिएट करता है, बीच बीच में आप बता दीजिएगा। चलिए I hope now it should be clear. बीच बीच में प्रॉब्लम क्रिएट करता है, बीच बीच में आप बता दीजिएगा। आई होप अभी आवाज जो है अभी ठीक होगी। चलिए मैं आगे कंटिन्यू करता हूं, फिर भी अगर कोई इशू आता है आवाज के अंदर तो आप बता दीजिएगा, ठीक है। आप please let me know. Buzzing like sound. चलिए थोड़ी देर कंटिन्यू करते हैं, फिर चेक करेंगे। अगर कंसिस्टेंट इशू आएगा तो फिर कोई ऑल्टरनेट और इशू देखते हैं क्या कैसे फिक्स कर सकते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which of the structural load are not commonly applied to a building. अगर किसी बिल्डिंग की बात करें तो उस बिल्डिंग के ऊपर जो है कौन कौन से लोड जो है वो लगते हैं। डेड लोड लगता है, लाइव लोड लगता है, रेन लोड हो सकता है, रेन लोड नहीं, dead load, live load, snow load हो सकता है, अभी ठीक है। चलिए तो दोस्तों इनमें से अगर हम बात करें तो हम बात करते हैं जो लोड्स हम किसी बिल्डिंग के ऊपर कंसीडर करते हैं। डेड लोड हो सकता है हमारे पास, लाइव लोड हो सकता है, अर्थक्वेक लोड या फिर विंड लोड जो होता है, इन दोनों में से एक कंसीडर किया जाता है। तो ये सारे लोड होते हैं। इसमें से रेन लोड जो है वो हम कंसीडर नॉट कॉमनली अप्लाइड, हम जनरली अगर हम बात करें तो रेन लोड जो है उसको कंसीडरेशन में हम नहीं कंसीडर करते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों एग्जाम में पूछे जाने वाले सवालों की कि एग्जाम में क्या-क्या सवाल पूछता है कोड से रिलेटेड, सिर्फ आरसीसी सब्जेक्ट की बात नहीं करें, वैसे ही अगर जनरली बात करें तो आपसे सवाल जो है आरसीसी के अंदर जो कोड यूज होता है वो होता है I S four five six. I S four five six जो है आरसीसी के लिए हम यूज करते हैं। I S eight double zero two thousand seven steel के लिए यूज करते हैं हम। और इसके अंदर अगर हम बात करें 2007 वाला लिमिट स्टेट मेथड और पुराना जो कोड है वो वर्किंग स्ट्रेस मेथड के बारे में हमें बताता है। 1343 अगर हम बात करें तो प्री स्ट्रेस कंक्रीट, 10262 की अगर हम बात करें तो ये डिजाइन मिक्स के बारे में हमें बताता है, डिटेल्स बताता है। एग्रीगेट्स के बारे में अगर हमें जानकारी चाहिए होती है कि कौन से zone one, zone two, zone three, zone four aggregates, कल हमने बात भी की थी इसके कंक्रीट वाले सब्जेक्ट के अंदर, तो अगर उसकी हम बात करें तो 383 जो है वो हमें इसके बारे में बताता है, 383 बताता है। I S eight seven five की अगर हम बात करें तो डिजाइन लोड्स के बारे में बताता है बिल्डिंग्स और स्ट्रक्चर्स के लिए। सारे के सारे अपने आप में एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, अब तक पूछे भी जा चुके हैं, रिसेंट ईयर्स में भी पूछे जा चुके हैं, यूपीपीसीएल के अंदर भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है आपसे पूछा गया था। तो ये कोड्स जो है आपको याद होने चाहिए। अगर आपको ये कोड जो है डाउनलोड करने हो, अगर आपको अपने पर्सनल यूज के लिए, कमर्शियल या फिर प्रोफेशनल यूज के लिए नहीं, अगर आपको अपने पर्सनल यूज के लिए अगर इसे यूज करना है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप बीएसबी एज या फिर ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स जो है, आप एज ऐसे करके सर्च करेंगे तो वहां पे वेबसाइट आ जाएगी। वेबसाइट पे जाके आपको अपना बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं फॉर फ्री, मेंशनिंग कि आप स्टूडेंट पर्पज से या सिर्फ जस्ट इसे पर्सनल लर्निंग के पर्पज से आप डाउनलोड कर रहे हैं, तो वहां से उसकी पीडीएफ जो है along with the watermark of your registration, आपकी डिटेल्स के साथ जो है वो पीडीएफ आप डाउनलोड कर पाएंगे। और उसे उसके बाद कोई टेलीग्राम ग्रुप या ऐसे शेयर मत करिएगा, वो पर्सनल यूज़ के लिए होती है, क्योंकि उसके ऊपर प्रॉपरली आपकी डिटेल्स लिखी होंगी। अगर वो कहीं पर भी सर्कुलेट हुई और कहीं पर अगर नज़र में आती है तो ऑब्वियसली आपके ऊपर बात आएगी कि ये आपने क्यों सर्कुलेट की। cement कंक्रीट की अगर हम बात करें तो cement कंक्रीट जो है इसके अंदर क्या होते हैं, कोर्स एग्रीगेट cement होता है, फाइन एग्रीगेट होता है, वाटर होता है, एडमिक्सचर्स होते हैं और एयर होती है हमारे पास। ये हम ऑलरेडी कल पढ़ चुके हैं। इसके बाद अगर हम बात करें दोस्तों कोड की, कोड से रिलेटेड क्या-क्या बातें हैं, कल भी हमने कंक्रीट वाले जो सब्जेक्ट था उसके अंदर भी हमने बात की थी कि cement से रिलेटेड जो कोड है वो I S two six nine, I S two six nine के अंदर ही जो भी ऑर्डिनरी पोर्टलैंड cement से रिलेटेड जानकारी है वो सारी मिल जाएंगी। जो कोड आप डाउनलोड करेंगे उसके अंदर ये भी मेंशनड होगा 43 का, 53 का, लेकिन अमेंडमेंट के अंदर बाद में ये कह दिया गया कि इन दोनों पॉइंट्स को हटा दीजिए और आपको सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट पॉइंट जो है इसको कंसीडर करना है। तो cement के लिए आपको कौन से कोड में रेफर करना है, I S two sixty nine के अंदर आपको रेफर करना है। फिर उसके बाद बात करते हैं मेटाकेओलिन क्या होता है, ये भी हम कल बात कर चुके थे, पोजोलानिक मटेरियल होता है।
वाटर की हमने बात की थी कल, कंक्रीट वाले के अंदर ही बात की थी। सेम जो है आरसीसी के अंदर पूछ सकता है कि अगर कंक्रीट के अंदर हमें ऑर्गेनिक कंटेंट बताना है, वाटर के अंदर ज्यादा से ज्यादा कितना हो सकता है, तो 200 मिलीग्राम पर लीटर। अगर हम बात करें इनऑर्गेनिक की तो वो हो सकता है 3000 मिलीग्राम पर लीटर, 3000 मिलीग्राम पर लीटर। उसके बाद अगर सल्फेट्स की बात करें तो सल्फेट्स भी हमारे पास कितना, दो हजार, सॉरी, सल्फेट 400। और क्लोराइड की अगर हम बात करें तो क्लोराइड अगर आप आरसीसी यूज कर रहे हैं तो आरसीसी के अंदर 500, और अगर सिंपल प्लेन कंक्रीट अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसके लिए 2000। सल्फेट की बात करें तो 400, सल्फेट की अगर हम बात करें तो 400 मिलीग्राम पर लीटर इसकी लिमिट है। डायरेक्टली एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है। सस्पेंडेड मैटर की बात करेंगे तो suspended matter 2000, suspended matter 2000 milligram per litre. Clear, ये आपको याद रखना है। वाटर से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछता है कि पीएच ऑफ वाटर जो है, वाटर की पीएच 6 से कम नहीं होनी चाहिए, जनरली 6 टू 8 के बीच में रहनी चाहिए, लेकिन कोड जो आपको बताता है, कोड आपको बचा, बताता है कि 6 से कम नहीं होनी चाहिए। एक ऐसा भी क्वेश्चन पूछा हुआ था कि आरसीसी के अंदर या फिर कंक्रीट के अंदर जो पानी आप यूज करते हैं उसकी स्पेसिफिकेशंस कौन से कोड में मिलती है, तो I S 456 के अंदर मिलती है ऑब्वियसली। साइज ऑफ एग्रीगेट की अगर हम बात करें तो साइज ऑफ एग्रीगेट की हम बात कहते हैं तो एग्रीगेट्स को देखो हम कैसे पढ़ेंगे, अभी मैं आपको बता देता हूं। हम पढ़ेंगे पहले टॉपिक वाइज टॉपिक, ठीक है। पहले बेसिक्स पढ़ा, कंक्रीट पढ़ा, फिर स्टील के बारे में पढ़ा, फिर उसके बाद दोनों को मिला के आरसीसी पढ़ना शुरू कर देंगे। और आरसीसी पढ़ने के बाद आरसीसी के अंदर पहले बीम की बात करेंगे, फिर उसके बाद बीम के अंदर बेंडिंग मोमेंट हो गया, शियर हो गया, इनको पढ़ेंगे। फिर उसके बाद शियर के साथ टॉर्जन आ जाएगा, उसको भी पढ़ेंगे। कंक्रीट और स्टील की बॉन्डिंग कैसी है इसको पढ़ेंगे। फिर उसके बाद बॉन्ड जब हमने पढ़ लिया होगा, एंकरेज लेंथ, इनके बारे में बात करेंगे। Then we will talk about कि कॉलम क्या है, बीम्स, कॉलम जो है, स्लैब है और फुटिंग है, ये सारे टॉपिक्स हम कवर करेंगे। उसके बाद जब ये सब टॉपिक्स हो जाएंगे तब उनसे रिलेटेड कोड के इंपॉर्टेंट प्रोविजन और स्पेशली रीइंफोर्समेंट से रिलेटेड, रीइंफोर्समेंट की डिटेल से रिलेटेड जो भी प्रोविजंस हैं उनको हम पढ़ेंगे इसी मैराथन सेशन के अंदर। अब बात करते हैं एग्रीगेट की। तो एग्रीगेट कल भी हमने ये डिस्कस किया था कंक्रीट वाले जो मैराथन था उसके अंदर भी कि एग्रीगेट का जो मैक्सिमम साइज है वो थिकनेस ऑफ मेंबर बाय 4, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। एग्रीगेट का साइज जनरली जो आरसीसी में यूज करते हैं 20 mm का यूज करते हैं। अगर आपने एग्रीगेट रखा है तो रीइंफोर्समेंट के बीच में एग्रीगेट रखने के बाद 5 mm का स्पेस कम से कम बच जाए, 5 mm का स्पेस कम से कम हो। अगर मेंबर का साइज बहुत बड़ा है, रीइंफोर्समेंट दूर दूर है, तो 40 mm तक का एग्रीगेट आप यूज कर सकते हैं। और अगर मेंबर का साइज बहुत छोटा है, रीइंफोर्समेंट्स बहुत पास पास हैं, तो 10 mm तक का भी यूज करना पड़ सकता है। इन जनरल अगर हम बात करें तो इन जनरल जो हम यूज करते हैं that is 20 mm। Objective में अगर आपसे पूछे तो 20 mm।
Next, the RCC for RCC construction maximum size of aggregate जो है वो 20 mm हम यूज करते हैं। पीएच ऑफ वाटर की अगर हम बात करें तो वो 6 से कम नहीं होनी चाहिए, it should not be less than 6। Next question आपका कह रहा है कि which code gives the details regarding water to be used in concrete. तो I S 456 ही आपको बताता है वाटर के बारे में जो भी जानकारियां होती है वो आपको कौन सा यूज करना है। Then comes as per I S 456 2000 the organic content, organic content वाला same question as it is same data के साथ पता ही नहीं कितनी बार पूछा जा चुका है, तो इसीलिए इस टेबल को आप बिल्कुल हल्के में मत लीजिएगा, आपको इसको अच्छे से याद करना है। सारी चीजें बेसिक यही पॉइंट्स हैं, यही टॉपिक्स हैं जो एग्जाम में आपसे पूछेगा। लास्ट ईयर का पेपर उठा के देखा करें जब भी आपको कोई एग्जाम देना हो, और उसमें आप देख लीजिए कि हाँ इसमें ये वाला ऑर्गेनिक वाला अगर पूछा है तो इस साल बाकी सारे पॉइंट्स जो है उनमें से कुछ ना कुछ पूछने के चांसेस पूरे बनते हैं, तो आपको याद कर ही लेना है। By the time you give your 1 year और 2 ईयर ऑफ प्रिपरेशन, आपको बहुत सारे एग्जाम्स देने हैं और बहुत सारे जो एग्जाम्स देंगे उनमें से इन्हीं में से ही पूछेगा। तो पहले बेसिक्स आपको एक चीज ये पता लग जाए ना कि ये इतना पढ़ना है और इतना पढ़ने के बाद अगर समय होगा तो कुछ और एडिशनल चीजें करेंगे, तो वो मिनिमम जो है कि कम से कम इतना तो पढ़ना ही पढ़ना है, वो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि इतना तो आपको आना ही चाहिए, जिसके अंदर आपका एग्जाम का सारा पोर्शन कवर हो जाता है। फिर आपकी मेहनत है, आपकी हिम्मत है कि कितना और एडिशनल चीजें, कितने और क्वेश्चंस एक्स्ट्रा आप कर सकते हैं, कितनी और चीजें जो है आप कवर कर सकते हैं वेरियस क्वेश्चंस के थ्रू, चाहे वो एसएससी के हो, ईएससी के हो या फिर आप सिविल सर्विसेज की बात करें। चलो नेक्स्ट, उसके बाद बात करते हैं दोस्तों रीइंफोर्समेंट की। तो रीइंफोर्समेंट से रिलेटेड जो कोड आपके पास है, अगर आप माइल्ड स्टील और मीडियम टेंसाइल स्टील की हम बात करते हैं तो I S 432 आप यूज कर सकते हैं और I S 1786 जो है वो आप यूज कर सकते हैं एच वाई एस डी या फिर हाई स्ट्रेंथ डिफॉर्म्ड बार जो होते हैं उनके लिए आप ये यूज कर सकते हैं। तो ये दो पॉइंट जो है एग्जाम में आपसे पूछ सकता है। तो mild steel used in RCC structure conforms to I S 432। Next question की अगर हम बात करें तो वो आते हैं मिक्स से रिलेटेड। नॉमिनल मिक्स क्या है, डिजाइन मिक्स क्या है, या नॉमिनल मिक्स के जो प्रोपोर्शन होते हैं वो। अब सिंपल सी भाषा में आप समझे, नॉमिनल मिक्स का मतलब है कि आपको क्या करना है, कितना cement, कितना सैंड, कितना एग्रीगेट, ये प्रोपोर्शन बताया जाएगा और आप उसको यूज कर लेंगे। नॉर्मल अगर आप जा रहे हैं कोई भी इतना ज्यादा सुपीरियर क्वालिटी का कंस्ट्रक्शन जहां पर नहीं है, तो आपने देखा होगा मैसन को, वो मैसन अपने अंडर जो भी उसका एसोसिएट होता है, जो भी उसके अंडर काम कर रहा होता है, उसको क्या बोलता है कि हाँ इतना cement ऐड कर ले, इतना जो है सैंड ऐड कर ले, इतना एग्रीगेट ऐड कर ले, तो वो प्रोपोर्शन बता देता है कि हाँ this is to this is to this. तो वो क्या बना रहा होता है, वो नॉमिनल मिक्स बना रहा होता है। लेकिन अगर आपको हाई स्ट्रेंथ वाला काम कोई करना है, कोई ब्रिज अगर आपको बनाना है, कोई बिल्डिंग बनानी है जो कि 30, 40, 50, 60 फ्लोर्स की बिल्डिंग है अगर, तो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर जो होते हैं, तो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर के लिए जरूरी हो जाता है कि वहां पर जब हमने डिजाइन किया है उस बिल्डिंग को तो हमें पता है कि कितने लोड्स आने वाले हैं, जितना लोड आने वाला है उसके अकॉर्डिंग कंक्रीट की स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए। तो उस स्ट्रेंथ को हम कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं कि हमने इतनी स्ट्रेंथ तो चाहिए ही चाहिए।
तो इसके लिए अच्छी क्वालिटी कंट्रोल के लिए हम क्या करते हैं, डिजाइन मिक्स कंक्रीट जो है या आरएमसी प्लांट्स जो होते हैं वहां पे इनको प्रॉपर सुपरविजन के अंदर, प्रॉपर स्किल के अंदर पूरा ध्यान रखते हुए क्वालिटी का इनको बनाया जाता है। तो नॉमिनल में और डिजाइन मिक्स के अंदर ये डिफरेंस है। क्या क्या और बातें हैं, क्वालिटी कंट्रोल नॉमिनल मिक्स में सेक्रीफाइस हो जाती है, जो भी फील्ड के ऊपर आप देखते हैं। आप कह नहीं सकते हैं हमेशा कि जितनी स्ट्रेंथ आपने अज्यूम की है उतनी ही स्ट्रेंथ आपको एक्चुअल में मिलेगी भी, क्योंकि बहुत सारी चीजें आ जाती हैं ना। कंक्रीट जो है उसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट यूज किए, cement, सैंड, एग्रीगेट, इनको अच्छे से स्टोर किया गया या नहीं किया गया, इनके अंदर इंप्योरिटी है या नहीं है, वाटर के अंदर इंप्योरिटी है या नहीं है, कंक्रीट की प्लेसिंग जो है वो प्रॉपर टाइम पे हुई या नहीं हुई, सही प्रोपोर्शन के अंदर इनको मिलाया गया या नहीं मिलाया गया। तो ये बहुत सारी चीजें आती है जिनके कारण hard to determine the assurance of quality and strength of the concrete corresponding to the desired strength. जितनी हमें चाहिए उतनी मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी, इसमें थोड़ा सा डाउट रहता है। नॉमिनल मिक्स के अंदर material for the concrete like cement, sand, aggregate, इन्हें प्रॉपर कंडीशन में नहीं रखा जाता है, अच्छी कंडीशन के अंदर स्टोर करके जरूरी नहीं है, ऐसा नहीं होता हमारी इंटेंशन ही वही है, लेकिन जरूरी नहीं है कि उनका पूरा ध्यान रखते हुए उनको वहां रखा गया हो। देन स्किल्ड वर्कमैनशिप जो है वो भी सेक्रीफाइस हो, जा, हो जाती है। इतना कोई स्किल्ड पर्सन नहीं होता है जो ये नॉमिनल मिक्स कंक्रीट बनाता है, वो इतना स्किल्ड नहीं होता है। फिर उसके बाद आपको कल भी मैंने बताया था 5 4 3 2 1.5 और 1, फिर उसके बाद क्या कर देना है, इनका डबल कर देना है। तो 5 4 3 2 1.5 1, इनका डबल करो 10 8 3 का डबल 6, 2 का डबल 4, 1.5 का 3 और 1 का डबल 2। यहां से शुरू करना है आपको 5, 7.5, 10, 15, 20, 25। तो यहां से आपको नॉमिनल मिक्स के प्रोपोर्शन पता लगते हैं कि आपको अगर एम फाइव, एम एम आपको बताता है मिक्स के लिए, एम स्टैंड्स फॉर मिक्स, और 5 जो है ये आपको क्या बता रहा है, ये बता रहा है करेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, यानी कि अगर आपने 150 mm के कंक्रीट के क्यूब लिए, उनके 28 डेज के ऊपर जाके अगर आप कंप्रेशन के अंदर स्ट्रेंथ चेक करेंगे तो वो कितनी आएगी, 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आएगी। तो 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, या इसे हम डिनोट करते हैं एफ सी के से, करेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ से हम इसको डिनोट करते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा ही पूछेगा, M ten grade, M twenty, M twenty five grade of concrete जो है उसके अंदर प्रोपोर्शन लगभग कितना होता है, तो प्रोपोर्शन आपको बताना है। एम टेन की अगर हम बात करें तो 5 4 3, यानी कि M five, M five, M seven point five, M ten से हमने शुरू किया था, तो 5 4 3, 10 तक आके 3 आ गया, 3 का डबल 6। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। रिइंफोर्समेंट से रिलेटेड ऑलरेडी बात कर चुके हैं। डिजाइन मिक्स कंक्रीट की बात कर रहे थे, तो डिजाइन मिक्स कंक्रीट जो है वो मिक्स होता है जिसके अंदर आइडियल स्ट्रेंथ यानी कि मैक्सिमम स्ट्रेंथ हमें मिलती है। जो भी मटेरियल इस्तेमाल किए जाते हैं, cement है, एग्रीगेट है, उन्हें प्रॉपर आइडियल कंडीशन के अंदर स्टोर करके रखा जाता है, ह्यूमिडिटी वहां पर नहीं होती है। स्किल्ड वर्कमैनशिप जो है वो यूज की जाती है, जो भी लोग उस मिक्स को बनाएंगे उन्हें पूरी नॉलेज होगी उस काम की और प्रॉपर प्रोपोर्शन के अंदर प्रॉपर बैचिंग करके ही वो यूज करेंगे उसको। डिजाइन मिक्स के अंदर कंक्रीट जो है उसे नोडल प्लेस या फिर बैचिंग प्लांट जो है वहां पर बनाएंगे और फिर उसके बाद ट्रांजिट मिक्सचर्स के थ्रू उसे साइट के ऊपर लाया जाएगा within a specified time frame.
And also using certain admixtures जिससे कि उसकी क्वालिटीज जो हैं, उसकी वर्केबिलिटी, उसकी स्ट्रेंथ जो है वो मेंटेन रहे, वो खराब ना हो। यहाँ पर during the process of transportation the ideal temperature for the ideal proportion mix is maintained through admixtures like plasticizers and superplasticizers, which do not alter the strength of the mixed proportion of concrete but delay the setting time of the concrete and improve workability. अब स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट की बात करेंगे कि कंक्रीट की स्ट्रेंथ कितनी आती है। ये बात खत्म हो गई। यहाँ पर डिजाइन मिक्स क्या होता है, नॉमिनल मिक्स क्या होता है, आपसे मेंस में पूछेगा write a short note on the types of concrete mix, तो उसमें आप बता सकते हैं दो टाइप होते हैं, पहला होता है नॉमिनल, दूसरा होता है दूसरा होता है डिजाइन मिक्स। नॉमिनल मिक्स के अंदर प्रपोर्शन जो है वो जनरली एम ट्वेंटी फाइव तक होता है, उसके बाद अगर आपको हायर स्ट्रेंथ चाहिए तो हम वहां पर डिजाइन मिक्स की तरफ जाते हैं। दोनों में क्या क्या अंतर है ये बताने आपको, और नॉमिनल मिक्स के प्रपोर्शंस लिख दीजिएगा। स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट की बात करते हैं। स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट के अंदर आपको cement और कंक्रीट को मिक्स नहीं करना है। ये कल भी हमने देखा था कि स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट एक दिन पर कितनी, तीन दिन पर कितनी, सात दिन पर कितनी, फोर्टीन डेज पर कितनी मिलती है और ट्वेंटी एट डेज पर स्ट्रेंथ हमें लगभग कितनी मिल जाती है। तो ट्वेंटी एट डेज के रेफरेंस में हम बात करते हैं। ट्वेंटी एट डेज के रेफरेंस में हम कहते हैं कि स्ट्रेंथ ऑफ, अगर कंक्रीट का डेजिग्नेशन करना है ना, किस ग्रेड की कंक्रीट है, हमने कहा एम ट्वेंटी है, तो एम ट्वेंटी का मतलब है कि ट्वेंटी एट डेज बाद जो उस कंक्रीट की स्ट्रेंथ होगी वो कम से कम ट्वेंटी एम पी ए या ट्वेंटी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होगी। तो इससे हम उसकी कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ एफ सी के जो होता है वो हम डिनोट करते हैं। टेस्ट की बात करें तो कल भी हमने ये डिस्कस किया था कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो हम करते हैं टेस्ट, कंक्रीट के क्यूब्स लेते हैं 150 बाय 150 बाय 150 डायमेंशन के कंक्रीट के क्यूब लेंगे 28 डेज के ऊपर और 7 डेज के ऊपर जनरली ये टेस्ट हम करते हैं चेक करने के लिए कि 7 डेज पर स्ट्रेंथ कितनी आ गई, 28 डेज पर स्ट्रेंथ जो है वो कितनी आई, कितना लोड ये बियर कर सकता है। स्पेसिमेन का साइज ऑब्जेक्टिव में पूछता है 150 बाई 150 बाई 150। अगर एग्रीगेट्स का साइज 20 एम एम से छोटा है तो 100 बाई 100 बाई 100 आपको आंसर करना है, ज्यादातर ये पूछता है। और <clears throat> अगर सिलेंड्रिकल मोल्ड यूज कर रहे हैं तो सिलेंड्रिकल मोल्ड के अंदर इसका डायामीटर जो है वो 15 सेंटीमीटर या फिर 150 एम एम होता है, और इसकी हाइट की अगर मैं बात करूं तो इसकी हाइट जो होती है वो 300 एम एम होती है। तो ये हमारे पास 150, ये हमारे पास 300, ये भी आपसे ऑब्जेक्टिव के अंदर पूछता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आप जितने भी सैंपल्स लेते हैं या जितने भी क्यूब्स आप लेते हैं उनकी इंडिविजुअल स्ट्रेंथ पता की आपने कि कितने लोड के ऊपर वो फेल कर जा रहे हैं। फिर आप क्या करेंगे, उनकी एवरेज कैलकुलेट करेंगे और वो एवरेज वैल्यू जो है वो एवरेज वैल्यू हर एक इंडिविजुअल वैल्यू से 15% से ज्यादा वेरी ना करे, या फिर ये कह लीजिए हर इंडिविजुअल वैल्यू जो है वो एवरेज के 15% से ज्यादा वेरी ना करे। कहने का मतलब क्या कि अगर आपने नंबर ऑफ स्पेसिमेंट्स के ऊपर अगर आपने टेस्ट किए तो लेट अस से उनकी जो स्ट्रेंथ आई वो 90 एमपीए, 100 एमपीए नहीं यूनिट्स मान लीजिए, कोई भी जेनरिक यूनिट्स की बात कर रहे हैं, 90, 100, 110 एंड सो ऑन। आपने इनका एवरेज कंसीडर किया तो इन तीनों का एवरेज क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा। तो अब हर एक स्पेसिमेन जो है वो इस मीन या एवरेज वैल्यू से 15% से ज्यादा वेरी ना करे, यानी कि इनकी वैल्यू जो है ये 90 वाली, 110 वाली, 100 वाली, ये वैल्यूज जो है इस मीन वैल्यू से 15% से ज्यादा डेविएट नहीं करनी चाहिए, जो कि इन वैल्यूज के केस में नहीं कर रही हैं। तो 0.85 टाइम्स ऑफ एवरेज और 1.15 टाइम्स ऑफ एवरेज, यानी कि 15% का वेरिएशन ये हो गया ना, या तो 15% कम एवरेज से या 15% ज्यादा, तो इनके बीच में ये तीनों वैल्यूज जो है वो लाई करनी चाहिए। सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन के अंदर जो स्ट्रेंथ हमें मिलती है वो 0.8 टाइम्स मिलती है किसके, क्यूब स्पेसिमेन जो होता है उसके। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगर हमने 30 सैंपल्स कंसीडर करने पड़ते हैं हमें हर 50 मीटर क्यूब ऑफ कंक्रीट के लिए, और हर सैंपल के अंदर 3 हमारे पास स्पेसिमेन होते हैं, तो टोटल 90 स्पेसिमेन जो है वो हो जाते हैं अगर कोई आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछता है। नेक्स्ट, कंक्रीट की टेंशन के अंदर जो स्ट्रेंथ पता करते हैं, आप ये ध्यान रखना क्योंकि क्वेश्चंस जो आते हैं ना उसमें कंफ्यूजन हो जाती है यहाँ पर कि कंक्रीट की कौन सी वाली स्ट्रेंथ, फ्लेक्सर में स्ट्रेंथ, तो फ्लेक्सर में स्ट्रेंथ क्या होती है, फ्लेक्सर का स्ट्रेंथ मतलब है कि उसको बेंड करना। तो अब इस तरीके से हम कंक्रीट को यहां पर क्या कर देते हैं, बेंड कर देते हैं। जब बेंडिंग के अंदर कंक्रीट आया, फ्लेक्सर के अंदर कंक्रीट आया, अब हम इसकी टेंशन के अंदर स्ट्रेंथ जो है वो बात कर रहे हैं। इसको बिल्कुल अच्छे से समझने के लिए क्या करना है, अपने हाथ को ऐसे जितना मैक्सिमम ऐसे घुमा सकते हैं, तो यहाँ पे दर्द होना शुरू हो जाएगा। क्यों होना शुरू हो जाएगा? क्योंकि यहाँ के जो फाइबर्स हैं, आपके पाम के, हथेली के जो फाइबर्स हैं, वो खिंचना शुरू हो गए, उनके ऊपर टेंशन आना शुरू हो गया। इसी तरीके से कंक्रीट जो है इसके ऊपर हम फ्लेक्सर के अंदर, बेंडिंग के अंदर टेंशन लगाते हैं, यानी कि उसके अंदर रप्चर आता है। रप्चर आने का मतलब फेलियर आ गया, उसके ऊपर क्रैक आ गया। ये नहीं, जरूरी नहीं है रप्चर के अंदर बर्स्ट ही कर गया, वो क्रैक्स आ गए, फेलियर आ गया उसके अंदर, तो हम बोल देते हैं रप्चर आ गया। तो on the basis of its bending, on the basis of its flexure, हम उसकी टेंशन के अंदर स्ट्रेंथ बता रहे हैं। तो इसीलिए flexural strength of concrete is measured in terms of its modulus of rupture. Flexural strength of concrete is measured in terms of its modulus of rupture. तो इससे हम इस तरीके से मेंशन करते हैं। और मॉड्यूलस ऑफ रप्चर जो होता है वो किसके बराबर होता है, पॉइंट सेवन रूट एफ सी के के बराबर होता है। पॉइंट सेवन रूट एफ सी के हमें बतानी होती है as per the grade of concrete अगर हम बताते हैं तो इतना। अगर आपको स्पेसिमेन के अकॉर्डिंग बताना है तो हम कहते हैं कितना लोड लगाया, पी लगाया, L is length of support, length of the supported span, B जो आपके पास है विड्थ ऑफ स्पेसिमेन, डी जो है डेप्थ ऑफ स्पेसिमेन, तो P L upon B D square से हम मॉड्यूलस ऑफ रप्चर बता देते हैं। अब तक एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस आए हैं, अगर हम एसएससी की बात करें तो उसके अंदर जो क्वेश्चन आए हैं वो आए हैं स्प्लिट टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट से और इसके फॉर्मूले से रिलेटेड। चाहे हम इंजीनियरिंग सर्विसेज की बात करें तो वहां पे भी डायरेक्ट इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया, डायरेक्ट फॉर्मूला भी पूछा है। अगर हम बात करें एसएससी की तो अब तक ये वाला नहीं आया, PL upon BD square वाला नहीं आया, तो आने वाले एग्जाम्स के अंदर जो आपको देखने को मिल सकता है ये हो सकता है।
स्टेटमेंट में तो पूछता ही पूछता है कि tensile strength of concrete is measured in terms of its modulus of rupture, तो इसके फॉर्म में हम इसको पता करते हैं। स्प्लिट टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होती है, स्प्लिट टेंसाइल स्ट्रेंथ किसकी बात कर रहे हैं? कंक्रीट की बात कर रहे हैं, स्टोन की बात नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखना आप। तो कंक्रीट की अगर हम बात करें, फॉर्मूला दोनों के केसेस में सेम ही रहता है, two P upon pi D L. यहां पे अगर हम बात करें तो two P upon pi D L होता है। अब पी क्या है, लोड कितना अप्लाई किया, डी हो गया इसका डायामीटर, एल है लेंथ ऑफ स्पेसिमेन। ऑब्जेक्टिव में लास्ट ईयर जो सवाल पूछा गया वो ये पूछा गया था कि इस स्पेसिमेन की लेंथ कितनी होती है, इस स्पेसिमेन की लेंथ कितनी होती है। तो जल्दी से एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि लेंथ इस स्पेसिमेन की कितनी होती है। हाँ जी, सभी को नमस्कार। शॉर्ट नोट्स के लिए दोस्त आपको बताते जा रहे हैं ना। चलिए, जब भी आप जब भी आप एक चीज बताने के लिए रुका था उतने में ही आप शुरू हो गए। देखिए यहाँ पे बात कर रहे हैं हम कंक्रीट की। कंक्रीट के अंदर जो स्पेसिमेन यूज करते हैं, कंफ्यूजन वाला पॉइंट है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि शॉर्ट नोट्स में या अपने कंप्लीट नोट्स में जब आप लिखें तो यहाँ पर लिख लीजिएगा आप चाहें तो। अगर इस स्पेसिमेन की मैं बात करूँ तो इस स्पेसिमेन के अंदर जो सिलेंडर यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं 150 mm डाया का। तो कंक्रीट जो है, अगर मैं कंक्रीट का यहाँ पर बना देता हूँ कि कंक्रीट के अंदर जो सिलेंडर यूज़ होता है वो सिलेंडर का डायामीटर जो है वो डायामीटर तो रहता है 150 और उसकी लेंथ रहती है 300 mm। ये किसका टेस्ट करते हैं? स्प्लिट टेंसाइल टेस्ट करते हैं अगर हम कंक्रीट का। अगर सिर्फ स्टोन का किया जाएगा, अगर सिर्फ स्टोन की हम बात करें तो स्टोन का अगर स्प्लिट टेंसाइल टेस्ट आपको करना है तो स्टोन के केस में जो स्पेसिमेन होता है वो स्पेसिमेन होता है 50 बाय 100 का।
वो स्पेसिमेन होता है 50 बाय 100 का, ये याद रखिएगा। प्रपोर्शन एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछते हैं वो एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि प्रपोर्शन कितना है डायामीटर टू इट्स हाइट का, तो वो तो वन इज टू टू का प्रपोर्शन दिखता है आपको। और स्टोन के केस में हम 50 बाय 100 लेते हैं और यहाँ पे हम 150 बाय 300 लेते हैं, ये आप मेंशन कर लीजिएगा। नेक्स्ट, लोड कितना होगा? लोड उतना होगा जितने पे फेल कर जाएगा ये, वही तो चेक करना है हमें यहाँ पर कि कितने लेड के, कितने लोड के ऊपर वो फेल कर रहा है, उस कंक्रीट की या उस स्टोन की स्प्लिट टेंसाइल स्ट्रेंथ कितनी है। जनरली अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा जो होता है, सबसे ज्यादा होता है कंप्रेसिव, फिर फ्लेक्सर के अंदर या बेंडिंग के अंदर उसकी स्ट्रेंथ, फिर उसके बाद टेंशन के अंदर स्प्लिट वाली, एंड देन कम्स डायरेक्ट। अगर हम डायरेक्ट वाला टेस्ट करें तो उस केस के अंदर यहाँ पर तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होती है। अगर आपसे मैच द फॉलोइंग के अंदर इस तरीके से पूछे या फिर आपसे ऐसे पूछ ले कि हाँ इनको अरेंज करो इस ऑर्डर के अंदर, तो ये ऑर्डर रहेगा। साइज ऑफ, uh, स्पेसिमेन से रिलेटेड कल कंक्रीट वाले में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि स्पेसिमेन जो है जितना छोटा होगा अगर, तो उसका स्ट्रेंथ जो मिलेगा हमें देखने को वो ज्यादा ही मिलेगा। टाइप ऑफ स्ट्रेस कंडीशन के ऊपर भी डिपेंड करता है। मॉइस्चर कंडीशन अगर होगी तो स्ट्रेंथ ऑफ ड्राई स्पेसिमेन जो है वो ज्यादा होगी एज कंपेयर टू कोई मॉइस्ट सैंपल अगर आपके पास होगा। अब ये तो बातें होगी, टेस्ट कर लिया हमने, ये हमने क्या कर लिया, ये समझने के लिए था कि कंक्रीट के अंदर वैसे ऑलरेडी पढ़ चुके होते हैं हम, कंक्रीट टेक्नोलॉजी कह लीजिए या कंक्रीट के अंदर हम समझ चुके होते हैं कि 150 बाय 150 बाय 150 के ये क्यूब्स लिए और इनके ऊपर हम टेस्ट करते हैं 28 डेज के ऊपर। तो 28 डेज के ऊपर जो स्ट्रेंथ हमें मिल जाती है उसे हम क्या बोल देते हैं, उसे हम बोल देते हैं उसकी करेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। यानी कि अगर आपने लेट से अगर 100 सैंपल्स लिए तो 100 सैंपल में से 95% यानी कि 95 सैंपल्स जिस वैल्यू के ऊपर फेल नहीं होते हैं, आप कहते हैं कि वो उसकी करेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, उस कंक्रीट की वो करेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है। यानी कि 5% से ज्यादा टेस्ट रिजल्ट्स जो हैं फेल नहीं होते हैं जिस वैल्यू पे, उसे हम कह देते हैं करेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। सभी जो भी हमारे पास स्पेसिमेन होते हैं उन स्पेसिमेन का अगर हम एवरेज ले लेते हैं कि एट एन एवरेज उनकी स्ट्रेंथ जो है वो कितनी है, और फिर हम ये बोल सकते हैं कि उसके चांसेस हो जाते हैं कि हाँ ये एक एवरेज स्ट्रेंथ है, फिफ्टी, फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट जो है वो चांसेस हैं, तो आप इसे कह देते हैं ये उसकी मीन स्ट्रेंथ आ गई। कॉन्फिडेंस लिमिट मतलब हम ये कहते हैं कि वो कितनी लिमिट है, किस एक्सटेंशन तक आप, आप, आप जा सकते हैं कि आपकी कंक्रीट जो है वो फेल नहीं होगी, या फिर आप यूं कह लीजिए कि उसकी स्ट्रेंथ जो है जितनी हम चाहते हैं लगभग उतनी मिल जाएगी। अब कंक्रीट है, प्रोबेबिलिटी और इनकी क्यों बातें कर रहे हैं हम यहाँ पर, हम इनकी बातें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर हम ये देखना चाहें कि क्या कंक्रीट के अंदर जितनी स्ट्रेंथ हम चाहते हैं, जितनी हमने डिजाइन किया, क्या उतनी एक्चुअल में हमें मिल जाएगी क्या, नहीं मिलती है ना, क्योंकि वेरिएशन रहने का चांसेस रहता ही रहता है, वो वैल्यू डेविएट करेगी ही करेगी। क्यों डेविएट करेगी? इसलिए डेविएट करेगी क्योंकि सारी चीजें आइडियल नहीं हो सकती हैं। कंक्रीट के जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो आइडियल कंडीशन में स्टोर हुए या नहीं हुए, आपने प्रॉपर वाटर cement रेशियो रखा या नहीं रखा, प्रॉपर प्लेसिंग हुई या नहीं हुई, प्रॉपर कॉम्पैक्शन हुआ या नहीं हुआ, तो इन बहुत सारी चीजें जो है वो आ जाएंगी कंक्रीट के ओवरऑल स्ट्रेंथ के कंट्रीब्यूशन तक। तो इसके लिए हम बोलते हैं कि वैल्यू जो है वो थोड़ी बहुत वेरी कर सकती है, क्योंकि जो हमने टेस्ट किया, हो सकता है हमने आइडियल कंडीशन में टेस्ट कर लिया, लेकिन एक्चुअल में जब वो स्ट्रक्चर बन रहा है उस वक्त उन्हीं आइडियल कंडीशंस की तरह उस कंक्रीट को वहां पर नहीं लगाया गया, तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए हमें यहां पर क्या करना होता है, कुछ कुछ जो है फैक्टर कंसीडर करके ही चलना होगा कि यहाँ स्ट्रेंथ इतना इतना डेविएट कर जाएगी यहाँ पर। तो कम से कम जो स्पेसिमेन कंसीडर करते हैं वो हम ऑलरेडी बात कर चुके। स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करने के लिए हम 30 जो है सैंपल्स लेते हैं, हर सैंपल के अंदर 3 क्यूब होते हैं, तो टोटल 90 हो जाते हैं हमारे पास, टोटल 90 नंबर ऑफ क्यूब्स हो जाते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन या जब भी हम बात करते हैं स्ट्रेंथ कैलकुलेशंस की। इंडिविजुअल वेरिएशन जो है वो 15% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ये पॉइंट भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब स्टैंडर्ड डेविएशन जो है कितने का कंसीडर किया जाता है, अगर M20 और M25 की बात करें तो 20, आपको कंसीडर करना है 4, और M30 से M60 तक 5 आपको कंसीडर करना है। ये आपसे एग्जाम में डायरेक्टली भी क्वेश्चन पूछता है। आगे बात करें दोस्तों तो प्रोबेबिलिस्टिक कर्व, ये प्रोबेबिलिस्टिक कर्व भी हमें यही चीज बता रहा है कि कितनी प्रोबेबिलिटी है कि आपकी जो स्ट्रेंथ अटेन हुई वो मीन से कितनी कम या कितनी ज्यादा आ सकती है। तो उसी को हम बताते हैं कि that will be equal to characteristic strength plus 1.64 times of standard deviation, इससे कम भी और इससे ज्यादा भी, तो प्लस माइनस 1.64 का वेरिएशन जो है हो सकता है। एग्जाम में हमसे क्या पूछेगा, एग्जाम में हमें बताएगा कि उसकी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ इतनी है, स्टैंडर्ड डेविएशन इतना है, तो मीन स्ट्रेंथ आपको बतानी है। तो एफएम की वैल्यू आप इस फॉर्मूले का यूज करके बता सकते हैं। नेक्स्ट बात आती है Young's modulus of elasticity of concrete. अगर इसकी बात करें Young's modulus of elasticity of concrete की तो 5000 रूट एफसी के बहुत ही सिंपल है, और यहां पर एफसी के जो है वो कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है। आपने 150 mm के क्यूब्स लिए, 28 डेज तक उनकी क्योरिंग करवाई और उसके बाद 28 डेज पर आप उसकी स्ट्रेंथ चेक करते हैं, तब आपको वो स्ट्रेंथ मिलती है एफसी के। तो 5000 रूट एफसी के आप इसे बता देते हैं। एग्जाम में अब तक रिपीटेड क्वेश्चन, बार बार जो क्वेश्चन पूछता है वो क्या क्वेश्चन पूछता है कि M25 concrete के लिए modulus of elasticity of concrete बताओ। तो क्या करना है आपको, यहां पर सीधा पुट करना है, रूट एफ सी के अंदर 25 पुट कर दीजिए, आपके पास आ जाएगा 25,000 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो एफ सी के की जो भी वैल्यू होती है वो वैल्यू किसमें पुट करते हैं, वो वैल्यू होती है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के अंदर। M25 अगर कह रहे हैं तो M stands for mix और 25 जो है वो क्या बताता है, कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को बताता है। कंक्रीट का Specification, ordinary, standard, high strength concrete. Ordinary concrete होती है एम ट्वेंटी तक, तो एम टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी ये कहलाती है ऑर्डिनरी। फिर उसके बाद 25 से लेके 60 तक जो है वो क्या कहलाती है, स्टैंडर्ड कंक्रीट कहलाती है, और हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट जो है उससे ऊपर। तो I S four five six जो है जनरली ये किसके बारे में बताता है, ये एम सिक्सटी तक की कंक्रीट के बारे में ही स्पेसिफिकेशन जो है बताता है। उससे ज्यादा यानी कि आपका प्रोजेक्ट अगर बहुत ही कुछ एडिशनल है तो आपको एक्स्ट्रा जो भी जानकारियां उस पर्टिकुलर कंक्रीट से रिलेटेड, उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट से रिलेटेड है, उससे रिलेटेड टेस्ट करने होंगे, प्रॉपर जो है पूरी रिसर्च करके फिर उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं। पुराने कोड की अगर हम बात करें तो पुराने कोड के अंदर आपको वैल्यूज जो गिवन थी वो स्टैंडर्ड कंक्रीट की एम ट्वेंटी फाइव से लेके एम फिफ्टी फाइव तक ही थी, लेकिन अमेंडमेंट के बाद यानी कि चेंजेस के बाद आप जब भी कोड देखें और कोड में आपको और कोई बुक के अंदर क्वेश्चन आपने देखा उनके आंसर्स में अगर आपको वेरिएशन दिखता है ना, तो एक बार आप कोड के लास्ट में चले जाएं, वहां पे आपको दिए होते हैं अमेंडमेंट्स। तो आप I S four five six जो लेटेस्ट डाउनलोड करेंगे अगर, तो वो I S four five six reaffirmed मतलब फिर से उसकी पुष्टि की गई 2016 वाला आपको वहां पर एडिशन मिलेगा। तो I S four five six reaffirmed 2016 वाला आप डाउनलोड कर सकते हैं। चार अमेंडमेंट्स तो उसके अंदर ही मेंशन्ड है और अमेंडमेंट नंबर फाइव जो है वो आपको अलग से वहीं पर उसी वेबसाइट से आप बी एस बी एच वाली वेबसाइट जो है उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो वहां से आपको मिल जाएगा। तो अमेंडमेंट के अंदर आप जाके देख सकते हैं कि कोई पर्टिकुलर क्लॉज के अंदर कोई चेंजेस जो है ना, तो वो कहाँ से कौन से चेंज आए। बाकी आपको अगर नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, सारे चेंजेस आपको यहाँ पर अपडेटेड वाले ही मिलेंगे। और मैं आपको अगर कोई चेंज है भी तो वो भी मैं आपको साथ में दिखाता चलूंगा। जैसे cement वाला हमने देखा, जैसे ये वाला हम देख रहे हैं कि अगर आप कोड खोल के देखेंगे तो आपको दिखेगा कि स्टैंडर्ड कॉन्क्रीट के अंदर तो 25 से 55 है, लेकिन पीछे अमेंडमेंट में लिखा हुआ है कि इसे भी आप ऐड कर दीजिए, तो इस तरीके से ये चेंजेस होते हैं। मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट जो आरसीसी में यूज करते हैं, कम से कम एम ट्वेंटी तो आपको यूज करना ही करना है। Young's modulus of elasticity of concrete की अगर हम बात करें तो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी को आप अलग-अलग तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। Young's modulus of elasticity steel के केस में हम कैसे बताते हैं, हम कहते हैं कि stress is directly proportional to strain, यानी कि हम ये कहते हैं कि stress is equal to Young's modulus of elasticity into strain. तो stress upon strain is equal to Young's modulus of elasticity. तो स्ट्रेस को एक्सप्रेस किया, स्ट्रेन को एक्सप्रेस किया, एक तरीके से स्लोप बताने की कोशिश कर रहे हैं। कहां पर, ओरिजिन के ऊपर किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे टेंजेंट बनाते हुए या इस ओरिजिन से किसी पॉइंट को ज्वाइन करवा के इस कोड का बना रहे हैं, कौन से वाला बता रहे हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से हम कह रहे हैं कि Young's modulus of elasticity of concrete इसके अंदर आता है हमारे पास। ओरिजिन के ऊपर अगर हम बात करें तो ओरिजिन के ऊपर जो हम कंसीडर कर रहे हैं वो हम कौन सा कंसीडर कर रहे हैं, वो हम कंसीडर कर रहे हैं simple Young's modulus of elasticity जो बोल रहे हैं। Secant Young's modulus of elasticity जो है वो किसी भी पॉइंट को ज्वाइन कर दीजिए, जैसे ये वाला पॉइंट है इसे ओरिजिन से ज्वाइन कर दीजिए। इस पॉइंट की अगर हम बात करें तो इस पॉइंट के ऊपर जो स्लोप होगा किसी भी पॉइंट से ओरिजिन तक का जो स्लोप है वो कहलाता है secant Young's modulus of elasticity. Tangent का मतलब कि किसी पॉइंट के ऊपर आपने स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व बनाया कंक्रीट का और किसी पॉइंट पर अगर आप टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं और उसका जो स्लोप है वो आपको क्या बता देता है, वो आपको बता देता है टेंजेंट मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी। अब तक जो सवाल पूछे जाते हैं वो बस आपसे नॉर्मल 5000 रूट एफ सी के करके ही पूछे जाते हैं। 5700 यू, अ, रूट एफ सी के पुराने कोड के अकॉर्डिंग था, लेकिन अब प्रेजेंट में अगर हम बात करें 5000 रूट एफ सी के अकॉर्डिंग ही आपको बताना है। ये तो हो गया शॉर्ट टर्म में। शॉर्ट टर्म मतलब थोड़ी ड्यूरेशन की बात कर रहे हैं। जब बहुत लंबे ड्यूरेशन की अगर हम बात करें तो मान लीजिए आपके पास कोई बीम थी, इस बीम के ऊपर अगर आप लोड लगाते हैं तो लोड लगाने के कारण इसमें आ जाता है डिफॉर्मेशन, जो कि आपको इंस्टेंटली या थोड़े से शॉर्ट ड्यूरेशन के अंदर ही आपको देखने को मिलता है। लेकिन ये लोड अगर लगा हुआ ही इसके ऊपर रह जाए एक लंबे समय तक तो फर्दर इसमें और डिफॉर्मेशन आएगा, जिसे हम क्या बोल देते हैं, क्रीप बोल देते हैं। तो इस क्रीप के इफेक्ट के ऊपर अगर हम बात करें या लॉन्ग टर्म के अंदर यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की अगर हम बात करें तो उसे हम डिफाइन करते हैं 5000 रूट एफ सी के अपॉन 1 प्लस क्रीप कोफिशिएंट। और इस क्रीप कोफिशिएंट की वैल्यू की अगर बात की जाएगी तो 7 डेज पर 2.2, 28 डेज पर 1.6 और 1 ईयर के ऊपर होती है 1.1 इसकी वैल्यू। तो विद टाइम क्रीप कोफिशिएंट क्या करता है, रिड्यूस होता है। विद टाइम अगर जो क्रीप आ रहा है, शुरू शुरू में क्रीप ज्यादा आएगा और बाद में क्रीप जो है कम हो जाएगा। तो शुरू में ज्यादा आता है क्रीप, बाद में धीरे धीरे कम होता जाता है। तो यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी की over the time, over the age अगर मैं बात करूं तो ओवर द एज ये 1 प्लस थीटा वाला कंपोनेंट तो रिड्यूस होगा। अगर ये वाला कंपोनेंट रिड्यूस होगा तो Young's modulus over the time क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाए, कर जाएगा। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में उसने ये पूछा है कि long term Young's modulus of elasticity समय के साथ साथ धीरे धीरे क्या होता है। तो वो तो टाइम के साथ साथ ये आपका यहां पर क्रीप कोफिशिएंट रिड्यूस हो रहा है, क्रीप कोफिशिएंट रिड्यूस हुआ तो ये क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। आपसे क्रीप के इफेक्ट के कारण अगर पूछे कि एज कंपेयर टू नॉर्मली अगर हम कहें यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी है 5000 रूट एफ सी के, और अगर क्रीप को कंसीडर करेंगे या लॉन्ग टर्म को कंसीडर करें तो लॉन्ग टर्म के अंदर यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी जो हो रहा है वो 5000 रूट एफ सी के अपॉन 1 प्लस थीटा हो रहा है। तो 1 प्लस सम क्वांटिटी से डिवाइड कर दिया जब हमने 5000 रूट एफ सी को, इसका मतलब शॉर्ट टर्म के कंपैरिजन में लॉन्ग टर्म वाली वैल्यू कम हो गई। तो इन दोनों में कंपैरिजन पूछ रहा है या फिर सिर्फ इसी की बात कर रहा है और विद एज की बात कर रहा है, तो आप इस पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। शॉर्ट नोट्स में आपको यही फॉर्मूला लिखना है और 7 डेज, 28 डेज, 1 ईयर के ऊपर आपको क्रीप कोफिशिएंट की वैल्यू जो है क्या है ये आपको लिखनी है। शॉर्ट टर्म में क्रीप की वैल्यू जीरो ही है, शॉर्ट टर्म में क्रीप की वैल्यू जीरो है। लॉन्ग टर्म में सस्टेन्ड लोडिंग के कारण लोड लगा हुआ है लंबे समय तक, तब क्रीप की बातें होती है, ठीक है। शॉर्ट टर्म में तो क्रीप की वैल्यू जीरो है ही।
So creep strain is a strain which occurs due to continuous loading and temperature effect for longer duration which may cause permanent deformation. उसके बाद दोस्तों बात आते हैं tensile strength of concrete in flexure. Bending के अंदर, फ्लेक्सर के अंदर कंक्रीट की जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी, जब आप कंक्रीट को बेंड कर दिया आपने, कोई बीम है उसको बेंड कर दिया, इस तरीके से बेंड कर दिया, तो नीचे वाले फाइबर्स खींचेंगे तो यहां पर तो क्या आएगी, टेंशन आएगी, और ऊपर वाले फाइबर जो है वो कंप्रेस हो जाएंगे तो यहां पर आएगा कंप्रेशन, तो नीचे टेंशन ऊपर कंप्रेशन। तो फ्लेक्सरल स्ट्रेंथ बता रहे हैं, फ्लेक्सर के अंदर, बेंडिंग के अंदर कंक्रीट की जो स्ट्रेंथ है वो कितनी, पॉइंट सेवन रूट एफ सी के। तो ये फ्लेक्सर शब्द यूज करें तो ये बताना है। डिजाइन के अंदर कंक्रीट की स्ट्रेंथ कितनी मानते हैं हम, डिजाइन के अंदर कंक्रीट की टेंशन के अंदर स्ट्रेंथ जीरो कंसीडर करते हैं। तो शब्दों का थोड़ा सा खेल है, ध्यान दीजिएगा कि क्वेश्चन में उसने हमसे क्या पूछा है। यूनिट वेट ऑफ आरसीसी, वैसे तो ये टेबल सिर्फ रेफरेंस के लिए, ये टेबल याद नहीं करना है कि कंक्रीट जो है वो कौन सा है, cement कंक्रीट है, प्री स्ट्रेस्ड है, और उसके अंदर आपको यहाँ पे बताना है किलो न्यूटन केजी या फिर पर मीटर क्यूब के अंदर कितना उसका वेट है, तो ये आपको स्पेसिफाइड रहता है। अगर आप बात करेंगे cement concrete depending upon one percent, two percent, five percent, कितना परसेंट स्टील यूज किया, उसके अकॉर्डिंग ये वैल्यूज जो है आपको दी रहती है। I S eight seven five part one या डेड लोड्स के अंदर आपको दी रहती है। लेकिन इतना सब हमें याद नहीं रखना है। आपको अगर अनटिल एंड लेस स्पेसिफाइड ही हो क्वेश्चन के अंदर कि आपको आरसीसी का यूनिट वेट इतना कंसीडर करते हुए आगे सो एंड सो क्वेश्चन, तो, तो उतना लीजिए, नहीं तो आपको आरसीसी का यूनिट वेट जो कंसीडर करना है वो 25 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब आपको कंसीडर करना है। अगर प्लेन cement कंक्रीट की बात करें तो 24, प्री स्ट्रेस्ड की बात करें तो वो भी आपको 24 kilo newton per metre cube consider करना है। तो ऑब्जेक्टिव में सिंपल सा ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, आरसीसी का यूनिट वेट कितना कंसीडर करते हैं। कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ वो स्ट्रेंथ होती है जिसके ऊपर पांच परसेंट से ज्यादा टेस्ट रिजल्ट्स फेल नहीं होते हैं। सौ सैंपल के ऊपर टेस्ट किया तो पांच से ज्यादा जिस लोड के ऊपर फेल नहीं होते हैं उस लोड को बोल देते हैं कि ये इस कंक्रीट की कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है। The target mean strength of M twenty grade concrete is twenty seven newton per mm square. What is the value of standard deviation? M twenty concrete आपको बोला, यानी कि एफसीके की वैल्यू आपको ऑलरेडी उसने बता दी कि एफसीके की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी है। एफएम की वैल्यू आपको ट्वेंटी सेवन गिवन है, F M equals to F C K plus one point six four या वन पॉइंट सिक्स फाइव आपको बताना है, सिंपल।
चलिए लेट अस बिगिन, आगे चलते हैं। Four point two five, uh, two four हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Modulus of elasticity of concrete 5000 root F C K होता है, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। As per I S 456 the number of grades of standard concrete is, standard concrete की अगर हम बात करें तो ये आता है हमारे पास एम ट्वेंटी फाइव से लेके एम सिक्सटी तक, एम ट्वेंटी फाइव से एम सिक्सटी तक स्टैंडर्ड कंक्रीट होता है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है the value of ultimate creep coefficient of concrete, ultimate creep coefficient of concrete जो है वो with respect to age reduce होता है। Creep coefficient 2.2, 1.6, 1.1, 2.2, 1.6, 1.1, 2.2, 1.6, 1.1। The effect of creep on modular ratio, modular ratio की अगर हम बात करेंगे तो मॉड्यूलर रेशियो जो हमारे पास होता है वो होता है दोस्तों Young's modulus of elasticity of steel upon Young's modulus of elasticity of concrete. अगर हम बात करेंगे Young's modulus of elasticity of steel की तो फाइव थाउ-, अ, स्टील हमारे कंक्रीट की तो कंक्रीट 5000 रूट एफ सी के हो जाएगा, ये वाली टर्म ऊपर चली जाएगी, आप इसे कह सकते हैं E S upon 5000 root F C K और ये 1 प्लस थीटा। तो आप अगर नॉर्मल केस के कंपैरिजन में इसको अगर आप देखेंगे तो 1 प्लस थीटा वाली टर्म से ये मॉड्यूलर रेशियो मल्टीप्लाई हो रहा है, इसका मतलब इंक्रीज करेगा, क्रीप के कारण मॉड्यूलर रेशियो जो है वो इंक्रीज करेगा, क्रीप के कारण मॉड्यूलर रेशियो इंक्रीज करता है। The unit weight of RCC in kilogram per metre cube 2500 consider करते हैं। As per I S 456 in the absence of test data approximate या total value of shrinkage strain जो हम कंसीडर करते हैं वो पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री कंसीडर करते हैं। एज इट इज स्टेटमेंट आता है, एज इट इज आपको याद रखना है। तो श्रिंकेज के कारण जो स्ट्रेन हम मानेंगे वो कितना मानेंगे, zero point zero zero triple zero three, point triple zero three consider करते हैं। आगे चल के दो और ऐसी वैल्यूज आएंगी, point triple zero three, point zero zero three five और पॉइंट जीरो जीरो टू। ये तीन वैल्यूज हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री की बात करेंगे तो बात करेंगे श्रिंकेज की, श्रिंकेज स्ट्रेन। अगर पॉइंट जीरो जीरो थ्री फाइव की बात करते हैं तो जब कंक्रीट बेंड होगी तो बेंडिंग कंप्रेशन के अंदर जो उसके आउटर मोस्ट फाइबर में सबसे ज्यादा जो स्ट्रेन होगा वो कंसीडर किया जाएगा पॉइंट जीरो जीरो थ्री फाइव।
जब कंक्रीट कंप्रेशन में होगी, एक्सियल कंप्रेशन के अंदर, तो उसके अंदर तब जो मैक्सिमम से मैक्सिमम स्ट्रेन आएगा वो कितना आएगा, 0.002 आएगा। तो इसमें फ्लेक्सर या बेंडिंग की बातें होगी, ये श्रिंकेज के कारण और ये एक्सियल कंप्रेशन। तो ये तीनों वैल्यूज आपको याद रखनी है। As it is question, as it is statement जो है आपसे पूछी हुई है एग्जाम्स के अंदर। नेक्स्ट बात करते हैं थर्मल एक्सपेंशन। तो ये क्वेश्चन जो है अब से तीन साल पहले पहली बार पूछा गया और उसके बाद से रिपीटेडली हर साल जो है क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया वो क्वेश्चन पूछा गया क्या बोल के कि आपसे थर्मल एक्सपेंशन पूछा था बसाल्ट का। बसाल्ट का आपको 0.8 से 0.9 into ten raise to the power minus five पर डिग्री सेंटीग्रेड आपको बताया। अगर हम बात करेंगे लास्ट ईयर, लास्ट ईयर नहीं अभी पांच दिन पहले एग्जाम हुआ था यूपीपीसीएल का, उसके अंदर क्वेश्चन पूछा था कि कंक्रीट के अंदर जो लाइम होती है, यानी कि यहां पे बात की जा रही है एग्रीगेट की, तो उसका आपको कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन जो है वो पूछा गया था। तो लाइमस्टोन का आपसे पूछा था तो 0.6 से लेके 0.9 into ten raise to the power minus five पर डिग्री सेंटीग्रेड। तो इन पे एक बार नजर जरूर डालिएगा, स्पेशली ग्रेनाइट, बसाल्ट और लाइमस्टोन, इनके बारे में तो आपको पता हो ही हो। 1.2 से 1.3 into ten raise to the power minus five, point nine से 1.2 ten raise to the power minus five, इनको आप देख सकते हैं। The thermal expansion coefficient of steel is, steel का जो होता है वो होता है 1.2 into ten raise to the power minus five या फिर 12 into ten raise to the power minus six पर डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि लगभग कंक्रीट के क्लोज होता है, इसीलिए आरसीसी के अंदर स्टील और कंक्रीट दोनों को एक साथ यूज किया जाता है। वर्केबिलिटी की बात ऑलरेडी कर चुके हैं कंक्रीट वाले सेक्शन के अंदर कि आपको वर्केबिलिटी जो है लो, मीडियम, हाई वर्केबिलिटी और किस पर्टिकुलर वर्क के अंदर इनका इस्तेमाल किया जाता है, ये आपको एज इट इज स्टेटमेंट्स के थ्रू क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर। उसके बाद बात आती है एक्सपोजर कंडीशन की। यहाँ पर इसको आराम से समझ लेते हैं। एक्सपोजर कंडीशन का मतलब क्या है? एक्सपोजर कंडीशन का पहला मतलब तो हमारा ये हुआ कि आप कंक्रीट जो यूज कर रहे हैं वो कंक्रीट यूज की जा रही है किस एनवायरनमेंट के अंदर। आपसे कोई कहे कि कंस्ट्रक्शन करना है तो आप कहेंगे कर देंगे जी, बताइए कहाँ करना है। तो फिर आपसे वो बोलेंगे कि आपको कंस्ट्रक्शन करना है मान लीजिए ऐसे रीजन के अंदर जो ऑलरेडी शेल्टर्ड है, प्रोटेक्टेड है, ऑलरेडी कंस्ट्रक्टेड कोई चीज़ है, कोई बिल्डिंग है, किसी बिल्डिंग के अंदर कोई कंक्रीट का कोई कंपोनेंट आपको बनाना है। या फिर वो आपको बोलता है कि ओपन एरिया में बनाना है जहां बहुत ज़्यादा बारिश होती है, छत के ऊपर आपको बनाना है। या फिर आपसे वो कहे कि मुझे बनवाना है कहाँ पर, सी कोस्ट के ऊपर। या फिर वो आपसे कहता है कि रनिंग वाटर जो है उसके अंदर कोई स्ट्रक्चर बनाना है हमें। तो आपकी कंक्रीट किस एनवायरनमेंट को एक्सपोज होगी, किस एनवायरनमेंट के लिए वो बनने वाली है, तो ये उसकी क्या हो जाती है, एक्सपोजर कंडीशन हो जाती है। तो उस एक्सपोजर कंडीशन को अब ऐसे तो नाम नहीं दे सकते ना हम प्रॉपरली कि हाँ अगर घर के अंदर बनाना है तो क्या, तो हमने इसको टेक्निकली समझने के लिए पांच एक्सपोजर कंडीशंस बता दी कि माइल्ड एक्सपोजर कंडीशन है, मॉडरेट है, सीवियर है, वेरी सीवियर है और एक्सट्रीम कंडीशन है। तो mild, moderate, severe, very severe, extreme, mild, moderate, severe, very severe, extreme. अब माइल्ड कंडीशन जो हमारे पास होती है, माइल्ड कंडीशन के अंदर मतलब कंक्रीट माइल्ड कंडीशन को एक्सपोज्ड है, माइल्ड एनवायरनमेंट को एक्सपोज्ड है, उसके अंदर आप ये कह लीजिए कि ना तो बहुत हैवी रेन होगी, उससे वो कंक्रीट बची हुई है, protected from heavy rain. Aggressive conditions नहीं होंगी वहां पर, यानी कि हार्मफुल पीएच जो है, या फिर ये कह लीजिए ज्यादा एसिडिक मीडियम नहीं है, एसिडिक एयर कह लीजिए, सॉइल कह लीजिए, उसके कॉन्टेक्ट में वो नहीं है। So concrete surfaces protected against weather, weather से भी प्रोटेक्ट कर रखा है आपने उसको, एग्रेसिव कंडीशन, अनफेवरेबल पीएच से भी प्रोटेक्ट कर रखा है, except those situated in coastal area. तो उनके अलावा आप बाकी जो हैं जिनसे आपने प्रोटेक्ट कर रखा है वो कंसीडर किया गया। Moderate exposure condition, moderate exposure condition की अगर हम बात करें तो concrete surfaces sheltered from severe rain, बहुत भारी बारिश उसके ऊपर नहीं हो रही है, या फिर अगर वहां पर जो भी बारिश अगर हुई तो वो फ्रीज नहीं कर जा रही है, कंक्रीट के पोर्स के अंदर अगर कोई पानी है तो वो फ्रीज नहीं कर रहा है, तो ऐसी कंडीशन है तो उसे मॉडरेट एक्सपोजर कहेंगे। Concrete expose to condensation and rain, बहुत बारिश जो है वहां पर अगर हो रही है तो ठीक है, चल जाएगा। कंक्रीट अगर अंडर वाटर है, यानी कि किसी ब्रिज के अंदर यूज कर रहे हैं तो भी चल जाएगा, ये ये कहेंगे मॉडरेट एक्सपोजर कंडीशन है उसकी। कंक्रीट इन कॉन्टेक्ट और buried under non aggressive soil, यानी कि कंक्रीट को फाउंडेशन में यूज किया हुआ है आपने, लेकिन ऐसी सॉइल या ऐसी पानी के साथ जो कि एसिडिक नहीं है तो उसमें आपने यूज कर रखा है, या फिर बहुत ज्यादा बेसिक नहीं है। Concrete surfaces sheltered from saturated salt air, कि कोस्टल एरिया में अगर वो हैं, उस कंक्रीट को आपने यूज किया तो वहां पर सैचुरेटेड एयर नहीं आ रही है उस कंक्रीट के टच में। फिर आती है सीवियर कंडीशन। सीवियर कंडीशन में हम बोलते हैं कि कंक्रीट सरफेस जो कि बहुत भारी बारिश हो रही है उसके ऊपर, बहुत हैवी रेन होती है, तो ऐसा कंक्रीट सरफेस, तो उसे बोलेंगे वो सीवियर कंडीशन को एक्सपोज्ड है। फिर उसके बाद हम कहते हैं कि ऐसा कंक्रीट जिस पर बारिश हुई फिर सूख गया, ऑल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग हो रही है, बार बार वेटिंग और ड्राइंग हो रही है तो भी है। कभी कभी पानी फ्रीज भी हो जाता है, यानी कि वाटर उसके सरफेस के ऊपर गिरा और फिर वो क्या हो गया, फ्रीज हो गया, तो कभी कभी वो फ्रीज भी हो जाता है। तो अगर ऐसा होता है तो सीवियर कंडीशन है, ठीक है। अगर ऐसा होता है तो सीवियर कंडीशन है कि ऑल्टरनेट वेटिंग ड्राइंग हो रही है, पानी उसके ऊपर गिरा, उसके वॉइड्स में चला गया, फिर फ्रीज हो गया, फ्रीज हो गया तो वो एक्सपेंड करेगा, फिर उसके बाद फिर से डीफ्रीज हो गया या फिर मेल्ट हो गया तो वापस उसका वॉल्यूम रिड्यूस हो जाएगा। तो ऐसा अगर सिचुएशन हो रहा है तो हम कह रहे हैं कि वो सीवियर कंडीशन है। लेकिन ये हो कब रहा है, कभी कभी हो रहा है ऐसा।
ओकेजनली ऐसा हो रहा है। Concrete completely immersed in sea water, completely अगर सी वाटर के अंदर इमर्स्ड है तो भी severe condition. Concrete expose to coastal environment, coastal यानी कि आप कोस्ट के किनारे, समुद्र किनारे अगर आप बात कर रहे हैं, ऐसे एनवायरनमेंट को अगर कंक्रीट एक्सपोज्ड है तो ये आपकी सीवियर कंडीशन में है। फिर आती है वेरी सीवियर। वेरी सीवियर के अंदर है कि अगर सी वाटर स्प्रे आके उसके ऊपर हिट कर रहा है, या फिर ज्यादा ये कह सकते हैं कि आप एक्सटेंट ऑफ पेनिट्रेशन उसके अंदर ज्यादा है, वाटर जो है वो कंक्रीट को ज्यादा एक्सपोज कर रहा है, तो ऐसे केस में क्या बोलेंगे, वेरी सीवियर कंडीशन। अगर ऐसा कुछ है, कोरोजिव फ्यूम्स हैं, कोरोजिव फ्यूम्स या फिर आप ये कह लीजिए कोई केमिकल की फ्यूम्स हैं, तो उस केस में कंक्रीट को आप बोलेंगे कि वो कैसी वेरी सीवियर कंडीशन के अंदर है। फ्रीजिंग बार बार हो जाती है, यानी कि ऐसा रात को एकदम से टेम्परेचर बहुत लो, लो हुआ, दिन में ठीक ठाक टेम्परेचर हो गया, तो फ्रीजिंग हो रही है, डी फ्रीजिंग हो रही है वाटर की, ऐसा अगर हो रहा है। कंक्रीट को ऐसी सॉइल के नीचे बरी कर रखा है जिसकी पीएच जो है वो फेवरेबल नहीं है, तो आप उसे बोलेंगे वेरी सीवियर कंडीशन है। फिर उसके बाद आती है next extreme condition. Extreme condition का मतलब होता है कि ऐसे कंक्रीट से बने हुए स्ट्रक्चर जो कि टाइड्स के डायरेक्ट कांटेक्ट में है। आपने अगर देखे होंगे टेट्रापॉड्स, जितने भी आप मूवीज देखते हैं, मुन्ना भाई भी आपने देखी होगी, तो उसके अंदर वो लोग बैठे होते हैं बीच के ऊपर या फिर एकदम किनारे पर, तो उसके आसपास वहां पर ऐसे चार पैरों वाले टेट्रापॉड्स आपने देखे होंगे, ऐसे देखे होंगे अपने बहुत सारे गिराए हुए वहां पर। तो वो जो टेट्रापॉड्स होते हैं वो उनके ऊपर आके टाइड्स जो हैं वो गिरती हैं, या टाइड्स के इंपैक्ट को वो क्या कर देते हैं, रिड्यूस कर देते हैं। ठीक है, तो टाइड्स के इंपैक्ट को वो रिड्यूस कर देते हैं। तो वो कैसे एनवायरनमेंट को एक्सपोज्ड है, वो एक्सट्रीम एनवायरनमेंट को एक्सपोज्ड है। अगर कोई न्यूक्लियर प्लांट है या फिर अगर कोई केमिकल इंडस्ट्री है जहां पर कंक्रीट जो है वो डायरेक्ट उसके कॉन्टेक्ट के अंदर है, तब हम उसे क्या बोल देते हैं कि वो एक्सट्रीम कंडीशन के अंदर है। तो ये सारी एक्सपोजर कंडीशन आ जाती हैं धीरे धीरे कंक्रीट के लिए हार्श होती हुई, mild, moderate, severe, very severe, extreme condition. अब इन्हीं कंडीशंस के अकॉर्डिंग हम क्या बोल देते हैं कंक्रीट को, इन्हीं कंडीशंस के अकॉर्डिंग हम, अच्छी बात है दोस्त, अच्छा स्कोर है आपका। देखिए कंक्रीट की बात कर रहे हैं, एनवायरमेंटल एक्सपोजर कंडीशन, जिस एनवायरमेंट के अंदर कंक्रीट एक्सपोज होगी उसी के according grade of concrete use करना होगा। जैसे जैसे एनवायरमेंट की स्थिति खराब होती जाएगी, यानी कि कंक्रीट के लिए सिचुएशन टफ होती जा रही है, वैसे वैसे कंक्रीट की जो स्ट्रेंथ है वो भी अच्छी होनी चाहिए। तो I S 456 हमें क्या बताता है, कोड हमें टेबल नंबर 5 के अंदर, अब आपको ऐसे नाम नहीं याद करने की टेबल नंबर 5 ही पूछेगा क्या हमसे, कोड आपसे बस ये पूछेगा कि अगर कंक्रीट जो है वो स्पेसिफाइड है सीवियर कंडीशन के लिए तो आपको कम से कम जो ग्रेड ऑफ कंक्रीट यूज करना होगा वो कितना यूज करना होगा, तो ऐसे पूछेगा आपसे। मॉडरेट एक्सपोजर के लिए कितना होगा, माइल्ड के लिए कितना होगा। तो सबसे पहले आपको याद रखना होगा mild, moderate, severe, very severe, extreme. Mild, moderate, severe, very severe, extreme, ठीक है। Mild, moderate, severe, very severe, extreme, ये आपको याद रखना होगा। हमें पता है आरसीसी के अंदर जो मिनिमम से मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट आपको यूज करना ही है वो कितना है, एम ट्वेंटी है। तो ट्वेंटी से शुरू कर लो, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty. तो एम ट्वेंटी से शुरू करते हैं हम। तो आरसीसी की बात कर रहे हैं, पहले तो आप ये याद रखेंगे, इस टेबल को याद करना बहुत ज्यादा जरूरी है और अभी यहीं पर याद करना है। एम ट्वेंटी मिनिमम यूज करते हैं आरसीसी के अंदर, तो twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty RCC के लिए हमें याद हो गया। Mild, moderate, severe, very severe, extreme, ये आपको याद करना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको आरसीसी के लिए reinforced concrete की बात कर रहे हैं, मतलब स्टील प्लस कंक्रीट की बात कर रहे हैं। तो स्टील प्लस कंक्रीट जहां पर है उस केस में आपको वाटर cement रेशियो वो भी आपसे एग्जाम में पूछ लेता है। तो वाटर cement रेशियो जनरली हम बोलते हैं पॉइंट फोर से पॉइंट सिक्स तक यूज करना होता है, पॉइंट फोर से पॉइंट सिक्स तक यूज करना होता है। अगर स्पेसिफाई करें प्रॉपरली अगर हम, तो एक्सट्रीम कंडीशन के अंदर पॉइंट फोर और फिर धीरे धीरे थोड़ा ज्यादा हो सकता है, तो यानी कि मैक्सिमम से मैक्सिमम पॉइंट फाइव फाइव तक जा सकते हैं, इससे कम भी ले सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम लिमिट ये है। एम ट्वेंटी के लिए अगर हम बात करें तो पॉइंट फाइव फाइव जो है वो मैक्सिमम लिमिट है वाटर cement रेशियो की। अगर हम बात करें प्लेन कंक्रीट की, तो प्लेन कंक्रीट के अंदर वो पॉइंट सिक्स तक है, आरसीसी में पॉइंट फाइव फाइव तक है। लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा इससे रिलेटेड, इस साल पूछ सकता है आरसीसी के अंदर मैक्सिमम वाटर cement रेशियो कहां तक ले सकते हैं, तो point five five. Minimum grade of concrete याद हो गया। एक और वैल्यू हमें याद करनी है कि cement की क्वांटिटी कम से कम कितनी होनी चाहिए पर मीटर क्यूब के अंदर, तो आपको याद रखनी है तीन सौ, तीन सौ, फिर उसके बाद बीस बीस ऐड करना है, थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, फिर ट्वेंटी, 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 तीन सौ, तीन सौ, फिर बीस बीस ऐड करना है। तो mild, moderate, severe, very severe, extreme, M twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty और तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ बीस, तीन सौ चालीस, तीन सौ साठ। तो ये टेबल आपको याद हो जानी चाहिए। तो आरसीसी के लिए जितनी भी वैल्यूज हैं ये तो सारी वैल्यूज आपको याद होनी ही चाहिए। अगर हम बात करें पीसीसी के लिए या प्लेन cement कंक्रीट के लिए, तो उसके केस में आपको जो ग्रेड ऑफ कंक्रीट है माइल्ड कंडीशन के लिए कोड स्पेसिफाई नहीं करता है कि कम से कम क्या यूज करनी है, लेकिन आप मॉडरेट कंडीशन के लिए कोड स्पेसिफाई करता है कि आपको कम से कम एम फिफ्टीन यूज करना ही है। एम फिफ्टीन ट्वेंटी ट्वेंटी, फिर उसके बाद twenty five, M fifteen twenty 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 five. अब आप कहेंगे मैं तो थर्टी यूज करूंगा, कर लीजिए, पैसे बहुत हैं आपके पास, आप करिए, इसको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कोड तो क्या कह रहा है कि कम से कम ये तो यूज करो, मिनिमम कम से कम ये तो यूज करनी ही करनी है। तो M fifteen twenty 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 five mild के लिए कोड जो है वो कुछ भी स्पेसिफाई नहीं करता है। अगर पीसीसी या आरसीसी नहीं गिवन होगा तो कौन सा प्रेफर करेंगे, ऐसा थोड़ी ना होगा, कुछ तो बोलेगा ही ना वो। आरसीसी बोलेगा reinforced concrete, पूछ क्या रहा है वो, कुछ तो बोलेगा ही।
आगे चले नेक्स्ट, देन कम्स इससे related question, the minimum grade of concrete for moderate exposure. तो माइल्ड मॉडरेट सेकंड वाला 20 25, 25 will be the correct answer. तो ये आपको इस तरीके से याद होने चाहिए। The minimum quantity of cement content needed in 1 metre cube of reinforced concrete which is exposed to sea weather condition या फिर सीवियर कंडीशन में है। तो सीवियर कंडीशन में अगर आप देखेंगे तो सीवियर कंडीशन के अंदर आपके पास जो है वो कौन सी क्वांटिटी आ जाती है। सीवियर में अगर आप देखेंगे तो as per the given option, question ऐसा ही पूछा था एसएससी के अंदर, सीवियर कंडीशन में आप देख लीजिए आपके पास है 300, 300, 320, 340, 360। सीवियर की बात करेंगे तो 320 आ जाएगा। 320 कम से कम यूज करना है, तो अगर 320 कम से कम यूज करना है तो उसके नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाता है, 350 ही आ जाता है। तो इस तरीके से ये हमारा आंसर बता सकते हैं हम। पीसीसी के लिए कौन सा यूज करेंगे, M15 कम से कम यूज करेंगे ही करेंगे, जो हम टेबल के अंदर भी देख चुके हैं। टेबल के थ्रू भी अगर हम देखें तो पीसीसी के अंदर हमने देखा था यहाँ पर कि माइल्ड कंडीशन के लिए कुछ भी स्पेसिफाई नहीं करता है, और फिर मॉडरेट के लिए M15 हम यूज करते हैं। तो पीसीसी के लिए M15, RCC के लिए M20, वाटर टैंक की अगर हम बात करें तो M20, PCC subjected to sea water, plain concrete है, बिना स्टील के है, प्लेन कंक्रीट यानी कि बिना स्टील के अगर कंक्रीट आपने यूज कर रखी है तो आपको मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट जो यूज करना होगा वो M20 है। अगर आपने आरसीसी ले रखा है यानी कि स्टील भी है उस कंक्रीट के अंदर साथ साथ, तो M30। ऑब्जेक्टिव में ये दो क्वेश्चंस जो हैं वो हमसे पूछे जाते हैं और अक्सर कंफ्यूज करवा के पूछे जाते हैं क्योंकि हम ध्यान नहीं देते हैं, वहां पर सी वाटर देख लेते हैं, सी वाटर के अंदर कंक्रीट का ग्रेड कम से कम कौन सा होना चाहिए, तो हम 30 टिक कर देते हैं, जबकि आपको ध्यान से देखना चाहिए प्लेन कंक्रीट का है या आरसीसी का है उसने। प्री स्ट्रेस के केस में या फिर pre tension concrete M40, post tension के केस में M30। So concrete in sea water में हम कहते हैं M20 use करेंगे in case of plain concrete, M30 use करेंगे in case of reinforced concrete. तो इनमें आप कंफ्यूज मत होइएगा। The minimum grade of reinforced concrete in sea water as per IS 456 2000 is, as per IS 456 reinforced concrete बोला है तो M30 वहां पर सेलेक्ट करके हम आएंगे। Next, the accuracy of measuring equipment यानी कि टॉलरेंस की बात कर रहे हैं। जब आप आरसीसी के लिए इंग्रेडिएंट्स बनाएंगे या कंक्रीट के लिए जब इंग्रेडिएंट सेलेक्ट कर रहे हैं कि कितना cement यूज करना है, कितना एग्रीगेट यूज करना है, तो जब आप उसकी मेजरमेंट कर रहे हैं, उसकी बैचिंग करवा रहे हैं, तो उस केस में अगर cement को मेजर करेंगे तो cement का वेरिएशन प्लस माइनस टू परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। और एग्रीगेट की या एडमिक्सचर की, पानी की, इनकी बात करें तो प्लस माइनस थ्री से ज्यादा वेरिएशन नहीं होना चाहिए। तो ये प्लस माइनस टू परसेंट तक चल जाएगा बैचिंग के अंदर, ये प्लस माइनस थ्री परसेंट के अंदर बाकी। तो ऑब्जेक्टिव में स्टेटमेंट्स में आपसे ये पूछ सकता है।
नेक्स्ट बात आती है फॉर्म वर्क से रिलेटेड कि फॉर्म वर्क जो आप हटाते हैं, फॉर्म वर्क क्या होता है। फॉर्म वर्क की अगर मैं बात करूं तो कंक्रीट जो है उसको अगर आपको कोई शेप देनी है, उसकी अगर हमने कल बात की थी प्लेसमेंट ऑफ कंक्रीट की, जब हम कंक्रीट वाला मैराथन कर रहे थे तो उसमें हमने कहा था प्लेसमेंट कैसे करवा सकते हैं। कंक्रीट को प्लेस करवाया जा सकता है, जैसे फाउंडेशन है तो ऑलरेडी आपने वहां पर मिट्टी मिट्टी से गड्ढा बना रखा है उसके अंदर, तो उसी के अंदर कंक्रीट को पोर कर दिया, उसी में आपने प्लेस कर दिया। या फिर आप क्या कर सकते हैं, स्टील के आपने प्लेट्स यूज कर ली, या फिर फॉर्म वर्क यूज कर लिया, वुडन फॉर्म वर्क यूज कर लिया, जिनसे कि आप जो स्पेसिफाइड जो रिक्वायर्ड शेप हमें देनी है वो पहले ही शेप उसके अंदर आप बना लेंगे और फिर उसके अंदर कंक्रीट आप डाल लेते हैं। तो वो जो फॉर्म वर्क होता है उसको आप कब हटा सकते हैं, तो उसका हटाने का टाइम या स्ट्रिपिंग टाइम कितना होना चाहिए, उसका टाइम इतना होना चाहिए कि जब जिस लोड के लिए, जब आप मान लीजिए आपने कोई कॉलम बनाया तो कॉलम का फॉर्म वर्क कब हटा सकते हैं, जब उस कॉलम पर आने वाले लोड के ट्वाइस उसके अंदर स्ट्रेंथ आ जाती है, जब उसके दो गुना उसके अंदर स्ट्रेंथ आ जाती है, कहिए कि उसके अंदर अगर 100 किलो न्यूटन लोड आने वाला है जैसी फॉर्म वर्क हटाया आपने, तो वो कम से कम 200 किलो न्यूटन जब उसमें स्ट्रेंथ आ जाए तब हम उसको हटाएंगे यहाँ पर। तो ये बात आपको बोली जाती है। तो स्ट्रिपिंग टाइम से रिलेटेड स्टेटमेंट में जो क्वेश्चन पूछ सकता है वो हाईलाइटेड वाला पोर्शन है, strength of at least twice the stress to which the concrete may be subjected, ये आपसे पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव के अंदर। नेक्स्ट जो है, अभी तक क्वेश्चन एज सच इससे रिलेटेड नहीं आया है कि जो भी फॉर्म वर्क आप बनाएंगे, मान लीजिए कोई कॉलम और बीम आप बना रहे हैं तो उसके डायमेंशन जो आपने स्पेसिफाई कर रखे हैं तो उस डायमेंशन के अंदर चेंज की बात अगर हम करें तो जो वो फॉर्म वर्क का डेविएशन हो सकता है उस डायमेंशन से प्लस बारह हो सकता है या फिर माइनस सिक्स हो सकता है, इससे ज़्यादा वेरी नहीं करना चाहिए। अगर हम बात करें फुटिंग्स के केस में तो टॉप व्यू से या प्लान के केस में अगर हम देखें तो प्लस फिफ्टी या ज़्यादा से ज़्यादा माइनस ट्वेल्व, इससे ज़्यादा वेरिएशन नहीं आना चाहिए एंड सो ऑन। तो इस टॉपिक से रिलेटेड अभी तक तो क्वेश्चन नहीं पूछे गए, लेकिन हमारे ओवरऑल नोट्स जो है उसके अंदर ये मेंशन रहा होना चाहिए। फिर उसके बाद क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया, क्वेश्चन पूछा गया है इसके टाइम से रिलेटेड कि फॉर्म वर्क को आप कब हटा सकते हैं इस टाइम से रिलेटेड। तो इसमें अब तक जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो था सिर्फ पॉइंट वन वाला, vertical formwork to columns, walls, beams etcetera, ये वाला पॉइंट वन जो है इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। अगर ऑर्डिनरी पोर्टलैंड cement यूज करते हैं तो 16 टू 24 आवर्स में उसको हटा सकते हैं। अगर आपने कोई एडमिक्सचर यूज किया या फ्लाई ऐश यूज कर लिया, स्लैग यूज कर लिया, तो उस केस में 16 टू 24 आवर। अगर आप बात करते हैं आपने soffit formwork to slabs, slabs को जो सपोर्ट कर रखा है नीचे से, उस फॉर्मवर्क की अगर आप बात करें तो उस फॉर्मवर्क को या वो जो प्लेट्स हैं उनको हटा तो दो, लेकिन इमीडिएटली क्या कर दो, वहां पर प्रॉप्स लगा दो। अब कहने का मतलब क्या हुआ कि आपने जो भी मान लीजिए ये कोई स्लैब थी, इसको कास्ट किया तो स्लैब को सपोर्ट करने के लिए आपने यहाँ पर नीचे फॉर्म वर्क लगाया होगा, जो भी प्लेट्स आपने लगाई होंगी वो लगा दी होंगी, और आपने प्रॉप्स भी प्रॉपर प्रॉपिंग की होगी इसको वर्टिकल ऐसे सपोर्ट देने के लिए। तो आपको इन प्लेट्स को तो आप हटा सकते हैं, लेकिन इमीडिएटली आपको ये प्रॉप्स जो हैं वापस लगा देने हैं इसके। तो ये आपसे कह रहा है कि soffit formwork to beams, soffit formwork to slabs, props to be refixed immediately after the removal of formwork. तो तीन दिन बाद अगर आप ऐसा, ऐसा कर सकते हैं फॉर ऑर्डिनरी पोर्टलैंड, और अगर कंक्रीट जो आपने यूज की फॉर अदर देन ओपीसी उसके केस में seven days. Soffit formwork to beams, props to be refixed immediately, उसके केस में भी सेवन डेज और टेन डेज जो है ये ड्यूरेशन है। अभी जो यूपीपीसीएल में क्वेश्चन पूछा गया वो इससे रिलेटेड आपसे पूछा गया था। तो आने वाले टाइम के अंदर एसएससी में भी और क्वेश्चंस जो हैं इससे रिलेटेड पूछ सकते हैं, तो इनको आप ज़रूर देखते रहिएगा। मैं ये नहीं कहता कि आप कोई और बुक को रेफर ना करें, आप कोई और सोर्स पे ना जाएं, पर मैं ये ज़रूर कहूँगा आपको कि पहले आप ये नोट्स, ये नोट्स छोड़िए, आप ये पीडीएफ जो है ये पीडीएफ ही ले लीजिएगा। इस पीडीएफ के अंदर जितनी चीज़ें हैं वो सारी कर लीजिएगा, एक एक चीज़ याद कर लीजिए आप। जब ये सब हो जाए ना कि मेरे को अब सब कुछ याद हो चुका है, उसके बाद आप एडिशनल चीज़ों की तरफ जा सकते हैं। फिर उसके बाद आपको एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की तरफ जाना है, जब वो सारे हो जाएं फिर ईएससी के जाएं, वो सारे हो जाएं, सिविल सर्विसेज की तरफ जाएं, वो सारे हो जाएं, तब जो मन करे आपका गुप्ता जी, शर्मा जी, जो भी आपको अच्छा लगता है पब्लिकेशन वो लीजिए, उसके क्वेश्चंस करने शुरू कर दीजिएगा। ठीक है, next, for wall, column and vertical faces of all the structural members the formwork is generally used 24 से 48 आवर्स, जो कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही हमें चूज करना था। 16 टू 24 है एक्चुअल तो हमारा, तो वही चूज करना पड़ा हमें। माइल्ड स्टील की अगर हम बात करें, माइल्ड स्टील कर्व हम बहुत अच्छे से जानते हैं, और माइल्ड स्टील कर्व के अंदर यहाँ पर देखने वाली बात क्या है, हमें सिर्फ ये चीज देखनी है कि स्ट्रेस लगाया, stress is directly proportional to strain up to proportionality limit. फिर उसके बाद हमने थोड़ा सा और आगे उसके ऊपर लोड बढ़ाया या स्ट्रेस बढ़ाया, तो एक ऐसा पॉइंट आ गया जिसके बाद अगर हमने लोड को और लगाया तो परमानेंट डिफॉर्मेशन आ जाएगा। मतलब कि इस बी पॉइंट से पहले पहले स्ट्रेस रहा तो मटेरियल लोड हटाने पर वापस अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में चला जाएगा, लेकिन अगर इस लोड के बियॉन्ड इसे स्ट्रेस कर दिया तब वो अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में नहीं जाएगा। तो इसे हम बोल देते हैं कि ये इतना इलास्टिक लिमिट, ये उसका प्लास्टिक रीजन। फिर उसके बाद आता है उसका यील्ड पॉइंट। यील्ड पॉइंट मतलब जब उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन आना शुरू हो जाता है, तो इसी यील्ड पॉइंट के ऊपर जो स्ट्रेंथ होती है उसकी हम बात करते हैं। और I S 456 हमें बताता है कि अगर आप 20 एम एम तक की बार यूज कर रहे हैं, 20 एम एम तक की मतलब 20 को इंक्लूड करते हुए, और आपने अगर यूज की है माइल्ड स्टील बार या एफ ई 250 अगर आपने यूज किया है, तो उस केस में उसकी आप स्ट्रेंथ जो मानेंगे वो 140 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर मानेंगे। अगर आपने 20 से ज्यादा यूज किया है, 20 से बड़ा साइज है तो 130 मानेंगे। अगर आपने मीडियम टेंसाइल बार यूज की है तो उस केस में आपने उसकी जो टेंशन के अंदर स्ट्रेंथ मानेंगे वो 190 मानेंगे, H by S D use किया तो 230 मानेंगे, कंप्रेशन में 130, 130, 190 कंसीडर की जाएगी। इसी को टेबल के फॉर्म में देख लेते हैं फटाफट, थोड़ा सा इजी रहेगा कनेक्ट करना। अगर आपने F E two fifty steel use किया है और अगर डाया ऑफ बार, जो बार आप यूज कर रहे हैं, स्टील का जो सरिया आप यूज कर रहे हैं उसका डायामीटर 20 तक है या 20 से कम है, तो आप बोलेंगे कि उसकी टेंशन के अंदर सिग्मा एस टी का मतलब होता है, सिग्मा कहते हैं परमिसिबल स्ट्रेस स्टील का टेंशन के अंदर, तो सिग्मा एस टी की वैल्यू 140 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अगर हम बात करते हैं 20 से ज्यादा तो 130, मीडियम टेंसाइल की बात करेंगे तो 190 आपको कंसीडर करना है कंप्रेशन के अंदर 130। और अगर एफ ई 415 की हम बात करें, अगर एफ ई 415 की बात करें तो उसके लिए 230, एफ ई 500 के लिए 275। कंप्रेशन के अंदर हम देखेंगे यहां पर तो मीडियम टेंसाइल का यहां पर होना चाहिए 130 होना चाहिए, इसे 130 कर लीजिएगा, और एफ ई 415 के लिए 190 हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, उसके बाद बात करते हैं अगर हम कंक्रीट है हमारे पास, कंक्रीट के अंदर जब कंक्रीट बेंडिंग में जाएगा, कंक्रीट के ऊपर क्या क्या हो सकता है। कंक्रीट के ऊपर एक चीज ये हो सकती है कि कंक्रीट के ऊपर डायरेक्ट कंप्रेशन आ गया, मतलब कॉलम में आपने यूज किया, तो जब आपने कॉलम के अंदर कंक्रीट को यूज किया तो कंक्रीट के अंदर कंप्रेशन आ सकता है। आपने क्या किया, कंक्रीट को यूज किया किसके अंदर, जब कंक्रीट बीम में था लेटस से, तो बीम के केस में कंक्रीट जब बेंड होगा तो बेंड होने के कारण बेंडिंग के अंदर जो कंप्रेशन आया, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि जो उसके अंदर फ्लेक्सुरल कंप्रेशन आया, तो फ्लेक्सुरल कंप्रेशन के अंदर उसकी कितनी स्ट्रेंथ है, तो उसकी एक्सियल कंप्रेशन में कितनी है, फ्लेक्सुरल कंप्रेशन के अंदर कितनी है, ये हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। और एक हो सकता है हमारे पास डायरेक्ट वाला, डायरेक्ट का मतलब कि ये तो हमारे पास हो गया फ्लेक्सर या बेंडिंग के अंदर कंप्रेशन, ये हमारे पास एक्सियल कंप्रेशन। इस तरफ की अगर हम बात करेंगे तो ये कौन सा हो जाएगा, फ्लेक्सुरल टेंशन।
और एक हो सकता है डायरेक्ट टेंशन। डायरेक्ट टेंशन का मतलब कंक्रीट को ऐसे पकड़ के और इस तरीके से लोड लगा दो, तो ये कौन सा हो जाएगा, डायरेक्ट टेंशन हो जाएगा। टेबल हमें दी जाती है, I S 456 हमें बताता है, अ, बताता है क्या कि अगर आप टेंशन चाहे डायरेक्ट वाली मतलब डायरेक्ट ऐसे खींच दिया, या फिर बेंड होने के कारण जब ऐसे बेंड हो जाएगा तो यहाँ पर जो टेंशन आएगी, तो बेंडिंग के अंदर टेंशन के अंदर कंक्रीट की स्ट्रेंथ कितनी होगी। कंप्रेशन में डायरेक्ट वाला या बेंडिंग वाला, तो डायरेक्ट कंप्रेशन मतलब जैसा कॉलम्स में देखते हैं, बेंडिंग वाला कंप्रेशन तो बेंड होने के कारण जो यहाँ पर कंप्रेशन आया जैसा कि बीम्स के केस में हम देखते हैं, तो इनके लिए कोड हमें ये वैल्यूज बताता है। अब आपको याद कैसे रखना है, हमें अगर बीम के बारे में पढ़ना है तो बीम्स के केस में हम बेंडिंग वाली वैल्यूज याद रखेंगे, जब कॉलम पढ़ेंगे तो कॉलम के केस में ये। अब कॉलम वाली वैल्यू जो है ये तो याद रखना बहुत आसान, 4 5 6 7 छोड़ दो, 8 9 10, 4 5 6 8 9 10। और अगर बीम के केस में आपको याद रखना है तो 3 से डिवाइड करो, एम फिफ्टीन को डिवाइड किया 3 से, एम ट्वेंटी को डिवाइड किया 3 से, एम ट्वेंटी फाइव को डिवाइड किया 3 से, तो लगभग लगभग क्लोज इनफ वैल्यूज हमारे पास आ जाती हैं। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस, हमें पता है M twenty grade of concrete है, हमें पता है कि M twenty grade of concrete के ऊपर जब हमने टेस्ट किए तो उसकी स्ट्रेंथ आई थी 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, लेकिन उसको इतना मत मानो, कोड कहता है कि मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस, इससे ज्यादा इसकी स्ट्रेंथ मत मानो। तो कंक्रीट की बेंडिंग के अंदर कंप्रेशन में जो स्ट्रेंथ है वो कितनी है एम ट्वेंटी के लिए, वो है 7 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर या फिर 7 एम पी ए है। तो इस तरीके से आपको कंसीडर इनको करना है, तो इनकी वैल्यूज आपको ये कोड बता देता है। Then if we talk about modular ratio क्या होता है, मॉड्यूलर रेशियो होता है two eighty upon three sigma CBC, या मॉड्यूलर रेशियो मदद करता है हमारी वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर, जब हम ये कहते हैं कि हमें सारी बातें एक कंक्रीट की टर्म्स में ही करनी है कि स्टील के अंदर कितना स्ट्रेस आ रहा है उसको भी कैसे बताएंगे, कंक्रीट की मदद से ही हम बताएंगे, तो मॉड्यूलर रेशियो का हम यूज करते हैं। Two eighty upon three sigma CBC, objective questions objective numericals में डायरेक्टली यूज होता है two eighty upon three sigma CBC. Speed सही है, कम करनी है, ज्यादा करनी है, जल्दी से बता दीजिए। दोनों पढ़ेंगे एलएसएम डब्ल्यूएसएम। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। मॉड्यूलर रेशो की बात कर रहे थे, मॉड्यूलर रेशो हो गया। मॉड्यूलर रेशो को और थोड़ा सा अभी डिटेल में पढ़ेंगे। मॉड्यूलर रेशो यूज किया जाता है, किसके लिए यूज किया जाता है? जब हमें कंक्रीट की टर्म्स में ही सारी बातें करनी होती है तब मॉड्यूलर रेशो का हम यूज करते हैं। अब बात आती है नॉमिनल एंड इफेक्टिव कवर क्या होता है। अगर हमारे पास जो रीइंफोर्समेंट है उन रीइंफोर्समेंट के ऊपर हम कंक्रीट का कवर नहीं दिया हमने, जैसे कि आप ये कह लीजिए जितने भी आप कंक्रीट के स्ट्रक्चर देखते हैं किसी में आपको स्टील दिखता नहीं है। क्यों नहीं दिखता है? क्योंकि स्टील को हम थोड़ा सा छुपा के रखते हैं, उसके ऊपर से कुछ कंक्रीट दे देते हैं जिससे कि वो खराब ना हो। तो इसे हम क्या बोल देते हैं, कवर प्रोवाइड करते हैं। हम कंक्रीट का कवर प्रोवाइड कर देते हैं रीइंफोर्समेंट को या स्टील को प्रोवाइड कर देते हैं। तो जितनी भी रीइंफोर्समेंट है, कितने टाइप की रीइंफोर्समेंट अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखेंगे तो एक ही रेड कलर में जो आपको दिखाई दे रही है लेंथ के अलोंग जो बार्स जा रही हैं, जिन्हें लॉन्गिट्यूडिनल बार्स कहते हैं, तो लॉन्गिट्यूडिनल बार्स हो गई। फिर इसके अराउंड जो है ये शियर रीइंफोर्समेंट या फिर स्टिरप्स जिनको हम बोल देते हैं, ये ब्लू कलर में जो दिखाई दे रही है ये शियर स्टिरप्स हो गई आपके पास। तो इन सब के बाहर बाहर जितना कंक्रीट होगा, हर रीइंफोर्समेंट सबसे आउटर वाली रीइंफोर्समेंट के बाहर ही जो आपको कवर दिखाई देगा उस कवर को कहते हैं कि वो नॉमिनल कवर या क्लियर कवर है। उसके बाद हम कहते हैं कि आउटर मोस्ट कंक्रीट के फाइबर से, कंक्रीट के बिल्कुल सबसे बाहर वाले फाइबर से, यानी कि यहां से लेके CG of the tension reinforcement, वो रीइंफोर्समेंट जो कि टेंशन कैरी करेगी वहां तक का जो डिस्टेंस होता है वो कहते हैं हम उसको effective cover. So effective cover होता है cover from the outer fibre of concrete, concrete के बिल्कुल बाहर वाले फाइबर से लेके CG of the tension reinforcement तक का जो डिस्टेंस होता है उसे हम कहते हैं CG of main tension reinforcement. Nominal cover होता है कि टोटल बाहर बाहर का एकदम क्लियर कवर आपने कितना प्रोवाइड कर रखा है उसे कहते हैं नॉमिनल कवर। हम यहां पर अब बीम के ओवरऑल डायमेंशंस की बात करें तो टोटल डेप्थ डी है। इफेक्टिव डेप्थ किसको बोलते हैं? कंक्रीट के टॉप मोस्ट फाइबर से CG of the tension reinforcement तक का जो डिस्टेंस होता है इसे इफेक्टिव कवर बोलते हैं, इफेक्टिव डेप्थ बोलते हैं। इफेक्टिव कवर होता है आउटर मोस्ट कंक्रीट फाइबर से CG of the tension reinforcement तक का distance. Then width of beam, ये तो बताने की जरूरत ही नहीं है आपको। उसके बाद आपसे कोड इससे रिलेटेड क्या बातें कहता है। कोड आपको ये बोलता है कि कोड कहता है 20 30 45 50 75, 20 30 45 50 75। Mild, moderate, severe, very severe, extreme, M 20 25 30 35 40, 20 30 45 50 75, कम से कम इतना नॉमिनल, नॉमिनल कवर तो प्रोवाइड करना ही करना है अगर आपकी कंक्रीट इन एक्सपोजर कंडीशंस को एक्सपोज्ड है। 20 30 45 50 75, 20 30 45 50 75।
ठीक है, भूख लगा है सभी के लिए, पिज्जा आएगा अभी, आप बस एक बार पढ़ाई कर लीजिए। Then exposure condition already done. Exposure condition क्या क्या है? अब अगर माइल्ड एक्सपोजर कंडीशन के अंदर हम बात करें कि कंक्रीट जो है वो बहुत हार्श कंडीशंस को एक्सपोज्ड अगर नहीं है, माइल्ड एक्सपोजर कंडीशन में है, तब स्लैब के अंदर कम से कम कितना, बीम के अंदर कितना, कॉलम के अंदर कितना और फाउंडेशन में कितना। अब इनके ऊपर भी थोड़ी थोड़ी और रिस्ट्रिक्शंस भी आती हैं। वो क्या रिस्ट्रिक्शंस आती हैं कि जैसे अगर हम बात करें कि रिइंफोर्समेंट का जो कवर कम से कम इतना तो हो कि जितना रिइंफोर्समेंट का डायामीटर है। अगर आप यहां पर एक कोई बीम थी, ये स्टील बार आपने यूज की, तो अगर बीम के केस में बात कर रहे हैं तो बीम के केस में कम से कम 25 mm का कवर होना चाहिए। और यहां पर जितना इस रिइंफोर्समेंट का डायामीटर है, मान लीजिए 30 mm डाया की आपने यूज कर ली, तो फिर कम से कम 30 होना चाहिए। ठीक है, तो जितना डाया ऑफ बार है उतना तो कम से कम कवर जो है वो प्रोवाइडेड होना ही चाहिए। ठीक है, For reinforced concrete members totally immersed in sea water, the additional cover thickness recommended by the code is. Additional cover thickness का मतलब कम से कम 20 तो यूज करना ही है। तो आप ये कहते हैं कि 20, 30, 45, 50, 75, mild, moderate, severe, mild, moderate, severe, very severe, extreme. तो आपको सी वेदर कंडीशंस के लिए अगर कहेगा सी वाटर के लिए तो आपको कम से कम 45 यूज करना ही है, मिनिमम 20 हम यूज करते हैं, तो एडिशनल कितना हो गया, तो एडिशनल आपके पास हो गया 25 mm एडिशनल, कम से कम इतना आपको प्रोवाइड करना है। फिर उसके बाद आते हैं डिजाइन फिलोसफीज के ऊपर। अब यहां पर 30 सेकंड के लिए अपनी आंखें बंद कर लीजिए, ईमानदारी से कर लीजिए क्योंकि आपकी आंखों के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है। उसके बाद अभी ये नया टॉपिक जो है वो शुरू हो रहा है, जितने भी आरसीसी के बेसिक्स थे वो कवर हो चुके। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा टेक्निकल वाले पोर्शंस की, और इसके लिए थोड़ी सी अटेंशन जो है इसकी जरूरत आपको पड़ेगी। डन, चलिए लेट स्टार्ट। अब दोस्तों बात करते हैं कि जब हम डिजाइन करेंगे तो डिजाइन के लिए हमारे पास कौन-कौन से मेथड है, कौन-कौन से तरीके हैं जिनसे हम आरसीसी को डिजाइन कर सकते हैं। तो पहला और पुराना वो है हमारे पास वर्किंग स्ट्रेस मेथड, उसके बाद ultimate load design method, limit state method और परफॉर्मेंस बेस्ड डिजाइन मेथड। सबसे पहले बात करेंगे हमें जो पढ़ने हैं वो कौन-कौन से पढ़ने हैं, वो हमें पढ़ने हैं लिमिट स्टेट मेथड और वर्किंग स्ट्रेस मेथड। ये हमारे काम के मेथड्स हैं, यही हमसे एग्जाम में पूछते हैं, यही हमारे सिलेबस में है। बहुत सारी जगह पर वर्किंग स्ट्रेस मेथड से क्वेश्चन नहीं पूछते, बहुत सारी जगह के ऊपर मतलब लगभग पे एलएसएम जो है वो पूछ लेते ही हैं। कभी कभार कहीं पे ऐसा हो जाता है कि आपको स्पेसिफिकली ये मेंशन होता है कि लिमिट स्टेट से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वरना यूजुअली सिलेबस जो दिया होता है वो एलएसएम के अकॉर्डिंग दिया होता है और नीचे लिखा होता है कि question might also be asked from WSM as well. तो हमें डब्ल्यूएसएम और लिमिट स्टेट दोनों ही पढ़ने होते हैं, तो इसीलिए हम दोनों को लेके चल रहे हैं। वर्किंग स्ट्रेस डिजाइन के अंदर हम ये कहते हैं ट्रेडिशनल मेथड है, ऑब्जेक्टिव में ये भी पूछ सकता है ट्रेडिशनल मेथड कौन सा है, वर्किंग स्ट्रेस मेथड है। इसके अंदर हम ये मानते हैं कि कंक्रीट और स्टील इलास्टिक बिहेव कर रहे हैं, जबकि एक्चुअल में करते नहीं है, लेकिन मानते हैं, इसीलिए इसे इलास्टिक मेथड भी कहते हैं। ऑब्जेक्टिव में ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है रेलवे के अंदर। Steel and concrete behaves elastically. The basis of this method is that the permissible stress for concrete and steel, यानी कि इस मेथड के अंदर हम ये कहते हैं कि स्टील और कंक्रीट का जितना परमिसिबल स्ट्रेस है, एम ट्वेंटी कंक्रीट का एग्जांपल ले लीजिए, हम कहते हैं कि एम ट्वेंटी जो है वो फेल कब होगा, ट्वेंटी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर पर फेल हुआ था, लेकिन हम ये कहते हैं कि नहीं, इसके लिए परमिसिबल स्ट्रेस जो है ना वो तो है सेवन ही, तो उसके ऊपर सेवन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से ज्यादा लोड ना आ जाए। तो वर्किंग स्ट्रेस मेथड का बेसिस क्या है, ये बेसिस है कि इस परमिसिबल वाले से ज्यादा उसके ऊपर वैल्यू लोड की ना आए। अगर हम कहें कि हमारे पास है एफ ई दो सौ पचास, एफ ई दो सौ पचास जो है वो ऐसी बार है हमारे पास जिसका डायमीटर ट्वेंटी एम एम के कम या बराबर है, तब हम कहेंगे कि वो उसके अंदर परमानेंट डिफॉर्मेशन आना कहां पर शुरू होगा, उसकी यील्ड स्ट्रेंथ पर 250 न्यूटन पर एम एम पर आना होगा, पर एम एम स्क्वायर पर आना शुरू होगा। लेकिन हम मानते क्या है, हम मानते ही हैं कि स्टील के लिए मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस टेंशन में, S stands for steel, T for tension, sigma maximum permissible stress, वो कितना है, वो हम कहते हैं कि वो तो है 140 न्यूटन, वो कितना 140 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर ही है। तो कितना वो बियर कर सकता है, कितना मान रहे हैं, तो इससे आप देख सकते हैं कि हम कितना ज्यादा उनकी स्ट्रेंथ जो है उसको अंडर एस्टिमेट करके और फिर उसके बाद हम डिजाइन कर रहे हैं यहाँ पर। तो इसके कारण क्या होगा, स्टील और कंक्रीट जो है उनकी स्ट्रेंथ अगर हमने कम मानी जितनी उनकी एक्चुअल में है, तो स्ट्रक्चर बड़े-बड़े बनाने पड़ेंगे, बल्कि स्ट्रक्चर जो है वो बन जाता है, अनइकोनॉमिक हो जाता है। ये वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर होता है। तो वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर हम कहते हैं स्टील और कंक्रीट जो है इलास्टिकली बिहेव करते हैं। इलास्टिकली बिहेव करने का मतलब कि स्टील और कंक्रीट के जो स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम होते हैं वो लीनियर बनते हैं। स्ट्रेन डायग्राम जो है वो हम कहते हैं कि plane section remains plane before and after bending, इस कारण से स्ट्रेन डायग्राम लीनियर होता है। स्ट्रेस डायग्राम लीनियर क्यों बनाते हैं हम वर्किंग स्ट्रेस मेथड में, क्योंकि हम ये कहते हैं कि स्टील और कंक्रीट दोनों इलास्टिक बिहेव कर रहे हैं, stress is directly proportional to strain. तो जैसे जैसे आप यहाँ पर बना रहे हैं उसी तरीके से मेंशन करते जा रहे हैं। अब आप आगे देखिए, कंक्रीट के जो हमने सेक्शन ले लिया बीम का, इसकी टॉप विड्थ भी ओवरऑल डेप्थ जो है वो डी हमने कंसीडर कर ली। ये डायग्राम जो आपको दिखाई दे रहा है ये डायग्राम किसका है, स्ट्रेन डायग्राम है। ये डायग्राम कौन सा है, स्ट्रेस डायग्राम है। एप्सिलॉन से जो डिनोट किया स्ट्रेन डायग्राम, सिग्मा से जो जो डिनोट किया स्ट्रेस डायग्राम है। तो stress diagram, strain diagram, working stress method में और लिमिट स्टेट मेथड में एक हम बेसिक कन्वर्ज, बेसिक जो अजम्पशन है वो मानते हैं। क्या अजम्पशन मानते हैं कि कंक्रीट किस में अच्छा है, कंप्रेशन में अच्छा है। स्टील किस में अच्छा है, कंक्रीट किस में अच्छा है, कंप्रेशन में। स्टील किसमें अच्छा है? टेंशन में अच्छा है। अब आपको एक छोटी सी चीज़ जो है वो ऑब्जर्व करनी होगी, और वो छोटी सी चीज़ क्या ऑब्जर्व करनी होगी, वो ये ऑब्जर्व करनी होगी कि अगर आपकी कंक्रीट बेंडिंग में जा रही है, अगर कुछ इस तरीके से बीम जो है वो बेंड हो रही है, अगर कंक्रीट कुछ यूँ बेंड हो रही है कुछ इस तरीके से मान लीजिए, तो इसके टॉप मोस्ट फाइबर पर क्या आएगा, यहाँ पे आएगा कंप्रेशन। नीचे वाले जो फाइबर्स होंगे उनके ऊपर क्या आएगा, टेंशन आएगा। टॉप मोस्ट पे कंप्रेशन, नीचे वालों पे टेंशन। अब इस क्रॉस सेक्शन को अगर हम देखें, ये वाला जो क्रॉस सेक्शन है इसको मैं उठा के अगर यहाँ पर देखूँ तो इस क्रॉस सेक्शन में मुझे क्या दिखेगा, ऊपर वाले फाइबर्स के ऊपर कंप्रेशन आ रहा है, नीचे वालों पे टेंशन आ रहा है। तो एक ऐसा फाइबर भी होगा यहाँ पर जिसके ऊपर ना तो टेंशन होगा ना कंप्रेशन होगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कुछ जोन ऐसा होगा नीचे वाला जहाँ पर आ रही है टेंशन और ऊपर वाले के अंदर कंप्रेशन आ रहा है। तो एक फाइबर ऐसा आ जाएगा जिस पर ना कंप्रेशन होगा ना उसके ऊपर टेंशन होगा, तो उसे हम क्या बोल देते हैं, उसे बोल देते हैं उसका न्यूट्रल फाइबर। और अगर क्रॉस सेक्शन में देखते हैं तो क्रॉस सेक्शन में हम उसे बोल देते हैं न्यूट्रल एक्सिस बोल देते हैं। इस न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर का पोर्शन जो है वो किसमें है, कंप्रेशन में, नीचे का पोर्शन जो है वो टेंशन में है। अब हमने यहाँ पर स्टील रीइंफोर्समेंट्स प्रोवाइड कर रखी होती हैं, हमने क्या कर रखा होता है यहाँ पर स्टील रीइंफोर्समेंट्स प्रोवाइड कर रखी होती हैं, तो उन स्टील रीइंफोर्समेंट्स को हम यहाँ पर दिखा देते हैं। अब ये स्टील जो है, स्टील किसमें अच्छा होता है, टेंशन में अच्छा होता है। कंक्रीट किसमें, कंप्रेशन में। कंक्रीट टेंशन में बहुत ही बुरा होता है, अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता है, तो इसीलिए कंक्रीट की टेंशन में जो स्ट्रेंथ होती है डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से हम जीरो मानते हैं। तो कंक्रीट यहाँ पर एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है ये मान लीजिए, तो इसका मतलब कंक्रीट कहाँ एग्जिस्ट कर रहा है, कंक्रीट सिर्फ एग्जिस्ट कर रहा है यहाँ पर। कंक्रीट सिर्फ कंप्रेशन वाले रीजन के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, टेंशन वाले रीजन के अंदर कंक्रीट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा। तो इसीलिए जब हम स्ट्रेसेस बनाते हैं ना, तो स्ट्रेस डायग्राम अगर हम बनाते हैं तो हम कहते हैं कि न्यूट्रल एक्सिस के रेफरेंस में देखें तो ये ऐसा फाइबर है जहाँ पर ना स्ट्रेस है ना स्ट्रेन है, कुछ भी नहीं है, जीरो है सब। इससे ऊपर अगर हम चलेंगे तो ऊपर जैसे जैसे चलेंगे तो कंक्रीट के अंदर स्ट्रेस जो है वो बढ़ता जाता है, इस फाइबर पर ज्यादा, उससे ज्यादा इस पे, उससे ज्यादा इस पे, उससे ज्यादा इस पे, and so on. Similar way में जैसे आप यहाँ पर देख लीजिए, अगर आप अपने हाथ को बेंड करेंगे तो सबसे ज्यादा स्ट्रेस आएगा वो इस फाइबर पर, फिर उससे थोड़े नीचे वाले पे, उससे थोड़े नीचे वाले पे। स्ट्रेन के रेफरेंस में भी आप देख सकते हैं इसको। तो यहाँ जैसे जैसे आउटर मोस्ट फाइबर पर चलते जाएँगे स्ट्रेस मैक्सिमम हो जाएगा। अब यहाँ पर स्ट्रेस क्यों नहीं बनाते हम जब स्ट्रेस डायग्राम बनाते हैं, तो क्योंकि यहाँ पर हमने मान लिया कंक्रीट टेंशन में अच्छा है ही नहीं, तो कंक्रीट अगर प्रेजेंट भी है लेकिन वो टेंशन के अंदर स्ट्रेस ले ही नहीं सकता है, तो कोई काम का नहीं है हमारे लिए। तो इसीलिए हम क्या कर देते हैं इसको इस तरीके से यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये टेंशन के रेफरेंस में, या ये कह लीजिए कि स्टील के करस्पॉन्डिंग स्टील की सिधाई के अंदर हम क्या बना देते हैं यहाँ पे उसका कि वो स्ट्रेस कितना बियर कर रहा है, ये इस तरीके से उसका स्ट्रेस डायग्राम जो है वो बना देते हैं। तो स्ट्रेस डायग्राम के अंदर हमने कुछ इस तरीके से उसको डिनोट कर दिया, सिग्मा एस टी या sigma S T by M से डिनोट करते हैं। वो बाय एम का चक्कर क्या है वो भी देखेंगे अभी।
तो कंक्रीट के अंदर अगर हमने कोई बीम का कोई सेक्शन लिया, उसकी टॉप विड्थ मानी B, B is width of the section, D overall depth है सेक्शन की, और स्मॉल डी हम कहते हैं कंक्रीट के टॉप मोस्ट फाइबर से CG of the tension reinforcement तक का डिस्टेंस, जिसे इफेक्टिव डेप्थ कहते हैं। Area of steel in tension A S T, area of steel in tension A S T से उसको डिनोट कर दिया हमने। फिर उसके बाद बात आती है दोस्तों न्यूट्रल एक्सिस, एक ऐसा फाइबर जिस पर कोई स्ट्रेस स्ट्रेन नहीं एक्ट करता है। स्ट्रेन डायग्राम हम बनाते हैं पूरे ओवरऑल सेक्शन का, क्योंकि स्ट्रेन चेंज इन डायमेंशन तो हमें यहाँ भी दिखाई देगा, यहाँ भी, यहाँ भी, हर जगह दिखाई देगा। तो स्ट्रेन डायग्राम बिल्कुल एंड टू एंड हम ड्रॉ कर सकते हैं। आप चाहे तो स्टील के रेफरेंस तक भी ड्रॉ कर सकते हैं, फर्क नहीं पड़ता। स्ट्रेस डायग्राम की अगर हम बात करें तो स्ट्रेस डायग्राम कंक्रीट के रेफरेंस तक का तो हमने यहाँ पर ये ट्रायंगल बना दिया। ये ट्रायंगल वाला डायग्राम या फिर लीनियर डायग्राम क्यों देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये वर्किंग स्ट्रेस मेथड है और वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर कंक्रीट और स्टील इलास्टिक बिहेव करते हैं, हुक्स लॉ एप्लीकेबल होता है, stress is directly proportional to strain, तो इसीलिए हमने यहाँ पर इस तरीके से बना दिया। यहाँ पर ट्रायंगल क्यों नहीं बनाया, या इसलिए नहीं बनाया क्योंकि यहाँ पर कंक्रीट जो है वो मान ही नहीं रहे कि है, कंक्रीट प्रेजेंट है लेकिन टेंशन में अच्छा नहीं है। इस न्यूट्रल एक्सिस से नीचे टेंशन आता है, इसमें टेंशन में कंक्रीट अच्छा है नहीं, तो उसको हमने बनाया नहीं, सिर्फ इसके रेफरेंस में हमने स्ट्रेस ऐसे ड्रॉ कर दिया। आगे अगर हम बढ़े तो हमारे पास आता है कि स्ट्रेस डायग्राम के सीजी के ऊपर, ये स्ट्रेस डायग्राम जो आपके पास था इसके सीजी के ऊपर जो फोर्स है इसे कह देते हैं कंप्रेसिव फोर्स। कंप्रेसिव फोर्स से टेंसाइल फोर्स तक का जो डिस्टेंस होता है इसे कहा जाता है this is what lever arm. इसे हम क्या बोलेंगे, लीवर आर्म हम कहते हैं। So lever arm is compressive force से टेंसाइल फोर्स तक का जो डिस्टेंस है ये हमारे पास लीवर आर्म है। वर्किंग स्ट्रेस मेथड के हमारे पास कुछ अजम्पशन है। पहला अजम्पशन क्या है कि plane section before bending remains plane after bending. ये बेंडिंग से पहले ये वाला सेक्शन प्लेन था, बेंड होने के बाद ये सेक्शन क्या रहेगा, प्लेन रहेगा। नेक्स्ट अजम्पशन क्या है कि स्टील और कंक्रीट के बीच का जो बॉन्ड है, स्टील और कंक्रीट के बीच का बॉन्ड कभी भी नहीं टूटेगा। हम पूरे आरसीसी को एक कंपोजिट मिक्स की तरह पढ़ रहे हैं, मतलब स्टील और कंक्रीट दोनों एक साथ काम कर रहे हैं, तो पूरे को ऐसे स्टडी कर रहे हैं हम। तो अगर ये हो गया कि ये दोनों ही अलग हो गए, अगर स्टील और कंक्रीट दोनों ही अलग हो गए, तो अब इन दोनों की कंबाइंड स्ट्रेंथ तो बची ही नहीं यहाँ पर, तो वो जिस पर्पस के लिए हमने इसको यूज किया वो पर्पस भी खराब हो गया, यहाँ पर ये स्ट्रेंथ दे ही नहीं पाएँगे। तो ये दोनों जो है पक्के मित्र हैं, स्टील और कंक्रीट दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे, इनकी बॉन्डिंग एकदम परफेक्ट है। ऐसा नहीं है कि स्टील जो है वो स्लिप कर गया इसमें से या स्टील जो है वो निकल गया, तो इनकी बॉन्ड स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है। बॉन्ड स्ट्रेंथ अच्छी है, इसी का मतलब बॉन्ड स्ट्रेंथ वाला एक चैप्टर है, वो भी पढ़ेंगे हम कि बॉन्ड के अंदर हमें स्ट्रेंथ इसकी कैसे इंश्योर करनी है कि बॉन्ड स्ट्रेंथ सही रहे।
नेक्स्ट अगर हम देखें तो अगला अजम्पशन आता है tensile strength of concrete neglect कर देते हैं। कंक्रीट को इलास्टिक माना गया जबकि वो है नहीं, लेकिन इस मेथड में हमने उसको मान लिया। कंक्रीट इलास्टिक हुआ मतलब स्ट्रेस डायग्राम जो है वो लीनियर बनता है। अब इस मेथड के ड्रॉबैक्स क्या है, कंक्रीट इलास्टिक है नहीं लेकिन मान लिया आपने। इसके अंदर आप श्रिंकेज और क्रीप जो है उसके भी आप प्रॉपरली आप इसको देख नहीं पाते हैं कि वो कितना आएगा इसके अंदर। नेक्स्ट मेथड आता है दूसरा method ultimate load design method. पहला था वर्किंग स्ट्रेस मेथड, बेसिक्स इसके हमने जाने। फिर आता है हमारे पास अल्टीमेट लोड डिजाइन मेथड। इसके अंदर हम ये कहते हैं कि जितना लोड मेंबर पे आ रहा है, जितना स्ट्रक्चर पे लोड आ रहा है उससे बहुत ज़्यादा मानो, फिर उसके लिए हम डिज़ाइन कर लो। यहाँ पर स्ट्रेस जो डायग्राम है वो लीनियर नहीं होता है, नॉन लीनियर होता है। तो उसके अकॉर्डिंग इस अल्टीमेट लोड डिज़ाइन मेथड के अंदर हम बात करते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास नेक्स्ट आता है हमारे पास लिमिट स्टेट मेथड, जो कि इंपॉर्टेंट है। लिमिट स्टेट मेथड में दो टाइप की स्टेट्स होती हैं। कोई भी स्ट्रक्चर जो है वो अगर आप ये कहेंगे कि उस स्ट्रक्चर पर कितना लोड लगाया जाए, कितना बेंडिंग मोमेंट उस पर आ सकता है, उस पर उतना लोड लगा सकते हैं आप जब तक कि वो अपनी लिमिट स्टेट पे ना पहुंच जाए। लिमिट स्टेट की दो बातें होती है, लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी या लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स। दोनों ही केस में वो स्ट्रक्चर आप यूज नहीं कर पाएंगे उसके बाद। लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स का मतलब तो है कि स्ट्रक्चर टूट गया तो टूट गया तो अब कैसे यूज करोगे आप उसको, तो वो अनफिट हो गया यूज के लिए उस पॉइंट पे। अगर हम बात करें लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी, तो लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी आपको क्या बोलता है कि आप उस स्टेज पर पहुंच चुके हैं जब वो स्ट्रक्चर टूटा तो नहीं है लेकिन काम का भी नहीं रहा। अब ये कैसे पता लगेगा, आपने स्ट्रक्चर को देखा, देखने में ही आपको लग रहा है कि वो अच्छा नहीं है, देखने में ही आपको अनफिट लग रहा है, यानी कि बहुत ज्यादा डिफ्लेक्शन उसके अंदर आपको देखने को लगी। तो आप ऐसे बोल देते हैं ना, बहुत सारे बिल्डिंग्स स्ट्रक्चर्स आप ऐसे देखते हैं, उनको देख के आप बोल देते हैं अब तो ये सेफ नहीं है, यहाँ रहने लायक नहीं है, यानी कि वो कोलैप्स पे तो नहीं पहुंचा, वो अपनी लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी पे पहुंच चुका है कि आप उसे यूज नहीं कर सकते, अब it can not be used further, collapse तो नहीं हुआ है लेकिन काम का भी नहीं रहा है। तो ये लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी है। अब इसमें क्या हो सकता है, उस स्ट्रक्चर में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस देखने को मिल सकते हैं, उस स्ट्रक्चर में बहुत ज़्यादा क्रैक्स देखने को मिल सकते हैं, उस स्ट्रक्चर के अंदर आपको बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्शंस देखने को मिल सकते हैं। तो ये आप कह देते हैं वो लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी है। अगर बहुत ज़्यादा बल बकल हो जाने के कारण, कोई कॉलम था बहुत ज़्यादा बकल हो गया और फिर टूट गया, बहुत ज़्यादा बेंडिंग मोमेंट आया और कोई बीम जो है वो बेंडिंग के अंदर, फ्लेक्सर के अंदर फेल हो गई, या फिर आप ये कह लीजिए कोई कॉलम था वो कंप्रेशन में फेल हो गया, टॉर्जन में फेल हो गया, तो टॉर्जन के कारण, बेंडिंग के कारण, शीयर फोर्स के कारण, या फिर इनके कॉम्बिनेशन के कारण, बकलिंग के कारण, ये सारे फेलियर जो है वो स्ट्रक्चर को कोलैप्स कर देते हैं। और लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी के अंदर हम कहते हैं जब उसके अंदर वाइब्रेशंस आती हैं, डिफ्लेक्शंस जो हैं वो ज़्यादा अगर आपको दिखाई दे रहे हैं, या फिर फायर के कारण जो है वो ख़राब हो गया स्ट्रक्चर, तो आप उसे बोल सकते हैं वो अपनी लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी पे पहुंच चुका है। अब बात करते हैं, एक मेथड और है परफॉर्मेंस बेस्ड डिज़ाइन। तो परफॉर्मेंस बेस्ड डिज़ाइन जो है वो ज़्यादा एडवांस्ड वाला है, आने वाले समय में यूज़ होने वाला है। तो काफ़ी सारी एक्सपेरिमेंटल रिसर्चेज और स्टडीज़ जो है उसके बाद वो वाला इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो अभी हमें हमें जो पढ़ना है किताबी ज्ञान की अगर हम बात करें तो लिमिट स्टेट और साथ ही साथ में हमें पढ़ना है कौन सा वर्किंग स्ट्रेस मेथड। अब वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर एक चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके जो थे कि मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू, कि कंक्रीट अगर है एम फिफ्टीन ग्रेड का है, बेंडिंग में यूज हो रहा है यानी कि बीम के अंदर यूज हो रहा है, तो बीम के अंदर उसकी स्ट्रेंथ जो मानेंगे वो कितनी मानेंगे हम, डिवाइड बाई थ्री कर लीजिए तो आप उसे सेवन सॉरी डिवाइड बाई थ्री करेंगे एम फिफ्टीन को तो फाइव आ जाएगा, तो फाइव न्यूटन पर एम एम स्क्वायर इतनी आप उसको कंसीडर करेंगे ये मानते हुए। तो ये टेबल तो हम क्वेश्चंस के अंदर फिर से इसका यूज आ जाएगा। बात करते हैं मॉड्यूलर रेशियो क्या होता है। मॉड्यूलर रेशियो जो है वो होता है Young's modulus of elasticity of steel upon concrete. Steel का कितना Young's modulus of elasticity upon concrete का यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी कितना है। As per I S code modular ratio जो है उसको आप क्रीप फैक्टर यानी कि ऑब्वियसली आप इसे E Young's modulus of elasticity of steel upon Young's modulus of elasticity of concrete लिखेंगे। तो इसे आपको कैसे लिखना पड़ेगा, E S upon five thousand root F C K और ऊपर चला जाएगा वन प्लस थीटा वाली टर्म। तो क्रीप को भी आपको यहाँ पर यंग्स मॉड्यूलस के अंदर और सॉरी इसमें मॉड्यूलस रेशियो के अंदर आपको कंसीडर करना होगा मॉड्यूलर रेशियो में। Two eighty upon three sigma C B C ये होता है। अब मॉड्यूलर रेशियो का मतलब क्या है? मॉड्यूलर रेशियो मदद करता है हमारी एक मटेरियल को दूसरे मटेरियल के टर्म्स में एक्सप्रेस करने में। जैसे कि अगर हम ये बताना चाहते हैं कि ये आपके पास कंक्रीट है जो खाली जगह दिख रही है इसमें, और ब्लैक कलर में जो दिख रहा है ये आपके पास एरिया ऑफ स्टील है, तो इस स्टील के अंदर कितना स्ट्रेस आया इसे हम एक्सप्रेस कर सकते हैं किसकी टर्म्स में, इसकी टर्म्स में कि इसके जस्ट साथ वाली कंक्रीट जो है उसके अंदर कितना स्ट्रेस है, उसके रेफरेंस में हम ये बता सकते हैं इसमें कितना स्ट्रेस है। तो इसको देखने के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पे हम कंसीडर कर रहे हैं कि अगर हमारे पास टोटल एरिया ए है जिसमें से कुछ एरिया है वो एरिया ऑफ स्टील है और बाकी एरिया एरिया ऑफ कंक्रीट है, तो जो टोटल लोड आएगा इस स्ट्रक्चर के ऊपर, वो टोटल लोड इस कंक्रीट के ऊपर जो आएगा वो कुछ कंक्रीट बियर करेगा और कुछ स्टील बियर करेगा। तो कुछ कंक्रीट और कुछ स्टील, तो लोड बोर्न बाय कंक्रीट तो पीसी हमने लिख दिया, स्टील पीएस। हमें पता है कि stress is equal to load upon area, तो स्ट्रेस जो है वो लोड अपॉन एरिया अगर होता है तो load is equal to stress into area, तो लोड की वैल्यू जो है वो स्ट्रेस इनटू एरिया लिख सकते हैं। तो स्ट्रेस कंक्रीट में कितना इनटू एरिया, स्टील में कितना इनटू एरिया ऑफ स्टील, इस तरीके से हमने एक्सप्रेस कर लिया। अगर हम ये मानते हैं कि बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, स्टील और कंक्रीट के बीच की बॉन्डिंग एकदम परफेक्ट है, तो जितना इलोंगेशन आएगा लोड लगने के कारण, जितना इलोंगेशन आएगा वो इलोंगेशन बराबर होगा, इलोंगेशन जितना कंक्रीट में, इलोंगेशन जितना स्टील में। बचपन में हुक्स लॉ पढ़ा था हमने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में, जो आपको कहता है कि इलोंगेशन जो होता है वो किसके बराबर होता है, पी एल अपॉन ए के बराबर होता है। Stress is directly proportional to strain, फिर वहां पे यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी आ जाता है, strain is change in length upon original length, stress जो है वो फोर्स अपॉन एरिया।
तो वहां से ये फॉर्मूला आता है हमारे पास। तो इलोंगेशन अगर दोनों का बराबर होगा तो हम ये बोल देते हैं कि लोड जितना कंक्रीट पे आया, length of concrete upon area of concrete into Young's modulus of elasticity of concrete, load steel length उसकी area Young's modulus of elasticity. यहां से लेंथ क्योंकि सेम ही मेंबर है तो लेंथ तो हम इक्वल मान के कैंसिल आउट कर सकते हैं। फिर बचा क्या हमारे पास, ये फोर्स अपॉन एरिया, इस तरफ फोर्स अपॉन एरिया, ये स्ट्रेस बन जाएगा, ये स्ट्रेस इन कंक्रीट, ये स्ट्रेस इन स्टील आ जाएगा। यहाँ पर लेंथ से लेंथ आपके पास कैंसिल हो गई, और बचा क्या, यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी आपके पास ये बच गए। इसी को थोड़ा सा और अगर हम चेंज कर दें तो इसको हम लिख सकते हैं स्ट्रेस कंक्रीट में कितना अपॉन स्टील में कितना is equal to Young's modulus of elasticity of concrete upon steel. अब आपने यहां पर थोड़ा सा चेंज किया, क्या चेंज किया, स्ट्रेस इन कंक्रीट बताया आपने किसके बराबर, stress in steel upon Young's modulus of elasticity. ये कैसे आ गया, ये ऐसे आ गया कि आपने इसको लिख दिया, देखिए हमने क्या किया इसको, Young's modulus of elasticity of steel E S, E S upon E C जो है वो होता है यंग मॉडुलस मॉड्यूलर रेशियो, तो E S upon E C modular ratio होता है, तो ये आपके पास बन गया एम, इधर वाला सिग्मा एस उधर ले आए हम, तो सिग्मा एस बाय एम बन गया। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर आप ये बताना चाहते हैं कि इस स्टील के अंदर स्ट्रेस कितना है तो इसके जस्ट एडजॉइनिंग जो कंक्रीट है उसके अंदर स्ट्रेस कितना है उससे बता दो। इसके जस्ट एडजॉइनिंग जो कंक्रीट है उसके अंदर स्ट्रेस होगा सिग्मा एस बाय एम, और वी कैन से दैट कि स्ट्रेस इन स्टील अगर आपको बताना है तो वो stress in steel in terms of concrete अगर आपको एक्सप्रेस करना है तो वो आप एक्सप्रेस कर सकते हैं कि स्टील के अंदर कितना स्ट्रेस है डिवाइडेड बाय मॉड्यूलर रेशियो, तो sigma S T by M की फॉर्म में हम उसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। कैसे एक्सप्रेस करते हैं कि इस स्टील में कितना स्ट्रेस है इसे देखा जा सकता है कि जस्ट इसके सराउंडिंग जो कंक्रीट है उसके अंदर स्ट्रेस कितना है, और कंक्रीट के स्ट्रेस को जब स्टील के अंदर जो स्ट्रेस है उसको इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट अगर हम देखेंगे तो हम उसे कैसे एक्सप्रेस कर देते हैं, सिग्मा एस बाय एम की फॉर्म में एक्सप्रेस कर देते हैं। क्यों करते हैं ऐसा? इसलिए करते हैं ऐसा क्योंकि हम वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर सारी चीजें जो है वो कंक्रीट की टर्म्स में देखते हैं। इलास्टिक माना और कंक्रीट एक मटेरियल मानते हुए उसके अंदर हमने यहां पर इसको डिजाइन कर दिया, तो एक मटेरियल हमारे पास हो जाए, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको देखते हैं यहां पर। तो Young's modulus of elasticity of steel upon concrete modular ratio हुआ, और मॉड्यूलर रेशियो का यूज क्या है कि हम कंक्रीट को जो है सारी इक्वेशंस कंक्रीट, कंक्रीट की टर्म्स में ले आए। स्टील के अंदर कितना स्ट्रेस है उसको इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट अगर एक्सप्रेस करना है तो हम ऐसे उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब बात आती है कि total load is equal to concrete plus steel के अंदर जो लोड आया इसी इक्वेशन का हमने फर्दर यहां पर यूज कर लिया, और इसके अंदर जो स्ट्रेस कंक्रीट में था यानी कि स्टील के अंदर जो स्ट्रेस था उसे इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट अगर एक्सप्रेस किया हमने तो सिग्मा एस बाय एम से इसको रिप्लेस कर दिया, या यूं कह लीजिए कि एरिया को अगर हमें एक्सप्रेस करना पड़ेगा, अगर हमें एरिया को एक्सप्रेस करना है तो एरिया को हम कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं कि अगर आपके पास area of steel A S है उसे इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट लिखना है कि उतना एरिया ऑफ स्टील हटा दो और कितनी कंक्रीट लगा दो, तो उसकी जगह आप मॉड्यूलर रेशियो इनटू एएस। तो अगर एरिया ऑफ स्टील को इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट लिखना है तो आप उसे मॉड्यूलर रेशियो से मल्टीप्लाई कर देते हैं। फिर उसके बाद आते हैं हमारे पास, देखिए फिर उसके बाद बात करते हैं अजम्पशंस की। तो अजम्पशन हमारे पास आते हैं plane section remain plane before and after bending, ये बेसिक अजम्पशन है हमारा डब्ल्यूएसएम के अंदर। नेक्स्ट अजम्पशन, सारे टेंसाइल स्ट्रेस जो है वो स्टील ले रहा है, कंक्रीट कुछ भी नहीं ले रहा। Young's modulus of elasticity of concrete को कांस्टेंट माना, मॉड्यूलर रेशियो जो है उसको two eighty upon three sigma CBC उसकी हमने वैल्यू मानी, और स्टील और कंक्रीट के बीच में एकदम परफेक्ट एडेशन है, ये भी हमने माना। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये बेसिक डेजिग्नेशन जो है ये हमें पता है। दो टाइप की प्रॉब्लम्स हमारे पास हो सकती है जब भी हम बीम को डिजाइन करते हैं। एक हो सकता है उसका एनालिसिस, मतलब बीम ऑलरेडी बनी हुई है, उसकी विड्थ कितनी है, डेप्थ कितनी है, इफेक्टिव डेप्थ कितना है, कवर कितना है, एरिया ऑफ स्टील आपने कितना ले रखा है, ग्रेड ऑफ कंक्रीट स्टील सब दे रखा होगा। बस आपको ये बताना है इसकी स्ट्रेंथ कितनी है बेंडिंग के अंदर, या फिर उसका मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस कितना है। दूसरा टाइप हो सकता है कि हमें उल्टा दिया है कि हमें लोडिंग्स गिवन है, लोड गिवन है, तो आपको ये बताना है बीम डिजाइन करो, मतलब इतना लोड रेजिस्ट करने के लिए कितना बेंडिंग मोमेंट आएगा, उतने बेंडिंग मोमेंट को रेजिस्ट करने के लिए कितना स्टील प्रोवाइड करना पड़ेगा, सेक्शन के डायमेंशंस कितने होंगे वो पता करने होंगे। तो एक हो गया हमारे पास एनालिसिस, दूसरा हो गया डिजाइन। तो दो टाइप की प्रॉब्लम्स हमारे पास होती हैं। अगर एनालिसिस की बात करें और सिंगली रीइंफोर्स, सिंगली रीइंफोर्स मतलब सिर्फ एक तरफ स्टील प्रोवाइड कर रखा है, नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ हमने स्टील प्रोवाइड नहीं किया, तो सिंगली रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर हम ये कहते हैं कि हमें सबसे पहले क्या करना होगा, actual depth of neutral axis पता करनी होती है। वो क्या होती है, मतलब टॉप मोस्ट फाइबर से कितने डिस्टेंस के ऊपर कहाँ वो वाला फाइबर आ जाएगा जहां कोई स्ट्रेस स्ट्रेन नहीं है, इससे ऊपर कंप्रेशन है, उससे नीचे टेंशन है। तो कंक्रीट जो है वो यहाँ पर कंप्रेशन में अच्छा है, इसीलिए इसे मैंने शेड कर दिया। यहाँ पर कंक्रीट जो है वो टेंशन में अच्छा है नहीं, ऊपर वाला रीजन कंप्रेशन का है, नीचे वाला टेंशन का है, कंक्रीट टेंशन में अच्छा है नहीं, कंसीडर नहीं किया इसको यहाँ पर हमने। अब बात आती है कि जब हमें इस स्टील को in terms of concrete express करना है, स्टील को इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट अगर एक्सप्रेस करना है तो area of steel in tension AST को कैसे लिख देंगे हम कि स्टील को हटा दो और इसकी जगह कितना कंक्रीट लगा दो, सारी बातें कंक्रीट में हो जाएंगी, तो M इंटू ए एस टी हो जाएगा यहाँ पर। तो इसे हमने एक्सप्रेस कर दिया। और अब स्ट्रेन डायग्राम हमारे पास strain in steel in tension, strain in concrete जो है कंप्रेशन के अंदर वो एक्सप्रेस किया। स्ट्रेस डायग्राम हमारा लीनियर ही बनता है, तो हमने इस तरीके से इसको ड्रॉ कर दिया। आप चाहें तो इस लाइन को पूरा बना लीजिए, नहीं चाहें तो इसको डैश कर सकते हैं ये दिखाने के लिए कि सिर्फ ये वाला स्ट्रेस से हमें मतलब है जो स्टील के करस्पॉन्डिंग यहाँ पर आ रहा है।
कंप्रेशन वाले स्ट्रेस डायग्राम के अंदर जो नेट इसका सीजी होता होगा उसे हम कह देते हैं कंप्रेसिव फोर्स, जहां पर नेट कंप्रेसिव फोर्स एक्ट करती हुई नजर आएगी हमें। और अगर टेंसाइल साइड पे जाएं तो जहां पर नेट टेंसाइल फोर्स एक्ट करती हुई नजर आएगी वो हमारे पास ये हो गया। कंप्रेशन फोर्स से टेंशन फोर्स तक का जो डिस्टेंस होता है इसे हम बोलते हैं लीवर आर्म। ओवरऑल जब हमारी बीम बेंड हो रही थी तो उसके अंदर क्या हो रहा था, जब ये बीम बेंड हो रही थी तो उस वक्त हम ये देखते हैं कि हमारे पास इस सेक्शन में ये वाला वो न्यूट्रल एक्सिस है जहां पर कोई स्ट्रेस स्ट्रेन नहीं आ रहा। इससे ऊपर वाले सेक्शन में नेट कंप्रेसिव फोर्स लेट से वो यहां पर एक्ट कर रही है, नेट टेंसाइल फोर्स वो मान लेते हैं ऑपोजिट डायरेक्शन शो कर रहे हैं जस्ट कंप्रेशन टेंशन दिखाने के लिए। तो हमारे पास एक कंप्रेसिव फोर्स इस डायरेक्शन में, टेंशन फोर्स इस डायरेक्शन में, these two forces equal forces होती हैं separated by a certain distance. तो एक कपल बना रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, एक कपल बना रहे हैं, एक तरीके का मोमेंट यहां पर क्रिएट कर रहे हैं। और इस मोमेंट को रेजिस्ट करने की जो क्षमता होती है सेक्शन की उसे हम कहते हैं मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस, जो कि इसके ऑपोजिट हो जाएगा। तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस, तो कंप्रेसिव फोर्स से टेंसाइल फोर्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसे कहते हैं हम lever arm. Compressive force into lever arm या फिर tensile force into lever arm, ये हम कहते हैं उसकी सेक्शन की कैपेसिटी या फिर मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस। तो सबसे पहला डेप्थ होता है एक्चुअल, सबसे पहला स्टेप होता है actual depth of neutral axis calculate करना। Actual depth of neutral axis अगर कैलकुलेट करते हैं हम, तो actual depth of neutral axis calculate करने के लिए हमें क्या करना होगा, actual depth of neutral axis के लिए सबसे पहले हमें करना होगा मोमेंट ऑफ एरिया कंसीडर करना होता है। मोमेंट ऑफ एरिया लेने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले कंप्रेसिव वाला एरिया, कंप्रेशन रीजन का जो एरिया है B into X A, area आ गया। फिर इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ एरिया ले रहे हैं तो इससे इसका डिस्टेंस, तो B into X A into X A by two, तो आपके पास यहाँ पर मोमेंट ऑफ एरिया आ गया कंप्रेशन साइड से। टेंशन साइड में एरिया कितना होगा, एरिया आपके पास होगा m इंटू ए एस टी, तो एरिया आ गया आपके पास, और न्यूट्रल एक्सिस से इसका डिस्टेंस कितना आ जाएगा, effective depth D minus X A के बराबर। तो पहला स्टेप हमारे पास हो जाता है actual depth of neutral axis. दूसरा स्टेप आता है critical depth of neutral axis. Critical depth of neutral axis का मतलब है कि वो वाला फाइबर, वो वाली डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस जब कंक्रीट और स्टील दोनों एक साथ फेल होते हैं, यानी कि critical depth of neutral axis बोलते हैं। जब आरसीसी की आपके पास बीम है, वो बीम अगर फेल होगी तो वो फेल किस कारण से होगी, या तो कंक्रीट फेल कर जाएगा या स्टील फेल कर जाएगा या दोनों एक साथ फेल कर जाएंगे। कंक्रीट कब फेल करेगा, जब स्टील कह रहा है मैं तो फेल नहीं हो रहा, यानी कि स्टील अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू पर नहीं पहुंचा है, कंक्रीट पहले फेल हो जाएगा, तो कंक्रीट पहले पहुंच गया तो वहां पर फेलियर किसके कारण आया, कंक्रीट के कारण। अब कंक्रीट अगर फेल नहीं होता है, स्टील पहले फेल हो जाता है, तो हम कहते हैं कि वो किसके कारण फेलियर आया, स्टील के कारण। लेकिन अगर इस तरीके से कुछ अरेंजमेंट कर दिया जाए कि उसकी नेट, जो डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस है वो कुछ ऐसी है कि कंक्रीट और स्टील दोनों एक साथ फेल होते हैं, उसके लिए हम डिजाइन करें अगर, तब हम कहते हैं कि वो critical depth of neutral axis होती है उस वक्त उसके जो डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस होती है।
तो उसे XC से डिनोट किया। अब XC का मतलब क्या है कि जब कंक्रीट फेल होगा तब उस वक्त उसके अंदर जो स्ट्रेस होगा वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस के बराबर होगा ना। WSM method हमें कहता है कि हम फेलियर मान लेंगे, हो नहीं रहा एक्चुअल में, लेकिन मान लेंगे हम। कब मान लेंगे कि जब कंक्रीट के अंदर उसके मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस के बराबर अगर लोड आ गया तो हम उतनी उसकी क्षमता मान रहे हैं, उतना उसका हम मैक्सिमम कैपेसिटी मान रहे हैं। तो सिग्मा सीबीसी आ गया। अगर हम स्टील की बात करें तो उस केस में सिग्मा एस टी बाई एम आ गया। सिमिलर ट्रायंगल्स का हम यूज करेंगे, ये आपके पास sigma CBC by XC equals to sigma S T by M by D minus XC. यहां से इसको सिंप्लीफाई करते हैं, थोड़ा सा सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है XC की value M sigma CBC upon M sigma CBC plus sigma S T into D. अब इस इक्वेशन में तो हमें ये नजर आ रहा है कि critical depth of neutral axis जो है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, मॉड्यूलर रेशियो पे भी डिपेंड कर रही है, maximum permissible stress in concrete कितना है उस पर भी डिपेंड कर रही है, मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस स्टील में कितना है उस पर भी डिपेंड कर रही है। जबकि एक्चुअल में अगर मॉड्यूलर रेशियो की वैल्यू हम पुट कर दें इसके अंदर, तब वो सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर डिपेंड करती है, मॉड्यूलर रेशियो है two eighty upon three sigma CBC, two eighty upon three sigma CBC, sigma CBC से सिग्मा सीबीसी कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास आएगा कि मॉड्यूलर रेशियो जो है और जो critical depth of neutral axis है वो सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर डिपेंड करता है, ग्रेड ऑफ स्टील के ऊपर, और डिपेंड करता है डेप्थ के ऊपर, इन दोनों के ऊपर ही डिपेंड करता है। वर्किंग स्ट्रेस मेथड से अगर हम लिखते हैं कि critical depth of neutral axis X C की वैल्यू के इंटू डी के बराबर है, तो उसे हम कुछ इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है हमारे पास कि हमें कंपेयर करना होता है actual depth of neutral axis और critical depth of neutral axis. अगर actual depth of neutral axis छोटा रह जाता है, कम रह जाता है critical depth of neutral axis से, तो अंडर रीइंफोर्स सेक्शन हो जाता है। इक्वल है तो बैलेंस सेक्शन, और अगर XA is greater than XC तो ओवर रीइंफोर्स सेक्शन हम बोलते हैं। फिर आता है moment of resistance. Moment of resistance और बेंडिंग मोमेंट में डिफरेंस कितना है। बेंडिंग मोमेंट होता है एक्सटर्नली लोड आया उसके कारण जो बेंडिंग मोमेंट लगेगा या मोमेंट जो लगेगा वो हो गया bending moment. Moment of resistance होता है कि एक्सटर्नली लोड लगा उसके कारण बेंडिंग मोमेंट आया और हमारा सेक्शन कितना मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट रेजिस्ट कर सकता है वो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस। तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस उसकी कैपेसिटी है। और मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस पता करने के लिए हम ये कहते हैं कि पहला केस अंडर रीइंफोर्स सेक्शन के केस में, अंडर रीइंफोर्स सेक्शन उस सेक्शन को बोलते हैं जो पहले फेल कौन हो जाता है, अंडर रीइंफोर्स्ड, रीइंफोर्समेंट कम है। जैसे हम बोलते हैं ना कि अंडर एस्टिमेट कर लिया तो आपको कम एस्टिमेट कर लिया, वैसे अंडर रीइंफोर्स्ड मतलब स्टील कम प्रोवाइडेड है, यानी कि स्टील पहले फेल होगा यहां पर। तो जब स्टील पहले फेल होगा मतलब स्टील अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहले पहुंचा है, स्टील जो है वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहले पहुंचा है। तो अंडर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर actual depth of neutral axis ऊपर ही रह जाती है critical depth of neutral axis से, इसीलिए हमें एक्सए को यहां पर डिनोट किया। तो actual depth of neutral axis का मतलब कि यहां पर इस फाइबर के ऊपर स्ट्रेस स्ट्रेन जीरो होंगे। ऊपर वाले स्टील क्योंकि फेल हो रहा है, कंक्रीट तो फेल हो नहीं रहा, तो कंक्रीट में जो स्ट्रेस है उसे हमने सीए से डिनोट कर दिया।
स्टील के अंदर क्योंकि स्टील पहले फेल हो रहा है तो स्टील अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू पर पहुंचेगा, सिग्मा एस टी पर पहुंच गया। इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट उसे लिखा तो सिग्मा एस टी बाई एम हो गया हमारे पास। कंप्रेसिव फोर्स से टेंसाइल फोर्स तक का डिस्टेंस लीवर आर्म कहलाता है। हमें पता है बेसिक मोमेंट की डेफिनेशन होती है फोर्स इंटू डिस्टेंस। यहां पर अगर मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो compressive force into lever arm, इस कंप्रेसिव फोर्स से इस टेंसाइल फोर्स के बीच का डिस्टेंस जो है वो क्या कहलाएगा, लीवर आर्म। तो एक कपल फॉर्म हो रही थी जिसकी हम बात कर रहे थे, तो moment of resistance is equal to compressive force into lever arm. अब फोर्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि स्ट्रेस इंटू एरिया कर दो। फोर्स अपॉन एरिया जो है वो क्या होता है, स्ट्रेस होता है। तो अगर फोर्स कैलकुलेट करनी है तो आप कहेंगे कि स्ट्रेस इंटू एरिया, तो उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे, या तो आप ये कह लीजिए कि average stress into area under stress. तो एरिया अंडर स्ट्रेस की बात करेंगे तो इतना एरिया कंप्रेशन के अंदर है हमारे पास, तो एरिया अंडर स्ट्रेस हो गया B into X A, B into यहां तक की डेप्थ आपके पास एक्स ए, तो area under stress into at an average stress कितना है, यहां पर स्ट्रेस है जीरो, यहां पर स्ट्रेस है सी ए, तो zero plus C A by two कर लो तो एट एन एवरेज स्ट्रेस आ गया इंटू एरिया आ गया। तो average stress into area under stress multiplied by lever arm, तो हमने B into X A multiplied by average stress जो कि आपके पास zero plus C A by two आ गया into lever arm. Lever arm होता है कंप्रेसिव फोर्स से टेंसाइल फोर्स तक का distance. Actual depth of neutral axis यहां तक एक्स ए है। अब इस ट्रायंगुलर स्ट्रेस डायग्राम के अंदर जो इसका नेट कंप्रेसिव फोर्स होगा वो कहां पर लाई करेगा, वो इसके वन थर्ड के ऊपर लाई करेगा, एक्स ए बाई थ्री के ऊपर लाई करेगा। तो एक्स ए बाई थ्री पे हमने यहां पर इसको पुट कर दिया। तो area under stress into at an average stress कितना है इंटू लीवर आर्म, ये हमारे पास मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस बन गया। कंप्रेशन साइड से कैलकुलेट करें अगर हम, अगर टेंशन साइड से कैलकुलेट करते हैं तो हमें फिर से वही फार्मूला यूज करना है कि फोर्स इंटू लीवर आर्म वाला। तो टेंशन साइड से तो tensile force into lever arm, tensile force कितना लगेगा, एरिया अंडर स्ट्रेस कितना है तो एम ए एस टी है, फिर उसके बाद उस पर स्ट्रेस कितना लग रहा है, sigma S T by M लग रहा है, पुट कर दिया यहां पर। तो average area under stress multiplied by average stress into area under stress, तो average stress sigma S T by M, M into A S T area under stress into lever arm. Lever arm कितना हो जाएगा, यहां से लेके यहां तक की डेप्थ तो डी थी, इसमें से ऊपर वाला एक्स ए बाई थ्री हमने माइनस कर दिया तो D minus X A by three आ गया हमारे पास। फिर एक बैलेंस सेक्शन, बैलेंस सेक्शन कौन सा सेक्शन होता है जिसके अंदर स्टील और कंक्रीट दोनों एक साथ फेल हो रहे हैं। बैलेंस सेक्शन एक ऐसा सेक्शन है जिसके अंदर स्टील और कंक्रीट दोनों एक साथ फेल हो रहे हैं। तो दोनों एक साथ फेल होने का मतलब कि स्टील और कंक्रीट दोनों अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू पर एक साथ पहुंच रहे हैं। यानी कि स्टील जब फेल होगा तब कब बोलेंगे वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अकॉर्डिंग कि वो फेल हो रहा है, जब वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंच चुका है। कंक्रीट जब अपने वो सिग्मा सीबीसी जो उसका मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस है वहां तक पहुंच चुका है। तो बैलेंस सेक्शन के केस में दोनों अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंच जाते हैं। तो बैलेंस सेक्शन के केस में अगर हम डायग्राम बनाते हैं तो डायग्राम के अंदर हम यहाँ पर क्या एक्सप्रेस कर रहे हैं, सिग्मा सीबीसी। ये आपको ये बता रहा है कि जब कंक्रीट फेल होगा तो उसके आउटर मोस्ट फाइबर के ऊपर इतना स्ट्रेस होगा, जब स्टील फेल होगा तो उसके आउटर मोस्ट फाइबर पर इतना, जब स्टील फेल होगा तो उसके अंदर इतना स्ट्रेस होगा। ये हम यहाँ पर बना रहे हैं। फिर उसके बाद हमें वही कहना है कि moment of resistance is equal to compressive force into lever arm. Compressive force आपके पास आ जाएगी Area under stress B into X A या एक्स सी लिख देंगे यहाँ पर बैलेंस सेक्शन के केस में। एट एन एवरेज स्ट्रेस कितना होगा, तो जीरो से सिग्मा सीबीसी बाई टू, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर सिग्मा सीबीसी, तो zero plus sigma CBC by two into lever arm D minus X C. तो area under stress into average stress into lever arm, हमने यहाँ पर इसको एक्सप्रेस कर दिया। टेंशन साइड से कैलकुलेट करेंगे तो एरिया अंडर स्ट्रेस, टेंशन में कौन है, AST, in terms of concrete लिखेंगे एमएएसटी। स्ट्रेस कितना आ रहा है इसके करस्पॉन्डिंग, स्ट्रेस इसके करस्पॉन्डिंग आ रहा है सिग्मा एसटी बाय एम। तो area under stress multiplied by average stress multiplied by lever arm, इस तरीके से हम इसको एक्सप्रेस कर रहे हैं। एक बात बताओ, इतना डिटेल बताने की ज़रूरत है या नहीं है? मैं तो यही कोशिश कर रहा हूँ कि कोई नया दोस्त जो है वो भी समझ पाए, वो भी पढ़ पाए, और अगर जल्दी चलना है तो जल्दी बता दीजिए। एक घंटे में भी ख़त्म हो जाएगा आरसीसी, पाँच घंटे में भी ख़त्म हो जाएगा, है ना। आप बता दीजिए जैसा आपको सूटेबल लग रहा है। <clears throat> ठीक है, चलो। कफन बांध के बैठे हैं, कफन क्यों बांध रखा है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ओवर इन्फोर्स सेक्शन होता है। ओवर इन्फोर्स किस सेक्शन को बोलते हैं? ओवर इन्फोर्स सेक्शन के अंदर ये होता है कि जब ओवर इन्फोर्समेंट बहुत ज़्यादा स्टील प्रोवाइड कर देते हैं तो हमें देखने में तो ऐसा लगता है कि इतना सारा स्टील प्रोवाइड कर रहे हैं तो अच्छी बात ही तो है, स्ट्रक्चर सेफ हो रहा है, जबकि अच्छी बात नहीं होती है। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टील अगर आप प्रोवाइड कर देंगे तो उससे क्या हो जाएगा कि जब लोड आएगा तो उस लोड के अंदर स्टील टेंशन में अच्छा है तो टेंशन में तो वो स्ट्रक्चर फेल होगा नहीं, तो वो स्ट्रक्चर कैसे फेल हो जाएगा? कंक्रीट के कारण, कंक्रीट बर्स्ट कर जाएगा, कंक्रीट जो है वो फेल कर जाएगा, और कंक्रीट का फेलियर जो है वो ज़्यादा खतरनाक होगा। क्यों? क्योंकि जब कंक्रीट फेल होगा तो वो वार्निंग भी नहीं देगा। जैसे चौक है, अगर आप चौक को पकड़ के इस तरीके से आप लोड लगाएंगे या चौक को अगर आप बेंड करने की कोशिश करेंगे तो एकदम से टूटता है। इसी की जगह अगर आपके पास कोई स्टील वायर है तो उसको अगर आप तोड़ने की कोशिश करेंगे तो बार-बार आप उसको मूव करवाना पड़ेगा, या जब वो टूटेगी उसको पकड़ के खींच रहे हैं तो वो काफ़ी इलोंगेशन दिखाएगी, फिर उसके बाद वो टूटेगी। तो स्टील जो होता है वो फेल होने से पहले इलोंगेशन दिखाता है, आपको दिखेगा वो स्ट्रक्चर डिफ्लेक्ट होता हुआ, तो आपको पता लग जाएगा कि ये स्ट्रक्चर फेल होने वाला है और आप उसकी सेफ्टी इंश्योर कर सकते हैं, या फिर खुद की तो एटलीस्ट कर ही सकते हैं।
इसी पॉइंट ऑफ व्यू से हम कहते हैं कि कंक्रीट जो है वो स्ट्रक्चर देखने में पता ही नहीं लगेगा कि कब फेल होगा और एकदम से फेल हो जाएगा। तो ओवर रीइंफोर्स सेक्शन जो है वो इसीलिए अच्छा नहीं है क्योंकि वो वार्निंग प्रोवाइड नहीं करता है। तो ओवर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर फेल कौन होता है? कंक्रीट। यानी कि कंक्रीट अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू पर पहुंच रहा है कि कोड हमें कहता है कि कंक्रीट की बेंडिंग के अंदर ज्यादा से ज्यादा जो क्षमता है वो इतनी है, सिग्मा सीबीसी है। और किसी भी टाइम पर अगर कंक्रीट में स्ट्रेस की हम बात करें तो वो सी ए से डिनोट कर देते हैं, एक्चुअल स्ट्रेस कंक्रीट में कितना है। तो ओवर रीइंफोर्स सेक्शन में क्या होता है कि कंक्रीट के अंदर जो स्ट्रेस होता है वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंच चुका है, यानी कि कंक्रीट के कारण फेलियर आने वाला है। तो इसीलिए हम कंक्रीट के स्ट्रेस डायग्राम में इसे सिग्मा सीबीसी से हम डिनोट कर देते हैं। स्टील के अंदर अगर हम स्ट्रेस की बात करते हैं तो क्योंकि स्टील पहले फेल नहीं हो रहा है, यहां पर जब स्टील फेल नहीं हो रहा तो क्या स्टील अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर है क्या? नहीं है, अभी तो एक्चुअल स्ट्रेस है उसमें कुछ कम, तो इसीलिए यहां पर हम इसे T A by M express कर देते हैं। ओवर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस लिखेंगे, एरिया अंडर स्ट्रेस, तो एरिया अंडर स्ट्रेस क्या हो जाएगा, बी इंटू एक्स ए, ये एरिया अंडर स्ट्रेस हो गया, मल्टीप्लाइड बाय एवरेज स्ट्रेस, तो एवरेज स्ट्रेस इस न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर जीरो है, यहां पर सिग्मा सीबीसी है, तो एट एन एवरेज कितना स्ट्रेस लगा इस एरिया के ऊपर, तो वो zero plus sigma CBC by two कर लेंगे into lever arm D minus X A by three हो जाएगा। ये हमारे पास कंप्रेसिव साइड्स है। टेंशन साइड से अगर हम बात करें तो टेंशन साइड से कभी भी हम कैलकुलेट नहीं करते हैं, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस कभी भी टेंशन साइड से हम कैलकुलेट नहीं करते हैं ओवर इन्फोर्स सेक्शन का, क्योंकि ओवर इन्फोर्स सेक्शन के अंदर हमें पता ही नहीं लग पाता है, जब कंक्रीट एकदम से फेल हो गया हमें पता ही नहीं लग पाता है कि एक्चुअल में उस स्टील के अंदर कितना स्ट्रेस प्रेजेंट था, तो स्ट्रेस इन स्टील हम पता नहीं कर सकते हैं, इसीलिए ओवर इन्फोर्स सेक्शन के अंदर moment of resistance tension side से पता नहीं करते हैं। The assumption made in the theory of reinforced cement concrete beam is that all tensile stresses, ये सारे assumption है जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। If the ratio of overall depth does not exceed 10, the stiffness of the beam will ordinarily be satisfactory. ये अभी थोड़ी सी देर में हम पढ़ेंगे डिफ्लेक्शन के क्राइटेरियाज। डिफ्लेक्शन के क्राइटेरियाज में हम कहते हैं कि अगर आपके पास कोई कैंटिलीवर है तो उसके अंदर span to effective depth, uh, effective depth, span to effective depth ratio जो हमारी होती है वो सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स होती है। कैंटिलीवर के लिए सेवन और सिंपली सपोर्टेड के लिए ट्वेंटी और कंटिन्यूअस के लिए हम कहते हैं ट्वेंटी सिक्स। तो ये span to effective depth ratio हमें डिफाइन की जाती है डिफ्लेक्शन के क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करने के लिए। कहने का मतलब क्या है कि आप अगर मान लीजिए आपको कोई लेट से कोई गैराज बनाना है, ठीक है, अब उस गैराज के अंदर यहां से लेके यहां तक और आप पूरा आरसीसी का बना रहे हैं उसे, ठीक है, तो आपके पास ऑप्शन क्या है? आपके पास ऑप्शंस हैं कि आप बीच-बीच में आप उसको कोई भी जो सपोर्ट्स हैं, कॉलम्स हैं वो बनाते जाएं और फिर उसके बाद इनके ऊपर आप ऐसे बीम बना दिया आपने।
एक ऑप्शन तो ये हो सकता है। दूसरा ऑप्शन आप कहेंगे मैं तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा एक ही बीम बना दूँ, ठीक है, ऐसा तो ऐसा नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि उसके लिए स्पान टू इफेक्टिव, अब स्पान यहाँ पर कितना, ये स्पान कितना, यहाँ स्पान कितना, तो स्पान टू एक्चुअल में इसकी इफेक्टिव डेप्थ कितनी है ये रेशियो आपको देखना होता है। तो span to effective depth ratio हम डिफाइन करते हैं। तो कोई बीम अगर आपके पास है तो उस बीम का स्पान कितना है यहाँ से लेके यहाँ तक, और उसकी डेप्थ कितनी होनी चाहिए, ये डिफाइन कर देते हैं कि जितना ज्यादा स्पान होता जाएगा उतनी ही डेप्थ ज्यादा होनी चाहिए, ताकि वो उन पर्टिकुलर लोड्स को सेफ रहे या बहुत ज्यादा डिफ्लेक्ट ना कर जाए, बहुत ज्यादा डिफ्लेक्ट ना कर जाए। ये चीज इंश्योर करने के लिए हम स्पान टू डेप्थ रेशियो जो है इनकी डिफाइन करते हैं। कोड हमें बताता है बेसिकली। तो कोड कहता है कि अगर कैंटिलीवर बीम है तो seven span upon effective depth जो है वो सेवन होनी चाहिए, इससे एक्सीड ना करें। सिंपली सपोर्टेड के लिए ट्वेंटी और अगर कंटिन्यूअस की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स। ये वाली वैल्यूज को आप मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, टेन बाय स्पान से। इस वाली वैल्यूज को टेन बाय स्पान से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर ये वाली वैल्यूज जो है for spans greater than ten metre के लिए अगर आपको दी हो तो इसे टेन बाय स्पान से मल्टीप्लाई कर देंगे। In a singly reinforced beam the effective depth is measured from its compression edge to tensile reinforcement. The moment of couple set up in a section of beam by the longitudinal compressive and tensile force is known as moment of resistance की डेफिनेशन आपको दे रखी है। In a cantilever beam main reinforcement is provided. Cantilever beam जो हमारी होती है वो कैंटिलीवर बीम डिफ्लेक्ट जब करेगी, वो कैंटिलीवर बीम डिफ्लेक्ट करती है कुछ इस तरीके से। अगर कैंटिलीवर कुछ ऐसे डिफ्लेक्ट करेगा तो ऊपर टेंशन आता है, नीचे कंप्रेशन आता है, इसीलिए टेंशन साइड में स्टील प्रोवाइड करते हैं। तो कंप्रेशन वाले या ये कह लीजिए न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर वाले रीजन के ऊपर हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, स्टील प्रोवाइड कर रहे हैं। अंडर रीइंफोर्स सेक्शन की प्रॉपर्टीज क्या है ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अंडर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर पहले कौन फेल होता है, स्टील, यानी कि स्टील अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंचता है, स्टील पहले फेलियर होगा, स्टील के कारण फेलियर आता है। स्टील अगर फेल होगा तो स्टील फेल होने से पहले वार्निंग देता है, इसके अंदर आपको सफिशिएंट वार्निंग मिलती है। बैलेंस सेक्शन के अंदर अगर हम बात करें तो स्टील और कंक्रीट दोनों एक साथ फेल हो रहे हैं, यानी कि दोनों अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंच रहे हैं, यानी कि हम दोनों की स्ट्रेंथ को यूटिलाइज कर पाएंगे। अंडर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर स्टील पहले फेल हो गया, क्या कंक्रीट अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंचा? क्या कंक्रीट जितना स्ट्रेस ले सकता था उतना स्ट्रेस उस पर आया? नहीं आया, तो हमने उसका अच्छे से यूटिलाइजेशन नहीं किया। तो इस केस में हम ये कह सकते हैं कि बैलेंस सेक्शन में स्टील और कंक्रीट दोनों एक साथ फेल हो रहे हैं। जब दोनों एक साथ फेल हो रहे हैं तो हमने उनकी स्ट्रेंथ का पूर्ण इस्तेमाल कर लिया। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास इसके अंदर एक पॉइंट आता है, क्योंकि इसके अंदर स्टील भी फेल हो रहा है तो स्टील अपने फेलियर तक पहुंचने से पहले सफिशिएंट इलोंगेशन दिखाएगा, यानी कि सफिशिएंट वार्निंग प्रोवाइड करता है। जब सफिशिएंट वार्निंग वो प्रोवाइड करेगा तो बैलेंस सेक्शन हमारे लिए इकोनॉमिकल भी हो गया और अच्छा भी हो गया इस पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो आता है हमारे पास over reinforce section.
नेक्स्ट आता है over reinforced section. Over reinforce section की अगर बात करें, फोन गिर गया था, आप में से किसी ने बहुत ही मन से कुछ कुछ बोला होगा जिसके कारण ऐसा हुआ। क्यों परेशान हो रहे हैं आप? कोई प्रॉब्लम है बता दीजिए ना। नहीं, कुछ नहीं टूटा, सब all good, everything is fine. Apple one plus दोनों ही हैं दोस्त, दोनों की अपनी अपनी खासियत है। एंड्रॉयड मुझे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। चलो, कोई मिनी हार्ट अटैक नहीं आया, फ़ोन है यूज़ करने के लिए, गिरता पड़ता रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। हार्ट अटैक मुझे तब आता है जब रात को एक ऐसा सपना आता है जिसमें ये होता है कि सुबह नौ बजे क्लास थी और मैं सोता हुआ रह गया, कि नींद आ गई एकदम से, इधर से क्लास शुरू हो गई। तब ऐसे एकदम सपने में ऐसे लगता है कि अरे क्लास कैसे मिस हो गई। फिर उठ के टाइम देखते हैं कि हाँ अभी टाइम है। चलो आगे बढ़ते हैं। ऐसा होता है अक्सर, ऐसे ऐसी चीज़ें होती हैं, या कई बार ये होता है कि जैसे ऐस, ऐसा होता है, मेरे साथ तो होता है, मुझे नहीं पता बाकी एजुकेटर्स का होता है नहीं होता। कई बार क्लास ख़त्म हो गई, क्लास ख़त्म होने के बाद जो है आधा घंटा निकल गया, फिर आधे घंटे बाद एकदम से याद आता है जब इस रूम में घूम चुके होते हैं, स्टूडियो रूम में फ़ोन पे बात कर चुके होते हैं घर वालों से और भी कुछ कुछ चीज़ें, तो तब जाके ऐसे रियलाइज़ होता है कहीं अभी तक स्ट्रीम ऑन तो नहीं है, उसको देखते हैं, फिर कैमरा चेक करते हैं ऑफ है या नहीं है। तो ऐसे वाली चीज़ जो है हो जाती है कई बार। कई बार मतलब ये ऑनलाइन के फ्लॉज कह लीजिए कुछ कुछ थोड़े बहुत जो है, जहाँ पर ये लगता है कि जो प्राइवेसी कंसर्न्स थोड़े बहुत हो जाते हैं। नहीं ऐसा डर लगता है, इससे रिलेटेड सपने भी आ जाते हैं कभी-कभी कि हाँ मैं स्टूडियो रूम में कुछ भी बैठे हैं, अपने ही जोन में कुछ हैं, और फिर ऐसा याद आता है कि ये स्ट्रीम अगर हो गया कभी किसी दिन लाइव स्ट्रीम हो जाए। ऐसा अक्सर जैसे यूजुअली मुझे नहीं पता आपने कभी देखा हुआ नहीं होगा, बट As I am from the same field तो कुछ ऐसे इंसिडेंट्स मैंने भी सुने हैं और इवन खुद भी देखे हैं जिसमें कई बार पता नहीं लग पाता है एजुकेटर को कि वो लाइव रह जाता है या फिर रैंडमली जो है कई बार ये होता है कि कुछ हॉट कीज सेट की हुई होती हैं लाइव स्ट्रीम ऑन करने के लिए, जैसे शॉर्टकट कह लीजिए। तो शॉर्टकट नॉर्मली एजुकेटर कोई काम कर रहा है और वो शॉर्टकट जो है वो प्रेस हो गया और बैकग्राउंड में जो स्ट्रीमिंग जो स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर है वो भी चल रहा था, तो वो स्ट्रीम करना एकदम से शुरू कर देगा यूट्यूब के ऊपर। तो ऐसे भी कुछ कुछ छोटे मोटे फ़नी इंसिडेंट्स हुए हैं जिसके बाद हाँ ठीक है, एडिटिंग टीम जो होती है वो ऑब्जर्व कर रही होती है कि कुछ भी ऐसा अगर लाइव जाता है तो वो इंस्टेंटली उसको बंद भी कर देते हैं। लेकिन नहीं, अभी तक भगवान की कृपा से ऐसा नहीं हुआ है हमारे साथ कुछ भी। हाँ, एक्सपोजर कंडीशन, लेकिन हाँ ऐसी चीज़ें जो हैं जो ऑनलाइन पढ़ाते हैं वो रिलेट कर पाते हैं ज़्यादा बेटर कि हाँ ऐसा कभी कभी ना कभी ऐसा लगता रहता है कि दिन में एक आध बार इधर उधर जाते हैं फिर भी चेक कर ही लेते हैं कि हाँ कैमरा बंद है, स्ट्रीमिंग बंद है, जिस लैपटॉप से स्ट्रीम करते हैं वो बंद है ना, या ऐसा कुछ तो नहीं है। चलो, तो इसीलिए ध्यान रखना पड़ता है इन सारी चीज़ों का। कई बार ऐसी चीज़ें भी होती है कुछ, अगर मान लीजिए यूक्रेन पर क्या कहना है, देखिए यूक्रेन जो है रशिया के सबके अपने अपने पॉइंट्स हैं। अगर हम बात करें कि लोगों का देखा जाए तो तो वॉर होनी नहीं चाहिए, कारण जो भी है वो डिस्कशंस जो हैं वो किए जा सकते हैं, वॉर होनी नहीं चाहिए लोगों की, जो लोग क्यों सफ़र करें इस चीज़ के अंदर। अगर दो कंट्रीज़ की बात है, और हाँ ठीक है लोगों के एंड से देखें तो लोग अपने देश के लिए लड़ रहे हैं वहाँ पर, वो अच्छी चीज़ है, उनकी एनर्जी जो है वो काबिल तारीफ़ है। यूक्रेन के जितने भी सोल्जर्स हैं उनकी एनर्जी काबिल तारीफ़ है कि वो उनको पता होते हुए भी कि उनकी आर्मी और उनके जो भी संसाधन है वो कितने कम हैं, सीमित हैं, उसके बावजूद भी वो इतनी करेज दिखा रहे हैं। और साइड बाय साइड उनके प्रेसिडेंट की भी बात करें तो वो भी मतलब अच्छा इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि हाँ ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ बोल रहे हैं, वो भी वहाँ पर इक्वली पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस ओवरऑल प्रोसेस में। रशिया के एंड से देखें तो रशिया जो है वो एज अ कंट्री अगर हम बात करें तो एज अ कंट्री डेफिनेटली जब भी किसी कंट्री की सिक्योरिटी पे अगर कोई कंसर्न आता है, या फिर आप ये कह लीजिए कि आप अगर उस कंट्री के आसपास जो है, उस कंट्री के आसपास कुछ ऐसे एरियाज जो हैं वो धीरे धीरे बनने लग जाएं जहाँ पर उनको सिक्योरिटी थ्रेट हो, तो उसके लिए वो क्या करेगा, डेफिनेटली कोशिश करेगा कि ऐसा ना हो। ठीक है, जैसे नाटो में वो ज्वाइन ना करे, अगर वो कर लिया तो फिर यूएस आर्मी रशिया के आसपास रहेगी हमेशा, तो कहीं ना कहीं सिक्योरिटी कंसर्न्स आ जाते हैं। इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एक होता है कि हमारा ओपिनियन इंसानियत के नाते पे, तो जिसमें ये कहता है कि युद्ध नहीं होना चाहिए, लोगों की बहुत ज़्यादा डेथ हो रही है, बहुत सारे लोग सफ़र कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ गया, डर के डर का माहौल है टोटली, और उनका फ्यूचर अनसर्टेन है कि आगे की उनकी ज़िंदगी क्या होगी। तो कोई भी वॉर जो होती है वो पूरी अर्थव्यवस्था को और लोगों की ज़िंदगी जो होती है उसको एकदम तहस नहस कर देती है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए।
दूसरी तरफ से अगर हम बात करें राजनीतिक पॉइंट ऑफ व्यू से, या फिर हम कह लीजिए कि इंडिया को इसमें क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए, उस पॉइंट ऑफ व्यू से और थोड़ा सा हिस्ट्री को अगर खंगाल के देखा जाए तो यही निकल के आता है कि रशिया जो है that has been a good friend of India, अगर अब तक की हम बात करें। और उल्टा ऐसा हुआ है कि यूक्रेन ने बहुत सारे जो मुद्दों के ऊपर इंडिया को अपोज किया है, इंडिया को वहाँ पर फेवर नहीं किया है उसके अंदर। तो उन बातों को अगर देखा जाए तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक है, since Russia has been a friend of India, तो इंडिया जो है वो कहीं ना कहीं अगर डायरेक्ट फेवर तो नहीं बोलेगा कि हाँ आप युद्ध करो, ठीक कर रहे हो, ठीक कर रहे हो, ऐसा तो नहीं, लेकिन हाँ ऐसा भी नहीं कर सकता इंडिया की जाके वहाँ पर रोके या बीच में पार्टिसिपेट उसमें करें। हाँ, तालिबान ने, तालिबान ने भी बोला है कि युद्ध सही नहीं है। हाँ जी, शुक्रिया दोस्त। हाँ जी, दोनों ही बातें हैं। देखो फ्रेंड है रशिया तो वी शुड, मतलब हमारा फ्रेंड है अगर ऐसे कह लीजिए इस पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक है, वहाँ पर इंटरफियर नहीं कर सकते हैं क्योंकि रशिया ने वैसे ही क्लियरली बोला हुआ है कि हाँ कोई भी जो अगर बीच में आएगा तो कॉन्सिक्वेंसेज जो हैं वो काफ़ी डिजास्ट्रस होंगे सभी के लिए जो भी पार्टिसिपेट करेगा। तो वो चीज़ अलग है कि हाँ ठीक है, आप यूक्रेन को अगर आप वैसे अगर सपोर्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ तो ठीक है इंसानियत के नाते पे तो वॉर तो जो है वो कहीं पर भी नहीं होनी चाहिए, चाहे हमारा दोस्त कर रहा है, अगर हमारा दोस्त भी कोई गलत काम करता है तो हम उसे बोलते हैं कि हाँ war is not an option, या अहिंसा जो है वो एक ऑप्शन नहीं है इस चीज़ का। बातचीत से अगर मुद्दे हल हो सकते हैं, अगर सेटल डाउन हो सकते हैं, तो just for the sake of हम अपना एक जो है एडमिनेंट नेचर दिखाते हैं, हम अपना अड़ियलपन दिखाते हैं कि मैं तो ऐसे करके दिखाऊंगा, और उस करने के चक्कर में बहुत सारे लोगों को सफ़र अगर करना पड़ रहा है तो वो सही चीज़ नहीं है। अपनी पावर को, अपना वर्चस्व दिखाने के और भी बहुत तरीके होते हैं। This is not the way कि हाँ आप डायरेक्टली जो है इन्वेड करो या इतने लोगों को आप मारो इस तरीके से, तो वॉल जो है वो हल नहीं है। ठीक है, चलो हमारे इंडिपेंडेंस की भी अगर हम बात करें तो हमारे इंडिपेंडेंस पे भी स्टार्टिंग में मेथड जो है वो अप्लाई किए गए कि हाँ हम जो है अहिंसा तरीके से हमारी इंडिपेंडेंस अगर ले पाए, इंडिया अगर इंडिपेंडेंट हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं जो है जब ये चीज़ें जो है वो काम करती हुई नज, नहीं नज़र आई तो भगत सिंह जैसे लोग भी थे जिन्होंने इतने ज़्यादा हिम्मत दिखाई और जिन्होंने ऐसे एक्शंस लिए जिसमें कहीं ना कहीं ये दिखाने की कोशिश की गई कि yes we are also capable, हमारे अंदर भी एनर्जी है, आज जो यूथ है इंडिया का वो किसी से भी कम नहीं है, हम अपने इंडिपेंडेंस अगर आप बोलने से नहीं देंगे तो हम अपने हक से ले लेंगे इसको। तो वो चीज़ भी रहती है। तो जब आप अपनी इंडिपेंडेंस के लिए फाइट करते हैं तब तो आपको सब कुछ ही करना है, अपनी जी जान लगानी ही होती है, लेकिन अगर आप किसी और के ऊपर अपना दिखाना चाहते हैं अपनी पावर अगर आपको शो करनी है तो आप ऐसे शो करिए। आज सभी जो बड़े बड़े जितने भी देश हैं, सभी देशों के पास अब न्यूक्लियर वेपन्स हैं ही हैं, लेकिन कोई यूज़ थोड़े ना करता है। बस सब बना क्यों रहे हैं ये दिखाने के लिए कि yes we are capable of this particular thing, we are strong, बस ये आपको शो करना है। तो वहाँ तक बातें ठीक है, लेकिन आप उसको कर रहे हैं, अप्लाई करके देख रहे हैं आप उसको, या फिर जो युद्ध एक्चुअल में अगर हो रहा है तो वो चीज़ गलत है। वो कहीं ना कहीं सिर्फ उस पर्टिकुलर कंट्री के लिए नहीं है, पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड को ही वो इम्पैक्ट करता ही है, चाहे शॉर्ट टर्म में चाहे लॉन्ग टर्म में। तो प्रॉपर्टीज ऑफ बैलेंस सेक्शन हो गई। ओवर इन्फोर्स के अंदर पहले फेल होगा कंक्रीट। अगर पहले कंक्रीट फेल हो गया यानी कि कंक्रीट अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस के ऊपर पहुंचा, यानी कि ब्रिटल फेलियर हमें देखने को मिलता है। ओवरऑल समरी की अगर मैं बात करूं तो actual depth of neutral axis calculate करनी होती है, एरिया अंडर स्ट्रेस, फिर multiplied by sorry actual depth of neutral axis moment of area. तो मोमेंट ऑफ एरिया कैलकुलेट किया कंप्रेशन साइड से, टेंशन साइड से, actual depth of neutral axis. फिर उसके बाद critical depth of neutral axis M sigma CBC upon M sigma CBC plus sigma S T into D. और फिर हमारे पास आता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेक्शन, जिसके अंदर बैलेंस सेक्शन, जिसमें हम कहेंगे actual depth of neutral axis critical के बराबर होती है। उस वक्त स्टील के अंदर और जो स्ट्रेस होता है वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस के बराबर, कंक्रीट में जो स्ट्रेस होता है वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस के बराबर। अंडर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर पहले कौन फेल होता है? अंडर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर पहले फेल होता है स्टील, यानी कि स्टील जो है वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंचेगा, लेकिन कंक्रीट के अंदर जो एक्चुअल में स्ट्रेस होगा वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस से कम होगा। ओवर रीइंफोर्स सेक्शन की अगर हम बात करें तो actual depth of neutral axis जो है वो बड़ी होती है critical depth of neutral axis से। इसका मतलब कि कंक्रीट जो है ओवर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर पहले फेल करता है, कंक्रीट अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू के ऊपर पहुंच जाता है, स्टील के ऊपर मैक्सिमम स्ट्रेस जो है नहीं आता है जितना वो बियर कर सकता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है moment of resistance. Moment of resistance area under stress into average stress बना force, force into lever arm, area under stress into sorry area under stress into average stress into lever arm. इसी तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं अलग अलग सेक्शन का। बस इनमें आपको ये ध्यान रखना है, बैलेंस सेक्शन है तो स्टील के अंदर, कंक्रीट के अंदर जो मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस है वो यूज करना है, स्टील में मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस यूज करना है। अगर अंडर रीइंफोर्स्ड है मतलब पहले फेल होगा स्टील, यानी कि स्टील अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर पहुंचेगा, तो सिग्मा एस टी यहाँ यूज करेंगे, यहाँ पर सिर्फ सी ए लिखेंगे क्योंकि कंक्रीट अपने मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस पर नहीं पहुंचा है। इसी तरीके से ओवर रीइंफोर्स सेक्शन की बात करें, ओवर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर दोनों सॉरी ओवर रीइंफोर्स सेक्शन के अंदर कंक्रीट पहले फेल हो रहा है तो सिग्मा सीबीसी यहाँ लिखेंगे और टेंशन साइड से तो कैलकुलेट ही नहीं करेंगे, ये लिखना ही नहीं है। टेंशन साइड से तो ओवर इन्फोर्स के अंदर कैलकुलेट ही नहीं करते हैं।
नेक्स्ट बात आती है डिजाइन फार्मूला। डिजाइन फार्मूला की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर क्यू बी डी स्क्वायर याद रखना है ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये डिजाइन की बात जब हम कन्वेंशनल के क्वेश्चंस करते हैं तो वहां पे बात आती है बस आपको। तो क्यू बी डी स्क्वायर से आपको याद रखना है, जहां पर क्यू की वैल्यू होगी हाफ सी जे के, सी की value sigma C B C, J जो होता है लीवर आर्म कांस्टेंट होता है जिसकी value one minus K by three होती है, और के की value M sigma C B C upon M sigma C B C plus sigma S T. तो बस आपको ये याद रखना है, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस एक बैलेंस सेक्शन के लिए अगर आप लिखेंगे क्यू बी डी स्क्वायर लिखेंगे, क्यू के अंदर ये वैल्यूज क्या क्या हैं ये आप यहां से देख सकते हैं, very simple. Then comes design formula लिख दिया हमने टेंशन साइड से। डबली रीइंफोर्स सेक्शन की जरूरत क्यों पड़ी? डबली रीइंफोर्स सेक्शन की जरूरत इसलिए पड़ी कि अगर एक्सटर्नल बेंडिंग मोमेंट जो है वो ज्यादा आ रहा है एज कंपेयर टू एक singly reinforce balance section resist कर सकता है, तो हमें और ज्यादा स्टील प्रोवाइड करना पड़ेगा। जैसे कि एक्सटर्नली बेंडिंग मोमेंट जो आया वो ज्यादा है एज कंपेयर टू एक सिंगली रिइंफोर्स बैलेंस सेक्शन जितना रेजिस्ट कर सकता है, तो हमने कुछ स्टील प्रोवाइड कर रखा था एएसटी किसके करस्पॉन्डिंग, जितना moment of resistance balance section का है, तो उसके लिए तो एएसटी प्रोवाइड कर रखा था। अब अगर एडिशनल बेंडिंग मोमेंट आया, एडिशनल कितना बचा, तो इन दोनों का डिफरेंस कह लीजिए, इतने के लिए तो डिजाइन कर ही रखा है सिंगली रिइंफोर्स सेक्शन जिसके अंदर इतना स्टील दे रखा है। अगर ये जो डिफरेंस बच गया उसके लिए हमें ए एस टी वन और एक्स्ट्रा स्टील प्रोवाइड करना पड़ेगा। जब और एक्स्ट्रा स्टील प्रोवाइड कर दिया तो ज्यादा स्टील होने की वजह से ये सेक्शन ओवर इन्फोर्स हो रहा था, ये सेक्शन ओवर इन्फोर्स हो रहा था, तो हमें इसे बैलेंस करने के लिए कंप्रेशन साइड में भी हमने स्टील प्रोवाइड कर दिया, जिसे हमने कहा area of steel in compression provide कर दिया। तो इसे हम ओवरऑल डिजाइन करेंगे यहाँ पर। अब क्योंकि वर्किंग स्ट्रेस मेथड है, क्योंकि यहाँ पर सारी बातें कंक्रीट के टर्म्स में हो रही है, तो मॉड्यूलर रेशियो जो यहाँ पर यूज करेंगे कंप्रेशन के अंदर, वो हम मॉड्यूलर रेशियो यूज करते हैं 1.5 एम। अब 1.5 एम क्यों यूज किया, सिर्फ एम क्यों नहीं यूज किया? ये इसलिए यूज किया क्योंकि यहाँ का जो स्टील है वो स्टील कंटिन्यूअसली कंप्रेशन के अंदर है, इसके आसपास का कंक्रीट इसको क्या कर रहा है, कंप्रेस कर रहा है। तो इस इफेक्ट के कारण और इस क्रीप के कारण, इस कंटिन्यूअस कंप्रेस, कंप्रेसिव स्ट्रेस के अंदर रहने के कारण इस स्टील के अंदर मॉड्यूलर रेशियो जो है 1.5 हम कंसीडर करते हैं। तो ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछ सकता है कि टेंशन जोन के अंदर एरिया ऑफ स्टील जो है उसको एम ए एस टी लिखते हैं, कंप्रेशन में उसे 1.5 एम ए एस सी लिखते हैं। उसके बाद कैसे करते हैं डबली रिइंफोर्स सेक्शन को? सबसे पहले critical depth of neutral axis calculate करो, फिर उसके बाद actual depth of neutral axis calculate करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स होंगे। आपने इस पूरे डबली रीइंफोर्स सेक्शन को किस नजर से देखना है? आपने उसको इस नजर से देखना है कि आपने सबसे पहले इस सेक्शन को कैसे लिखा, दो फॉर्म के अंदर इसे एक्सप्रेस करना है। पहला कि कंक्रीट है और कंक्रीट में इस पूरे डबली रिइंफोर्स सेक्शन को कैसे देखना है कि एक तो कंक्रीट था और उसमें सिर्फ इतना स्टील था जो कि बैलेंस सेक्शन, एक सिंगली रिइंफोर्स बैलेंस सेक्शन के बराबर स्टील था, और फिर ऊपर वाले रीजन में सिर्फ होल्स थे। फिर उसके बाद आपको क्या देखना है कि सिर्फ और सिर्फ स्टील देखना है जो एडिशनल स्टील प्रोवाइड किया था एक्स्ट्रा वाले बेंडिंग मोमेंट के लिए, और इसको बैलेंस करने के लिए जो आपने स्टील प्रोवाइड किया था कंप्रेशन साइड में, ये आपको प्रोवाइड करना है।
फिर उसके बाद क्या करना है, ये जो आपके पास area of steel in compression था इसको हटा दें और कितना कंक्रीट लिख दें in terms of concrete express करने के लिए, तो 1.5 एम ए एस सी, इसके लिए हम कहते हैं एम इंटू ए एस टी की फॉर्म में हमने इसे लिख दिया। अब आपको यहाँ पर actual depth of neutral axis कैसे कैलकुलेट करना है, moment of area of compression side equals to moment of area of tension side. Compression side का लिखेंगे तो बी इंटू, ये हमारे पास हो गया बी और ये हमारे पास हो गया यहाँ पर एक्स ए, तो बी इंटू एक्स ए पूरा एरिया कंसीडर कर लिया इंटू एक्स ए बाई टू, तो पूरे का मोमेंट ऑफ एरिया आ गया, जबकि यहाँ पर तो होल्स थे तो उसके लिए माइनस करना पड़ेगा हमें, तो उसके लिए हमने माइनस किया A S C into X A minus D C. A S C हो गया एरिया ऑफ इन होल्स का और एक्स ए में से ये इतना डिस्टेंस डी सी हमने माइनस कर दिया, तो हमारे पास आ गया actual neutral x, moment of area किस साइड का, सिर्फ इस कंक्रीट का बिना इन होल्स के इतना आ गया। अब हमें कंप्रेशन साइड का लिखना है, तो ये हमारे पास स्टील बचा, ये स्टील को अगर इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट लिखेंगे तो 1.5 एम ए एस सी लिखेंगे, तो 1.5 एम ए एस सी लिखा हमने इनटू डिस्टेंस, तो इस एक्सिस से हमें मोमेंट ऑफ एरिया निकालना है, तो ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा, ये एक्स ए था तो एक्स ए में से ये डी सी माइनस कर देंगे तो एक्स ए माइनस डी सी आ गया, equals to M A S T into area of steel under tension into D minus X A. ये हालांकि मेंस का पार्ट है, ऑब्जेक्टिव में आपसे नहीं पूछेगा, लेकिन फिर भी मैं फटाफट इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप इसके बाद मेंस कभी पढ़ेंगे ये मैराथन सेशन लेने के बाद। देन कम्स हमें यहाँ पर actual depth of neutral axis हमने लिख दिया, तो ये वाला एरिया आपका कंक्रीट की वजह से, ये होल्स का माइनस करके, फिर उसके बाद आपने ये स्टील की वजह से, कंप्रेशन वाले स्टील के वजह से, और ये आपका टेंशन वाला जो मोमेंट ऑफ एरिया हो गया। फिर उसके बाद आपको कंपेयर करना है, बैलेंस सेक्शन है, अंडर इन्फोर्स्ड है, ओवर इन्फोर्स सेक्शन है, and then moment of resistance. Moment of resistance के लिए फिर से वही कहानी पूरी, compressive force into lever arm, tensile force into lever arm. अब यहां पर मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस थोड़ा सा जल्दी से और ध्यान से देखिएगा। एरिया अंडर कंप्रेशन, तो इस केस में एरिया अंडर कंप्रेशन मैंने लिख दिया बी इंटू एक्स है, तो एरिया अंडर कंप्रेशन आ गया। अब इसमें होल्स वाला एरिया भी इंक्लूड कर लिया, जबकि एक्चुअल में यहाँ पर कंक्रीट है ही नहीं इन होल्स के अंदर, तो B into X A into average stress, average stress इस फाइबर पर स्ट्रेस जीरो, यहां तक आते आते सी ए, तो एट एन एवरेज स्ट्रेस कितना हुआ, zero plus C A by two, तो area under stress into average stress हमने लिखा, इंटू लीवर आर्म लिख दिया, लीवर आर्म हमारे पास X A minus D minus X A by three हमने लिख दिया, तो ये हमारे पास आ गया इतना। इसका मतलब ये हुआ कि पूरा कंक्रीट कंसीडर करते हुए मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस लिख दिया इसकी वजह से। फिर क्या करेंगे हम यहाँ पर, इसमें से माइनस करना पड़ेगा, ये कंक्रीट के अंदर तो ये इन होल्स में तो कंक्रीट था ही नहीं, तो उसकी वजह से मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस माइनस करेंगे, चाहे वो बहुत थोड़ा सा ही क्यों ना है। तो एरिया ऑफ स्टील के बराबर एएससी के बराबर कंक्रीट था यहाँ पर, और इसके करस्पॉन्डिंग इस लेवल पर कितनी फोर्स थी वो हमें देखनी होगी यहाँ से।
कि इस लेवल के ऊपर कितनी फोर्स थी, सी डैश थी, इसकी सीध में कितना स्ट्रेस लग रहा था, ये कह लीजिए इसके सीध में कितना स्ट्रेस लग रहा था, तो सी डैश लग रहा था, तो area under stress multiplied by कितना स्ट्रेस लग रहा था, तो ये इसकी वजह से हमने माइनस कर दिया, ये फोर्स आ गया इनटू लीवर आर्म। अब इसकी वजह से लीवर आर्म क्या हो जाएगा, डी माइनस डी सी हो जाएगा। तो ये पूरा एक्सप्रेशन जो हमारे पास निकल के आता है, ये पूरा एक्सप्रेशन क्या बता रहा है कि ये ऐसी कंक्रीट जिसमें होल्स थे उसका मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस है। अब उसके अंदर ऐड करना पड़ेगा ये कंप्रेसिव वाला स्टील, इसकी वजह से जो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस है, तो एरिया अंडर स्ट्रेस 1.5 एम ए एस सी, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई करना है इसको इनटू करस्पॉन्डिंग स्ट्रेस कितना है, तो इसके सामने स्ट्रेस देख लीजिए, सी डैश से डिनोट कर रखा है, सी डैश से मल्टीप्लाई कर दिया into lever arm D minus D C. Lever arm क्या हो जाएगा, कंप्रेसिव फोर्स से टेंसाइल फोर्स का डिस्टेंस, ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस डी है, इसमें से डी सी ऊपर वाला कवर हमने माइनस कर दिया। तो ये आपको ऐसे एक्सप्रेस करना है। आप प्रवीण एक बार टेलीग्राम पे या इंस्टा पे आप टेक्स्ट करिएगा, वी विल डिस्कस। देखिए ये हमारे पास आ गया मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस इसका। अब मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस अगर टेंशन साइड से लिखना है तो एवरेज स्ट्रेस कितना है, एवरेज स्ट्रेस आ जाएगा हमारे पास T A by M into कितना आपके पास एरिया है, तो M A S T area है, तो स्ट्रेस इंटू एरिया फोर्स आ गया इंटू लीवर आर्म आपने कर दिया यहाँ पर। दोनों के केस में ए एस टी बैलेंस वाला भी और यहाँ पर ए एस टी वन वाला भी, लीवर आर्म दोनों के केस में अलग अलग हो जाएंगे। यहाँ पे यहाँ वाला लीवर आर्म, यहाँ पे यहाँ वाला लीवर आर्म हम यूज करेंगे, तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस आ गया। डिजाइन फार्मूला की अगर हम बात करें तो डिजाइन फार्मूला सेम आपको क्यू बी डी स्क्वायर जो है उससे आपको यूज करना होता है। मेंस जब पढ़ेंगे या मेंस के जब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तब आगे इसके अंदर फर्दर हम देखेंगे कैसे हमें डिजाइन करना होता है। Effective width of beam, T beam की अगर हम बात करें तो टी बीम के अंदर आपके पास ये डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव में पूछे जाने वाले सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है, अगर टी बीम से क्वेश्चन होता है तो वो टी बीम की इफेक्टिव विड्थ आपसे पूछ सकता है। तो L naught by six plus width of web plus six time depth of web, किस केस में, अगर आप टी बीम की बात कर रहे हैं। आइसोलेटेड टी बीम है अगर, तो L naught by L naught by B plus four plus width of the web. तो ये आपसे डायरेक्टली एग्जाम में आपसे इफेक्टिव विड्थ का फॉर्मूला भी पूछा हुआ है ईएससी के अंदर, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल भी पूछा हुआ है कि effective width of T beam कितना होता है। तो टी बीम आपके पास है, आइसोलेटेड टी बीम अगर आपके पास है L beam, L beam से तो बहुत कम पूछे हैं, लेकिन फर्स्ट दो केस जो हैं उनसे रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं, तो आपको इनको फॉर्मूलों को शॉर्ट नोट्स में लिख लेना है और अच्छे से आपको इनको याद भी कर लेना है। अब अगर टी बीम की बात करें तो टी बीम के अंदर हमारे पास दो केस बनते हैं। पहला केस कि जब इसकी actual depth of neutral axis जो है वो किसके अंदर आ रही है, अगर फ्लेंज के अंदर ही आ रही है तो हम ये बोल देते हैं कि सेम रेक्टेंगुलर वाला सीन होगा, जो हमने एक रेक्टेंगुलर बीम के लिए डिजाइन किया तो सेम तरीके से आपको प्रोसीड करना है। तो case one, when actual depth of neutral axis flange में ही लाई कर रही है तो सेम आपको स्टेप्स अडॉप्ट करने हैं, सेम तरीके से मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस तक आपको कैलकुलेट करते हुए जाना है। दूसरा केस आता है कि अगर actual depth of neutral axis जो है वो वेब में लाई करती है, तो वेब में लाई करेगी तो वेब में लाई करने के लिए मतलब अब आपका मोमेंट ऑफ एरिया जब आप कैलकुलेट करेंगे ना तो मोमेंट ऑफ एरिया आपको इस पूरे रीजन का कैलकुलेट करना पड़ेगा। मोमेंट ऑफ एरिया इस वेब का भी कैलकुलेट करना पड़ेगा और इस फ्लेंज का भी आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, B F into D F, तो इसका एरिया इंटू न्यूट्रल एक्सिस के about moment of area calculate कर रहे हैं, तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस आपको लेना है। अब ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, एक्स ए में से माइनस कर दीजिए किसको, डी एफ को, तो इतना डिस्टेंस आ गया x A minus D F, और उसमें ऐड कर दीजिए एक्स ए माइनस, उसमें से आपको माइनस करना है डी एफ का हाफ, उसमें से आपको क्या करना है, इतना डिस्टेंस तो हो गया x A minus D F, और उसमें से आप ऐड कर दीजिए यहाँ पर डी एफ बाई टू, तो इस डिस्टेंस पे आप पहुंच जाएंगे। या फिर सिंपल ऊपर से भी कैलकुलेट कर सकते हैं एक्स ए में से D F by two minus करके। फिर उसके बाद आपको इसका एरिया, ये वाला एरिया कितना हो जाएगा, X A minus D F into width of this web, तो B W into X A minus D F, और इस डिस्टेंस की बात करेंगे तो D F plus X A minus D F का हाफ, तो आपके पास यहाँ पर moment of area compression side का आ जाएगा। टेंशन साइड के लिए तो M A S T into यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस, इस न्यूट्रल एक्सिस तक का डिस्टेंस, वो आपको लिखना है। मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस बस इस एरिया का अलग, तो एरिया अंडर स्ट्रेस कितना है, फिर उसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रेस कितना है, ये आपको देखना होगा। अब उसके करस्पॉन्डिंग इस फ्लेंज के करस्पॉन्डिंग तक कितना स्ट्रेस आ रहा था, सी डैश, यहां से लेके यहां तक का स्ट्रेस कितना है, ये एवरेज कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या यूज करना होगा, यहाँ पर ट्रेपेजियम का सीजी कितने डिस्टेंस के ऊपर लाई करता है, तो वो होता है two A plus B upon A plus B, जहां पर आपके पास इंटू एच बाई थ्री, जहां पर A shorter side B longer side, तो इसका सीजी कितने डिस्टेंस के ऊपर लाई करता है, वहां से आपके पास ये वैल्यू आएगी। मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस आपको लिखना है, compressive force into lever arm, tensile force into lever arm, इसी तरीके से एक्सप्रेस करेंगे। एरिया अंडर स्ट्रेस कितना है, B F into D F, average stress कितना है, C A plus C dash by two into कहां पर एक्ट कर रहा है, वो एक्ट कर रहा है यहां पर, कितने डिस्टेंस के ऊपर, ये ट्रेपेजियम जो बना था इसमें से लार्जर साइड, लार्जर साइड से ये लाई करता है, तो ये वाई वन की वैल्यू आप यहां से कैलकुलेट करेंगे इन स्ट्रेसेस की मदद से और उसको इसके अंदर पुट कर देंगे वाई वन बार की वैल्यू को। सिमिलरली वेब वाले पोर्शन का सिर्फ इतने एरिया की अगर आप कैलकुलेट करेंगे, area under stress into corresponding stress, corresponding stress कितना हो जाएगा, जीरो से सी डैश बाई टू, और उसका डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक, ये वेब वाला जो लीवर आर्म है उतना आपको कंसीडर करना है। टेंशन साइड से कैलकुलेट करना है तो पहले आपको एक रिजल्टेंट देखना होगा कि इस वेब और इस फ्लेंज वाले फोर्सेस का नेट रिजल्टेंट सीजी कहाँ पर है, तो वो C one Y one, C two Y two, या फिर कंप्रेसिव फोर्स फ्लेंज का इंटू वाई वन, वेब का कितना इंटू वाई टू अपॉन दोनों का आपको कंप्रेसिव फोर्स, तो वाई की वैल्यू यहाँ से मिलती है, फिर उसको उसके अंदर आप पुट कर सकते हैं। तो ये सारी कहानी तो मेंस में काम आएगी, ये तो मेंस में काम आएगी, प्री के अंदर ये वाली चीज़ें नहीं यूज आएंगी, प्री में ऐसे क्वेश्चन आएंगे। टी बीम रेक्टेंगुलर बीम की तरह बिहेव करती है अगर उसके अंदर जो actual depth of neutral axis है वो फ्लेंज के अंदर ही रहती है। Thickness of T beam of ribbed slab is assumed as thickness of concrete topping के बराबर ही, जितनी ये कंक्रीट टॉपिंग होती है इसकी थिकनेस के बराबर ही हम उसकी थिकनेस जो है कंसीडर करते हैं। Ratio of breadth to effective depth of beam उसको कितना कंसीडर करते हैं, पॉइंट फाइव कंसीडर करते हैं। तीस सेकंड के लिए एक बार आंखें बंद कर लीजिए, फिर उसके बाद लिमिट स्टेट मेथड जो है वो हम शुरू करते हैं। We will begin with limit state method. फॉर्मूले पोर्शन पे अभी आप ध्यान मत दीजिए, फॉर्मूले पोर्शन से इतने क्वेश्चन एज सच नहीं पूछते हैं। प्री के अंदर अगर हम बात करें, प्री में कैसे क्वेश्चन पूछते हैं, न्यूमेरिकल होते हैं छोटे छोटे प्यारे प्यारे से, वो न्यूमेरिकल हम कर लेंगे, आप टेंशन मत लो। पहले अभी देखते चलो कि यहाँ क्या क्या चीज़ें हैं। आप एक बता, बात बताइए, आठ बजे शुरू होती है, डिनर क्लास के बाद करेंगे, पहले करने से नींद आती है।
चलिए अब स्टार्ट करते हैं। <clears throat> जो भी आपके स्टेट के अंदर एग्जाम है उन्हीं को ध्यान में रखते हुए ही हमने ये मैराथन सेशंस किए हैं ताकि आप सब्जेक्ट्स को जल्दी रिवाइज कर पाएँ, एक सेशन के अंदर आप रिवाइज कर पाएँ। नेक्स्ट डे हम उसके क्वेश्चंस कर लेंगे और नेक्स्ट डे आपको टाइम भी मिलेगा शॉर्ट नोट्स को बनाने का, और जो भी चीज़ें यहाँ पर हमने पढ़ी हैं उनको अच्छे से आप नोट डाउन कर सकते हैं। देखिए लिमिट स्टेट की अगर हम बात करें तो लिमिट स्टेट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। लिमिट स्टेट मेथड के अंदर हम कहते हैं कि कोई मटेरियल, कोई स्ट्रक्चर अपने लिमिट स्टेट पे कब पहुंचता है, जब वो या तो लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी पे, मतलब टूटा तो नहीं है लेकिन काम का भी नहीं रहा, सर्विसेबल नहीं रहा वो, या फिर सेकंड हो सकता है कि वो कोलैप्स ही कर गया हो यहाँ पर। तो सेकंड हमारे पास हो सकती है लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स। तो लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स के अंदर शियर के कारण, फ्लेक्सर के कारण, टॉर्जन के कारण, कंप्रेशन के कारण वो स्ट्रक्चर टूट गया, काम का नहीं रहा वहां पर, तो लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स आ गई। लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी के अंदर उसका फायर रेजिस्टेंस अगर अच्छा नहीं रहा, क्रैकिंग आ गई, उसके अंदर डिफ्लेक्शन ज्यादा आ रहा है, वाइब्रेशंस बहुत ज्यादा हो रही हैं, तब हम बोल देते हैं कि यहां पर वो अपनी लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी के ऊपर पहुंच चुका है। अब हम लिमिट स्टेट मेथड के अंदर करते क्या है, लिमिट स्टेट मेथड के अंदर हम कहते हैं कि अगर हमारे पास कोई मटेरियल है कंक्रीट और स्टील, तो कंक्रीट जो है उसकी जितनी स्ट्रेंथ है उसको उससे थोड़ी कम मान लो, स्टील जितनी स्ट्रेंथ है उससे उसकी थोड़ी कम मान लो, जितना लोड आने वाला है वो थोड़ा ज्यादा मान लो कि जितने लोड के लिए लेटेस्ट से अगर आपको 100 किलो न्यूटन के लिए डिजाइन करना है तो आप उसे 150 के लिए डिजाइन कर दो तो अपने आप ही सेफ हो जाएगा। अगर बाय एनी चांस कोई एक्स्ट्रा लोडिंग्स आ गई, बाय एनी चांस कंक्रीट की स्टील की जितनी स्ट्रेंथ हम मान के चल रहे हैं उससे थोड़ी सी कम आ गई, तो भी हमारा स्ट्रक्चर जो है वो ओवरऑल सेफ ही रहेगा। तो पार्शियल सेफ्टी फैक्टर हम बोलते हैं यहाँ पर कि पार्शियल सेफ्टी फैक्टर के अंदर हम कहते हैं कि आप लोड को बढ़ा के मान लो, मटेरियल की स्ट्रेंथ को कम मान लो, इसीलिए इनको हम पार्शियल सेफ्टी फैक्टर कह देते हैं। पार्शियल सेफ्टी फैक्टर की अगर हम बात करें तो अब ऐसा भी नहीं करना है कि हर चीज में आप मल्टीप्लाई ज्यादा करते जाएं। अगर डेड लोड और इंपोज्ड लोड, डेड या इंपोज्ड लोड की बात कर रहे हैं, लाइव लोड की बात कर रहे हैं, दो के कॉम्बिनेशन में आपको 1.5 टाइम्स करना है लोड, तीन के कॉम्बिनेशन में आपको 1.2 टाइम्स करना है। बस आप इतना इन शॉर्ट याद रख लीजिए यहां से। मटेरियल की स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो कंक्रीट के 150 mm के क्यूब के ऊपर टेस्ट किए हमने, तो वहां से जो 28 डेज के ऊपर हमें जो स्ट्रेंथ देखने को मिली वो एफसी के देखने को मिली। फिर हमने कहा कि नहीं, जरूरी थोड़ी एक्चुअल स्ट्रक्चर में इतनी स्ट्रेंथ मिलेगी, और हमने ये कहा कि कंक्रीट के जो 150 mm के क्यूब थे उनके ऊपर टेस्ट किया ये तो आपने, तो कंक्रीट के क्यूब के ऊपर टेस्ट करके एफसी के स्ट्रेंथ मिली। एक्चुअल स्ट्रक्चर जो है वो तो जरूरी थोड़ी ना है कि ये 150 mm के स्ट्रक्चर ही होंगे, वो तो बीम, कॉलम, स्लैब कुछ भी हो सकता है। तो इसकी स्ट्रेंथ एफसी के नाम मान के हम क्या कहते हैं कि इसकी स्ट्रेंथ को इसके शेप के इफेक्ट को कंसीडर करते हुए एफसी के अपॉन 1.5 मानो। तो इसकी करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ फील्ड के लिए कितनी हो गई, एफसी के अपॉन 1.5 हो गई। फिर हम कहते हैं कि जिन कंडीशन में, जिन आइडियल कंडीशन में लैब में टेस्ट हुआ था, एक्चुअल में अगर उस कंडीशन कंक्रीट जो है जब फील्ड पे आई तो अगर ना हो पाई तो, तो उस फैक्टर को कंसीडर करने के लिए हम कहते हैं कि इस स्ट्रेंथ को फर्दर 1.5 जिसे पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी कह दिया हमने, उससे डिवाइड कर दो, तो ये वैल्यू जो हमारी सॉल्व होकर आती है ये आ जाती है 0.446 एफ सी के। तो लिमिट स्टेट मेथड के अंदर हम यहाँ पर सिग्मा सीबीसी ना यूज करके हम ये बोलते हैं कि कंक्रीट के अंदर जितना आप स्ट्रेस अलाउ कर सकते हैं या जो इसकी डिजाइन स्ट्रेंथ है वो कितनी है, 0.446 एफ सी के है। दो बार 1.5 से डिवाइड किया, एक बार तो इसके शेप के इफेक्ट के कारण और दूसरी बार हमने कहा कि partial factor of safety use कर लीजिए आप यहाँ पर कि क्या पता इतनी स्ट्रेंथ ना आए तो, तो उसके लिए आपने यहाँ पर 0.446 बोल दिया कि वो कंक्रीट की डिजाइन स्ट्रेंथ है। स्टील के केस में अगर हम बात करें तो स्टील के केस में हम ये बोल देते हैं कि स्टील क्योंकि इंडस्ट्रीज में बनता है तो वहां पर क्वालिटी कंट्रोल जो है वो काफी अच्छा रहता है, तो इतनी स्ट्रेंथ की कमी नहीं आएगी, इतना वेरिएशन नहीं आएगा। तो स्टील के ऊपर जो हमने टेस्ट किए और उससे पता किया कि उसकी यील्ड स्ट्रेंथ यानी कि जब वो परमानेंट डिफॉर्मेशन दिखाना शुरू कर देता है तो उसकी यील्ड स्ट्रेंथ अगर एफ वाई है तो हम कहते हैं कि स्टील के ऊपर आप कितना लोड लगाएं या कितना स्ट्रेस लगाएं, ज्यादा से ज्यादा 1.15 से डिवाइड कर लीजिए इसको, तो 0.87 आ जाता है। स्टील की जो परमिसिबल स्ट्रेंथ या यहां पे हम बोलेंगे डिजाइन स्ट्रेंथ जो होती है वो 0.87 एफ वाई होती है फॉर स्टील। इतना तो टेस्ट करके मिला, पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी ये यूज किया तो हमने कहा इसकी स्ट्रेंथ कितनी मानो, 0.87 एफ वाई मानो। कंक्रीट के ऊपर जब हमने टेस्ट किए तो एफ सी के उसकी स्ट्रेंथ मिली, लेकिन हमने पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी 1.5 से डिवाइड किया तो उसकी स्ट्रेंथ मानी 0.67, लेकिन ये कहां पर मानी, उसके शेप को इफेक्ट को कंसीडर करते हुए, और उसके बाद 1.5 से फर्दर डिवाइड किया उसके पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी को कंसीडर करते हुए तो 0.446 एफ सी के हमारे पास आया। कंक्रीट में फैक्टर ऑफ सेफ्टी या पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी ज्यादा क्यों यूज किया 1.5, इसलिए यूज किया क्योंकि कंक्रीट का क्वालिटी कंट्रोल इतना अच्छा नहीं रह पाता है। स्टील जब इंडस्ट्रीज में बनता है उसका क्वालिटी कंट्रोल ज्यादा अच्छा होता है तो उसे 1.15 से हम डिवाइड कर देते हैं। फैक्टर ऑफ सेफ्टी और पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी में डिफरेंस क्या है? फैक्टर ऑफ सेफ्टी की बात करते हैं जब हम सिर्फ एक चीज का डिस्कशन कर रहे होते हैं। पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी के अंदर हम कहते हैं लोड को बढ़ा के मान लो, स्ट्रेंथ को रिड्यूस करके मान लो, तो पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी शब्द यूज कर लेते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, लिमिट स्टेट और वर्किंग स्ट्रेस मेथड में डिफरेंस क्या है? वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर स्ट्रेस के अकॉर्डिंग हम देख रहे थे, स्ट्रेस एनालिसिस कर रहे थे कि स्ट्रेस डायग्राम जो था वो स्ट्रेस डायग्राम कैसा बन रहा था, लीनियर बन रहा था। स्ट्रेस डायग्राम ऐसे लीनियर बन रहा था, तो हमने यहाँ पर लिखा था कि ये सिग्मा सीबीसी आ रहा है, ये sigma S T by M R है, जबकि लिमिट स्टेट मेथड के अंदर ऐसा नहीं होगा, स्ट्रेस डायग्राम लीनियर नहीं होगा। वहां पर वर्किंग लोड कंसीडर किया था, total factor of safety consider किया था हमने, जो कि कंक्रीट के केस में 3 और स्टील के केस में 1.8 कंसीडर करते हैं। आप एफ ई 250 को 1.8 से डिवाइड करके देख लीजिएगा तो आपके पास वैल्यूज आ जाएंगी जो हमने सिग्मा एस टी की मानी थी।
अगर हम बात करेंगे लिमिट स्टेट मेथड के केस में तो स्ट्रेन एनालिसिस करेंगे, क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेन डायग्राम लीनियर होता है, स्ट्रेस डायग्राम लीनियर नहीं होता है। Partial factor of safety consider किया जाता है, मतलब लोड को बढ़ा के मान लो और मटेरियल की स्ट्रेंथ को कम करके मान लो आप यहाँ पर, तो पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी आप यूज करते हैं। स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम अगर हम बात करें कंक्रीट का तो स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम कुछ इस तरीके से बनता है। इसे लीनियर ना बोल के हमें एक स्ट्रेट लाइन बोलना चाहिए। इसे हम क्या बोल सकते हैं, ये एक स्ट्रेट लाइन है हमें। तो रेक्टेंगुलर पैराबोलिक हमें stress diagram, stress strain diagram देखने को मिलता है। तो यहाँ पर स्ट्रेस, यहाँ पर स्ट्रेन है, तो ये वाला डायग्राम कैसा है, स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम है। इसके अंदर पैराबोलिक जो है, कंक्रीट पैराबोलिक रिलेशन शो करता है स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में, कहां तक, जब तक उसके अंदर 0.002 के बराबर स्ट्रेन ना आ जाए, और उसके बाद स्ट्रेट लाइन देखने को मिलती है या स्ट्रेस कांस्टेंट हो जाता है अप टू 0.0035। तो 0.0035 कंक्रीट के अंदर हम ये बोलते हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम जो स्ट्रेस आ सकता है वो, सॉरी स्ट्रेन जो आ सकता है वो 0.35% कह लीजिए, या तो मैक्सिमम कह लीजिए कि 0.35% है या फिर 0.0035 है, ये हम उसके अंदर बोलते हैं। अब कंक्रीट की इतनी टेस्ट करने पर स्ट्रेंथ आई, फिर शेप का इफेक्ट कंसीडर किया तो 0.67 हो गया, फिर partial factor of safety use कर लिया तो 0.45 एफ सी के उसकी स्ट्रेंथ आ गई। ये तो हमने कंसीडर कर लिया क्या कि इस तरीके से हम उसके स्ट्रेसेस को एक्सप्रेस कर सकते हैं। लिमिट स्टेट के अजम्पशन वही वर्किंग स्ट्रेस वाले, plane section before bending remains plane after bending, यानी कि इसका मतलब ये होता है कि स्ट्रेन डायग्राम जो है वो क्या होंगे, स्ट्रेन डायग्राम जो हमारे होंगे वो लीनियर होंगे। इसका मतलब ये होता है, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, plane section before bending remains plane after bending means कि जो स्ट्रेन डायग्राम है वो लीनियर होगा। स्ट्रेन डायग्राम लीनियर होगा लेकिन स्ट्रेस डायग्राम जो है वो रेक्टेंगुलर पैराबोलिक होगा। कैसे, कि कुछ इस तरीके से। अब इसके अंदर सारे अजम्पशंस आ जाएंगे, सारे इसी डायग्राम के थ्रू देख लेंगे। स्ट्रेन डायग्राम हमें देखने को मिल रहा है कि स्ट्रेन डायग्राम तो लीनियर है, न्यूट्रल एक्सिस से जैसे जैसे ऊपर जाएंगे स्ट्रेन बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे नीचे आएंगे स्ट्रेन घटता जाएगा। अगर हम बात कर रहे हैं स्ट्रेस डायग्राम की, तो स्ट्रेस डायग्राम कैसा है, रेक्टेंगुलर पैराबोलिक है, यानी कि कुछ दूरी तक हमें दिखाई देगा ये रेक्टेंगुलर और बाद में दिखाई देगा पैराबोलिक। तो कितना रेक्टेंगुलर कितना पैराबोलिक इसकी बात करेंगे, फिलहाल आप इतना देख लीजिए, रेक्टेंगुलर पैराबोलिक हमें देखने को मिलता है। स्टील जब फेल होगा तब उसके अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम वो कितना स्ट्रेस बियर कर सकता है, वो 0.87 एफ वाई बियर कर सकता है। ये हम उसकी स्ट्रेंथ मान के चलेंगे 0.87 एफ वाई। तो उसकी डिजाइन स्ट्रेंथ के ऊपर ही बात करेंगे यहां पर डायरेक्टली। स्टील, अ, कंक्रीट जब फेल होता है, यानी कि कंक्रीट की जो स्ट्रेंथ हम कंसीडर करके चलेंगे वो 0.446 एफ सी के ही मान के हम चलेंगे, कंक्रीट इतना स्ट्रेस बियर कर सकता है। मैक्सिमम स्ट्रेन जो होगा कंक्रीट पे जब वो फेल होगा या फिर उसके कंप्रेशन फाइबर पर जो ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेन आएगा वो हम कितना बोलते हैं कि वो 0.0035 आएगा या फिर 0.35% आएगा, चाहे कोई भी कंक्रीट की स्ट्रेंथ कितनी भी है। तो स्ट्रेन जो ज्यादा से ज्यादा आएगा इसके ऊपर वो कितना आएगा, 0.035 आएगा। अगर हम ये कहते हैं कि जब स्टील फेल होगा तो स्टील फेलियर होने से पहले जो स्ट्रेन दिखाएगा वो स्ट्रेन कम से कम कितना दिखाए, steel at the time of failure, जो कम से कम स्ट्रेन इतना तो आना ही चाहिए। जब स्टील फेल होगा वो खिंच रहा है, खिंच रहा है, खिंच रहा है, स्ट्रेन आ रहा है, तो जब वो फेल हो जाएगा तो उस वक्त के स्ट्रेन को यही बोलेंगे ना कि वो उसका मैक्सिमम स्ट्रेन है, तो वो उसका मैक्सिमम वाला जो स्ट्रेन है वो कम से कम कितना हो, 0.87 F Y upon E S plus point zero zero two के बराबर होना चाहिए। Maximum strain in tension reinforcement, जब स्टील फेल हो रहा है तब उस वक्त उसमें जो स्ट्रेन, स्ट्रेन आ रहा है वो मैक्सिमम हुआ, तो maximum strain in tension reinforcement should be at least या फिर should not be less than, किससे कम ना हो, 0.87 F Y upon E S plus point zero zero two, या फिर आप इसे F Y upon one point one five E S plus point zero zero two से भी आप इसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात आती है हमारे पास लिमिट स्टेट मेथड के अंदर हम यहाँ पर एक्सयू से डिनोट करते हैं, यहाँ वहाँ हम, अ, डब्ल्यू एस एम के अंदर actual depth of neutral axis axis से डिनोट कर रहे थे। यहाँ पर क्रिटिकल डेप्थ को एक्सिस से डिनोट किया था, लिमिट स्टेट मेथड के अंदर हम एक्सयू लिमिटिंग या फिर limiting depth of neutral axis से डिनोट करते हैं। वहाँ पर मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस बोलते थे, यहाँ पर हम अल्टीमेट मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस बोल देंगे या फिर अल्टीमेट रेजिस्टेंस ऑफ मोमेंट हम उसको बोल देते हैं। वहाँ पर सिग्मा वाली टर्म्स यूज कर रहे थे, यहाँ पर हम एफ वाली टर्म्स जो है वो यूज करते हैं। अब बात आती है दोस्तों कि strain diagram, strain diagram concrete के टॉप मोस्ट फाइबर पर 0.0035, यहाँ पर 0.87 F Y upon E S plus point zero zero two, इतना स्ट्रेन यहाँ पर कम से कम होना चाहिए। इस ग्रेटर देन के साइन को ध्यान से देख लीजिएगा कि कम से कम इतना तो होना ही चाहिए या इससे ज्यादा ही हो स्ट्रेन जो आए उसके अंदर। रेक्टेंगुलर पैराबोलिक, कितना रेक्टेंगुलर कितना पैराबोलिक वेरिएशन, ये हम कैसे देखते हैं, ये हम सिमिलर ट्रायंगल से हम देख लेते हैं और सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज को देख के हमें ये पता लग जाता है कि three by seven X U तक रेक्टेंगुलर रहता है और उसके बाद कैसा रहता है, ये पैराबोलिक देखने को मिलता है। तो three by seven X U तक रेक्टेंगुलर, उसके बाद पैराबोलिक। अब उसके बाद मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस या फिर आप ये कह लीजिए कि ultimate moment of resistance calculate करते हैं, तो उसके अंदर आप एम यू की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, सेम तरीके से compressive force into lever arm. Compressive force कैसे पता करें, अब रेक्टेंगुलर पैराबोलिक रीजन का, तो रेक्टेंगुलर का अलग से कर लो, पैराबोलिक का अलग से कर लो। रेक्टेंगुलर का अगर हम अलग से करें तो कंप्रेसिव फोर्स सी वन कैलकुलेट करेंगे, वो किसके बराबर कि area of stress diagram multiplied by corresponding width. तो एरिया ऑफ स्ट्रेस डायग्राम आ जाएगा three by seven X U multiplied by point four four six F C K, तो आपके पास यहाँ पर area of stress diagram multiplied by corresponding width B आपके पास आ गया। सिमिलरली आप दूसरी तरफ अगर देखेंगे तो इसको पैराबोलिक वाले रीजन को, तो area of this parabolic region जो है वो हो जाएगा two by three of this side multiplied by this side, तो two by three of four by seven X U multiplied by point four four six F C K और मल्टीप्लाइड बाय विड्थ। तो हमारे पास यहाँ से आ जाता है point one seven one F C K X U B, यहाँ पर आ जाता है point one nine two F C K X U into B, दोनों को ऐड कर दीजिए तो सी वन सी टू की वैल्यू आती है point three six F C K हमें ये याद रखना है, हमें पूरा याद नहीं रखना है कि ये पूरा डिराइव करके कैसे आया। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ इतना इंपॉर्टेंट है point three six F C K, ये आप याद रख लीजिएगा। ज्यादा से ज्यादा समय मिल जाए तो उसके बाद रेक्टेंगुलर रीजन का कितना, पैराबॉलिक का कितना, ये देख लीजिएगा, लेकिन ये जरूर याद रखना है। तो कंप्रेसिव फोर्स अगर एक रेक्टेंगुलर पैराबॉलिक रीजन की हम बात करें तो point three six F C K into X U into B के बराबर आती है। फिर उसके बाद बात आती है लीवर आर्म कैसे कैलकुलेट किया जाए। लीवर आर्म हम ऐसे कैलकुलेट करेंगे कि इसका सीजी, इस जो आपके पास यहाँ पर ये रेक्टेंगुलर स्ट्रेस डायग्राम आया था, इसका सीजी कितने डिस्टेंस के ऊपर है, फिर ये पैराबॉलिक वाला है इसका सीजी कितने डिस्टेंस पर है, फिर इसका नेट सीजी जो है वो कितने डिस्टेंस पर है जहां पर नेट फोर्स सी लग रही है, सी वन सी टू का रिजल्टेंट लग रहा है, तो उसे C one Y one plus C two Y two upon C one plus C two से लिखेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे दोनों की, दोनों की वैल्यूज पुट करने के बाद हमारे पास फाइनल जो एक्सप्रेशन आ जाता है वो ये आ जाता है कि टॉप मोस्ट फाइबर से नेट कंप्रेसिव फोर्स जो है उस स्ट्रेस डायग्राम की वो point four two X U के बराबर आ रही है, point four two X U. तो बस आपको इतना याद रखना है। आपको क्या याद रखना है, लिमिट स्टेट मेथड के अंदर नेट कंप्रेसिव फोर्स जो होती है वो point three six F C K X U into B होती है, point three six F C K stress वाली term, X U into B area वाली टर्म, तो स्ट्रेस इंटू एरिया फोर्स बन गया। Lever arm point four two X U आपको माइनस करना है इफेक्टिव डेप्थ में से, तो यहां से यहां तक इफेक्टिव डेप्थ डी, इसमें से zero point four two X U ये वाला माइनस कर दीजिए वाई बार, तो आपके पास लीवर आर्म आ गया। ठीक है, बस उसके बाद पुट करना है आपको। तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस या फिर अल्टीमेट मोमेंट जो आपके पास आ गया वो कितना आ गया, point three six F C K into X U into B multiplied by D minus point four two X U. अब टेंशन साइड से कैलकुलेट करना तो बहुत आसान, स्ट्रेस कितना है point eight seven F Y और उसके बाद एरिया, फिर उसके बाद multiplied by lever arm, point eight seven F Y stress, area under stress, lever arm, ये बन गया फोर्स, टेंसाइल फोर्स, ये बन गया लीवर आर्म। आगे बढ़ते हैं फटाफट। फिर उसके बाद actual depth of neutral axis calculate करते हैं। Actual depth of neutral axis आप कैलकुलेट करते हैं लिमिट स्टेट मेथड के अंदर compressive force equals to tensile force करवा के। कंप्रेसिव फोर्स हमारे पास आई point three six F C K stress वाली term into area X U into B. Tensile region में देखें तो टेंशन वाला stress point eight seven F Y कितने के ऊपर लग रहा है, स्टील के ऊपर, तो ए एस टी के ऊपर। तो यहाँ से हमारे पास actual depth of neutral axis आ जाती है point eight seven F Y into A S T upon point three six F C K into B. उसके बाद बात करते हैं limiting depth of neutral axis की। तो limiting depth of neutral axis का मतलब हम यहाँ पर वो पता करने चाह रहे हैं कि बैलेंस सेक्शन के लिए या लिमिटिंग सेक्शन जो होता है उसके लिए डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस कितनी है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सिमिलर ट्रायंगल्स का यूज करते हैं। सिमिलर ट्रायंगल में आपने कहा zero point zero zero three five upon X U limiting, similarly ये वाला स्ट्रेन अपॉन ये वाला डिस्टेंस इक्वल किया, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं इसको, तो वहां से हमारे पास ये वैल्यू निकल के आती है seven hundred upon eleven hundred plus point eight seven F Y into D. यानी कि यहाँ पर भी limiting depth of neutral axis grade of steel के ऊपर और इफेक्टिव डेप्थ के ऊपर ही डिपेंड कर रही है, जिनकी वैल्यूज जो है, अब ये टेबल आपको याद रखनी है।
ये टेबल आपको याद रखना है। एफ ई टू फिफ्टी है तो point five three D, F E four one five है तो point four eight D, F E five hundred है तो पॉइंट फोर सिक्स डी आपको याद रखना है। Maximum depth of neutral axis. Moment of resistance already calculate कर चुके, point three six F C K into B into X U force into lever arm D minus point four two X U. अगर आप बात करेंगे टेंशन साइड से तो point eight seven F Y stress वाली टर्म इंटू एरिया फोर्स बन गया into lever arm D minus point four two X U. Design formula की अगर हम बात करें तो डिजाइन फार्मूले में आपको याद रखते हैं क्यू बी डी स्क्वायर वाला फार्मूला। तो क्यू बी डी स्क्वायर के अंदर हाँ ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जरूर हो सकता है कि ये क्यू की वैल्यू आपको अलग अलग ग्रेड ऑफ स्टील के अकॉर्डिंग आपको पता हो। तो क्यू की वैल्यूज अगर आप देखते हैं तो क्यू की वैल्यूज को आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं, होमवर्क में भी आप लिख सकते हैं। आपको क्यू की वैल्यू दिख रही है यहाँ पर सी जे के, सी की वैल्यू आपके पास क्या है, अगर आप क्यू की वैल्यू लिखते हैं तो Q is C J K, C की जगह आपको यहाँ पर क्या लिखना है, point three six F C K वाली टर्म जो आ रही है आपके पास यहाँ पर point three six F C K. X U limiting की जगह आपको यहाँ पर क्या लिखना है, या फिर आप वैसे रिलेट कर लीजिए point three six F C K ये आपके पास आ गया। अगर आप पता करना चाहते हैं X U limiting, X U limiting K into D, इस फॉर्म में इधर आके देखेंगे अगर आप तो जे के अंदर आपको लिखना है one minus K by three और के की वैल्यू आपको ऑलरेडी पता है, तो सी की value zero point three six F C K वाली टर्म से आप लिख सकते हैं। जे की वैल्यू आपको लिखनी है one minus K by three और के की वैल्यू आपको पता है कि point five three, point four eight, point four six D, उसके अकॉर्डिंग आप क्यू की वैल्यूज जो है वो कैलकुलेट करके बता सकते हैं। तो क्यू की वैल्यू डायरेक्टली अपने शॉर्ट नोट्स में आप लिख लीजिए। वैल्यू जो है वो क्यू की zero point one three, one three eight four one five के लिए zero point one three eight F C K अगर आप यूज कर रहे हैं F E four one five, zero point one four eight F E two fifty के लिए क्यू की value zero point one four eight F C K और एफ ई फाइव हंड्रेड के लिए अगर हम बात करें तो क्यू की वैल्यू हमारे पास होती है zero point one three four F C K. ये वैल्यूज आप डायरेक्टली याद रख सकते हैं क्योंकि मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस ऑब्जेक्टिव में पूछता है आपको, तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस आपको बस सिंपल क्या करना है, Q B D square, M U limiting की वैल्यू आपसे पूछेगा तो एम यू लिमिटिंग आप डायरेक्टली बता सकते हैं कैसे, क्यू इंटू जो भी विड्थ आपको दे रखी हो, इफेक्टिव डेप्थ दे रखी हो, उसका स्क्वायर करना है, तो M U limiting is equal to Q B D square directly आपसे पूछेगा।
Point one four eight, point one four eight, point one three eight, point one three four. ये आपको डायरेक्टली याद रखनी है। जब हमें खुद डिजाइन करना होगा तो खुद डिजाइन हम करते हैं तो हम कौन सा सेक्शन डिजाइन करते हैं, बैलेंस सेक्शन डिजाइन करने की हम कोशिश करते हैं। फिर उसके बाद इसी फॉर्मूले का यूज करते हुए अगर एरिया ऑफ स्टील आपको बताना हो तो एरिया ऑफ स्टील बता सकते हैं, point eight seven F Y stress वाली टर्म इंटू एरिया, फोर्स बन गया इंटू लीवर आर्म। अब आपको एम यू की वैल्यू जो भी क्वेश्चन के अंदर बेंडिंग मोमेंट दे रखा हो उसके बराबर पुट करो और एरिया ऑफ स्टील आप बता दो कि इतने बेंडिंग मोमेंट के लिए इतना एरिया ऑफ स्टील की जरूरत पड़ने वाली है। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव में पूछने वाली चीज़, और वो आपसे क्या पूछता है, limiting values of tension steel. Tension steel के मैक्सिमम से मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम से मिनिमम कितनी यूज कर सकते हैं। अगर आप बात कर रहे हैं टेंशन वाले स्टील की, टेंशन वाले स्टील का मतलब है कि आप रीइंफोर्समेंट जो टेंशन साइड में प्रोवाइड करते हैं इनकी बात हो रही है, तो कम से कम आपको यूज कितना करना पड़ेगा, ए नॉट या जो भी आपका कम से कम वाला है कि इतना स्टील तो देना ही है, वो upon B D is equal to point eight five upon F Y के बराबर होता है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम के केस में हम कहते हैं ग्रॉस एरिया, ग्रॉस एरिया का मतलब कैपिटल डी वाली बात कर रहे हैं, तो maximum area of tension reinforcement जो हो सकता है वो होगा फोर परसेंट ऑफ ग्रॉस एरिया। तो मैक्सिमम से मैक्सिमम तो फोर परसेंट यूज कर सकते हैं, चाहे कंप्रेशन वाले रीइंफोर्समेंट की बात करें चाहे टेंशन की। टेंशन रीइंफोर्समेंट का मिनिमम एरिया जो यूज करेंगे वो यूज करेंगे A naught upon B D equals to point eight five upon F Y. फिर उसके बाद आता है इफेक्टिव स्पान ऑफ बीम, वो किसके बराबर होता है, इफेक्टिव स्पान ऑफ बीम होता है, या तो आप ये कह लीजिए कि clear span plus effective depth, यहां से यहां तक clear span plus effective depth कितनी है, या फिर आप ये कह लीजिए कि centre to centre distance between the supports, तो इन सपोर्ट्स का यहां से लेके यहां तक सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस इनके बीच का जो है वो कंसीडर करेंगे। ये हो गया सिंपली सपोर्टेड के लिए। अगर कंटिन्यूअस बीम है या स्लैब आपके पास है तो कंटिन्यूअस बीम या स्लैब के केस में आप कहते हैं कि विड्थ ऑफ सपोर्ट, ये जो सपोर्ट है वॉल हो गई या कॉलम हो गया, ये विड्थ ऑफ सपोर्ट जो है ये लेस देन इक्वल टू है क्लियर स्पान बाय ट्वेल्व, तो, तो पहले वाला ही केस जो सिंपली सपोर्टेड में था यही वाला केस। अगर ऐसा नहीं है तो आपको क्या करना है, clear span plus point five times of effective depth, clear span plus point five times of thickness of support, इन दोनों में से जो भी लीस्ट होगा वो हो जाएगा इफेक्टिव स्पान ऑफ बीम या सेम स्लैब के केस में हम कह सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है doubly reinforce. Doubly reinforce same सारी कहानी जो हमने वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अंदर पढ़ी थी कि डबली की हमें जरूरत क्यों पड़ी, यहां पर सिर्फ और सिर्फ जो चेंज आ जाएगा वो टर्म्स का आ जाएगा। वो क्या आ जाएगा, सबसे पहले actual depth of, uh, limiting depth of neutral axis same calculate कर सकते हैं के इंटू डी से, जैसे लिमिट स्टेट के अंदर सिंगली रीइंफोर्स बैलेंस सेक्शन हम करते हैं। फिर उसके बाद टोटल कंप्रेसिव फोर्स, तो कंक्रीट और स्टील के अंदर जो आपके पास फोर्स आई ये आप कैसे कैलकुलेट कर लेंगे, तो कंप्रेसिव वाला रीजन हमारे पास और टेंसाइल वाला रीजन, इनको एक्सप्रेस करना है। कंप्रेसिव रीजन के हमारे पास 0.36 एफ सी के एक्सयू इंटू बी, तो पूरा कैलकुलेट कर लिया। इस पूरे में से यहाँ पर जो होल्स थे इनका कंक्रीट माइनस करना है, इनका कंक्रीट माइनस किया तो उस कंक्रीट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेस कितना आता है 0.45 एफ सी के उस, उसकी सीध में मल्टीप्लाइड बाय एरिया। तो ये होल्स में जो कंक्रीट नहीं था उसकी वजह से जो हमने टोटल कंप्रेसिव फोर्स लिख लिया था इस टर्म में उसको माइनस कर दिया, प्लस एफएससी यानी कि स्ट्रेस जो है कंप्रेसिव वाले कंक्रीट में, यहाँ कोई मॉड्यूलर रेशियो का रूल नहीं है, लिमिट स्टेट मेथड के अंदर स्टील स्टील की तरह देखा जाएगा, कंक्रीट कंक्रीट की तरह देखा जाएगा। तो F S C into A S C हमने यहाँ पर इसको एक्सप्रेस कर दिया। तो कंक्रीट जो हमारे पास था, स्टील जो हमारे पास था, इनके स्ट्रेसेस हमने एक्सप्रेस किए और नेट कंप्रेसिव फोर्स हमने एक्सप्रेस कर दिया। फिर टेंशन फोर्स की अगर हम बात करें तो 0.87 F Y into area of steel tension force आ जाएगी। Actual depth of neutral axis calculate करना है तो tension force equals to compressive force, अभी जो एक्सप्रेशन हमने लिखा इसी को इक्वेट करवा देंगे, सिंप्लीफाई करेंगे और वहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसमें इतनी ज़्यादा मैथमेटिक्स में घुसने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है अनटिल अनलेस मेंस का क्वेश्चन नहीं कर रहे, और मेंस के क्वेश्चन में भी ये चीज़ें याद नहीं रखनी होती। ये स्टेप बाय स्टेप जो हम ऐसे लिखते जा रहे हैं ना कि ये पहले इसका लिख दिया, फिर इसमें से ये वाला माइनस कर दिया, फिर वो वाला ऐड कर दिया, ऐसे करते करते सीखना है। तो मेन्स की जब प्रैक्टिस करेंगे तब उसमें हम देख लेंगे ये वाला पोर्शन। फिर कंपेयर करना होता है, बैलेंस सेक्शन है, अंडर इन्फोर्स्ड है, ओवर इन्फोर्स सेक्शन है। जब कंपैरिजन हमारा हो गया उसके अकॉर्डिंग मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस जो है वो भी हम चेक कर लेते हैं। अब moment of resistance compression side से अगर हम कैलकुलेट करें तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस कैसे, कंक्रीट के अंदर compressive force into lever arm concrete के लिए, स्टील के अंदर कितना compressive force into lever arm steel के लिए, और कौन सी साइड से बात कर रहे हैं, कंप्रेशन साइड से, कि ये कंप्रेशन साइड में कंक्रीट और स्टील दोनों जो है वो उसके लिए। तो अगर हम स्टील के लिए बात करें तो स्टील के अंदर जो स्ट्रेस होगा, यहाँ पर स्टील के अंदर जो स्ट्रेस होगा उसे हमने एक्सप्रेस कर दिया एफएससी की टर्म में कि यहाँ पर स्टील के अंदर कितना स्ट्रेस आएगा उस स्टील के अंदर। ये हमें टेबल के अंदर गिवन रहेगा, स्ट्रेन के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना होता है कि इस स्टील के करस्पॉन्डिंग यहाँ पर कितना स्ट्रेन आया, और ये वाला स्ट्रेन की टेबल दे रखी होगी कि अगर स्टील में, कंप्रेसिव वाले स्टील में इतना स्ट्रेन आता है तो स्ट्रेस कितना होगा, तो वो वहां से पता करते हैं ये वाला एफएससी हम, वो हमें गिवन रहेगा। तो वो stress in steel multiplied by area, तो फोर्स इन स्टील आ गया इनटू लीवर आर्म। कंक्रीट की अगर हम बात करेंगे तो 0.36 एफ सी के एक्सयू इंटू बी पूरे का कंसीडर कर लिया। अब जहां पर स्टील है वहां पर कंक्रीट नहीं था, उसको माइनस करेंगे, तो उसको माइनस करने के लिए 0.45 एफ सी के into A S C force into उसके लिए जो लीवर आर्म होगा डी माइनस डी डैश। तो पूरा एक्सप्रेशन हम इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। हालांकि ऑब्जेक्टिव में कहीं काम नहीं आएंगी ये चीज़ें, ऑब्जेक्टिव में इसका कोई यूज़ नहीं है। डबली रीइंफोर्स का बहुत ही सिंपल सिंपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। T beam effective depth as it is जो आपने पहले पढ़ी है वही इफेक्टिव डेप्थ आपसे इसके अंदर पूछेगा। और इसके अंदर पहला तो स्टेप सेम है, when actual depth of neutral axis lies in flange portion, तो रेक्टेंगुलर की तरह डिजाइन करते हैं, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन ये पूछता है। दूसरा क्वेश्चन जो है वो आपसे जो पूछ सकता है टी बीम से स्पेसिफिक, वो आपसे पूछेगा इस कहानी में अभी मैं नहीं जा रहा हूँ, ये क्लास में हमने बहुत डिटेल में पढ़ी है, या आरसीसी जब डिटेल में पढ़नी होगी ना तब काम किया, ये ऑब्जेक्टिव में काम की नहीं है। ऑब्जेक्टिव में टी बीम से क्या पूछेगा, उसकी इफेक्टिव डेप्थ पूछेगा, ऑब्जेक्टिव में ये चीज़ें पूछेगा। ये स्टेप्स भी सेम है जो बार बार स्टेप करते हैं ना हम, compressive force equals to tensile force करना है, फिर आपको लिमिटिंग डेप्थ कैलकुलेट करनी है, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करना है, compressive force into lever arm करना है, कंप्रेसिव फोर्स कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, स्ट्रेस कितना है मल्टीप्लाइड बाय एरिया, तो कहानी वही चलती है सारी यहाँ पर। दूसरे स्टेप के अंदर क्या हो जाता है कि actual depth of neutral axis web में लाई कर रही है, और वेब में किस तरीके से लाई कर रही है कि ये रेक्टेंगुलर पोर्शन नीचे आ रहा है इससे, या फिर ये रेक्टेंगुलर पोर्शन अंदर रह जा रहा है, तो इसके दो सब केस बन जाते हैं। तो इन दोनों सब केस में से इंपॉर्टेंट बस एक ही चीज़ है, यहाँ पर टी बीम के अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये वाली पूरी कहानी जो है आपको पीडीएफ में तो मिल जाएगी, आपके पास खूब समय हो, आप आराम से थोड़ा सा इस पर समय दीजिएगा, आपको समझ में आएगी। लेकिन ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं पूछेगा ऑब्जेक्टिव में ये वाली कैलकुलेशन करवा के आपसे। ऑब्जेक्टिव में क्या पूछ सकता है, आईएस कोड प्रोविजन पूछेगा। आईएस कोड ये कहता है कि जब आपका टी बीम है और टी बीम के अंदर कुछ इस कदर से अरेंजमेंट बना कि आपका रेक्टेंगुलर वाला जो पोर्शन था इस स्ट्रेस डायग्राम का, ये फ्लेंज के अंदर ही रह गया, और पैराबॉलिक पोर्शन कुछ ऐसा है कि वो इस फ्लेंज से अंदर से शुरू होते हुए न्यूट्रल एक्सिस तक आ रहा है, तो ऐसे केस में इसकी आप यहाँ पर ये जो फ्लेंज था इस फ्लेंज की आप क्या मान लो, इफेक्टिव एक डेप्थ कंसीडर कर लो इसकी, या फिर आप ये कह लो कि equivalent depth of flange consider कर लो, और वो किसके बराबर होती है, point fifteen X U plus point sixty five D F के बराबर होती है। बस ये पॉइंट आपसे ऑब्जेक्टिव में इससे पूछेगा, तो बस वो आप कर सकते हैं, बाकी सारी कहानी मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से है। ऑब्जेक्टिव में कैसे क्वेश्चन आएंगे, आरसीसी बीम के अंदर मैक्सिमम टेंशन रिइंफोर्समेंट कितनी हो सकती है, four percent of its gross area, capital D ध्यान में रखना है यहाँ पर। Next question, maximum depth of neutral axis for a beam with F E four one five, वो पॉइंट फोर एट डी होगा। Partial factor of safety for concrete कितना, वन पॉइंट फाइव यूज करते हैं। Partial factor of safety for concrete and steel, पहले कंक्रीट पूछा तो वन पॉइंट फाइव, स्टील बाद में लिखा तो one point one five. Characteristic strength of concrete in the actual structure, F C K था, शेप का इफेक्ट कंसीडर करके पॉइंट सिक्स सेवन एफ सी के बोला, तो वो एक्चुअल स्ट्रक्चर के लिए उसकी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ हो गई। पहले हमने कंक्रीट के क्यूब के ऊपर टेस्ट करके क्यूब के ऊपर जो उसकी क्यूब स्ट्रेंथ बताई वो एफ सी के थी। एक्चुअल स्ट्रक्चर तक पहुंचते पहुंचते उसकी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ कितनी मानी जाएगी, वो पॉइंट सिक्स सेवन एफ सी के, या एक बार वन पॉइंट फाइव से डिवाइड कर दिया। फिर उसके ऊपर partial factor of safety use करेंगे वन पॉइंट फाइव का, तो हमारे पास आता है point four four six F C K.
क्लियर, समझ में आ रहा है? Next, limit state of collapse against flexure, bending के अंदर अगर आ रहा है तो टेंशन रिइंफोर्समेंट के अंदर कम से कम जो स्ट्रेन आना चाहिए, इतना तो आना ही चाहिए, वो 0.002 F Y upon 1.15। यहाँ पर कंफ्यूजन रहती है, 0.87 वाला ऑप्शन सही है, ये, ये वाला 0.87 जब भी लिखा जाएगा वो एफ वाई के साथ ही लिखा जाएगा, और अगर 1.15 यूज करना है तो एफ वाई अपॉन 1.15 वाला एक्सप्रेशन देखना है आपको यहाँ पर, तो कंफ्यूज नहीं होना है इस ऑप्शन में, ऑप्शन सी गलत हो जाएगा, ऑप्शन डी जो है वो सही है। तो 0.87 या तो ऊपर लिखा होता, या तो ये ऐसे ये सही है, या कैसे सही होता 0.002 प्लस 0.87 F Y upon E S, अगर ऐसे लिखा होता तो ये ठीक होता। अकॉर्डिंग टू I S 456 2000, अगर आपको एफ ई 250 दे रखा है तो उसके लिए 0.53 डी हो जाएगा उसका limiting depth of neutral axis. In limit state of collapse for direct compression, इस पर ध्यान देना है शब्द के ऊपर। हमने कहा था कि in the absence of test data total shrinkage strain जो होता है वो होगा पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री। ये किसकी वजह से हम बात कर रहे हैं? Total shrinkage strain. जब हम बात कर रहे हैं फ्लेक्सुरल कंप्रेशन के अंदर, फ्लेक्सुरल कंप्रेशन में है कंक्रीट और तब उसके अंदर जो स्ट्रेन आएगा आउटर मोस्ट फाइबर पर वो 0.35% या फिर 0.0035 आएगा। और अगर हम बात करेंगे कॉलम की, या फिर ये कहेंगे कि कंक्रीट जो है वो कंप्रेशन में है और कौन से वाले कंप्रेशन में है, एक्सियल कंप्रेशन में है, तब उसके अंदर जो स्ट्रेन आएगा वो 0.002 आएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन के अंदर एक्सियल कंप्रेशन में आपसे पूछा था। ये तीनों चीजें हम कंफ्यूज हो जाते हैं, कहां पर 0.002 था, कहां 0.0035 था, कहां पॉइंट ट्रिपल जीरो थ्री था। तो श्रिंकेज स्ट्रेन पूछे point triple zero three, compression वाला पूछे point zero zero two, flexural compression पूछे, बेंडिंग के अंदर compression point zero zero three five. Next, in the absence of test data total shrinkage strain point zero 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 three. Next, partial factor of safety, बच्चों वाला सवाल। Next question, allowable tensile stress in high yield strength deformed bars, H Y S D के अंदर अगर आपको बताना है डब्ल्यू एस एम के अकॉर्डिंग तो 230 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होती है। Factor of safety yield stress to working stress का रेशियो होता है। Pick up the correct statement from the following. Dead load जो होते हैं उसके अंदर सेल्फ वेट ऑफ स्ट्रक्चर और सुपर इम्पोज लोड जो परमानेंटली स्ट्रक्चर के साथ जुड़ जाते हैं वो होते हैं। नेक्स्ट, सिंगली रीइंफोर्स बीम अगर आपके पास है और उसके अंदर पहले कंक्रीट फेल हो जाता है तो ओवर रीइंफोर्स सेक्शन हम उसे बोलते हैं। फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट को हम बताते हैं उसके मॉडुलस ऑफ रप्चर की फॉर्म में, जो हमने शुरू में टेस्ट देखा था उसमें इसकी बात भी की थी कि flexural strength of concrete is determined as the modulus of rupture. Live load जो हैं वो टाइम के साथ साथ पोजीशन और मैग्नीट्यूड भी उनका चेंज हो सकता है, जगह भी उनकी चेंज हो सकती है। Limit state design of concrete structure के अंदर स्ट्रेन जो होता है वो लीनियर होता है, स्ट्रेन लीनियर होता है, स्ट्रेस जो होता है वो रेक्टेंगुलर पैराबोलिक होता है। स्ट्रेन डायग्राम जो होता है वो तो कैसा होता है, लीनियर। स्ट्रेस डायग्राम जो होता है वो रेक्टेंगुलर पैराबोलिक होता है या फिर नॉन लीनियर कह लीजिए। मॉड्यूलर रेशियो 280 अपॉन 3 सिग्मा सीबीसी के बराबर होता है, बच्चा बच्चा जानता है, ये तो सिंपल सा question. Minimum thickness of load bearing wall जो होती है वो 10 सेंटीमीटर कंसीडर की जाती है। करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट जो मेजर की जाती है वो 28 डेज के ऊपर स्ट्रेंथ हम उसकी मेजर करते हैं। Modulus of rupture of concrete, modulus of rupture हम किसके लिए करते हैं, जब हमने कंक्रीट को बेंडिंग को सब्जेक्ट कर दिया, तो बेंडिंग के अंदर जब हम उसकी स्ट्रेंथ चेक कर रहे हैं तो उसे हम मॉड्यूलस ऑफ रप्चर की फॉर्म में हम कहते हैं। तो एफ सी आर की वैल्यू 0.7 रूट एफ सी के होती है। स्प्लिट टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होती है वो 0.66 टाइम्स होती है लगभग इसके बेंडिंग वाली स्ट्रेंथ के। The approximate allowable stress in axial compression in reinforced concrete, तो एक्सियल कंप्रेशन के अंदर reinforced concrete में स्ट्रेस कितना मानते हैं हम, 0.446 एफ सी के कंसीडर किया जाता है। Maximum allowable percentage of tension reinforcement, tension reinforcement maximum से मैक्सिमम 4% हो सकती है, कंप्रेशन भी 4% होती है। शब्दों पर ध्यान देना है, टेंशन वाली रीइंफोर्समेंट पूछा है उसने या कौन सी पूछा है, तो मैक्सिमम टेंशन वाली जो होती है वो 4% होता है। In bending the maximum strain in concrete at the outermost compression fiber is taken as, bending के अंदर आउटरमोस्ट कंप्रेशन फाइबर पर 0.0035 कंसीडर करते हैं। परमानेंट डायमेंशन चेंजेस जो हैं उसे हम क्या बोलते हैं, क्रीप बोल देते हैं। The limiting depth of neutral axis for a beam having effective depth of 400 mm, तो Fe 250 आपके पास है, तो इस केस में आप XU लिमिटिंग की वैल्यू पुट करेंगे 0.53 D, तो इसे आप कितना पुट कर देंगे 0.53 into effective depth is 400, तो आंसर आ जाएगा हमारे पास 212, 212। नेक्स्ट, उसके बाद बात आती है which of the following code represents the guidelines for concrete mix design. IS 10262 हम यूज करते हैं मिक्स डिजाइन के लिए। Standard deviation is proportional to mean strength के स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Modulus of elasticity of concrete as per formula IS 456, M25 का पूछा होगा इसने, मिसप्रिंट है यहाँ पर। M25 का अगर पूछेगा तो 5000 रूट एफ सी के पुट करने पर 25,000 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आ जाएगा। As per IS 456 2000 using working stress method modular ratio आपको यहाँ पर कंक्रीट का for permissible compressive strength due to bending in concrete modular ratio आपसे पूछा है, बता दीजिए कैलकुलेट करके। 280 अपॉन 3 सिग्मा सीबीसी, सिग्मा सीबीसी की वैल्यू भी उसने बता दी आपको, बताइए।
और क्या बाकी है? और अभी बहुत कुछ बाकी है। चलें आगे, नेक्स्ट 10.98 आ जाएगा आंसर, 10.98। नेक्स्ट बात कर रहे हैं, as per I S 456 2000 using working stress method the modular ratio of M25 हो गया ये तो। शीयर स्पान किसको बोलते हैं? शीयर स्पान हम बोलते हैं ऐसे स्पान को, ऐसी लेंथ को जिसके अंदर शीयर फोर्स जो है वो कांस्टेंट होता है, उसे शीयर स्पान कहते हैं। अब शीयर फोर्स जो है वो कहां पर आता है? Where there is a change in bending moment, वहां पर क्या आता है? There is shear force. अब मास्टर्स जी ने ये वाली लाइन लिखी और इस लाइन के ऊपर भी यूपीपीसीएल में क्वेश्चन आया था, ठीक है, सिंपल, बस इतनी सी लाइन के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि अगर बेंडिंग मोमेंट में चेंज आएगा तो वहां पर क्या एक्ट करता है? शीयर फोर्स एक्ट करता है, यही ऑब्जेक्टिव में लिखा हुआ था। बेंडिंग जो आती है, बेंडिंग के साथ साथ जो है शीयर भी आता है और इनकी फोर्सेस जो है इनको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है इसके लिए, क्योंकि जब भी हम किसी स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करते हैं तो उसके ऊपर शीयर आता है, उसके ऊपर बेंडिंग आती है, उसके ऊपर टॉर्जन आता है, इन सारी चीज़ों को हमें अकाउंट करना होता है और इनके कॉम्बिनेशन को भी यहाँ पर। तो जब बेंडिंग जो है उसके साथ साथ शीयर भी आता है तब हम कहते हैं यहाँ पर शीयर को पढ़ना ज़रूरी हो गया। अब शीयर जो है वो कैसे कैसे वेरिएशन हो सकता है। अगर आपके पास शीयर फोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा लग रही है और बेंडिंग मोमेंट कम लग रहा है तो ऐसे केस में जो फेलियर आता है वो diagonal compression, diagonal tension failure type का आता है। लार्ज शीयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट जो है वो कम होता है, तो ऐसे केस में जो क्रैक्स डेवलप होते हैं वो होते हैं 45 डिग्री के ऊपर डेवलप होते हैं और ऐसे आगे प्रॉप करते हैं। फ्लेक्सरल फेलियर के अंदर क्या होता है? फ्लेक्सरल शीयर फेलियर के अंदर बेंडिंग के कारण बेंडिंग मोमेंट ज्यादा होगा, वहां पर शीयर फोर्स कम होगी, तब जो क्रैक्स डेवलप होते हैं वो किसके अंदर होते हैं? सरफेस के 90 डिग्री के ऊपर क्रैक्स जो हैं वो डेवलप होते हैं। It occurs due to large bending moment and less shear force. फिर उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है diagonal compression failure. Diagonal compression failure के अंदर बहुत ज्यादा शीयर फोर्स अगर लगती है तो डायगोनल कंप्रेशन फेलियर जो है वो हमें देखने को मिलता है। अब अगर हम बात करते हैं कि इसे बचाएगा कौन, शीयर के अंदर बचाएगा कौन, तो शीयर के अंदर प्रोटेक्ट कौन-कौन कर सकता है? पहला प्रोटेक्ट करेगा कि जो कंक्रीट क्रैक नहीं हुई है अभी तक, शीयर का मतलब है शीयर ऑफ कर देने की कोशिश कर रहा है, इस सेक्शन को काट देने की कोशिश कर रहा है, तो इस सेक्शन को अगर काट देने की कोशिश कर रहा है ये, तो बचाएगा कौन? बचाएगा एक तो जो कंक्रीट अनक्रैक्ड है अभी वो बचाएगा, दूसरा इन एग्रीगेट्स के इंटरलॉकिंग, आपस में एग्रीगेट जो इंटरलॉक हो रखे हैं वो बचाएंगे, और तीसरा कौन बचाएगा? The shear acting across longitudinal dowel bars, जो तो इन बार्स के या ये जो डावल्स हैं इनके अक्रॉस जो शीयर लग रहा है वो उसको प्रोटेक्ट करेगा यहाँ पर। अब होमोजेनियस सेक्शन या फिर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के अंदर हम शीयर फोर्स पढ़ते हैं F A Y bar upon I B. यहाँ पर आरसीसी में सेम तरीके से नहीं है क्योंकि वो होमोजेनियस सेक्शन नहीं है, यहाँ पर एक हेट्रोजेनियस सेक्शन है। तो आरसीसी में क्वेश्चन क्या पूछता है? आरसीसी में क्वेश्चन ये पूछता है कि न्यूट्रल एक्सिस से नीचे शीयर जो है वो एक स्ट्रेट लाइन, शीयर का जो डायग्राम होता है वो न्यूट्रल एक्सिस से नीचे for a RCC section shape of shear stress diagram is rectangular, और ऊपर जो होती है न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर ये पैराबॉलिक देखने को हमें मिलता है। एक तो ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन ये देखने को मिलता है। दूसरा आप यहाँ पर ये देखिए कि एक शीयर से रिलेटेड अगर इसके बेंडिंग मोमेंट डायग्राम की बात करें तो बेंडिंग मोमेंट सिंपली सपोर्टेड के लिए मैक्सिमम कहाँ पर आता है, मिड पे आता है। अगर हम शीयर फोर्स डायग्राम की बात करेंगे तो शीयर फोर्स जो है वो सपोर्ट के ऊपर मैक्सिमम होती है और सेंटर पर आते आते कम हो जाती है यहाँ पर। तो इस चीज का हम ध्यान रखते हैं। हमने यहाँ पर दो सेक्शन कंसीडर किए, सेक्शन वन और सेक्शन टू। सेक्शन वन पर मोमेंट अगर एम थी तो यहाँ से इधर आते ही मोमेंट थोड़ी बड़ी होगी तो एम प्लस डी एम कर दिया। यहाँ पर अगर शीयर फोर्स we थी तो हमें पता है सेंटर की तरफ चलने से शीयर फोर्स रिड्यूस होती है तो वी माइनस डी वी हो गई, रिडक्शन आ गया यहाँ पर कुछ कुछ इसका। फिर इसी तरीके से हमने यहाँ पर इनके फोर्सेस को देखा, यहाँ पर forces C plus D C हो गई और यहाँ पर tension force T plus D T आ गई। सेक्शन वन के ऊपर हमने मोमेंट की वैल्यू लिखी compressive force into lever arm. Two के ऊपर हमने लिखी कि यहाँ पर एम प्लस डी एम हो गया, यहाँ पर फोर्स जो है वो सी प्लस डी सी हो गई इंटू लीवर आर्म। फिर हमने क्या कर दिया, इन दोनों का डिफरेंस लिया। डिफरेंस लेने पर हमें पता लगा कि चेंज इन टेंशन फोर्स जो है वो change in bending moment upon JD के बराबर आया। या फिर इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके स्ट्रेसेस के टर्म्स में अगर एक्सप्रेस करें तो शीयर स्ट्रेस जो है वो किसके बराबर आया, V upon B J into D J. आपके पास यहाँ पर क्या हो गया, लीवर आर्म कांस्टेंट आ जाता है। तो बस एक तो आपको ये वाले शीयर के अंदर इंपॉर्टेंट बातें जो शुरू में तीन डेफिनेशन थी कि हमारे पास डायगोनल कंप्रेशन फेलियर कौन सा होता है, फ्लेक्सुरल के अंदर जो टेंशन फेलियर है वो कौन सा हो रहा है वो देखना है, और एक आपको ये देखना है। एक तो ये शीयर स्ट्रेस डायग्राम कैसा वेरी करता है, दूसरा आपको ये देखना है ये फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूले से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन कैसा पूछेगा, ऐसा the maximum shear stress in concrete of reinforced cement concrete beam is. Simple से सिंपल से क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, तो वो किसके बराबर आ जाएगा, यहाँ पर शीयर फोर्स अपॉन जेडी आपके पास क्या आ जाता है, लीवर आर्म और विड्थ, तो आपके पास आ जाएगा shear force upon lever arm into width, JD आपके पास lever arm. Clear. Next, which of the following is correct, इनमें से कौन सी बात सही है। Moment of beam section about which of the following is incorrect, incorrect पूछा है ना आपसे। तो अगर हम शीयर स्ट्रेस, वैसे ये स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का ही क्वेश्चन है कि अगर आप वैसे देखेंगे F A Y bar upon I B आप लिखते हैं तो intensity of horizontal shear stress at elemental part of the beam is directly proportional to F, कितना फोर्स लग रहा है shear force, area इस सेक्शन के बियॉन्ड, और वाई बार जो है distance of C G from its neutral axis, और जो डी है moment of the beam section about its neutral axis, जबकि होता क्या है वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है और पूरे सेक्शन का होता है। IS code क्या क्या रिकमेंड करता है हमारी शीयर से रिलेटेड। IS code हमें ये कहता है the shear stress below the depth of neutral axis is assumed to be constant up to effective depth D due to ineffectiveness of concrete in the tension zone. Shear stress diagram तभी तो हमने देखा कि कैसे यहाँ से पैराबोलिक और इस तरीके से फिर ऐसे चलता हुआ जाता है। तो ये shear stress का डायग्राम है, याद रखिएगा। और पिछला जो हमने पढ़ा था वो बेंडिंग स्ट्रेस का डायग्राम था जिसके अंदर रेक्टेंगुलर पैराबोलिक वहां पर शो किया था। तो वहां का डायग्राम जो इस तरीके से कुछ ऐसा दिखाई दे रहा था वो रेक्टेंगुलर पैराबोलिक वाला था, और ये कैसा है, ये शीयर का डायग्राम ऐसा हमें देखने को मिलेगा। As per IS code recommendation जो आप यहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कंसीडर करते हैं हेट्रोजीनियस आरसीसी सेक्शन के अंदर, वो होता है B into X A cube by three plus M A S T into D minus X A का पूरे whole square. Circular section is best in carrying the resisting shear force and is assumed to be best section. As per IS code recommendation, shear stress is assumed to be constant throughout the depth of the section और उसे हम V upon BD मान के ही डिजाइन करते हैं। IS code कहता है कि shear के अंदर क्रिटिकल सेक्शन कौन सा होगा। हमें पता है कि shear force जो है वो मैक्सिमम सपोर्ट पर होती है, लेकिन IS code ये कह देता है कि क्रिटिकल सेक्शन कहां तक मानो, from the face of support to D distance. जितना इस बीम का इफेक्टिव डेप्थ था, इस बीम के इफेक्टिव डेप्थ डी के बराबर सपोर्ट के डी डिस्टेंस तक सेक्शन जो है वो क्रिटिकल रहता है, ये IS code कहता है। एक्सटर्नली जो भी फोर्स आएगा, जो shear force आएगा वो अपॉन एरिया, जो इफेक्टिव वाला एरिया, ये क्या कहलाएगा, नॉमिनल shear stress कहलाएगा। फिर उसके बाद आता है design shear strength of reinforced concrete, ऐसा कंक्रीट जिसमें स्टील प्रेजेंट है तो उसकी डिजाइन स्ट्रेंथ कितनी होगी, किसके अंदर, design shear strength of reinforced concrete, तो उसे टाउ सी से डिनोट करते हैं। और ये किसके ऊपर डिपेंड करती है, क्योंकि हमने शब्द बोला design shear strength of reinforced concrete, इसका मतलब रीइंफोर्समेंट प्रेजेंट है कंक्रीट के अंदर, मतलब रीइंफोर्समेंट और कंक्रीट दोनों पे ऊपर डिपेंड करेगी। तो इसके अंदर कोड की, कोड हमें एक वैल्यू बताता है, कोड के अंदर टेबल दे रखी होती है जिसमें ग्रेड ऑफ कंक्रीट होता है और साथ में कितना परसेंटेज ऑफ टेंशन रीइंफोर्समेंट है। तो area of steel upon BD, तो area of steel in tension upon टोटल एरिया इंटू हंड्रेड, तो परसेंटेज ऑफ टेंशन रीइंफोर्समेंट हो गया ना। इसे कभी-कभी क्वेश्चंस में पीटी के नाम से भी दे रखा होता है कि पीटी की वैल्यू इतनी है। तो कोड के अंदर इतनी बड़ी टेबल दे रखी है, जब क्वेश्चन आता है तो पूरी टेबल नहीं दी होती, सर्टेन वैल्यूज ही दे रखी होती है जो हम यूज कर सकते हैं, जो हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होती है। तो ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन क्या पूछता है? ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है design shear strength of reinforced concrete किसके ऊपर डिपेंड करती है? तो ग्रेड ऑफ कंक्रीट और परसेंटेज ऑफ टेंशन रीइंफोर्समेंट के ऊपर डिपेंड करती है। इसमें से वो वैल्यू हम देख लेते हैं। Shear capacity of an RCC beam without shear reinforcement. अब होता क्या है कि हमारे पास कोई बीम थी, ये बीम जो है बेंडिंग के अंदर अगर फेल होती है तो बेंडिंग में उसे बचाने के लिए हम क्या कर देते हैं, ये कम टेंशन साइड में रीइंफोर्समेंट हमने प्रोवाइड कर दी। फिर वो टेंशन वाली अगर इनसफिशिएंट हो जाती है और ज़्यादा प्रोवाइड करनी पड़ती है, ओवर रीइंफोर्स होता है, फिर उसके बाद हम उसे कंप्रेशन साइड में भी प्रोवाइड कर देते हैं, डबली रीइंफोर्स्ड हो गया। तो वो सारी कहानी बेंडिंग में उसको बचाने से थी। अब शीयर की बात कर रहे हैं, अगर बीम शीयर के अंदर फेल होगी तो शीयर में फेलियर बचाने के लिए हम उसे शीयर रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। अब हमसे ये क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि ये शीयर रीइंफोर्समेंट के बिना, ये शीयर रीइंफोर्समेंट के बिना उसकी कैपेसिटी कितनी होगी। हमें पता है कि कंक्रीट जो है उसकी खुद की शीयर के अंदर ये reinforced concrete, reinforced concrete का मतलब कि ऐसा कंक्रीट जिसमें ये रीइंफोर्समेंट दे रखी थी, ये reinforced concrete बिना इस शीयर रीइंफोर्समेंट के उसकी स्ट्रेंथ है इतनी, कितना लोड कैरी कर सकता है वो, तो स्ट्रेस इंटू एरिया कर दीजिए, तो tau C into B D, बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया। अब डिजाइन कैसे करते हैं हम? डिजाइन ऐसे करते हैं कि एक्सटर्नली आया इतना स्ट्रेस, उसमें से कुछ रेजिस्ट कर लिया कंक्रीट ने, तो जो बच गया tau V minus tau C, ये कौन रेजिस्ट करेगा? ये शीयर जो स्टिरप्स हैं ये रेजिस्ट करेंगी। तो शियर स्ट्रेस इन रीइंफोर्समेंट की अगर मैं बात करूं तो एक्सटर्नली शियर फोर्स कितना आया था, nominal shear stress into area, resisted by reinforced concrete कितना, तो इतना उसकी टाउ सी उतनी क्षमता थी कितने एरिया के ऊपर, बीडी के ऊपर, तो इतना कंक्रीट ने रेजिस्ट कर लिया। Remaining shear force is to be resisted by shear reinforcement या स्टिरप्स इसको रेजिस्ट करेंगे, तो उसे हमने V minus V C लिख दिया या फिर tau V minus tau C से एक्सप्रेस कर दिया। फिर एक वैल्यू हम बताते हैं कि कहीं ये डायगोनल कंप्रेशन में हमारा जो कंक्रीट है वो फेल ना हो जाए, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस के लिए हम चेक करते हैं। मैक्सिमम शियर स्ट्रेस की वैल्यू जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, ग्रेड ऑफ कंक्रीट के ऊपर ही डिपेंड करती है। तो अगर टाउ we की वैल्यू जो नॉमिनल शियर स्ट्रेस, जो एक्सटर्नली शियर स्ट्रेस लग रहा है वो अगर कम है किससे, जो कोड हमें स्पेसिफाई करके बताता है वैल्यू टाउ सी मैक्स की उससे, तो तो बात ठीक है। अगर टाउ we की वैल्यू टाउ सी मैक्स से ज्यादा है तो सेक्शन को रीडिजाइन ही करना हमें पड़ेगा। और अब ये मैक्सिमम शियर स्ट्रेस की वैल्यू कोड हमें जो बताता है वो आपको याद रखनी है। एम फिफ्टीन के लिए 2.5 से शुरू करेंगे, 2.5, 2.8, 3.1, 3.5, 3.7 और 4। लिमिट स्टेट मेथड वाली ही याद करनी है, डब्ल्यू एस एम वाली याद मत करिएगा। कई बार पुराने क्वेश्चन, बहुत ही पुराने क्वेश्चन है, उसके अंदर अगर आंसर कुछ अलग दिखता है, इसका मतलब वो डब्ल्यू एस एम से पूछा गया होगा, उसके अकॉर्डिंग आंसर दिया गया होगा, आपको लिमिट स्टेट के अकॉर्डिंग रेफर करना है। अब शियर रिइंफोर्समेंट जो होती है वो कम से कम कितनी प्रोवाइड करनी है कि इतनी शियर रिइंफोर्समेंट तो आप प्रोवाइड कर ही दो, तो उसका क्राइटेरिया होता है हमारे पास A S V upon B S V should be greater than point four upon point eight seven F Y. A S V upon B S V, अगर आपको ये क्लियरली नहीं दिख रहा है तो A S V upon area of shear reinforcement upon B into S V है, spacing of shear reinforcement should be greater than और equal to zero point four upon zero point eight seven F Y, ये होना चाहिए। कम से कम इतनी शियर रिइंफोर्समेंट तो प्रोवाइड कर ही दो, चाहे जरूरत नहीं भी है तो। तो अगर बाहर से आने वाला स्ट्रेस टाउ सी से कम है तो भी एक मिनिमम शियर रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर दो, लेकिन अगर इसके हाफ से भी कम है, जितना reinforced concrete खुद अकेला ही रेजिस्ट कर सकता है उसके हाफ से भी कम अगर आ रही है तो आप कोई शियर रिइंफोर्समेंट मत प्रोवाइड करो, कोई स्टिरप्स मत प्रोवाइड करो। अगर एक्सटर्नली आने वाला स्ट्रेस जो है वो ज्यादा है as compare to shear, as compare to जितना कंक्रीट रेजिस्ट कर सकता है, तो शियर रिइंफोर्समेंट डिजाइन कर दो। अगर टाउ we की वैल्यू टाउ सी मैक्सिमम से ही ज्यादा है तो सेक्शन को ही रीडिजाइन करो, फिर कोई और ऑप्शन हमारे पास नहीं है। फिर उसके बाद बात करते हैं कि मैक्सिमम स्पेसिंग, ज्यादा से ज्यादा कितनी दूरी तक आप शियर वाली जो रिइंफोर्समेंट है उसको प्रोवाइड कर सकते हो। तो अगर आपके पास बीम थी कुछ इस तरीके से और इस बीम के अंदर लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में तो स्टील था ही था, हमने यहाँ पर शियर रिइंफोर्समेंट की बात कर रहे हैं, ये वाली रिइंफोर्समेंट की बात कर रहे हैं। तो ये जो शियर रिइंफोर्समेंट है इनके बीच की जो ज्यादा से ज्यादा दूरी है, अगर ये वर्टिकल है, अगर वर्टिकल शियर रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड की है तो इफेक्टिव डेप्थ जो होती है, अगर ये इफेक्टिव डेप्थ डी थी तो ये 0.75 डी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, उससे कम कम रहे। अगर इंक्लाइंड रीइंफोर्समेंट यूज कर रखी है हमने तो इंक्लाइंड रीइंफोर्समेंट के केस में इनकी स्पेसिंग जो है वो इफेक्टिव डेप्थ डी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और किसी भी केस में 300 mm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये आपसे पूछता है कि शियर रीइंफोर्समेंट जो है उसके केस में कितनी मैक्सिमम स्पेसिंग हो सकती है। क्वेश्चन ऐसा दिया होगा आपको कि डेप्थ ऑफ बीम 300 है या इफेक्टिव डेप्थ इतनी है, तो आपको बस वही याद रखना है। वर्टिकल रिइंफोर्समेंट पूछे तो 0.75 डी से ज़्यादा नहीं, अगर इंक्लाइंड पूछे तो डी से ज़्यादा नहीं, किसी भी केस में पूछे तो 300 mm से ज़्यादा तो किसी भी केस में नहीं होना चाहिए, ये आपको याद रखना है। मिनिमम शियर रिइंफोर्समेंट क्यों प्रोवाइड करते हैं? इसलिए प्रोवाइड करते हैं कि अगर सडन फेलियर ऑफ बीम हो जाए तो वो रिइंफोर्समेंट जो है उसको कवर करके रख ले, उसको बचा के रख ले। मेन टेंशन रिइंफोर्समेंट को सपोर्ट देने का भी वो काम कर देती है यहाँ पर, और और क्या हो जाता है, कंक्रीट का ब्रिटल फेलियर अरेस्ट हो जाता है, वो उसको पकड़ के रखता है। Tension failure is prevented which would have occurred due to shrinkage, thermal stresses, इनकी वजह से जो फेलियर आता है उसको भी वो रोक के रखता है। टेंशन वाली रिइंफोर्समेंट्स को भी वो पकड़ के होल्ड करके रखता है। यहाँ पर section becomes effective with the effect of the compression steel. तो एक कंप्रेशन के इफेक्ट के कारण, बाइंडिंग के कारण, बांध रखने के कारण भी उसका इफेक्ट जो है वो वहां पर आ जाता है। ऑब्जेक्टिव में आपसे क्वेश्चन क्या पूछता है? ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आपसे पूछता है कि टाउ सी मैक्स जो है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है और टाउ सी जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैक्सिमम जो टाउ सी मैक्स की वैल्यू कोड हमें डिफाइन करके बताता है वो ग्रेड ऑफ कंक्रीट पे होता है, और अगर टाउ सी की बात करें तो वो आपके पास होता है परसेंटेज ऑफ टेंशन रिइंफोर्समेंट और ग्रेड ऑफ कंक्रीट दोनों के ऊपर डिपेंड करता है। ये बात समझ में आई? अब इसको डिजाइन करने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है। वर्टिकल शियर रिइंफोर्समेंट अगर आपको बतानी है तो आपको क्या करना है, क्रिटिकल सेक्शन होता है डी डिस्टेंस तक। अगर बार्स के बीच में स्पेसिंग आपने एसवी प्रोवाइड कर रखी है तो कितनी नंबर ऑफ बार्स हुई, आप कहेंगे कि डी अपॉन एसवी इतनी बार्स हैं। एक बार का एरिया कितना है, एक बार का एरिया है ए एस वी, तो इतना एरिया ऑफ स्टील हो गया, इतना एरिया ऑफ स्टील है। और अगर उसकी परमिसिबल स्ट्रेंथ की वैल्यू सिग्मा एस है तो आप ये कह देंगे कि इतना फोर्स वो रेजिस्ट कर सकता है, और ये फोर्स रेजिस्ट करवाना किसको है, ये शियर रिइंफोर्समेंट को ही तो रेजिस्ट करवाना है, तो वही तो हम यहाँ पर लिख देते हैं नंबर ऑफ शियर रिइंफोर्समेंट इतनी है। डब्ल्यू एस एम के अकॉर्डिंग जो शियर रिइंफोर्समेंट जो बियर करेंगी, एक्सटर्नली आया वी, उसमें से कुछ कंक्रीट ने रेजिस्ट कर लिया, जो बच गया वही तो शियर रिइंफोर्समेंट बियर करेगी, जो कि किसके बराबर होगा, sigma S B into A S B into कितने नंबर ऑफ रिइंफोर्समेंट आपने प्रोवाइड कर दी है इस डी क्रिटिकल सेक्शन में, क्योंकि क्रिटिकल इफेक्टिव डेप्थ डी के बराबर ये सेक्शन जो है क्रिटिकल होता है। लिमिट स्टेट मेथड के अकॉर्डिंग अगर आप बात करेंगे तो लिमिट स्टेट में यहाँ पर सिग्मा एस बी की जगह आ जाएगा point eight seven F Y. Next part पे चलें, अगर इंक्लाइंड की बात आती है तो यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन कर देना है sine alpha plus cos alpha से, बाकी सारी टर्म्स जो हैं वो एज इट इज रहेगी इंक्लाइंड के केस में। बेंटअप बार्स की अगर हम बात करें तो बेंटअप बार के बारे में ऑब्जेक्टिव में सवाल क्या पूछता है आपसे। बेंटअप बार्स जो होती हैं वो होती क्या है, मेन रीइंफोर्समेंट बार्स ही होती हैं, उनको जनरली हम सपोर्ट्स के पास आके यहाँ पर बेंड कर देते हैं, या फिर ये कह लीजिए सपोर्ट्स के ऊपर क्योंकि मोमेंट कम होता है, क्योंकि यहाँ पर मेन टेंशन रिइंफोर्समेंट की रिक्वायरमेंट थोड़ी कम होती है, इन्हें हम बेंटअप कर देंगे, ये हमारी शियर के अंदर भी कुछ मदद कर देगी। तो बेंटअप बार जो है वो वर्टिकल या इंक्लाइंड रिइंफोर्समेंट के साथ हम प्रोवाइड नहीं करते हैं। एल बाई फोर डिस्टेंस के बियॉन्ड इन्हें बेंड नहीं करेंगे, एल बाई फोर डिस्टेंस के बियॉन्ड इसे बेंड नहीं किया जाएगा। ओवरऑल स्टेप्स की अगर हम बात करेंगे तो शियर के अंदर जब हमें डिजाइन करना होता है तो शियर के लिए डिजाइन कैसे करते हैं, पहले चेक करेंगे मैक्सिमम शियर फोर्स कितना आ रहा है, वो मैक्सिमम शियर फोर्स चेक किया डब्ल्यू एल बाई टू, फिर उसके बाद चेक किया कि स्ट्रेस कितना आ रहा है, फोर्स अपॉन एरिया, स्ट्रेस आ गया। फिर हमने चेक किया कि कंक्रीट की स्ट्रेंथ कितनी है, बाहर से अगर इतना आ रहा है उसमें से कुछ कंक्रीट यानी कि टाउसी के बराबर वो रेजिस्ट कर लेगा, तो जो बच गया वो कौन रेजिस्ट करेगा, शियर रिइंफोर्समेंट। तो शियर रिइंफोर्समेंट को उसके अकॉर्डिंग डिजाइन करेंगे। फिर चेक करेंगे कि जितना हमने प्रोवाइड कर किया है इस रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जितना आ रहा है हमारा, क्या हम उससे ज़्यादा प्रोवाइड करें या नहीं करें, तो कम से कम कितना तो होना ही चाहिए था वो यहाँ से चेक कर लेंगे। और फिर उसकी स्पेसिंग भी देख लेंगे कि पॉइंट सेवन फाइव डी से ज़्यादा ना हो या डी से ज़्यादा ना हो अगर इंक्लाइंड है तो, और किसी भी केस में 300 से ज़्यादा ना हो। साइड फेस रिइंफोर्समेंट अगर आप प्रोवाइड करते हैं, अगर आपके बीम की ओवरऑल डेप्थ जो है वो साढ़े सात सौ एम एम से ज़्यादा हो जाए तो उस केस में हम कहते हैं कि साइड फेस रिइंफोर्समेंट, ये साइड वाले फेसेस के ऊपर ये रिइंफोर्समेंट भी प्रोवाइड कर दो। कितनी प्रोवाइड कर दो, point one percent of the area. Point one percent of total area अगर आप करेंगे या point one percent of B D करते हैं, बी इंटू स्मॉल डी, इसका पॉइंट वन परसेंट करेंगे, इसका मतलब इस तरफ कितना zero point zero five percent of B D, इस तरफ कितना ये वाला, ये आपको प्रोवाइड करना है zero point zero five percent of B D. तो पूरा अगर हम बात करें साइड, साइड फेस रिइंफोर्समेंट कितनी, पॉइंट वन परसेंट, और अगर हर फेस पे बात करें पॉइंट जीरो फाइव। अगर टॉर्जन भी लग रहा हो बीम में तो साढ़े चार सौ एम एम के बाद ही आपको साइड फेस रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर देनी है। तो according to I S four five six two thousand side face reinforcement should be provided when depth exceed seven fifty M M. अगर टॉर्जन भी एक्ट कर रहा हो तो फोर फिफ्टी के बाद ही आप प्रोवाइड उसे कर देंगे। Side face reinforcement if required in a T beam will be point one percent of the web area. Shear reinforcement को प्रोवाइड किया जा सकता है वर्टिकल इंक्लाइंड या फिर कॉम्बिनेशन भी इनका हम प्रोवाइड कर सकते हैं। Minimum percentage of shear reinforcement RCC beams के अंदर कितना होता है, ASB upon BSB should be greater than point four upon point eight seven F Y. अब परसेंटेज में कह रहे हैं, इसका मतलब आप इस तरफ भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो और इस तरफ भी आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास आ जाएगा answer. Next, pick up the correct statement from the following. तो सारी बातें जो है वो करेक्ट है। चलें आगे। स्पेसिंग ऑफ स्टिरप्स जो होती है, अगर हम देखें शियर फोर्स डायग्राम को, तो शियर फोर्स डायग्राम में हमें पता लग रहा है सपोर्ट्स के पास जो स्पेसिंग है वो मैक्सिमम होती है, सेंटर पर जाते जाते मिड स्पान पर जाते जाते शियर फोर्स कम हो जाती है। तो यहाँ पर तो रिइंफोर्समेंट्स आपको शियर वाली पास पास देनी पड़ेगी, यहाँ पर क्योंकि शियर फोर्स जो है वो कम है तो दूर दूर भी चल जाएगा, यानी कि स्पेसिंग जो है यहाँ कम भी प्रोवाइड कर दीजिए। तो स्पेसिंग को इंक्रीज कर सकते हैं सेंटर ऑफ द बीम पर और पास पास में रखना पड़ेगा सपोर्ट्स के पास यहाँ पर। Next question, The bond strength between steel and concrete किसकी वजह से होती है? फ्रिक्शन और एडेजन दोनों की वजह से होती है। अब हम ये कहते हैं कि यहाँ पर बॉन्ड स्ट्रेस की डेफिनेशन आती है। बॉन्ड स्ट्रेस क्या होता है? बॉन्ड स्ट्रेस होता है, आपके पास ये कंक्रीट थी, ये स्टील थी और दोनों को ऐसे अगर खींचेंगे तो वो क्या करेगा, ये जो कंक्रीट है इस स्टील के सरफेस के ऊपर यहाँ पर फ्रिक्शन लगेगा ऑपोजिट डायरेक्शन में, जो इसको प्रिवेंट करेगा। तो बॉन्ड स्ट्रेस क्या है? बॉन्ड स्ट्रेस तो है कि कितना शियर फोर्स इस सरफेस के अलोंग लग रहा है, कितना शियर फोर्स इस सरफेस के अलोंग लग रहा है जो इसे अलग कर देना चाहता है, शियर ऑफ कर देना चाहता है। अब अगर ये शियर ऑफ होगा तो वो शियर ऑफ किसके अलोंग होगा? इस प्लेन के अलोंग होगा। और बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या है कि वो फ्रिक्शन वाली फोर्स जो इसको बचा के रख रही है, जो इन दोनों को स्लिप नहीं होने दे रही, अलग अलग नहीं होने दे रही। ऑब्जेक्टिव में ईएससी में सिंपल सा क्वेश्चन आया था कि बॉन्ड स्ट्रेस किस टाइप का स्ट्रेस है? ये है एक टाइप की शियर फोर्स जो per unit nominal surface area इस रॉड के, इस बार के अराउंड जो एक्ट कर रही है, ये उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ हो गई यहाँ पर। तो बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है कि वो स्लिप नहीं होना चाहिए, अगर स्लिप हो गया तो कंक्रीट और स्टील अलग अलग हो जाएगा और फेलियर आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद बात करते हैं हम कि जब भी हमें कितना एंकरेज प्रोवाइड करे, अगर किसी रीइंफोर्समेंट को प्रोवाइड किया, मान लीजिए यहाँ तक प्रोवाइड किया, अब ये कैंटिलीवर था लेट से, तो इसके ऊपर जब लोड लगेगा ये बेंड होगा, तो इसके आगे स्लिप ना कर जाए, इसके लिए उसको सपोर्ट में आगे तक दबा देते हैं। क्यों दबा देते हैं? क्योंकि एक तो इफेक्ट आ जाता है कि ये कुछ एक्स्ट्रा लेंथ प्रोवाइड कर दी हमने और ये वाली लेंथ जो और बॉन्डिंग प्रोवाइड कर लेगी कंक्रीट के साथ और वो आगे खिंचेगी नहीं। या फिर हम ये कर देते हैं कि ये सपोर्ट के मिड से आगे ले जाके इसे ऐसे बेंड कर देंगे, चाहे तो हुक बना दें उसको 180 डिग्री पे घुमा दिया, चाहे उसको बस ऐसे बेंड कर दिया, सपोर्ट के मिड से आगे जाके करते हैं हम ऐसा, तो जिसके कारण एक एंकरेज प्रोवाइड हो जाती है, ये स्टील जो है ये डिस्प्लेस नहीं होगा, खिंचेगा नहीं, स्लिप नहीं होगा। तो ये लेंथ एम्बेड करवा देते हैं, सपोर्ट के अंदर लेंथ को अंदर एम्बेड करवा दिया हमने यहाँ पर। तो उसके लिए हम क्या बोलते हैं कि कितनी स्ट्रेंथ होनी चाहिए इस स्टील में, इस स्टील में इतनी स्ट्रेंथ होनी चाहिए, या ये जो बॉन्ड की स्ट्रेंथ है ये इतनी होनी चाहिए कि स्टील चाहे फेल कर जाए लेकिन ये बॉन्ड फेल नहीं होना चाहिए, स्टील चाहे फेल हो जाए लेकिन ये बॉन्ड फेल नहीं होना चाहिए, ये हम कहते हैं। अब बॉन्ड के अंदर स्ट्रेंथ कितनी चाहिए होगी आप ये देखिए, अगर हम बात करें टी की, यानी कि स्टील के अंदर जो टेंशन फोर्स है, यानी कि स्टील अगर चाहे फेल हो जाए तो वो कितना लग सकता है, एरिया ऑफ स्टील इंटू उसका point eight seven F Y, तो point eight seven F Y into कितना एरिया ऑफ स्टील है आपके पास, ये हो जाएगा टेंशन के अंदर उसकी क्षमता कितनी है। अब बॉन्ड के अंदर देखते हैं, अगर आपने बॉन्ड के अंदर उसको L D length, development length जिसको बोलते हैं, एल डी लेंथ के बराबर उसे एम्बेड कर रखा है, अंदर आपने उसको इंसर्ट कर रखा है, तो आप ये कहेंगे कि कितना सरफेस एरिया एक्सपोज्ड है, टू पाई आर एच से बोलते हैं ना, या फिर आप ये कह लीजिए कि पाई डी एच से बोल देते हैं, तो पाई डी इंटू एच इतना एरिया, बॉन्ड के अंदर उसकी स्ट्रेंथ जो है वो टाउ बी डी अगर है, तो इतना बॉन्ड के अंदर फोर्स उसको रेजिस्ट करवाना है, जो कि किसके बराबर होना चाहिए, कम से कम जितनी उसकी टेंशन के अंदर क्षमता है। हम ये कह देते हैं कि वो स्टील चाहे टेंशन में फेल हो जाए, स्टील फेल हो जाए, लेकिन बॉन्ड फेल नहीं होना चाहिए। तो बॉन्ड में उसकी क्षमता कितनी है, जिसकी जितनी उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ है मल्टीप्लाइड बाय कितना एरिया एक्सपोज हो रहा है, तो टू पाई आर एच या फिर ये वाला एरिया, इसका सरफेस एरिया हमें देखना है यहाँ से लेके यहाँ तक का, तो pi D into L D, sorry pi D की जगह यहाँ पर फाइव यूज कर रहे हैं, तो pi phi into L D, ये हमारे पास इसका सरफेस एरिया हो गया। तो यहाँ से हमारे पास बॉन्ड स्ट्रेंथ की वैल्यू जो आती है, डेवलपमेंट लेंथ की जो वैल्यू आती है point eight seven F Y into five upon four tau B D, या फिर हम इसे वर्किंग स्ट्रेस मेथड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो आता है sigma S T into five upon four tau B D. ये दो फॉर्मूले डायरेक्टली याद रखने हैं, ऑब्जेक्टिव में पूछते हैं। फिर उसके बाद अगर हमारे पास प्लेन बार्स हैं, प्लेन बार्स का मतलब कुछ ऐसी बार जिनके ऊपर कोई डिफॉर्मेशन नहीं है, एकदम प्लेन बार है, प्लेन बार और जो कि टेंशन में है, जो खिंच रही है, तो आईएस कोड हमें कहता है कि बॉन्ड स्ट्रेंथ की वैल्यू फॉर प्लेन बार्स जो कि टेंशन में है, किसके लिए, प्लेन बार्स जो कि टेंशन में है और उनके लिए लिमिट स्टेट मेथड के अंदर M20 से शुरू करना है, 1.2, 1.4, 1.5, 1.7, 1.9, ये वाली वैल्यूज आपको एज इट इज याद रखनी है। ऑब्जेक्टिव में एज इट इज डायरेक्टली पूछता है कि M25 के लिए bond strength for plane bars and tension कितनी होगी, आपको आंसर कर देना है, वो 1.4 होगा। अब अगर प्लेन बार की जगह डिफॉर्म्ड बार्स हो, प्लेन बार की जगह अगर डिफॉर्म्ड बार्स हैं तो डिफॉर्म्ड बार के केस में ये जो टेबल में वैल्यूज गिवन है इनको 60% से बढ़ा दीजिए या 1.6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर प्लेन बार की जगह आप H Y S D bars use कर रहे हैं तो बॉन्ड की स्ट्रेंथ बढ़ती है ऑब्वियसली इन डिफॉर्मेशन की वजह से, इन रिब्स की वजह से। अगर आप कंप्रेशन में बात कर रहे हैं, टेंशन की जगह बार कंप्रेशन में है, तो कंप्रेशन के लिए आप 25% से इन वैल्यूज को बढ़ा दीजिए या फिर 1.25 से इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए इन वैल्यूज को। तो कोड आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि for M thirty grade of concrete and F E four one five bars in compression, उसकी बॉन्ड के अंदर स्ट्रेंथ कितनी होगी। तो अगर आपसे टाउ बी डी की वैल्यू पूछी जाती है किसके लिए, एक तो उसने कहा एफ ई फोर वन फाइव और एक उसने कहा कि वो कंप्रेशन में भी है, तो हमने और ऑब्वियसली एम थर्टी के लिए पूछा। एम थर्टी के लिए देखा हमने लिमिट स्टेट मेथड के अकॉर्डिंग वैल्यू आई 1.45, तो हमने कहा कि 1.5। अब इस 1.5 को इंक्रीज कर दो, एफ ई फोर वन फाइव है यानी कि डिफॉर्म्ड बार है तो 60% से, तो 1.6 से मल्टीप्लाई किया। फिर हमने कहा कंप्रेशन में बताना है तो 25% से और इंक्रीज कर दो, 1.25 से इसको मल्टीप्लाई कर दिया। ये याद रखनी है वैल्यूज आपको। अगर आपके पास fusion bonded epoxy coated bars हैं उनके लिए ये वैल्यूज का 80% कंसीडर करना होता है, इनके लिए 80%। ये वाला क्वेश्चन बहुत बार, ये वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, आगे भी पूछा जाता रहेगा। ये वाला अभी तक नहीं पूछा है, चांसेस हैं कि ये आने वाले टाइम में पूछ ले हमसे, तो इसे भी आपको याद रखना है। तो ये वाली वैल्यूज याद होनी चाहिए सबको। अगर हमारे पास बॉन्ड के अंदर स्ट्रेंथ जो है वो कम पड़ रही है, पीडीएफ वालों लाइक करो, देखो हाँ ग्रीन वाला, जिनको याद नहीं रहा उनको ग्रीन वाला, इसका मतलब ये है कि हमें जो हमारी पिक्टोरियल मेमोरी होती है वो ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू जो हम वर्ड्स के अंदर याद करते हैं, तो इसीलिए कभी-कभी अच्छा रहता है हम पिक्चर्स वगैरह से पढ़ते हैं तो। चलो चलो आगे बढ़ते हैं। अगर एक बार जो है वो बॉन्ड में फेल हो जाती है, यानी कि अगर आपने एक बार यूज़ की, बड़े साइज की यूज़ की, तो इस बड़े साइज की बार अगर आप यूज़ करेंगे तो इसका सरफेस एरिया लिमिटेड ही रहेगा आपके पास, यहाँ पर इतना ही सरफेस एरिया होगा, तो area of steel in tension तो इतना ही यूज हो रहा है। लेकिन अगर आप इस बार की जगह जितना एरिया इसका ए था, लेट से अगर इसका area, area of steel in tension AST था, तो इस एएसटी की जगह आप ये पूरा एरिया छोटे छोटे डाया की बार्स आप यूज कर लीजिए, सच that in सब का एरिया मिला के भी आपको कितना एरिया मिले, एएसटी मिले। लेकिन इसके कारण ज्यादा नंबर ऑफ बार्स होने के कारण इनका सरफेस एरिया जो है ये सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, तो बॉन्ड के अंदर स्ट्रेंथ जो है वो इंप्रूव हो जाएगी। तो अगर कोई बार बॉन्ड में फेल हो रही है तो आप क्या करिए, उस बड़ी बार की जगह छोटे छोटे डाया की बार्स ले लीजिए, जिसके कारण बॉन्ड के अंदर उनकी स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट, फिर उसके बाद आईएस कोड के प्रोविजन के अकॉर्डिंग जनरली ईएससी के क्वेश्चंस में आपसे पूछता है कि डेवलपमेंट लेंथ का जो आपका चेक होता है या फिर डेवलपमेंट लेंथ जो रिक्वायर्ड है उसके आप सेटिस्फैक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो it should be less than equal to M I upon V plus L naught. M यहाँ पे होता है moment of resistance if all steel is stressed up to point eight seven F Y, V जो है शियर फोर्स होती है सपोर्ट के ऊपर, एल नॉट जो होता है sum of anchorage beyond the centre of support, support के बाद जो है एंकरेज जो है वो कितनी है आपके पास टोटल, वो आप कंसीडर करते हैं, और 12 times five whichever is greater, five जो है डाया ऑफ बार होता है यहाँ पर। एंकरेज की वैल्यूज की बात करें तो अगर आपने बार को इस तरीके से बेंड कर दिया, 90 डिग्री के ऊपर बेंड किया है, तो हमें ये कहा जाता है for each 45 degree anchorage value जो है वो कितनी कंसीडर की जाएगी, 4 टाइम्स डाया ऑफ बार। तो यहाँ पर अगर आपने बेंड प्रोवाइड कर दिया राइट एंगल वाला, तो यहाँ पे एंकरेज की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 8.5, क्योंकि 90 डिग्री पे आपने बेंड किया। 180 डिग्री पे अगर हुक को बेंड कर दिया आपने, हुक प्रोवाइड किया है, तो 180 का मतलब 4 टाइम्स 45 डिग्री, और हर 45 डिग्री के लिए 4 टाइम्स 5 कंसीडर करते हैं। तो इसकी एंकरेज की वैल्यू कितनी मानी जाएगी, 16 टाइम्स डाया कंसीडर की जाएगी। बेंड करने के बाद straight portion of the hook, objective में डायरेक्टली पूछता है, straight portion of the hook जो कंसीडर करते हैं वो कम से कम 4 टाइम्स डाया के बराबर कंसीडर किया ही जाता है। The length of straight portion of bar beyond the end of hook should be at least 4 times the dia.
If a beam fails in bond then using thinner bars हम उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ा सकते हैं। If phi is the diameter of bar in tension, a standard hook is equivalent to an anchorage value of straight length by, तो 4 टाइम्स कर देंगे हम यहाँ पर। बाकी कल पढ़ें क्या? आप थक गए हैं, ब्रेक चाहिए, कल पढ़ना है तो कुछ बता दीजिए। देखिए अगर कल पढ़ना है तो आप बता सकते हैं, आप बता दीजिए कि जी कल पढ़ेंगे हम, फिर उसके बाद मैं मना कर दूंगा और फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि मैराथन का मतलब क्या है कि शुरू हो गई तो ख़त्म होगी, ठीक है। देखिए लोकतंत्र है, लोकतंत्र में आपकी बात जो है वो सुनना भी ज़रूरी है, तो आप जो कहेंगे वो भी तो देखना पड़ेगा आप क्या कह रहे हैं। ऐसे किसने कहा मास्टर थक गया, ठीक है। आप, आप बताइए, मैं एक एक टॉपिक को डिटेल में बताऊंगा, मैं एक एक टॉपिक को आपको यहाँ पर कन्वेंशनल क्वेश्चन करवा दूंगा, आप बता दीजिए बस। आप पूछते क्यों हो? मैं चाहता हूं कि लोकतंत्र की व्यवस्था बनी रहे। आप सिर्फ मुझे क्यों बोल रहे हो, आप पूछते क्यों? आपसे भी तो पूछ, पूछा जाता है ना, आप बताओ मित्रों क्या ऐसा हुआ या नहीं हुआ, फिर सब बोलते हैं हाँ हुआ। पेट्रोल डीजल के दाम कम हुए या नहीं हुए। चलो, तो लोकतंत्र में कई चीज़ें चलती हैं, हमारी बातें सुनी तो जाती हैं लेकिन अडॉप्ट उतनी की जाती है जितनी सभी के लिए सही हो। नेट ख़त्म हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, नेट कोई ऐसा तो कुछ है नहीं कि हाँ कोई फॉसिल फ्यूल्स है नेट ख़त्म हो गया, पता नहीं कहाँ से आएगा, एक्सपोर्ट करना पड़े, इंपोर्ट करना पड़ेगा कहीं और से। नेट का रिचार्ज है, कर लो आप, सिंपल टॉप अप कर लीजिए। अभी आपके मित्र का कोई कॉल आ जाता, कुछ और हो जाता, कोई मूवी देखनी होती तो इमीडिएटली नेट पता नहीं कहाँ से आ जाता है। हाँ कंटिन्यू तो रखेंगे ही, आप क्यों परेशान हो रहे हो? कितना टाइम लगेगा अप्रॉक्स? अप्रॉक्स अप्रॉक्स एक घंटा तो और लगेगा ही मिनिमम दोस्त, बस एक घंटा लगेगा, हो जाएगा इतने में।
चलो शुरू करें। पैसे भी तो होने चाहिए दोस्त। अगर ऐसा कुछ है कि आप एक जो इंटरनेट रिचार्ज जो है वो भी अगर आप अभी नहीं कर पा रहे हैं, अगर ऐसी वाकई में कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता दीजिएगा, ठीक है। आप मुझे अभी डीएम कर दीजिए, मैं इंस्टेंटली अभी पहले रिचार्ज कर दूंगा और फिर उसके बाद आगे हम पढ़ लेंगे अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो, ठीक है। लेकिन पढ़ लीजिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। लेकिन हाँ, वो रिचार्ज कराने के बाद अगर उस डेटा से रील्स देखी, श्राप लगता है मास्टर का, पता है ना आपको। तो ऐसा कुछ मत करना, ये दिन में थोड़ा ये सब चीज़ें पे कम आप नेट खर्च कर लिया करो, पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान दो अभी। The bond strength of concrete, entertainment एक लिमिट तक अच्छा होता है, अच्छे वाला हेल्दी एंटरटेनमेंट। आप फालतू की चीज़ें जो है वो देखेंगे तो फालतू में दिमाग भी ख़राब होता है, वही चीज़ें सीखेंगे हम भी फिर, और उन्हीं चीज़ों को फिर बढ़ावा देंगे। वहाँ पे कच्चा बादाम कच्चा बादाम चल रहा होगा, फिर उससे क्या हो जाएगा, ठीक है। सम सॉर्ट ऑफ टाइम तक या एंटरटेनमेंट तक कुछ ऐसा देख लिया तो ठीक है, खुश हो गए, हंस लिए, बस उतना ठीक है। लेकिन पूरा दिन वही वही रिपीट मार रहे हैं, अलग अलग फॉर्म में देख रहे हैं, एक ही एक पर्सन के अलग अलग फॉर्म देख रहे हैं, क्या ही मिलेगा उससे, बस दिमाग ही ख़राब होगा आपका। ना तो ऐसा कुछ उसमें कोई वो टैलेंट वाली चीज़ थी कि जिसको आप इतना बढ़ावा दे रहे हैं, जिसको इतनी हाइप दिए जा रहे हैं, ना तो उसमें कोई टैलेंट वाली चीज़ थी, ना उससे आपको कुछ सीखने को मिला। हुआ क्या, आपका टाइम वेस्ट हुआ। अगले का तो चलो फिर भी फ़ायदा है, व्यूज़ बढ़े, पॉपुलैरिटी बढ़ी, चाहे वो नेगेटिव वाली चाहे पॉजिटिव वाली, कैसी भी। तो इन चीज़ों को हम क्यों इतना पॉपुलराइज कर देते हैं, इनको क्यों इतना बढ़ा देते हैं। ठीक है, उस आदमी का कुछ हद तक टैलेंट था, ठीक है, जो आदमी बेच रहा था, या फिर उसकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी ऐसी थी। अगर आज के टाइम पे बात करें, अगर वो स्ट्रीट लेवल पे ऐसा कुछ कर रहा है तो, तो वो ठीक है, वो अच्छा है। लेकिन बाकी लोग क्या कर रहे हैं, और उसके बाद उन्होंने बाकियों ने किया जो किया, रील्स बना रहे हैं, आप उस पर क्या कर रहे हैं, आप ज़बरदस्ती क्राउड बढ़ा रहे हैं। तो ठीक है, कुछ हद तक कुछ चीज़ें, मैं ये नहीं कह रहा कि हाँ सारे यूट्यूब शॉर्ट्स जो हैं वो ख़राब होते हैं, इंस्टा पे भी सारी चीज़ें ख़राब होती हैं, बहुत प्रोडक्टिव चीज़ें भी होती हैं। अगर हम वो प्रोडक्टिव वाली चीज़ें देखते हैं तो हमारा एक्चुअली अगर हम बात करें हमारे कंसंट्रेशन टाइम की, तो दो, दो हज़ार पिछले दस सालों की बात कर लीजिए, तो पिछले दस सालों के अंदर इतना चेंज आ गया कि पहला हमारा जो कंसंट्रेशन टाइम था वो कितना हो गया, ट्वेल्व सेकेंड्स था, और अब हमारा जो एक्टिव कंसंट्रेशन टाइम है वो कितना है, टेन सेकेंड्स है। टेन सेकेंड क्या, उससे भी कम हो गया, एट सेकेंड।
लगभग इतना है, एवरेज की बात कर रहे हैं हम, बाकी आप जैसे विद्वानों का तो क्या ही कहना। हमारा अगर हम किसी एक चीज़ के ऊपर बहुत ही एक्टिवली कंसंट्रेट अगर करते हैं ना कि यहाँ से ध्यान हटेगा ही नहीं, तो वो एट सेकंड का रह गया। अब किस कारण से रह गया? क्योंकि चीज़ें इतनी ज़्यादा हो गई, फैक्ट्स इतने ज़्यादा हो गए, इन्फॉर्मेशन हमारे सामने इतनी ज़्यादा हो गई जो हमें प्रोसेस करनी पड़ती है, तो इसी वजह से कंसंट्रेशन हमारा इतना बन नहीं पाता। और इसीलिए ये जो रील्स का जो मॉडल आया है या फिर जो शॉर्ट वीडियोज़ है थर्टी से लेके सिक्सटी सेकेंड्स की, तो उनका पीछे का लॉजिक ही यही रहता है कि आदमी का कंसंट्रेशन टाइम हो गया कम, अब कम टाइम में एंटरटेन करना है उसको, तो कम टाइम में एंटरटेन कैसे करना है, थर्टी टू वन मिनट के बीच में। फिर वो ऐसे एंटरटेनमेंट निकल के आते हैं कि हाँ इतने में एंटरटेन हो जाए, पूरा दिन कर रहे हैं, स्क्रॉल कर रहे हैं, और by the time we know कि हाँ कितनी देर हो गई, तो दो तीन घंटे निकल चुके होते हैं। Bond strength of concrete grade of concrete के साथ भी इंक्रीज करती है अगर हम टेबल को रेफर करते हुए हम देखें। टेंशन बार्स को कैंटिलीवर बीम के अंदर एंकर कर दिया जाता है up to development length L D तक हम एनकरेज कर देते हैं, और जिसका फॉर्मूला ये है और आपसे न्यूमेरिकल में क्वेश्चन पूछता है। Ratio of allowable bond stress to plain bars to that of deformed bars. Plain bars के अंदर अगर हम बात करें तो अगर टाउ बी डी स्ट्रेंथ थी, डिफॉर्म्ड बार्स के अंदर हो जाएगी 1.6 टाउ बी डी, जिनका प्रोपोर्शन जो है वो कितना आ जाता है 0.625। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि अगर आप देखो हर चीज़ के फ़ायदे होते हैं, हर चीज़ के नुकसान होते हैं। जो शॉर्ट नोट्स हम पढ़ते हैं ना, शॉर्ट नोट्स का फ़ायदा क्या होता है, शॉर्ट नोट्स में जो इंपॉर्टेंट जानकारी है वो बिल्कुल आपके सामने रखी होती है। जैसे ही आप शॉर्ट नोट्स पढ़ना शुरू करते हो ना, एकदम कंसंट्रेशन वाला टाइम होता है, तो एक फॉर्मूले के ऊपर, एक चीज़ के ऊपर आप मुश्किल से दस सेकंड लगाते हो, ठीक है, तो फटाफट देखा पड़ा तो वो कंसंट्रेशन बनी हुई रहती है, चीज़ें चेंज होती रहती है। मैराथन सेशन के अंदर भी क्या होता है, आपने अभी थोड़ी देर में अभी भी नोट कर लिया होगा कि अगर चीज़ें फटाफट चल रही है ना, मेन मेन चीज़ फटाफट बताई तो हम फिर भी एक्टिव रह रहे हैं। जहाँ पर एक चीज़ थोड़ी सी ज़्यादा एक्सप्लेन कर दी गई, हालांकि वो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे करनी पड़ जाती है कि सबको समझ में आ जाए, तो थोड़ा सा ऐसे लगता है कि यार मतलब थोड़ा सा स्लो सा हो रहा है, ऐसी चीज़ हो रही है। तो इसीलिए अपने कंसंट्रेशन टाइम का हमेशा यूटिलाइज करें। शॉर्ट नोट्स जो है वो जब पढ़ रहे हैं तो फटाफट में पढ़ते हैं ना जब हम, तो थोड़ा सा एक्टिव रहते हैं। In limit state of design for H by S D bars the value of bond stress shall be increased by sixty percent. अब इस क्वेश्चन के अंदर आपसे ये बोला गया कि इफ, कुछ अलग नहीं बोला गया, फॉर्मूला जो है वो पूछा है आपसे। The length of lap in tension, length of lap in tension should not be less than how many times. अब ये लैप लेंथ क्या होती है ये थोड़ी सी देर में पढ़ते हैं, इसको वापस आएंगे इसके ऊपर। Anchorage value of hook is assumed to be 16 times the dia of bar if angle of bend is 180 degree. अगर you type का हुक है 180 है तो ईच 45 के लिए 4 टाइम्स, 16 टाइम्स कह रहा है ये आपको यहाँ पर, तो 180 डिग्री हो जाएगा। For initial estimate of beam, width of beam को एज्यूम किया जाता है लगभग one by twenty of the span. अब आते हैं टॉर्जन वाले टॉपिक पर। तो पूरी अंग्रेजी में भाई साहब क्या कह रहे हैं? पूरी अंग्रेजी में भाई साहब ये कह रहे हैं कि अगर हमारे पास सिर्फ टॉर्जन लगता है, प्योर टॉर्जन जो होता है, जो हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में पढ़ते हैं कि वहां पर उसके टॉर्जन के साथ कुछ और नहीं लग रहा, कोई बेंडिंग मोमेंट, शियर फोर्स कुछ नहीं लग रहा, सिर्फ टॉर्जन लगता है, तो टॉर्जनल इक्वेशन यूज करते हैं, tau by R equals to G theta by L equals to T by J, ये यूज करते हैं। लेकिन क्योंकि आरसीसी है, आरसीसी के अंदर हमें रिइंफोर्स कंक्रीट के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो हमें करने हैं। अब उन स्ट्रक्चर के अंदर शियर फोर्स भी आता है, बेंडिंग मोमेंट भी आता है, टॉर्जन भी आता है। तो जब तीनों लगते हैं तो आईएस कोड कहता है कि आप ऐसे कर लीजिए, हम बता देते हैं आपको क्या करना है। तो कोड कहता है कि क्रिटिकल सेक्शन तो अब भी जो होता है शियर के केस में अगर हम बात करें तो वो from the face of support D distance के ऊपर ही होता है, इसमें तो कुछ नया नहीं है। फिर कोड हमें कहता है कि आप जब बेंडिंग मोमेंट और टॉर्जन दोनों लग रहा हो तो आप शियर फोर्स जो कैलकुलेट करो ना वो इक्विवेलेंट वाली शियर फोर्स कैलकुलेट करो, जिसका कोड फॉर्मूला बताता है V U plus one point six times T U upon B. Directly objective में अगर क्वेश्चन आएगा तो पहला प्रोबेबिलिटी है जेई एग्जाम्स में कि वो डायरेक्ट फॉर्मूला ही दे। मुश्किल करना है तो वो बस इस फॉर्मूले के अंदर वैल्यूज दे देगा आपको, वी यू की वैल्यू यानी कि फैक्टर्ड शियर फोर्स दे देगा, टॉर्जनल मोमेंट कितना है वो दे देगा और इक्विवेलेंट शियर फोर्स, बस दैट इज इट, इतना पूछेगा। फिर उसके बाद आता है कि अगर वो आपसे इक्विवेलेंट नॉमिनल शियर स्ट्रेस, तो फोर्स है अपॉन एरिया ही तो करना है, तो इसमें तो कुछ मुश्किल है नहीं। फिर आपको मैक्सिमम से कंपेयर करना है कि ये टाउ we की वैल्यू जो है ये टाउ सी मैक्सिमम से ज़्यादा ना हो, सेम जैसे शियर वाले केस में हमने किया था। फिर उसके बाद नेक्स्ट बात आती है minimum shear reinforcement, same criteria A S B upon B S B should be greater than equal to point four upon point eight seven F Y, इससे ज़्यादा ना हो। फिर टाउ सी की वैल्यू जो हम परसेंटेज ऑफ स्टील और परसेंटेज ऑफ स्टील और ग्रेड ऑफ कंक्रीट के ऊपर डिपेंड करती है, सेम चल रहा है वो। नेक्स्ट चेंज हमारे पास जो है वो है किसका, इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट करना है। तो equivalent bending moment short notes में बस ये फॉर्मूला लिख लेना है। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन जो ईएससी के अंदर आया था वो एक तो आया था डायरेक्ट फॉर्मूला ही पूछा था, ईएससी में डायरेक्ट ये फॉर्मूला पूछा था, तो सेम एसएससी में भी हो सकता है डायरेक्ट फॉर्मूला आपसे पूछे, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिक वैल्यू कैलकुलेट करवा लेगा कि आपको डेप्थ की वैल्यू दे देगा, विड्थ की वैल्यू दे देगा और आपको वहाँ पर टीयू की वैल्यू दे देगा, तो आपसे पूछ लेगा इक्विवेलेंट बेंडिंग मोमेंट कितना होगा। तो नॉर्मल केसेस में जो बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट करते हैं उसकी जगह इक्विवेलेंट वाला बेंडिंग मोमेंट आपको कैलकुलेट यहाँ पर करना होगा। अगर टॉर्जन की वजह से मोमेंट कितना लग रहा है, बेंडिंग मोमेंट कितना है उस सेक्शन के ऊपर, दोनों आपको यहाँ पर इसके अंदर पुट करना है और आपके पास आंसर आ जाएगा। फिर इक्विवेलेंट इफेक्टिव डेप्थ और आगे का पोर्शन जो है ये मेंस वाला है, और मेंस के अंदर भी अगर आपको टॉर्जन के लिए डिजाइन करना है, अभी के लिए हम इसको स्किप करेंगे और ये आपको पीडीएफ के अंदर पूरा एज इट इज मिल जाएगा। In case you are interested, आपको पूरा पढ़ना हो तो आप पढ़ सकते हैं इसको। Side face reinforcement already discuss कर चुके हैं हम। Spacing of side face reinforcement जो है 140 mm से ज़्यादा दूर ये आपस में नहीं होनी चाहिए, ये अलग पॉइंट एक और है। बाकी ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं शियर वाले चैप्टर के अंदर। Torsion resisting capacity of a section, क्या होती है? इंक्रीज करती है with increase in longitudinal spacing. Next chapter हमारे पास आता है कॉलम्स। कॉलम की अगर हम बात करें तो कॉलम क्या होता है सबको पता है, कंप्रेशन मेंबर होता है, एक्सियल डायरेक्शन में लोड इसके ऊपर आता है। अब कब बोलते हैं कि वो शॉर्ट कॉलम है, कब बोलते हैं वो लॉन्ग कॉलम है, हम उसको बोलते हैं उसकी स्लेंडरनेस रेशियो, यानी कि effective length upon least lateral dimension जो होती है, स्लेंडरनेस रेशियो अगर 12 से ज़्यादा है तो उसे लॉन्ग कॉलम बोलेंगे, उससे छोटी है तो उसे कहे क्या बोलेंगे, शॉर्ट कॉलम। तो आरसीसी के अंदर हम शॉर्ट कॉलम जो है वो डिज़ाइन करते हैं। अब शॉर्ट कॉलम के अंदर भी क्या होगा, अगर effective length upon least radius of, sorry effective length upon least lateral dimension, least lateral का मतलब कि आपके पास जो कॉलम था ये कॉलम और इस कॉलम की अगर मैं कह दूं कि इसे ये जो डायमेंशन है, if this is x this is y और ये वाली इसकी लेंथ है, तो इनमें से जो भी छोटा होगा, लेटरल डायमेंशन में से जो भी छोटा है, तो वो वाली वैल्यू अगर 3 से भी कम है तब हम उसे बोल देंगे कि वो एक पेडेस्टल है, और उसके अंदर जो रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करनी होती है वो 0.15% ही प्रोवाइड करनी होती है, तो पेडेस्टल हो जाएगा। तो अल्टीमेटली होता क्या है, कॉलम जो होता है, कॉलम का लोड आता है पेडेस्टल पे, पेडेस्टल से फाउंडेशन के ऊपर जाता है। Unsupported length for a column between restraint should not exceed how many times the least lateral dimension of column, तो ये 60 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Next, effective length of column, effective length of column फिर से वही बात है, रिकमेंडेड वैल्यू किसके अंदर यूज़ की जाती है, आरसीसी में। तो ये टेबल पूरी की पूरी आपको याद करनी है, ऑब्जेक्टिव में डायरेक्टली यूज़ की जाती है। आरसीसी के अंदर रिकमेंडेड वैल्यूज, थियोरेटिकल वैल्यूज जो कोड में दी होती है वो किसमें यूज़ करते हैं हम, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में यूज़ करते हैं। So effectively held in position ये वाला हमारा हो गया, दोनों एंड फिक्स, तो बोथ एंड फिक्स होते हैं तो उसकी इफेक्टिव लेंथ कितनी, 0.65। तो फर्स्ट केस आपको करना है। सेकंड, एक फिक्स है, एक आपके पास क्या है हिंज, तो 0.8। फिर उसके बाद दोनों अगर हिंज है तो ऐसे केस में आपको कितना 1, और एक एंड फिक्स है एक फ्री है तो 2, इफेक्टिव लेंथ जो है वो ट्वाइस ऑफ दिस लेंथ हो जाती है। तो आपको ये चार केसेस जो है वो अच्छे से ये तो याद करने ही करने हैं। कॉलम्स की अगर हम बात करें तो कॉलम में पहला कॉलम हमारे पास हो सकता है कि स्क्वायर या रेक्टेंगुलर कॉलम हो सकता है। टॉप व्यू से अगर हम देखेंगे तो ऐसा दिखेगा, साइड से देखेंगे तो ऐसा दिखेगा। ये मेन बार्स हैं जो इसकी लेंथ के अलॉन्ग जा रही है, जिन्हें लॉन्गिट्यूडिनल बार कह रहे हैं, और ये लिंक्स या फिर टाइज हैं जिनसे हमने कॉलम को ऐसे साइडवेज में बांध रखा है यहाँ पर। नेक्स्ट आता है हमारे पास स्पाइरल कॉलम। स्पाइरल कॉलम के अंदर क्या करेंगे, सर्कुलर शेप का होगा और ऐसे एक ही बार को लेके ऐसे घुमाते चलेंगे घुमाते चलेंगे ऐसे स्पाइरल फॉर्म के अंदर। टॉप व्यू से देखेंगे तो ये जो दो बार यहाँ पर दिखाई दे रही है ये बार लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में ऐसे लगी हुई होंगी। स्क्वायर या रेक्टेंगुलर के लिए कम से कम चार मेन बार होनी चाहिए और जो सॉरी स्क्वायर और रेक्टेंगुलर के लिए, सर्कुलर के लिए कम से कम छः होनी चाहिए। यहाँ पे कंपोजिट कॉलम्स भी होते हैं हमारे पास, जिनके अंदर हम कहते हैं कि आपके पास यहाँ पर कंक्रीट भी होगा, बीच में आपने स्टील पाइप का भी यूज़ कर लिया, या फिर स्क्वायर रेक्टेंगुलर सेक्शंस के अंदर बीच में कोई आपने स्टील का I section use कर लिया, कंपोजिट सेक्शन भी आप बना सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चंस क्या पूछता है, कॉलम्स के अंदर कम से कम जो स्टील यूज करना ही करना पड़ेगा आपको, मिनिमम परसेंटेज ऑफ स्टील इतना तो होना ही चाहिए, वो है पॉइंट एट। अगर आपने बार्स को लैप करवा रखा है, एक बार को दूसरे के ऊपर लैप करवा दिया, क्योंकि बार की लेंथ जो होती है वो हमारे पास एक मिनिमम लेंथ ही होती है, ऐसे थोड़ी ना है कि अनलिमिटेड लेंथ ऑफ बार हमारे पास है। तो दो बार्स को अगर जहां भी ज्वाइन करना पड़ गया, लैप करवाना पड़ गया, तो अगर लैपिंग करवा रहे हैं जिस जगह पर, तो वहां पर चार परसेंट मैक्सिमम स्टील यूज करेंगे आप। क्यों? क्योंकि इसके कारण इसके कारण ऑलरेडी यहाँ पर एक्स्ट्रा स्टील जो है वो आ रहा है। अगर बार जो है वो लैप नहीं करवाई गई तो छह परसेंट आप यूज कर सकते हैं मैक्सिमम से मैक्सिमम। तो लिमिट क्या हो गई, अगर हम बात करेंगे कॉलम की, तो कॉलम के अंदर स्टील की लिमिट क्या हो गई कि कम से कम तो आपको पॉइंट एट परसेंट यूज करना ही करना है, और ज्यादा से ज्यादा यानी कि इस केस में जहां पर बार्स को लैप नहीं किया गया छह परसेंट। तो लिमिट क्या है स्टील की जो यूज किया जाएगा कॉलम में, पॉइंट एट से सिक्स परसेंट के बीच में है। यहाँ पर minimum diameter of longitudinal bars, जो मेन बार यूज करेंगे इस कॉलम के अंदर, जो सबसे बड़े वाली मेन बार, वो कम से कम बारह एम एम की तो होनी ही होनी चाहिए। Minimum number of bar circular में सिक्स, रेक्टेंगुलर या स्क्वायर में चार। Maximum spacing of longitudinal bars, ये जो बार्स हैं इन बार की ये वाली स्पेसिंग मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा कितनी दूरी हो सकती है, तीन सौ एम एम हो सकती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे पास आता है load carrying capacity of column. अगर स्पाइरल कॉलम होता है हमारे पास, तो स्पाइरल कॉलम के केस में जैसे ये वाला है, तो स्पाइरल कॉलम के केस में ये जो हम यहाँ पर बांध देते हैं स्पाइरल रिइंफोर्समेंट, जैसे आप ऐसे इमेजिन कर लीजिए कि आप अपने हाथ के अराउंड ऐसे स्पाइरल रिइंफोर्समेंट अगर प्रोवाइड कर देते हैं, तो इससे यहाँ पर इसको क्या मिलता है, कन्फाइनमेंट का इफेक्ट मिलता है। कन्फाइनमेंट मतलब ये बंद जाता है, वो अंदर का जो कंक्रीट है वो कन्फाइन हो गया अच्छे से, जिससे उसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो पाँच परसेंट हम बढ़ा के मानते हैं इस कन्फाइनमेंट के इफेक्ट के कारण load carrying capacity spiral column की पाँच परसेंट से हम बढ़ा देते हैं। ये पॉइंट नंबर सेवन ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके थे कि टोटल श्रिंकेज स्ट्रेन की अगर हम बात करें तो point triple zero three, concrete अगर बेंडिंग में जा रहा है तो पॉइंट थर्टी फाइव परसेंट या point zero zero three five percent उसके अंदर स्ट्रेन आता है। अगर एक्सियल कंप्रेशन की बात करेंगे या कॉलम्स के केस में जो मैक्सिमम स्ट्रेन कंक्रीट में आ सकता है वो पॉइंट जीरो जीरो टू आएगा। ये बात करते हैं। फिर उसके बाद आती है लेटरल टाइज की बातें। लेटरल टाइज का मतलब कि ये वाली टाई, ये वाली टाइज, ऐसे वाली, तो इनके बीच का डिस्टेंस अगर हम देखें कि ये डिस्टेंस ज़्यादा से ज़्यादा कितना हो सकता है, ये डिस्टेंस ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है लीस्ट लेटरल डायमेंशन, यानी कि इस कॉलम की ये वाली डायमेंशन जो है या तो ज़्यादा से ज़्यादा इतना लीस्ट लेटरल डायमेंशन, या फिर नेक्स्ट आता है हमारे पास 16 times the dia of smallest main bar. Main bar में भी अगर छोटी बड़ी अलग अलग बार्स है तो 16 times the smallest main dia की जो बार है, या फिर 300 mm, या फिर एक पॉइंट और भी आता है इसमें 48 times diameter of the lateral ties, 48 times dia of lateral ties, इनमें से मिनिमम होना चाहिए, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग। अब जो आपने टाइज यूज की है, इन टाइज का, इस टाई का डायामीटर कितना होना चाहिए, तो इस टाई का डायामीटर या तो कम से कम 6 एम एम तो होना ही चाहिए, या फिर ये जो मेन डाया था तो मेन डाया बाय 4 इतना होना चाहिए, तो dia of main bar by 4 या फिर 6 एम एम कम से कम ये होना चाहिए। ये ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछता है। Pitch and dia of lateral ties किसके केस में, हेलिकल, ये तो आपके पास ये नॉर्मली था। जैसे ये क्वेश्चन ये दे रखा है आपको कि 300 बाई 300 का एक कॉलम है, तो यानी कि लीस्ट लेटरल डायमेंशन कितनी हो गई इसकी, 300 mm हो गई। फिर नेक्स्ट हम कह रहे हैं ये 12 mm डाया की मेन बार्स इसने यूज कर रखी है, तो हम कहते हैं कि हम जो रिइंफोर्समेंट यूज की जाएगी 16 times of dia of main bar, तो 16 टाइम्स dia of main bar अगर आप करेंगे तो 16 इंटू 12 हो जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा लगभग 192, ये 192 mm आया। Least lateral dimension 16 times dia of main bar किसी भी केस में 300 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और या फिर 48 times dia of lateral ties, तो डाया ऑफ लेटरल टाइज जो है वो 6 mm की है आपके पास, तो 48 इंटू 6 कर लीजिए आप, तो इन सब में से मिनिमम वाली जो वैल्यू है वो हमारे पास आ जाएगी। ये शायद 392 आता है, नहीं उससे तो कम ही आएगा, 288, 288 mm। तो इनमें से सबसे लीस्ट आ गया 192 mm, जो कि हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। ऐसा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछेगा आपसे। पिलर शब्द जो है मतलब आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ कर लेते हैं, पिलर वर्ड हो गया या पियर वर्ड जो है वो हम बेसिकली ब्रिजेस के अंदर या जहाँ पर हैवी लोड जिसके थ्रू ट्रांसफ़र होते हैं। कॉलम बेसिकली हम आरसीसी के स्ट्रक्चर के लिए बात करते हैं जिसके अंदर स्टील प्रेजेंट है।
Coupler mechanical connector use हो सकता है बिल्कुल। देखिए नेक्स्ट आता है हमारे पास शॉर्ट कॉलम। शॉर्ट कॉलम की लोड कैरिंग कैपेसिटी अगर आपको बतानी है तो लोड कैरिंग कैपेसिटी बताने के लिए आप क्या कह सकते हैं, स्टील कितना लोड रेजिस्ट करेगा, कंक्रीट कितना रेजिस्ट करेगा यहाँ पर। तो इस केस में हम इसी के सिंपल स्ट्रेसेस या ये फार्मूला तो याद रखने की जरूरत है ही नहीं, डब्ल्यू एस एम के अकॉर्डिंग अगर आप बात करेंगे। लॉन्ग कॉलम की अगर हम बात करें तो लॉन्ग कॉलम के केस में आप यहाँ पर सी आर या फिर आप ये कह लीजिए कि यहाँ पे आप एक कांस्टेंट यूज करते हैं जिसकी वैल्यू होती है reduction factor 1.25 effective length upon 48 times of least lateral dimension. Rectangular और स्क्वायर और सर्कुलर कॉलम के लिए सेम वैल्यू हम यहाँ पर यूज करते हैं। तो reduction coefficient of a reinforced concrete जिसकी इफेक्टिव लेंथ 4.8 मीटर है और साइज आपका 250 बाई 250 है, तो आप इसे कैलकुलेट कर सकते हैं 1.25 effective length upon 48 times least lateral dimension, values put करेंगे 85.85 आपका आंसर आ जाता है। नेक्स्ट सर्कुलर कॉलम के केस में आप 5% से वैल्यू जो है इंक्रीज कर देते हैं। कोड हमें ये कहता है कि हेलिकल रेनफोर्समेंट के लिए ये क्राइटेरिया जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये पूछ सकता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछेगा क्या, फॉर्मूला ही पूछेगा डायरेक्ट। चार ऑप्शंस दिए होंगे जिनमें point three six F C K upon F Y की जगह point three six F Y upon F C K दे देगा, ए जी अपॉन ए सी की जगह ए सी अपॉन ए जी दे देगा। ये क्राइटेरिया आपको देगा यहाँ पर। तो इसके अंदर point three six F C K upon F Y gross area upon area of core minus one should be less than equal to volume of helical reinforcement upon volume of core. अब आपके पास यहाँ पर अगर हम बात करें कि वॉल्यूम ऑफ हेलिकल रेनफोर्समेंट कैसे कैलकुलेट किया, इस पी पिच लेंथ के अंदर हमें कितनी रेनफोर्समेंट है या कितने नंबर ऑफ लूप्स बन रहे हैं ये हमें पहले तो चेक करने पड़ेंगे। तो हम ये चेक कर लेंगे कि एक मीटर के अंदर आपकी अगर इन दोनों के बीच का डिस्टेंस पी है, इन दोनों का अगर पी पिच में एक लूप आ रहा है तो एक मीटर के अंदर कितने आएंगे, तो 1000 बाई पी कर लेंगे तो इतने तो लूप आ गए। फिर एक लूप को स्ट्रेट कर दिया, एक रिंग को क्या कर दिया, स्ट्रेट कर दिया। ये जो हेलिकल रेनफोर्समेंट हमारे पास आ रही थी, ये हेलिकल रेनफोर्समेंट कुछ यूं थी मान लीजिए। इस हेलिकल रेनफोर्समेंट में हमने कहा कि 1000 एम एम के डिस्टेंस के अंदर अगर दो रिंग के बीच का डिस्टेंस पी है तो कितने नंबर ऑफ रिंग्स हो जाएंगी, आपने कहा 1000 बाई पी हो जाएंगी, तो इतनी तो रिंग है। फिर एक रिंग को अगर मैं ओपन कर दूं तो इसको ओपन करने से ये स्ट्रेट ऐसे बार बन जाएगी। इस बार की लेंथ क्या हो जाएगी, पाई इंटू जो भी यहाँ का ये डायामीटर था, डायामीटर ऑफ हेलिक्स, तो पाई इंटू डी एच कह देंगे। और ये हमारे पास लेंथ हो गई। और इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना होगा, ये वाला इसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो होगा इस बार का वो होगा pi by four into फाइव का स्क्वायर जो भी इसका डायमीटर होगा, तो pi D H into pi by four phi square आ गया इसका वॉल्यूम। अब इसका एक रिंग का वॉल्यूम जब इतना आ गया, कितने नंबर ऑफ रिंग्स है, वन थाउजेंड बाई पी है हमारे पास, तो one thousand by pitch into pi D length हो गई इंटू इसका क्रॉस सेक्शन एरिया, ये आ गया volume of helical reinforcement per metre के अंदर कितनी है। वॉल्यूम ऑफ कोर पता कर सकते हैं इजीली। कोर का मतलब है, कोर का मतलब है कि रीइंफोर्समेंट जो हमारी है ना, हेलिकल रीइंफोर्समेंट, इसके बाहर तक का जो डिस्टेंस है, कोर का मतलब है हेलिकल रीइंफोर्समेंट के बाहर तक का डिस्टेंस। हेलिकल रीइंफोर्समेंट अगर हमारे पास होती है तो हेलिकल रीइंफोर्समेंट की जो पिच है, पिच से रिलेटेड कुछ क्राइटेरिया है कि पिच किससे कम ना हो, पिच जो है वो किससे ज्यादा ना हो, यानी कि पिच कम से कम मिनिमम क्राइटेरिया उसका कितना है और पिच का मैक्सिमम क्राइटेरिया जो है वो हमारे पास कितना है। तो पिच की अगर हम बात करें तो पिच की वैल्यू जो है वो it should not be less than 25 mm, 25 mm से तो पिच जो है हमारी वो कम नहीं होनी चाहिए, या फिर 3 times the dia of steel bar forming the helix, कि it should not be less than 3 time dia of helix, इससे तो कम नहीं होनी चाहिए, पिच जो हमारी है इससे कम नहीं होनी चाहिए। क्लियर? मैक्सिमम की बात करें अगर हम, तो मैक्सिमम के केस में ये 75 mm से ज्यादा ना हो और 1/6 ऑफ डाया ऑफ कोर से ज्यादा ना हो। ये किसके लिए? हेलिकल रेनफोर्समेंट की पिच के क्राइटेरिया है, ये हेलिकल रेनफोर्समेंट के पिच के क्राइटेरिया है। जिसको नींद आ रही है वो खड़े हो जाओ और हाथ ऊपर कर लो थोड़ी देर तक, फिर उसके बाद नींद नहीं आएगी। थोड़ा सा चल लीजिए, हाथ पैरों की मूवमेंट कर लीजिए। आप तो आराम से बैठे हैं ना, हाँ हो सकता है बैठे बैठे में नींद आ सकती है, तो खड़े हो जाइए, थोड़ी सी वॉक कर लीजिए, मुंह धो लीजिए, चाय पी लीजिए, तब भी आती है।
डाया ऑफ कोर बताना है, डाया ऑफ कोर देख लीजिए दोबारा। डाया ऑफ कोर का मतलब है कि जो रिइंफोर्समेंट है ना, हेलिकल रिइंफोर्समेंट, इस हेलिकल रिइंफोर्समेंट के बाहर तक का जो डाया है, बाहर बाहर तक का। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद बात आती है दोस्तों लिमिट स्टेट मेथड क्या कहता है। लिमिट स्टेट मेथड जो है वो ये कहता है लॉन्ग कॉलम के लिए हमें डिजाइन नहीं करना, लॉन्ग कॉलम के लिए हमसे सवाल नहीं पूछेगा, लॉन्ग कॉलम के लिए हमसे पूछेगा रिडक्शन फैक्टर, जिससे रिलेटेड ऐसा न्यूमेरिकल आएगा सेम, और बस ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, पुट करना है, आंसर आ जाएगा हमारे पास, रिडक्शन कोफिशिएंट पूछेगा। अब अगर लिमिट स्टेट मेथड है तो कोड हमें क्या बोलता है, कोड हमें ये बोलता है कि आप कुछ मिनिमम इसेंट्रिसिटी, हमेशा ऐसा पॉसिबल नहीं है कि कॉलम हमारे पास अगर है तो कॉलम के सीजी के थ्रू ही हमेशा लोड जो है वो ट्रांसफर होगा, हमेशा इसके सेंटर के थ्रू ही ट्रांसफर होगा, ऐसा हमेशा जरूरी नहीं है। तो कुछ मिनिमम इसेंट्रिसिटी, लेकिन वो मिनिमम इसेंट्रिसिटी कोड हमें कितनी बताता है कि वो less than equal to point five, point zero five of least lateral dimension, या ये कह लीजिए पांच percent of least lateral dimension, उतनी मिनिमम इसेंट्रिसिटी तक के लिए शॉर्ट एक्सियली लोडेड कॉलम के लिए जो आपके पास लोड कैरिंग कैपेसिटी है वो कोड, कोड कैसे बताता है, point four F C K into area of concrete plus point six seven F Y area of steel in compression. यहां पर ये वाला पॉइंट बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये फिर भी पॉइंट फोर चल जाएगा, ठीक है। एक्चुअल जो हमारे पास होता है वो क्या होता है, point four six F C K होता है into area of concrete plus point seven five F Y होता है एक्चुअल जो हमारे पास अल्टीमेट, या फिर आप ये कह लीजिए कि अगर मैं ये कहूँ कि प्योरली एक्सियल मेंबर जो होता है, प्योरली एक्सियल मतलब एकदम बिल्कुल सीजी के थ्रू ही लोड जाएगा, तो वो हम कहते हैं कि zero point four five F C K into area of concrete plus zero point seven five F Y area of steel, ये होता है। लेकिन इसमें से हम क्या कर देते हैं, इसमें से हम टेन परसेंट रिडक्शन कर देते हैं with the effect of eccentricity अगर मान के, या हम जो कोड हमें स्पेसिफाई करके बताता है कि एक इतनी मिनिमम इसेंट्रिसिटी कंसीडर करते हुए जो लोड कैरिंग कैपेसिटी होगी शॉर्ट एक्सियली लोडेड कॉलम की, तो वो कितनी होगी, point four F C K A C plus point six seven F Y A C. तो ये आपको यूज करना है, यही आपको यूज करना है, इसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर बताना है। अगर बोल दे कि एकदम प्योरली एक्सियल है तो उस केस में आपको ये फॉर्मूला यूज करना है। सर्कुलर कॉलम है तो फाइव परसेंट लोड कैरिंग कैपेसिटी हम यहाँ पर बढ़ा ही देंगे। The factored load carrying capacity of a reinforced column, इसके अंदर सेम फॉर्मूला यूज करना है आपको, यहाँ पर पी यू की वैल्यू आपको यूज करनी है और ये फॉर्मूला यूज करेंगे आप, आंसर आ जाएगा। पॉइंट फोर एफ सी के एरिया ऑफ कंक्रीट पुट करना है और स्टील का एरिया आप मिनिमम वाला, मिनिमम वाला कितना होता है, पॉइंट एट परसेंट वाला, वो कंसीडर करना है। मिनिमम इसेंट्रिसिटी होती कितनी है, एल बाई फाइव हंड्रेड या effective length by five hundred upon least lateral dimension by thirty, ये आपको यूज करना है। और जहां पर ये वैल्यू जो है should be greater than 20। तो ये ऑब्जेक्टिव में आपसे ये मिनिमम इसेंट्रिसिटी की वैल्यू भी कैलकुलेट करवा सकता है। मेंस के क्वेश्चन जब हम करते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, पहले तो हम मिनिमम इसेंट्रिसिटी कैलकुलेट करते हैं, effective length by 500 plus D by 30, और ये वैल्यू 20 से ज़्यादा होनी चाहिए। फिर वो वैल्यू जो आती है उसको चेक करते हैं, क्या ये वैल्यू 0.05 times of its least lateral dimension जो है इससे कम या इसके बराबर है। अगर ऐसा है तो आप ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हो, कोड ये आपको कहता है। तो कोड आपको क्या कहता है, the member shall be design by considering the assumption, जो भी अजम्पशन है वो मानने हैं आपको, and minimum eccentricity. When the minimum eccentricity as per the clause does not exceed 0.05 times, as per the clause का मतलब ये वाला कि इस, इसके अकॉर्डिंग ऐसे एक्सीड नहीं करती है। किसको एक्सीड नहीं करती है, 0.05 times of its minimum, uh, 0.05 times of its, its least lateral dimension. तब आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, point four F C K into A C plus point six seven F Y into area of steel in compression. समझ में आया? चलो अब तो बहुत थोड़ा सा टॉपिक बच गया। Limit of percentage of longitudinal reinforcement जो कॉलम के अंदर यूज करते हैं 0.8 से 0.6%, 0.8 तो कम से कम, मैक्सिमम से maximum 6%। Minimum number of main reinforcement provided in circular column 6 होती हैं। Pitch of lateral ties, least lateral dimension 16 times smallest main dia 300 mm, इनसे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। Minimum number of longitudinal bars rectangular column में 4। डायामीटर ऑफ ट्रांसवर्स रीइंफोर्समेंट जो है वो मेन डाया बाय 4 या 6 एम एम से ज़्यादा नहीं होनी, अ, 6 एम एम कम से कम इतनी तो होनी चाहिए। फिर स्पेसिंग बिटवीन लॉन्गिट्यूडिनल बार्स 300 एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब बात आती है डिज़ाइन ऑफ स्लैब्स की। तो स्लैब्स का जब भी हम डिज़ाइन करते हैं तो आप ये कह लीजिए कि स्लैब और बीम्स में बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, तो इनके लिए हमें यूज़ करना होता है। स्लैब का डिज़ाइन करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि स्लैब आप देखते हैं घर के अंदर छत बनानी है स्लैब काम आएगी, पार्किंग बनानी है काम आएगी, अगर आपको रैंप बनाना है काम आएगी, स्टेयर्स बनानी है काम आएगी, इंक्लाइंड वाली जो स्लैब्स होती हैं। A flat slab is supported on columns. IS code slab के बारे में कहता है कि मिनिमम एरिया ऑफ रिइंफोर्समेंट जो कम से कम होना ही चाहिए, एफ ई 415 यूज कर रहे हैं तो 0.12%, एफ ई 250 यूज कर रहे हैं तो 0.15%। Maximum area of maximum dia of steel bar in slab जो है वो थिकनेस ऑफ स्लैब बाय 8, इतना मैक्सिमम से मैक्सिमम डाया आप यूज कर सकते हो। स्पेसिंग जो यूज करेंगे, स्पेसिंग अब आपके पास स्लैब के अंदर दो टाइप की बार्स होती हैं, एक होती है मेन बार, एक होती है डिस्ट्रीब्यूशन बार। मेन बार किसके अलोंग प्रोवाइड करते हैं? शॉर्टर स्पान के अलोंग प्रोवाइड करते हैं। यूँ कह लीजिए कि दो दीवारें थी आपके पास यहाँ पर और ऐसे कुछ। अब ये वाली वॉल, ये वाली वॉल, ये वाला शॉर्टर स्पान है और ये वाला लॉन्गर स्पान है, तो बार्स को कैसे प्रोवाइड किया जाए, ऐसे प्रोवाइड करें या ऐसे प्रोवाइड करें। तो मेन बार्स को प्रोवाइड किया जाता है शॉर्टर स्पान के अलोंग, तो मेन बार्स जो होंगी उनको ऐसे प्रोवाइड कर देंगे और मेन बार को नीचे रखेंगे, फिर उसके बाद इनके ऊपर क्या रखेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन वाली बार ऐसे, तो इसके ऊपर इनको डिस्ट्रीब्यूशन बार जो टेम्परेचर और जो श्रिंकेज है उनको अकाउंट करने के लिए डिस्ट्रीब्यूशन बार। तो मेन बार्स की ये जो स्पेसिंग थी, मेन बार्स की स्पेसिंग थ्री डी या फिर थ्री हंड्रेड एम एम, इनसे लीस्ट होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। डिस्ट्रीब्यूशन बार की फाइव डी या फिर थ्री हंड्रेड एम एम, ये डिस्ट्रीब्यूशन बार की जो स्पेसिंग है फाइव डी या फिर थ्री हंड्रेड एम एम, पहले कोड के अंदर फोर फिफ्टी दिया हुआ था लेकिन अमेंडमेंट के अंदर उसको करेक्ट करके थ्री हंड्रेड ही दिया गया। अब कुछ important points, dia of main bar जो है वो टेन एम एम यूज कर सकते हैं आप दो सौ पचास के लिए, एट एम एम यूज कर सकते हैं H by S D bar के लिए। ये प्रैक्टिकल रिकमेंडेशन है, कोड कुछ भी नहीं कहता है कि क्या यूज करना है। Minimum dia of distribution steel आप छह एम एम ले सकते हैं, चाहे एफ ई पाँच सौ, एफ ई चार सौ पंद्रह हो या फिर एफ ई टू फिफ्टी हो, आप ये कंसिडर कर सकते हैं। कोड हमें ये भी नहीं बताता है कि मैक्सिमम रेनफोर्समेंट कितनी यूज करनी है स्लैब में, आप अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। बीम वाला क्राइटेरिया जनरली हम फॉलो करते हैं फोर परसेंट वाला। यहाँ पर H by S D reinforcement आपने यूज किया है तो पॉइंट वन टू परसेंट आपको कंसीडर करना है यहाँ पर। लेकिन एक चीज ध्यान दीजिए आप, यहाँ पर आपको total area B into capital D, यानी कि यहाँ पर आपको टोटल एरिया का पॉइंट वन टू कंसीडर करना है, point one two percent of total area. Next अगर हम बात करें तो maximum dia of, maximum dia of reinforcement bars in RCC slabs is, maximum dia of reinforcement bar RCC slab के अंदर कितना होगा, thickness of slab by eight के बराबर होगा। मिनिमम कवर जो स्लैब के अंदर होती है ना, तो वो जो आपने बार यूज की है, यानी कि स्लैब की अगर हम बात करें तो स्लैब के अंदर जो आपने बार्स यूज की हैं ना, तो इन बार्स के डायामीटर इससे कम नहीं होना चाहिए कवर, और ना ही ट्वेंटी एम एम से कम होना चाहिए। Maximum permitted spacing of main bars in a slab is, main bar की जो मैक्सिमम से मैक्सिमम स्पेसिंग है वो थ्री डी या फिर थ्री हंड्रेड है। नेक्स्ट बात करें design of one way slab हम किसके अकॉर्डिंग करते हैं, डिजाइन हम करते हैं हमेशा शॉर्टर स्पान के अकॉर्डिंग, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। अब वन वे स्लैब क्या होती है, वन वे स्लैब वो स्लैब होती है if the slab is supported over two sides and longer upon shorter span जो है वो ग्रेटर देन टू है, या यूं कह लीजिए कि, कि जो बड़े वाली साइड है ना वो बड़े वाली छोटे वाली की ट्वाइस से भी ज्यादा है, तो वो कैसी स्लैब हो गई, वन वे स्लैब हो गई। बड़े वाली साइड छोटे वाली की ट्वाइस से भी अगर ज्यादा है तो वो वन वे स्लैब, अगर, अगर ऐसा नहीं है तो वो टू वे स्लैब है। For slab spanning in two direction for calculating the span to effective depth ratio, shorter span is always considered.
A slab is designed as two-way slab if the ratio of long span to short span is, a slab is designed as two-way slab if the ratio of longer span to shorter span is less than 2. आप ये कह लीजिए कि अगर बड़े वाली साइड छोटे वाली साइड के ट्वाइस से भी बड़ी है तो ऐसे केस में आप ये कहते हैं कि वो वन वे हुई। A slab is designed as two way slab if the ratio of long to shorter span is less than, यानी कि ये तो हो गई वन वे, अगर बड़े वाली साइड जो है वो छोटी रह जाए ट्वाइस ऑफ शॉर्टर साइड से तो आप इसे कह देंगे कि वो कैसी हो गई, टू वे स्लैब हो गई, वो टू वे स्लैब है। In two way slab the depth of slab is based on shorter span. जो भी हम डिजाइन करना शुरू करते हैं ना, वो डिजाइन हम किसके अकॉर्डिंग शुरू करते हैं, डिजाइन हम हमेशा शुरू करते हैं शॉर्टर स्पान के अकॉर्डिंग हम डिजाइन करना शुरू करते हैं, चाहे वन वे स्लैब हो चाहे टू वे स्लैब हो। यहाँ पर टेम्परेचर और श्रिंकेज रिइंफोर्समेंट जो प्रोवाइड करते हैं वो हम प्रोवाइड करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार्स की फॉर्म में। पहले मेन बार्स प्रोवाइड कर दी, फिर उनके ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन बार प्रोवाइड कर देते हैं। अब इसकी थोड़ी सी कहानी ये जो अंग्रेजी में लिख रखी है, ये अंग्रेजी वाली कहानी ये कह रही है कि आपके पास जो स्लैब है, इस स्लैब के अंदर आप ये मानिए कि ये वाला शॉर्टर स्पान, ये वाला लॉन्गर स्पान, तो शॉर्टर स्पान के अलोंग मेन बार्स प्रोवाइड कर दी और मेन बार्स को मैं यहाँ पर रेड से शो कर देता हूँ कि ऐसे मेन बार्स यहाँ पर प्रोवाइड कर रखी हैं आपने। अब ये मेन बार्स जो आपने प्रोवाइड कर दी, इन मेन बार्स को हम नीचे रखेंगे, पहले इनको रखेंगे। क्यों रखेंगे नीचे हम? इनको नीचे रखने का फायदा ये हो जाएगा कि इफेक्टिव डेप्थ ज़्यादा मिलेगी हमें, कि यहाँ से लेके यहाँ तक टॉप मोस्ट फाइबर से सीजी ऑफ द रिइंफोर्समेंट तक का डिस्टेंस डी ज़्यादा होगा, क्योंकि इसके ऊपर अगर डिस्ट्रीब्यूशन बार रखी तो डिस्ट्रीब्यूशन बार अगर नीचे रख देंगे तो मेन लोड जो आएगा, मेन बेंडिंग मोमेंट जो आता है वो हमेशा इस शॉर्टर स्पान के अकॉर्डिंग ही डिजाइन होता है। तो अगर नीचे डिस्ट्रीब्यूशन बार रखी, ये थोड़ी सी और ऊपर उठ जाएंगी ना फिर तो इफेक्टिव डेप्थ कम हो जाएगी, तो इसीलिए पहले इनको नीचे रखते हैं। जब इनको मेन बार्स को नीचे रखा, फिर उसके बाद इनके ऊपर क्या कर देंगे, ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन बार्स जो हैं वो इनके ऊपर रख दी जाएंगी। तो डिस्ट्रीब्यूशन बार तो टेम्परेचर और जो श्रिंकेज है उनको कंट्रोल करने के लिए, उनके स्ट्रेसेस को कंट्रोल करने के लिए हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इनको इसके ऊपर रखा और इसको नीचे। वन वे स्लैब अगर है तो वन वे स्लैब के अंदर हम डिजाइन जो करते हैं वो हम डिजाइन सिर्फ किसको करते हैं, वन वे स्लैब के अंदर सिर्फ और सिर्फ इस मेन बार को डिजाइन करते हैं कि ये मेन बार का कितना आपको प्रोवाइड करना है। और अगर टू वे स्लैब होता है तो दोनों डायरेक्शन की ही बार जो हैं वो मेन बार्स होती हैं, तो फिर क्या करेंगे, इस डायरेक्शन का भी मोमेंट कैलकुलेट करेंगे, इस डायरेक्शन का भी मोमेंट कैलकुलेट करेंगे, दोनों के अकॉर्डिंग स्टील प्रोवाइड करेंगे। अगर वन वे होती तो सिर्फ उसके शॉर्टर स्पान के अकॉर्डिंग ही हम डिजाइन कर देंगे। सेम जैसे बीम के अंदर होता है हमारे पास, उसी तरीके से यहाँ पर हम इसका स्टील डिजाइन करके बताते हैं। तो मेंस के जब क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तब उसमें देखेंगे कि हाँ स्लैब को कैसे डिजाइन करना है। अभी आरसीसी का जो हमारा कोर्स कंप्लीट हुआ था उसके अंदर भी हमने सारे किए थे इसमें कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं और कैसे हमें डिजाइन करना है, और ईएससी में कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं। इफेक्टिव स्पान ऑफ बीम और स्लैब सेम ही है जो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी वहां पर, जो हमने बीम के अंदर पढ़ा था, वही सेम यहाँ पर है, सेम ही चीज़ है, अप्लाइड सेम। कोड का इसका एग्जैक्ट स्क्रीनशॉट जो आया वो भी आपको पीडीएफ में मिल जाएगा कि हमने इसको डायग्राम के थ्रू ऐसे रिप्रेजेंट किया है समझने के लिए, अच्छे से समझ में आ जाए कोड ने उसको लैंग्वेज में, वर्ड्स में कैसे लिख रखा है। Effective span of a simply supported slab is clear span plus effective depth. Deflection के क्राइटेरियाज पर आते हैं। डिफ्लेक्शन के क्राइटेरिया क्या है? हम ये कहते हैं कि फाइनल डिफ्लेक्शन किसी भी कारण से जो है, फाइनल डिफ्लेक्शन किसी भी स्ट्रक्चर के अंदर, चाहे वो टेम्परेचर हो, क्रीप हो, लोड्स के कारण हो, किसी भी कारण से हो, तो वो फाइनल डिफ्लेक्शन जो है वो किससे ज़्यादा एक्सीड ना करे, स्पान बाय 250 से ज़्यादा एक्सीड ना करे। लेकिन the deflection including the effects of temperature, creep, shrinkage and after the erection of partitions and application of finishes, तब स्पान बाय 350 या टू, टू ट्वेंटी एम एम नहीं आना चाहिए, उससे कम होना चाहिए। और अगर पूरा स्ट्रक्चर बन चुका है तब फाइनल डिफ्लेक्शन स्पान बाय 350 से ज़्यादा नहीं आना चाहिए। फाइनल डिफ्लेक्शन जो है किसी स्ट्रक्चर के अंदर या उस स्ट्रक्चर के पार्ट के अंदर स्पान बाय 350 से ज़्यादा नहीं आना चाहिए। अगर आपको स्लैब की डेप्थ ऑप्ट करनी है तो स्लैब की डेप्थ आप कैसे बताते हैं, किसके अकॉर्डिंग? सेम जैसे बीम के केस में हम बता रहे थे वैसे ही कि span by effective depth ratio हम बताते हैं कि कैंटिलीवर है, सिंपली सपोर्टेड है, कंटिन्यूअस है, तो इनका 7 20 26। अगर गिवन स्पान की वैल्यू ज्यादा है 10 मीटर से तो इन वैल्यूज को 10 बाय स्पान से मल्टीप्लाई कर देंगे, इन वैल्यूज को 10 बाय स्पान से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर स्पान जो है उसकी वैल्यू स्पान ओवर 10 मीटर, अगर स्पान की वैल्यू 10 मीटर से ज़्यादा हो तो 10 बाय स्पान से उसे मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। अगर हम बात करेंगे यहाँ पर टू वे स्लैब्स के लिए, और टू वे स्लैब्स के लिए भी क्या, जिनका स्पान 3.5 मीटर से कम है, for two way span slabs जिनका स्पान शॉर्टर वाला स्पान 3.5 मीटर से कम है, उसके केस में span to overall depth ratio define की गई है। उसके केस में span to overall depth ratio define की गई है, जो कि सिंपली सपोर्टेड के लिए 35, कंटिन्यूअस के लिए 40 है यहाँ पर आपके पास। इसी से रिलेटेड लास्ट ईयर एसएससी के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था for a continuous slab of 3 by 3.5 metre, तो शॉर्टर स्पान क्या हो गया हमारे पास, 3 मीटर हो गया, इसमें से शॉर्टर स्पान क्या हो गया, 3 मीटर हो गया। लेकिन 3 बाई 3.5 है तो आप ये देख लीजिए कि longer dimension upon shorter dimension जो है इसकी वैल्यू की बात करें तो लॉन्गर 3.5 शॉर्टर 3, और क्योंकि ये वैल्यू 2 से कम है तो आप इसे कहेंगे कि ये कैसी स्लैब है, ये आपके पास टू वे स्लैब है। और टू वे स्लैब के अंदर आपको क्या करने हैं, टू वे स्लैब के अंदर ये वाले प्रोपोर्शन आपको ऑप्ट करने हैं। क्वेश्चन में देखिए, आपको क्वेश्चन में दे रखा है फॉर अ कंटिन्यूअस स्लैब, तो कंटिन्यूअस स्लैब अगर आपके पास है तो कंटिन्यूअस स्लैब के अंदर 40 प्रोपोर्शन रहेगा और स्पान बाय ओवरऑल डेप्थ का, तो आप ये कहेंगे कि स्पान अपॉन ओवरऑल डेप्थ Span upon overall depth should be equal to 40 के बराबर। For a continuous slab dimension दे रखे हैं, the minimum overall depth slab, कम से कम इतनी तो ओवरऑल डेप्थ हो ही ताकि आप डिफ्लेक्शन लिमिट तक उसको सेटिस्फाई कर पाए। तो स्पान की वैल्यू आपके पास है 3 मीटर या फिर 3000 एम एम, ओवरऑल डेप्थ तो इधर ले आए आप इसको, ओवरऑल डेप्थ यहां से आप बता सकते हैं। आगे चलें, next, the maximum ratio for span to depth of cantilever slab is, cantilever slab के लिए 7 हो जाएगा यहाँ पर। अब आपको डिजाइन अगर करना होता है तो वैसे तो ये मेंस का पार्ट है, यहाँ पर सबसे पहले लाइव लोड कैलकुलेट करेंगे, फिर सेल्फ वेट कैलकुलेट करेंगे, थिकनेस इंटू पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं, फ्लोर फिनिशिंग्स जो हैं वो भी कैलकुलेट कर लेंगे, bending moment W L square by eight simply supported के लिए कैलकुलेट करेंगे, एरिया ऑफ स्टील कोड हमें बताता है point five F C K upon F Y into one minus root of one minus four point six bending moment upon F C K B D square, और बाहर मल्टीप्लाई करना है सिर्फ बी डी को, ठीक है, बाहर सिर्फ बी डी को मल्टीप्लाई करना और ये भी स्मॉल वाला D. Then check for shear, shear के लिए चेक करेंगे, वैसे भी स्लैब्स को shear के लिए चेक करने की जरूरत नहीं होती है, डिजाइन करने के लिए जरूरत नहीं होती है। टू वे स्लैब के केस में हम क्या बोलेंगे, अगर longer dimension upon shorter dimension less than equal to 2 है तो उसे टू वे स्लैब के लिए डिजाइन किया जाएगा। टू वे स्लैब में भी सेम तरीका रहेगा जैसे हमने वन में किया, पहले शॉर्टर स्पान के अलॉन्ग देखेंगे मोमेंट्स, लॉन्गर स्पान के अकॉर्डिंग देखेंगे और दोनों डायरेक्शन में रिइंफोर्समेंट जो है वो प्रोवाइड की जाएगी, यानी कि अब इसमें डिस्ट्रीब्यूशन बार की जगह दूसरे डायमेंशन में भी मेन रिइंफोर्समेंट जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं हम यहाँ पर। तो distribution reinforcement in a simply supported slab is provided to distribute load, temperature stress, shrinkage stress. For a number of columns constructed in a row, the type of foundation provided is strip foundation. अब फाउंडेशन की बात करते हैं। फाउंडेशन में बस 2-3 सवाल हैं लिमिटेड से और बहुत ही अच्छे से, बहुत ही प्यारे से समझ के करेंगे तो बहुत इजीली याद रहते हैं, नहीं समझ के करेंगे तो मुश्किल हो जाती है। क्या याद क्या याद रखना है, क्या पूछता है फाउंडेशन में। फाउंडेशन में टॉप व्यू से देखेंगे तो टॉप व्यू से ऐसा दिखता है, जो कॉलम और फाउंडेशन है आपके पास ऐसी दिखती है। ये कॉलम आ रहा है, ये आपकी फुटिंग हो गई। फाउंडेशन शब्द हम जनरली यूज कर लेते हैं footing plus the combination of soil. हम यहाँ पर सॉइल मैकेनिक्स तो पढ़ नहीं रहे, आरसीसी पढ़ रहे हैं, तो आरसीसी के केस में इसे फुटिंग शब्द से जानेंगे हम। अब फुटिंग शब्द से जब जानेंगे तो जो कोई फाउंडेशन है हम डिजाइन करने का क्या काम है, हमारा काम यह है कि इस पर अगर कोई लोड आएगा उस लोड को ये सफिशिएंटली बियर कर ले और इसको ग्राउंड अभी कनेक्टेड है।
एक बात बताएं, नेट तो नहीं खत्म हुआ? आपके साथ भी ऐसा होता है क्या कि आप अगर हायर क्वालिटी में आपका वीडियो चल रहा है और अपने आप लोअर क्वालिटी में हो जाता है? आपने ऑटो पे नहीं कर रखा है फिर भी? पता नहीं इंटरनेट रीसेट हुआ क्या हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। कभी कभी होता है, मेरे दूसरे फ़ोन में सही चल रहा है, इसमें थोड़ा सा हो रहा था, दो तीन बार हो गया एक्चुअली। चलो कोई बात नहीं, छोड़िए। देखिए फाउंडेशन की बात कर रहे हैं, अब आप ध्यान से सुनना। जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो जल्दी से लाइक कर दो, नेटवर्क के चलते होता है। देखिए आगे बढ़ते हैं, अब क्या पढ़ रहे हैं हम? फाउंडेशन। फाउंडेशन कह लीजिए, फुटिंग कह लीजिए, अंग्रेजी वाली कहानी, कॉलेज वाली कहानी आप सब जानते हैं। फाउंडेशन क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, सारी बातें लिख लेंगे आप। काम की बातों पे चलते हैं। काम की बात यह है कि ये फाउंडेशन फेल कैसे होगी। ये फाउंडेशन फेल होने के तरीके हो सकते हैं, या तो बेंडिंग में फेल हो जाए या शीयर में फेल हो जाए। बेंडिंग में कैसे फेल हो सकती है, शीयर में कैसे फेल हो सकती है? तो बेंडिंग में जब ये फेल होती है तो बेंडिंग के अंदर क्रिटिकल सेक्शन क्या होता है, जल्दी से एक बार बता दीजिए कमेंट करके कि बेंडिंग के अंदर क्रिटिकल सेक्शन जो होता है वो क्या होता है। बेंडिंग के अंदर क्रिटिकल सेक्शन होता है at the face of support, यानी कि यहीं से, यहीं से क्या कर जाएगी ये, ऐसे बेंड करके फेल हो सकती है in the face of column. जो भी कॉलम या सपोर्ट होती है उसके फेस पे फेल हो सकती है, यहीं से फेल हो जाएगी। तो या तो इस एक्सिस के अबाउट बेंडिंग के अंदर फेलियर आएगा, ये स्लैब जो है फुटिंग की स्लैब यहाँ से बेंड करके फेल हो सकती है, या इस एक्सिस के अबाउट भी फेल हो सकती है, ऐसे फेल हो सकती है, इसके अबाउट यहाँ से ऐसे फेल होगी, फेलियर आ जाएगा इसका। तो बेंडिंग के अंदर क्रिटिकल सेक्शन होता है at the face of column, यहीं पर फेलियर आ सकता है, तो चाहे इस एक्सिस के अलॉन्ग आए चाहे इस एक्सिस के अलॉन्ग आए। दूसरा शीयर, शीयर में फेल हो सकता है। तो शीयर में कैसे फेल हो सकता है? शीयर में फेल हो सकता है या तो वन वे या फिर पंचिंग शीयर। वन वे का मतलब क्या है कि from the face of column जितना इसकी इफेक्टिव डेप्थ है, इस फुटिंग स्लैब की जितनी इफेक्टिव डेप्थ है from the face of column उस डी डिस्टेंस के ऊपर या तो वो ऐसे फेल हो जाएगा, ये वाला पोर्शन कट जाएगा अलग। तो चाहे तो इस डायरेक्शन में बात करूं तो ऐसे हो जाएगा, अगर इस डायरेक्शन से मैं बात करूं तो डी डिस्टेंस के ऊपर आप देखेंगे तो डी डिस्टेंस पर ऐसे कट जाएगा ये। तो ये वन वे शियर है, तो चाहे तो इस तरफ वाले बात कर लीजिए, चाहे इस तरफ की बात कर लीजिए, from the face of footing D distance पर कटेगा। तो पहला तरीका हुआ बेंडिंग में, जो कि यहां से था from the face of column. दूसरा था वन वे शियर जो कि डी डिस्टेंस पर है। और तीसरे तरीके से जो फेल हो सकती है ये फुटिंग, वो कैसे फेल हो सकती है? तीसरा तरीका हो सकता है कि पूरा का पूरा पंच हो जाए। क्या पंच हो जाए? कि ऐसे ऐसे इतना पोर्शन निकल के अलग ही हो जाए, पंच आउट हो जाए वो। और वो पंच कैसे होगा? वो पंच होता है from the face of column D by two distance पर एक पेरीमीटर बनाओ और ये पूरा का पूरा कट जाए, ये इतना का इतना पोर्शन पूरा पंच कर जाए, नीचे चला जाए, यानी कि ये इसके अबाउट ऐसे कट के पूरा ये पोर्शन अलग ही हो जाए, पंचिंग हो जाए इसकी। तो पंचिंग के अंदर वो फेल हो सकता है। तो पंचिंग में जब फेल होता है वो कितने डिस्टेंस पे क्रिटिकल होता है? डी बाई टू डिस्टेंस पर एक पेरीमीटर बनाओ और फिर उसको काट दो। जैसे कि आपके पास कोई केक है तो केक के सेंटर के ऊपर जहां आपका हैप्पी बर्थडे या जहां पे आपकी फोटो होती है, वहां से डी बाई टू डिस्टेंस पे जाओ और ऐसे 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 चाकू से पूरा पूरा उसको काट दो, पंच कर दिया आपने, इतना पोर्शन पंच आउट हो गया, ये हो सकता है। अब नेक्स्ट आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन और आते हैं इससे रिलेटेड। देखिए इससे रिलेटेड आपसे जो चीज़ें पूछी जाती हैं वो इसके डायमेंशंस की बात करें तो कॉलम जो है, इस कॉलम के डायमेंशन क्या हो सकते हैं, small A by small B हो सकते हैं। और इस फुटिंग के स्लैब जो है जिसको टॉप व्यू से देखेंगे तो उसके डायमेंशन एल बाई बी हो सकते हैं। इनको हम एक्सप्रेस कर देते हैं, तो ये स्मॉल ए बाई बी और वो आपके पास एल बाई बी आपके पास डायमेंशन आ गए। Depth of footing Rankine formula से हम बताते हैं, one minus sine phi upon one plus sine phi का स्क्वायर और multiplied by Q by gamma, जहां पर क्यू जो है वो आपके पास होती है सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी कितनी है। तो सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी, ये फॉर्मूले का यूज कहां पर है? ये फॉर्मूले का यूज यहां पर है कि आपके पास ये ग्राउंड था और आप ये चाह रहे हैं कि मैं फुटिंग कहां पर बनाऊं, तो किस डेप्थ पे जाके मैं फुटिंग बनाऊं। तो वो डेप्थ ऑफ फुटिंग बताने का तरीका है कि आप यहाँ जाके यहाँ पे ऐसे फुटिंग बना लो। ये तरीका क्या है कि यहाँ की जो नीचे की सॉइल है उसकी बियरिंग कैपेसिटी जो है वो कितनी है, इसके अकॉर्डिंग बनेगा। तो वो बियरिंग कैपेसिटी अपॉन उसका unit weight one minus sine phi upon one plus sine phi का स्क्वायर। तो ये तो बात आ गई कि कहाँ पे आके फाउंडेशन बनानी है। जनरली 0.5 मीटर तो कम से कम ऑप्ट करेंगे, 0.5 मीटर से नीचे ही बनाएंगे। और उसके बाद अगर हार्ड स्ट्रेटा फर्म स्ट्रेटा नहीं है, बियरिंग कैपेसिटी कम है, तो उसके अकॉर्डिंग आपकी डेप्थ ऑफ फुटिंग ऐसे डिसाइड हो जाएगी। फिर अब डिजाइन की बात करते हैं, तो डिजाइन में सबसे पहले हम बताएंगे कवर कितना प्रोवाइड करना है। तो कॉलम के केस में हर साइड से यहाँ पे रिइंफोर्समेंट है, यहाँ पर रिइंफोर्समेंट है, यहाँ पर 50 एम एम का कर्व जो कवर है कम से कम प्रोवाइड करेंगे।
थिकनेस ऑफ फुटिंग की बात करेंगे कि ये थिकनेस कितनी होनी चाहिए, तो at the edge of footing, अब फुटिंग जो है हमारे पास ऐसी शेप की भी होती है, ठीक है, तो at the edge of footing यानी कि एज पे आके अगर हम बात करें, अगर आपकी फुटिंग सॉइल पर टिकी हुई है तो कम से कम 150 एम एम थिकनेस इसकी होनी चाहिए at the edge of footing. अगर आपकी फुटिंग जो है वो पाइल के ऊपर है, यानी कि ऐसे सॉइल स्ट्रेटा के ऊपर जो कि बहुत वीक है, तो वीक स्ट्रेटा के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक फर्म हार्ड स्ट्रेटा पर ले जाकर सॉइल का जो लोड है, लोड है उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा, ऊपर से जो लोड आ रहा था। तो अगर ये फुटिंग के ऊपर पाइल्स है या फिर पाइल्स के ऊपर फुटिंग है अगर, तो ऐसे केस में आप यहाँ पर ये थिकनेस कम से कम कितनी होनी चाहिए, 300 mm, कम से कम 300 mm होनी चाहिए या 30 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ऑब्जेक्टिव में यही क्वेश्चन पूछता है। So according to I S 456 what should be the nominal cover to the reinforcement, 50 mm कम से कम होना चाहिए, जो हम पहले से जानते भी हैं। According in the reinforced and plain concrete footing resting on soil, तो सॉइल के ऊपर अगर रेस्ट कर रही है तो 50 mm होना चाहिए कम से कम, और अगर सॉइल के ऊपर 150 mm या 15 सेंटीमीटर, अगर पाइल्स के ऊपर रेस्ट कर रही है तो ऐसे केस में 300 mm कम से कम होना चाहिए, 30 सेंटीमीटर कम से कम होना चाहिए। Next, according to IS 456 the thickness of reinforced concrete footing on piles at its edge 30 centimetre कम से कम होना चाहिए। क्राइटेरिया फॉर डिजाइन, डिजाइन के क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो इसके अंदर एक क्राइटेरिया आता है कि आपके पास ये कॉलम था, कॉलम के नीचे फुटिंग थी, कॉलम के अंदर जो मेन रिइंफोर्समेंट थी, इस मेन रिइंफोर्समेंट को आगे फर्दर डाउल कर दिया जाता है, आगे फर्दर ज्वाइन करवा दिया जाता है, यहाँ पर डावल्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं बेटर बॉन्डिंग और स्ट्रेसेस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। तो ये कितना प्रोवाइड करेंगे, एक्सटेंडेड लॉन्गिट्यूडनल रिइंफोर्समेंट और डावल्स, ये जो यहाँ से यहाँ प्रोवाइड किए हैं, चाहे तो इसी लॉन्गिट्यूडनल रिइंफोर्समेंट को आगे ले जाके हमने बेंड कर दिया या फिर यहाँ लाके डावल बार्स या ये जो कनेक्टिंग बार्स है ये हमने प्रोवाइड की, तो ये कितनी होनी चाहिए, 0.5% of the cross sectional area of the supported column या पेडेस्टल। तो ये इसका कम से कम 0.5% को तो नीचे आपको यहाँ पर लेके आना ही है। When the dowels are used, यानी कि इस मेन reinforcement को नहीं लेके आए, यहाँ तक मेन reinforcement रही और आगे डावल बार्स यूज कर ली हमने, तो when dowels are used their diameter shall not exceed the diameter of column bars by more than 3 mm। तो जितना इस कॉलम बार का डाया था उससे 3 mm से ज्यादा बड़ी ये डावल बार नहीं होनी चाहिए। Column bars of dia larger than 36 mm, अगर कॉलम बार का डाया ही 36 mm से बड़ा है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, in compression only can be dowelled at the footing with bars of smaller size than the necessary area। तो यहाँ पर स्मॉलर बार्स तब आप यूज कर सकते हैं। क्रिटिकल सेक्शन फॉर shear की अगर मैं बात करूं तो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, it is at a distance of D from the face of column, from the face of column से डी डिस्टेंस पर अगर हम बात करेंगे पाइल्स पर अगर वो सपोर्टेड है, सॉइल पर है तो डी डिस्टेंस पर, अगर पाइल्स पर है तो डी बाई टू डिस्टेंस पर। ये भी आपको याद रखना है कि यहाँ से डी डिस्टेंस के ऊपर क्रिटिकल सेक्शन होगा, सिंगल शीयर में, वन वे शीयर में सॉइल के ऊपर रेस्ट कर रहा है, और यहाँ से डी बाई टू डिस्टेंस के ऊपर ही क्रिटिकल सेक्शन आ जाएगा अगर पाइल्स पर सपोर्टेड है वो तो। In two way shear, punching shear shall be checked around the column on a perimeter half the effective depth, यानी कि जितनी इफेक्टिव डेप्थ है उससे D by two, D by two distance पर जाओ और एक पेरीमीटर बना लो, उससे D by two, D by two distance पर जाओ और एक पेरीमीटर बना लो। उस पेरीमीटर पर टू वे शीयर या पंचिंग फेलियर होगा, जो कि हमें कैसा दिखाई पड़ेगा, जो कि हमें इस तरीके से कुछ दिखाई पड़ेगा। जो पंचिंग शीयर फेलियर होगा वो कुछ ऐसा नजर आएगा, ऐसे पंच आउट होके आ जाएगा। तो ये पंच आउट जो होगा ये कितने डिस्टेंस पर होगा, from the face of column D by two distance के ऊपर एक पेरीमीटर बनाओ और ऐसे पूरा पंच आउट कर लो। अब कौन सा ऐसा एरिया होगा जो इसकी पंचिंग को बचाएगा, इसकी पंचिंग को कौन सा एरिया बचाएगा? अब आप यहाँ पर ये ए था डिस्टेंस, इधर से डी बाई टू, इधर से डी बाई टू, तो ये वाला डिस्टेंस कितना हो गया, ए प्लस डी हो गया यहाँ से यहाँ तक। ये बी था, यहाँ से डी बाई टू, यहाँ से डी बाई टू, तो ये डिस्टेंस बी प्लस डी हो गया। तो ये जो डायमेंशंस आ जाएंगे हमारे पास, ये A plus D, B plus D, A plus D, B plus D, ये डायमेंशंस आ गए हमारे पास। तो जो रेजिस्ट करेगा, जो एरिया बचाएगा इसकी पंचिंग को, इसको पंच होने से जो प्रिवेंट करेगा, कोशिश करेगा, वो एरिया कौन सा होगा, ये वाला एरिया हमारे पास, ये वाली साइड हो जाएगी बी प्लस डी, ये वाली साइड हो जाएगी ए प्लस डी। तो twice of A plus D, twice of B plus D, ये लेंथ आ गई हमारे पास, और इसको इनटू द प्लेन यानी कि इस डेप्थ से मल्टीप्लाई करना है डी से। तो twice of A plus D plus B plus D into D, या यूं कह लो बी प्लस डी इंटू ये वाली depth, A plus D into ये वाली डेप्थ, फिर यहाँ पर बी प्लस डी इंटू ये वाली डेप्थ, ए प्लस डी ये वाली डेप्थ, तो ये एरिया आ जाएगा टोटल। तो resisting area twice of A plus D plus B plus D multiplied by D, ये आ जाएगा। बेंडिंग मोमेंट के लिए क्रिटिकल सेक्शन ऑलरेडी डिस्कस कर लिया हमने कि टॉप व्यू से देख रहे हैं तो from the at the face of column ही होता है बेंडिंग के लिए क्रिटिकल सेक्शन। अगर हमारे पास वॉल है, और वॉल भी स्पेशली कौन सी, मैसनरी वॉल है, मैसनरी या ईंटों से बनी हुई अगर वॉल है तो ईंटों से बनी हुई वॉल के लिए स्टेटमेंट पे ना जाते हुए आप डायग्राम को देखें। डायग्राम में आप देखेंगे तो आपको ये वॉल मिल रही है, ये वॉल का सेंटर, ये वॉल की एज। तो क्रिटिकल सेक्शन बेंडिंग के लिए कौन सा होता है, सेंटर और एज के मिडवे में, सेंटर और एज के मिडवे में, ठीक है। तो ये सेंटर और ये एज, इसका मिडवे यहाँ, ये सेंटर और ये एज, इसका मिडवे यहाँ। तो मैसनरी वॉल के केस में जो क्रिटिकल सेक्शन होता है बेंडिंग के अंदर, वो half way between the centre and edge of the wall होता है।
फिर आता है critical section for two way shear at a distance d by two from the column face. Critical section for calculating bending moment column face के ऊपर ही होता है। यहाँ पर डिजाइन स्टेप्स क्या होते हैं, फुटिंग को अगर हमें डिजाइन करना होता है, स्ट्रक्चर के ऊपर जो ऊपर से लोड आ रहा होता है कॉलम का वो पी लोड आ रहा होता है, कुछ फुटिंग का खुद का वेट होता है पी एफ, तो टोटल लोड कितना हो जाता है पी प्लस पी एफ। ये पी एफ कंसीडर करते हैं हम ten percent of the column load के बराबर माना जाता है, तो weight of foundation ten percent of foundation load के बराबर, अ, ten percent of column load के बराबर हमें माना जाता है। अब इतना लोड अगर टोटल आ रहा है, टोटल लोड अगर हमारे पास इतना आ रहा है, तो कितना एरिया ऑफ फुटिंग चाहिए होगा हमें, कैसे डिसाइड करें? ये ऐसे डिसाइड करेंगे ना कि जो सॉइल हमारे पास थी, कि वो सॉइल, इसके नीचे जो सॉइल है, हमें अगर ये पता है कि सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी क्यू नॉट है, इतने kilo newton per metre square ये बियर कर सकता है, तो उसकी बियरिंग कैपेसिटी के अकॉर्डिंग देख लेना, देख लेते हैं ना कि अगर टोटल लोड पीटी अगर हमें ला के यहाँ पर डिलीवर करना है तो इसकी बियरिंग कैपेसिटी के अकॉर्डिंग देख लेते हैं कि कितने एरिया की जरूरत होगी फुटिंग के लिए, तो उसके अकॉर्डिंग चलेंगे, क्योंकि सबसे मेन मैटर तो वही करता है ना कि कंक्रीट वाली फुटिंग चाहे फेल ना हो, लेकिन नीचे की सॉइल अगर फेल हो गई तो भी हमारी फुटिंग फेल है। तो इसीलिए हम उसके अकॉर्डिंग देखते हैं कि एरिया ऑफ फाउंडेशन की जरूरत कितनी है, तो टोटल लोड कितना है अपॉन लोड बियरिंग कैपेसिटी कितनी है सॉइल के। तो यहाँ से हम क्या कैलकुलेट कर लेते हैं कि एरिया की जरूरत कितनी है, और वो एरिया हमें फिर उसके बाद स्क्वायर फुटिंग लेनी है, रेक्टेंगुलर लेनी है, उसके अकॉर्डिंग उसके डायमेंशन ले लेते हैं, चाहे बी बाई बी हो चाहे बी बाई एल हो, जो डायमेंशन लेने हो। फिर उसके बाद हम अपवर्ड प्रेशर कितना लग रहा है, upward pressure, net upward design soil pressure on foundation कितना लगेगा। तो जब हमने area required for foundation calculate किया, यहां पर तो टोटल लोड लिया था, लेकिन जब हमें अपवर्ड प्रेशर कैलकुलेट करना होता है फाउंडेशन के ऊपर कितना है, तो वो अपवर्ड प्रेशर कैलकुलेट करते वक्त हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ कॉलम लोड लेते हैं, column load upon area of footing जो हमने ऑप्ट किया है। अगर डब्ल्यू एस एम से बात करेंगे तो यहाँ पर डब्ल्यू यू ले लेंगे, one point, sorry limit state से बात कर रहे हैं तो one point five times of W consider कर लेंगे। उसके बाद इसका फिर कितना लोड लग रहा है पर यूनिट हमारे पास आ जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय एरियाज करते जाएंगे। Which of the following is correct? Self weight of the footing is considered while calculating the upward pressure on footing. Self weight of the footing is not considered, sorry, इस केस में हम सिर्फ कॉलम का वेट कंसीडर करते हैं, फुटिंग का सेल्फ वेट कंसीडर नहीं करते हैं। डिजाइन स्टेप्स फॉर फुटिंग में अगर हम बात करें तो बेंडिंग मोमेंट के लिए चेक करना है। बेंडिंग मोमेंट के लिए क्रिटिकल सेक्शन होता है at, at the face of support. तो फेस ऑफ सपोर्ट पे मतलब यहाँ पर, अब यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट किसके कारण आएगा, यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट आएगा इस स्पान के कारण। तो हमें पता है कि एक मीटर स्क्वायर के ऊपर जो लोड आ रहा है या अपवर्ड प्रेशर जो अभी प्रीवियस स्टेप में हमने कैलकुलेट किया है, वो अपवर्ड प्रेशर डब्ल्यू नॉट हम यहाँ पे कैलकुलेट कर चुके हैं या डब्ल्यू यू कैलकुलेट कर चुके हैं।
एक मीटर स्क्वायर के ऊपर अगर डब्ल्यू यू आ रहा है तो आपको at the face of column आपको यहाँ पे बताना है बेंडिंग। तो यहाँ से इसके पार कितना आपके पास फुटिंग का एरिया है, तो वो आप बता सकते हैं कि L इंटू ये वाला डिस्टेंस। अब ये वाला डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करेंगे, पूरे B में से स्मॉल b को माइनस करो और इसका हाफ करो तो ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा। तो this area multiplied by W naught, तो उतना लोड आ जाएगा और उस लोड को मल्टीप्लाई कर दीजिए इसके डिस्टेंस से, तो बेंडिंग मोमेंट आ जाएगा। अब ये आप पूरे के पूरे इस एरिया के लिए भी कर सकते हैं या एक मीटर स्क्वायर के लिए भी कर सकते हैं, एक मीटर लेंथ के लिए भी आप कर सकते हैं। तो आपके ऊपर है ये कि आप इसको किस तरीके से डिजाइन करते हैं। So bending moment about x one x one, तो ये ओवरहैंग एक मीटर के लिए मैंने कंसीडर करके बताया, आप पूरे के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एक मीटर ओवरहैंग के लिए अगर मैं बात करूं तो एक मीटर तो ये वाली डायमेंशन हो गई। अब ये डायमेंशन कितनी होगी, अगर यहां से यहां बी है, इसमें से स्मॉल बी माइनस करो तो आपके पास आ गया दिस डिस्टेंस और दिस डिस्टेंस, फिर उसका हाफ कर दो तो आपके पास ये ओवरहैंग के डायमेंशन आ जाएंगे। तो आपके पास ओ एक्स वन ओवरहैंग के डायमेंशन कितने आ गए, बी में से स्मॉल बी माइनस करो, डिवाइड बाई टू कर दो तो आपके पास ओवरहैंग आ गया। बेंडिंग मोमेंट आपको कैलकुलेट करना है, तो बेंडिंग मोमेंट कैसे कैलकुलेट करेंगे, पर मीटर स्क्वायर का अपवर्ड प्रेशर है डब्ल्यू नॉट, तो एक मीटर स्क्वायर पे डब्ल्यू नॉट लग रहा है, इतने से ओवरहैंग वाले एरिया के ऊपर इसकी वजह से, इतने से ओवरहैंग की वजह से कितना लोड आ सकता है, तो वो हो जाएगा one metre into O X one, और उसे मल्टीप्लाई कर दिया किससे, इसका एरिया कितना होगा, वन मीटर इंटू ये वाला डिस्टेंस, वन मीटर इंटू ये वाला डिस्टेंस। इससे तो आ गया लोड, और ये लोड कितने डिस्टेंस पे एक्ट करेगा, ये लोड एक्ट करेगा ओ एक्स वन, या ये जो वैल्यू है इसकी O X one by two के ऊपर, तो O X one by two multiplied by one multiplied by O X, और वो आपके पास आ जाएगा डब्ल्यू नॉट से मल्टीप्लाई करने पर इसका मोमेंट आ गया, ये मोमेंट हुआ। सिमिलरली इस एक्सिस के अबाउट अगर वाई वाई एक्सिस के अबाउट कैलकुलेट करेंगे तो ये वाला डिस्टेंस कैलकुलेट करना पड़ेगा, पूरा एल था उसमें से ए माइनस किया, तो एल माइनस ए का मतलब यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस और यहां से यहां वाला डिस्टेंस, फिर डिवाइड बाई टू कर दिया तो एल माइनस ए किया पहले तो, और फिर डिवाइड बाई टू किया तो इतना डिस्टेंस आ गया। अब L minus A by two multiplied by one, तो ये एरिया आ गया। अब इस एरिया को L minus A divide by two multiplied by one, ये तो एरिया आ गया, और per unit area W naught upward pressure लग रहा है तो टोटल इतना लोड आ गया, और इस लोड को मल्टीप्लाई करना है डिस्टेंस से मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए, तो इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट कैलकुलेट करना है तो यहां से डिस्टेंस से मल्टीप्लाई करना है, तो आपका डिस्टेंस हो जाएगा L minus A by two और इसका भी आप हाफ कर देंगे तो इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए यहाँ पर इसको, तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी। इसको क्लियरली थोड़ा सा और देखना है आपको, यहाँ पे देख सकते हैं।
क्लियर? ये हालांकि मेंस के पार्ट हैं, ऑब्जेक्टिव में तो बस यही पूछता है क्रिटिकल सेक्शन कहाँ पर है, फिर हमें यहाँ पर इसकी डेप्थ जो है वो कैलकुलेट करनी होती है। नेक्स्ट आता है हमारे पास वन वे शीयर के लिए अगर कैलकुलेट करना है तो शीयर के लिए क्रिटिकल सेक्शन होता है from the face of column D distance पर। अब डी डिस्टेंस पर फिर से वही बात है, जैसे पिछले केस में मैं आपको बोल रहा था ना कि आप अगर ये वन मीटर ना कंसीडर करें, पूरा कंसीडर कर लेंगे, तो अगर आप ये पूरा कंसीडर करते हैं ना तो पूरे के अंदर तो आपका सिंपल है, एल लेंथ है ये वाली, और इस ओवरहैंग की ये वाली डायमेंशन कितनी आ जाएगी, B minus small B by two. तो ये वाली जो डायमेंशन है, ये डायमेंशन आ गई आपके पास B minus small B by two into length करना है, टोटल एरिया आ जाएगा। तो मैं इसको कहाँ पे लिखूं, यहां लिख लेते हैं। तो B minus small B by two किया, इसको मल्टीप्लाई किया लेंथ से, तो ये पूरा एरिया आ गया। अब इस एक्सिस के अबाउट, इस एक्स एक्स एक्सिस के अबाउट हमें मोमेंट कैलकुलेट करना है। तो इस एरिया को मैं मल्टीप्लाई कर दूं अगर डब्ल्यू नॉट से, डब्ल्यू नॉट क्या है कि कितना प्रेशर लग रहा है पर मीटर स्क्वायर, और ये हमारे पास एरिया आ गया। तो मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर कैंसिल, तो इतने किलो न्यूटन लोड लग रहा है इस पूरे ओवरहैंग वाले पोर्शन पर। और इसका सीजी, क्योंकि मोमेंट कैलकुलेट करना है तो ये लोड इसके सीजी से कितने डिस्टेंस पर, तो फिर से इसे मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, B minus small B by two, तो ये पूरा था, इसका भी हाफ करना है यहाँ पर, तो B minus small B by two और इसका हाफ। तो यहां से हमारे पास ये मोमेंट मिल जाएगा अबाउट एक्स एक्स। और अब इस मोमेंट की वैल्यू को अगर मैं इसमें पुट करूंगा ना यहाँ पर डेप्थ रिक्वायर्ड में, तो यहाँ पर बी की वैल्यू जो पुट की जाएगी, बी जो हो जाएगा वो बी हम कंप्लीट कंसीडर करेंगे फिर इसका, ठीक है, वन मीटर की जगह पूरा कंसीडर करेंगे ये एल की वैल्यू। तो अल्टीमेटली ये वाला एल और यहाँ पर बी की जगह जब हम लेंथ वाली वैल्यू पुट कर देंगे, ये बी जो होता है क्या होता है, विड्थ होता है, यहाँ पे कितनी हमने कंसीडर किया है, तो वो वाली आपस में एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएगी। तो फर्क नहीं पड़ता कि आप पर मीटर के अकॉर्डिंग कर रहे हैं या फिर आप पूरी एंटायर इस पूरी विड्थ के लिए कर रहे हैं। Then कम शीयर के लिए, तो वन वे शीयर के लिए डी डिस्टेंस पर क्रिटिकल सेक्शन होता है। अब ये ओवरहैंग की वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाएगी, पूरा बी था उसमें से स्मॉल बी माइनस किया, डिवाइड बाई टू किया, तो इतना डिस्टेंस आ गया। फिर इस डिस्टेंस में से हमें क्या करना है, ये डी भी माइनस कर देना है। तो पूरा बी उसमें से स्मॉल बी माइनस किया, ये पूरा बी था, इस पूरे बी में से स्मॉल बी माइनस किया, यानी कि इतना पोर्शन हटा दिया, फिर डिवाइड बाई टू कर दिया, मतलब सिर्फ इतना पोर्शन बच गया, तो ये वाला पोर्शन हट गया, सिर्फ इतना बचा, इसमें से भी डी माइनस कर दिया, ये वाला पोर्शन फिर हटा दिया, तो सिर्फ इतना पोर्शन बच गया, तो B minus small B by two minus D कर दिया। फिर ये वाले ओवरहैंग की बात करें तो यहां से यहां तक एल था, इसमें से ए माइनस किया तो this portion plus this portion बचा, और इस पोर्शन में भी हमने क्या कर दिया, हाफ करके ये कैलकुलेट करके डी माइनस कर दिया। तो एल में से ए माइनस करो, डिवाइड बाई टू करो, तो एल में से ए माइनस करके डिवाइड बाई टू में ये आया, और इसमें से फिर डी इतना और माइनस कर दो तो ये वाला ही बच गया ओ बाई टू।
अब ये आए, अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, shear force. Shear force का मतलब कि आपको पता है कि अगर प्रेशर इतने डब्ल्यू नॉट या W U kilo newton per metre square लग रहा है तो इस एक मीटर के ओवरहैंग पे कितना लगेगा, तो O X two into one multiplied by W U कर लीजिए तो फोर्स आ गई, वही तो आपको लिखनी है। तो मैक्सिमम shear force जो है वो कितनी आ जाएगी, 1 metre into O X two, 1 metre into O X two area आ गया, डब्ल्यू नॉट वहां पर प्रेशर लग रहा है, अपवर्ड मल्टीप्लाई कर दिया तो shear force की वैल्यू आ जाएगी वन वे के लिए। इसी तरीके से दूसरी साइड पर इस तरफ भी आप पता कर सकते हैं, दोनों में से जो मैक्सिमम आएगी वो यूज कर लीजिएगा, उसके according nominal shear stress calculate कर सकते हैं। अब कहानी शुरू होती है, जो नॉमिनल shear stress की वैल्यू हमारे पास आती है वो ज्यादा नहीं होनी चाहिए के टाइम्स टाउ सी मिनिमम के लिए, और जहां पर कोड हमें कहता है टाउ सी मिनिमम की वैल्यू 0.18 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर डब्ल्यू एस एम के लिए, 0.28 लिमिट स्टेट मेथड के लिए, 0.28 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। और इसकी वैल्यू जो है के की वैल्यूज के ऊपर डिपेंड करती है। के की वैल्यूज जो है थिकनेस ऑफ फुटिंग के अकॉर्डिंग आपको दे रखी होती है कि थिकनेस ऑफ फुटिंग जो है वो कितनी है, उसके अकॉर्डिंग ये के की वैल्यूज जो हैं आपको बताई जाती हैं कि के की वैल्यूज जो हैं अगर थिकनेस ग्रेटर देन 300 है तो 1, 275 तो 1.05 एंड सो ऑन। मेंस में काम आती है जनरली ये वाली वैल्यूज जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं। पंचिंग शियर या टू वे शियर जो हमारे पास होता है उसके लिए हम कहते हैं कि नेट पंचिंग फोर्स कितनी होगी। नेट पंचिंग फोर्स का मतलब टोटल डब्ल्यू नॉट जो था वो पूरे एरिया के ऊपर लग रहा था, तो W naught into L by B, W naught per metre square पे कितना आपका यहाँ पर अपवर्ड प्रेशर लग रहा था, पूरे एरिया पे था, तो W naught into L by B, और उसमें से हटा दीजिए ये वाला पोर्शन, उसमें से ये वाला पोर्शन आप हटा दीजिए, तो ये वाला पोर्शन कितना है, A plus B, A plus D, B plus D, ये वाला पोर्शन, तो W naught into A plus D, B plus D वाला पोर्शन आप हटा दीजिए तो आपके पास आ गया। रेजिस्टिंग एरिया कैसे कैलकुलेट करेंगे, ऑलरेडी देख चुके हैं हम कि ये वाला रेजिस्टिंग एरिया कितना हो जाएगा, this length, this length, this length, this length multiplied by depth, तो पूरा जो रेड में शेडेड एरिया है वो आ जाएगा आपके पास यहाँ पर। तो टाउ वीपी या फिर पंचिंग स्ट्रेस जो डेवलप होगा वो net punching force upon resisting area से आप कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ से। जब वो कैलकुलेट कर लिया आपने तो जो टाउ वीपी है वो should not be greater than जो परमिसिबल वाली वैल्यू है, और परमिसिबल कितना है, K S into point sixteen root F C K, K S into point twenty five root F C K, W S M और लिमिट स्टेट। ऑब्जेक्टिव में ये पूछा हुआ है अब तक डायरेक्टली ये वाली वैल्यूज। के एस की वैल्यू जो है वो point five plus B by A, और ये 1 से कम ही आनी चाहिए, 1 या फिर ये इससे मिनिमम रहना चाहिए। So K S should be minimum of point five plus B by A और 1। एरिया ऑफ स्टील आपको पता करना है, कोड के अकॉर्डिंग वैल्यूज पुट करेंगे। ये तो जैसे स्लैब डिजाइन होती है उसी तरीके से हमें यहाँ पर ये वैल्यूज पुट करनी है। Weight of the foundation is assumed to be 10% of the weight of wall.
For two way action that is punching shear, the calculated shear stress tau v should satisfy the following relation. Tau v should be less than K S into tau C. तो यहाँ पर आपको ये पूछ रहा है कि टाउ सी की वैल्यू जो है वो कितनी होनी चाहिए डब्ल्यू एस एम के अकॉर्डिंग, तो पॉइंट सिक्सटीन होनी चाहिए, point sixteen root F C के एल एस एम के अकॉर्डिंग। ये अब तक ये क्वेश्चन जो है पूछ सकता है एसएससी के अंदर, आप ध्यान रखिएगा। If P is the net upward pressure on square footing, side आपको दे रखी है बी, यहाँ पर हम, वहां हमने कॉलम के साइड ए और बी माने थे, यहाँ पे आप, आपको कह रखा है उसने square footing of side B for a square column of A, यानी कि आपको यहाँ पर उसने क्या बोल दिया, यहाँ पे उसने ये बोल दिया कि फुटिंग जो है ना, इस फुटिंग के तो डायमेंशंस हैं बी बाई बी और जो कॉलम है उसके डायमेंशन है ए बाई ए, बस यहाँ पर उसने थोड़ा सा चेंज कर दिया बस। The maximum bending moment is given by, maximum bending moment आप कैसे बता सकते हैं? मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट अगर आपको बताना होगा तो आपको क्या करना है, सिंपली ये वाला पूरा एरिया कैलकुलेट कर लो, तो ये वाला पूरा एरिया आपके पास कितना आ जाएगा, बी इंटू ये वाला एरिया आपके पास कितना आएगा। ये एरिया कैलकुलेट करने के लिए आप बताएंगे ये वाली डायमेंशन बी थी, इसे मल्टीप्लाई करेंगे इस डायमेंशन से, और ये डायमेंशन कितनी आ जाएगी, ये वाली डायमेंशन, ये डायमेंशन आ जाएगी, ये पूरे बी में से ए को माइनस करो और फिर उसका हाफ करो, तो पूरे बी में से ए को माइनस करो और फिर उसका हाफ करो, तो बी इंटू बी में से ए को माइनस करो और हाफ करो, तो ये एरिया आ गया हमारे पास। इस एरिया को मल्टीप्लाई कर दो, किससे मल्टीप्लाई कर दो, जो भी अपवर्ड प्रेशर है, अपवर्ड प्रेशर आपको बता रखा है पी से डिनोट कर रखा है, if P is the upward pressure, तो पी से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये तो हमारे पास क्या आ गया, फोर्स आ गया। और इस फोर्स को डिस्टेंस से मल्टीप्लाई करना है, कौन से डिस्टेंस से, इस ले, से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस, जो कि हो जाएगा B minus A by two का भी हाफ, तो इसे माइनस कर देंगे B minus A by two का भी हाफ, तो ये यहाँ पे हो जाएगा फोर। बताइए, बाई एट होना चाहिए वैसे तो इसका ना, रुकिए। If P is the net upward pressure on a square footing of side B for a square column of side A, the maximum bending moment is, कुछ गड़बड़ कर रहे हैं हम, सबसे पहले एरिया कैलकुलेशन ही देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपके पास ये वाली साइड हो गई B, और इस साइड की अगर हम बात करें तो B में से A को माइनस करना और फिर उसके बाद इसका हाफ करना है। तो एरिया कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो B फिर multiplied by B minus A by two कर दिया हमने यहाँ पर।
तो B multiplied by B minus A by two area आ गया, पी से मल्टीप्लाई कर दिया, फोर्स आ गया। अब हमें क्या करना है, B minus A by two जो था, B minus A by two जो था, इसका भी हाफ पे जाना है। तो इसके भी अगर हाफ पे गए हम, अब देखिए आप यहाँ पर, अब ये वैल्यू क्या बन गई, b इंटू, अब ये b minus A, b minus A इसका स्क्वायर, तो b माइनस ए का स्क्वायर, फिर उसके बाद p है हमारे पास तो p एज इट इज, एक दो तीन, तीन बार हमारे पास टू है तो एट बनेगा, ये आंसर आएगा। तो ये दिखने में मुश्किल है कि ये क्या इतना ऐसा अजीब सा फॉर्मूला, फटाफट से डायग्राम बनाएंगे और अगर हमें ये पता है क्रिटिकल सेक्शन बेंडिंग के लिए at the face of column ही होता है तो वो कैलकुलेट करना है बस, ठीक है। नेक्स्ट, डिटेलिंग ऑफ रीइंफोर्समेंट, ये जो पढ़ चुके हैं इसी का रिवीजन ही है एक काइंड से, तो या तो फिर चलो इसको हम दोबारा से आराम से कर सकते हैं क्योंकि ये रिवाइज करने वाला पोर्शन है। अगर इसको हमने अभी जल्दी जल्दी में किया तो फिर वही बात हो जाएगी, रिवीजन वाली बात तो आएगी नहीं। ये आपको पीडीएफ में कंप्लीट ही मिल जाएगा, लेकिन या तो फिर ये करते हैं कि कल एक स्पेशल क्लास रखते हैं, स्पेशल क्लास के अंदर ये मैं आपको ब-, बता दूंगा, फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कर लेंगे। बाकी सारे पॉइंट्स जो ऑलरेडी कवर हो चुके हैं, ये सिर्फ लैप लेंथ वाले जो हैं या फिर बार बेंडिंग स्केड्यूल से रिलेटेड कुछ कुछ चीज़ें हैं, ये आपको एडिशनल बतानी है। बाद में जो दोस्त देखेंगे अगर उनको देखना है, आप वीडियो को पॉज करके और फिर उसके बाद इसको एक बार ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये क्या है। हालांकि कल की स्पेशल क्लास के अंदर मैं आपको ये फिर से बताऊंगा। अभी देखना है अभी देख लीजिए जल्दी जल्दी, फटाफट देख ही लीजिए। नॉमिनल कवर टू रीइंफोर्समेंट की अगर हम बात करें तो रीइंफोर्समेंट के लिए जो कवर हम प्रोवाइड करते हैं वो क्यों प्रोवाइड करते हैं, ऑलरेडी डिस्कस्ड है। नॉमिनल कवर जो रीइंफोर्समेंट के लिए होगा वो हम अगर बात करें, नॉमिनल कवर रीइंफोर्समेंट के लिए अगर हम बात करें तो जनरली हम कंसीडर करते हैं कितना, 20 mm जो है वो हम कंसीडर करते हैं। तो slabs having main reinforcement up to 12 mm जो होती है उनके लिए 20 mm तक का रीइंफोर्समेंट हम यूज कर सकते हैं, ये बात आपसे कह रहा है। लॉन्गिट्यूडिनल रीइंफोर्समेंट कॉलम के अंदर 40 mm डाया जो है, 40 mm कवर कम से कम हमें यूज करना होता है, फुटिंग्स के लिए 50 होता है, कोई नई बात नहीं है, ये हमें अच्छे से पहले से ही पता है। हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग बिटवीन रीइंफोर्समेंट, ये जो रीइंफोर्समेंट्स के बीच में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होता है ये कितना होना चाहिए कम से कम, इन बार में से अगर सारी डायामीटर सेम है इनके तो कम से कम डाया ऑफ बार के बराबर होना चाहिए।
अगर अलग अलग डाया की, एक बड़ी है एक छोटे डाया की है, तो बड़े वाली के बराबर कम से कम ये स्पेस जो है होना चाहिए। फिर एक हमने ऑलरेडी बात की थी कि इस रीइंफोर्समेंट इस रीइंफोर्समेंट के बीच में कोई एग्रीगेट रख दें तो पाँच एम एम का स्पेस फिर भी बच जाना चाहिए, तो five M M more than the nominal maximum size of aggregate. या फिर नीडल वाइब्रेटर्स का अगर आप यूज कर रहे हैं तो उस केस में आप इसे रिड्यूस कर सकते हैं कहां तक, two third of maximum size of aggregate, two third of maximum size of aggregate. अब एग्रीगेट इसके बीच में फिक्स कैसे आएगा अगर उसके टू थर्ड के बराबर ही स्पेसिंग छोड़ेंगे तो, तो टू थर्ड ऑफ मैक्सिमम वाले एग्रीगेट के, उससे छोटे साइज के भी तो एग्रीगेट होंगे ना, तो छोटे साइज वाले जो होंगे नीडल वाइब्रेटर यूज कर रहे हैं तो छोटे साइज वाले यहाँ एडजस्ट हो जाएंगे, बड़े वाले इधर उधर एडजस्ट हो जाएंगे। तो अगर आप नीडल वाइब्रेटर का यूज कर रहे हैं तब two third of maximum size of aggregate के बराबर आप इसे यूज कर सकते हैं स्पेसिंग को। तो ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस हो गया। मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन बार्स, अगर मिनिमम डिस्टेंस, अब हम बात कर रहे हैं वर्टिकल वाले की, तो वर्टिकल डिस्टेंस मिनिमम कितना प्रोवाइड करेंगे, ये हो गया horizontal distance between bars. Vertical distance की बात की बात करें अगर तो कम से कम 15 एम एम तो प्रोवाइड करेंगे ही करेंगे, two third of nominal maximum size of aggregate या फिर मैक्सिमम साइज ऑफ एग्रीगेट के बराबर। Then comes maximum distance between bars in tension. Maximum distance जो है वो कम से कम कितना होना चाहिए वो तो हमने डिस्कस कर लिया, मिनिमम तो इतना होना चाहिए। मैक्सिमम जो होता है वो कोड के अकॉर्डिंग जो बताता है, या फिर अगर हम बीम के अकॉर्डिंग बात करें तो मैक्सिमम डिस्टेंस बिटवीन बार्स कितना होना चाहिए ये डिपेंड करता है किसके ऊपर, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मोमेंट के ऊपर। और एक बड़ी सी टेबल है जिससे रिलेटेड हमें कोई मतलब नहीं है, क्वेश्चन भी एग्जाम में उससे रिलेटेड नहीं पूछा जाएगा। स्लैब्स के केस में बात करें तो मैक्सिमम ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं कि स्लैब के केस में मैक्सिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए। और जिसे जिज्ञासा है जिस दोस्त को कि ये बात क्या थी मैक्सिमम स्पेसिंग वाली जो हमसे छुपाई गई बताई नहीं गई, तो देख सकते हैं आपको पीडीएफ के अंदर अलॉन्ग विद ये कोड का क्लॉज नंबर 26.3.3 है, ये मिल जाएगा, पढ़ सकते हैं आप इससे। और यहाँ पर जो भी प्रोविजंस हैं इन प्रोविजंस को हमने रिफाइंड वे में यहाँ पर ये लिख रखे हैं जो आपको इजीली इजीली यहाँ पर पॉइंट वाइज पॉइंट समझ में आ जाएंगे, डायग्राम से समझ में आ जाएंगे। Tolerance on placing of reinforcement, reinforcement को अगर हम प्लेस कर रहे हैं, रीइंफोर्समेंट को रख रहे हैं, तो 200 mm की इफेक्टिव डेप्थ तक के लिए प्लस माइनस 10 mm इधर उधर चल जाएगा। For effective depth more than 200 mm तो 15 mm तक टॉलरेंस जो है वो अलाउड है। उसके बाद अगर हम बीम्स की बात करें तो मिनिमम टेंशन रीइंफोर्समेंट कितनी होनी चाहिए, ये सारा कंसोलिडेट कर रखा है जो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं ना, वो कंसोलिडेटेड फॉर्म में है। मिनिमम टेंशन रीइंफोर्समेंट बीम्स के लिए कितनी होगी, A naught upon B D point eight five by F Y के बराबर। मैक्सिमम चाहे कंप्रेशन हो या टेंशन हो तो 4%। साइड फेस रीइंफोर्समेंट जो प्रोवाइड करते हैं 0.1% ऑफ टोटल एरिया प्रोवाइड करते हैं, या फिर ये कह लीजिए कि 0.05% ऑन ईच साइड हम प्रोवाइड करते हैं। फिर उसके बाद शियर रीइंफोर्समेंट की स्पेसिंग 0.75 डी, डी या फिर किसी भी केस में वो 300 mm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ये भी ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। स्लैब्स के केस में मिनिमम टेंशन रिइंफोर्समेंट 0.15, 0.12, ये भी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। मैक्सिमम रिइंफोर्समेंट का क्राइटेरिया कोड तो नहीं बताता है, लेकिन हम बीम के बराबर यानी कि 4% ऑफ टोटल एरिया कंसीडर कर लेते हैं। Maximum dia of steel bar, thickness of bar by thickness of slab by 8 consider करते हैं। Maximum spacing of reinforcement already discussed, slabs के केस में कितना ऑप्ट करते हैं। फिर उसके बाद कॉलम्स के केस में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हम ये कॉलम्स वाले केसेस की कॉलम के अंदर मिनिमम रिइंफोर्समेंट कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए, लैपिंग है नहीं है तो क्या होना चाहिए, ये सब यहाँ पर कंबाइंड फॉर्म में सारे कोड के प्रोविजन रिइंफोर्समेंट से रिलेटेड वाले हैं। पिच और डाया की बात करें तो 75 mm से ज़्यादा ना हो, one by six of core dia से ज़्यादा ना हो। मिनिमम पिच हेलिकल रिइंफोर्समेंट की 25 mm से ज़्यादा ना हो, 25 mm से कम ना हो, या फिर 3 टाइम्स हेलिकल बार की जो डाया है उससे उससे कम ना हो। उसके बाद रिइंफोर्समेंट की स्प्लाइसिंग करनी है, अगर रिइंफोर्समेंट्स को ज्वाइन करना है तो आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, एक तो लैप करवा के ज्वाइन कर सकते हैं, एक आप मैकेनिकल कनेक्टर्स जो हैं इनका आप यूज करके इनको ज्वाइन करवा सकते हैं या वेल्ड करके आप करवा सकते हैं। तो इन केसेस में अगर हम बात करें तो कहां पर आपको स्प्लाइसिंग नहीं प्रोवाइड करनी, स्प्लाइसिंग कहां ना करें, ऐसी जगह जहां पर बेंडिंग मोमेंट जो है वो ज्यादा है, या यूं कह लीजिए कि बेंडिंग मोमेंट जो है जितनी सेक्शन की क्षमता है उसके 50% से ज्यादा है। हमारा सेक्शन 100 किलो न्यूटन मीटर की अगर बेंडिंग रेजिस्ट कर सकता है तो अगर कहीं पर 50 किलो न्यूटन मीटर से ज्यादा बेंडिंग मोमेंट आ रहा है वहां पर स्प्लाइसिंग ना प्रोवाइड करें आप यहाँ पर। और ऐसा भी ना करें कि जितनी बार, जैसे इस केस में दिखा रखा है, अब ये डायग्राम ही गलत दिखा रखा है, इस केस में आपको यहाँ पर चार बार्स एक ही जगह के ऊपर आपको क्या कर रखी है, चार बार्स एक ही जगह के ऊपर स्प्लाइसिंग कर दी इनकी, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। 50% से ज्यादा बार को एक जगह पर लाके आप स्प्लाइस ना करें, 50% से ज्यादा स्प्लाइसिंग ना करें। यहाँ पे करनी होती तो दो कर लेते, दो थोड़ा सा और डिस्टेंस पे जाके आप प्रोवाइड कर देते। फिर उसके बाद बात आती है lap splices not used for bars greater than 32 mm, बत्तीस एम एम से ज्यादा बार्स जो हैं, बत्तीस एम एम डाया से ज्यादा बड़ी बार्स अगर आपके पास हैं, उनको लैपिंग करके ज्वाइन ना करवाएं, उनको वेल्ड कर दें आप यहाँ पर। लैप लेंथ फॉर बार्स, ऐसी बार्स जिनके ऊपर लैपिंग करवानी है और बाद में वो बीम के अंदर यूज की जाएंगी, जिनके अंदर फ्लेक्सर आएगा। So lap length for bars in flexural tension, वो लेंथ जो है वो आपको प्रोवाइड करनी है कम से कम डेवलपमेंट लेंथ के बराबर या 30 टाइम्स डाया ऑफ बार के बराबर। अगर बार्स डायरेक्ट टेंशन में है, डायरेक्ट टेंशन में अगर बार है तो ट्वाइस ऑफ डेवलपमेंट लेंथ या फिर 30 टाइम्स डाया ऑफ बार के बराबर कम से कम लैप लेंथ प्रोवाइड करनी है। और splices in tension member shall be enclosed in spirals made of bar, 6 M M dia की बार जो है उनसे आप इसके अराउंड ऐसे आप स्प्लाइसिंग करेंगे, इसके अराउंड स्प्लाइसिंग जो करेंगे, ये जो बांधेंगे इनको 6 एम एम डाया बार आप कम से कम यूज करेंगे।
पिच जो है इन दोनों के बीच का, ये दो स्पाइरल्स के बीच का जो डिस्टेंस है 100 mm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ये आपको यहाँ पर कह रहा है। लैप लेंथ इन कंप्रेशन, जैसा इस केस में यहाँ पर अब कंप्रेशन आ रहा है और ये जो लैप वाली लेंथ है, ये लैप लेंथ इन कंप्रेशन कम से कम कितनी होनी चाहिए, एलडी या फिर 24 टाइम्स डाया के बराबर होनी चाहिए। When two bars of different dia are to be spliced, lap length shall be calculated on the basis of smaller bar. Smaller bar के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करेंगे। Straight length of the lap should not be less than 200 mm और 15 times the dia of bar. ये जो लैप करवा रहे हैं और लैप का ये जो स्ट्रेट लेंथ है ये कम से कम कितना होना चाहिए, 200 mm या फिर 15 टाइम्स डाया ऑफ बार होना चाहिए। वेल्डेड स्प्लाइसेस जो आपके पास अगर होती है, अगर आप वेल्ड किया है आपने, तो उनकी स्ट्रेंथ जो आप कंसीडर करते हैं वो आप कितनी कंसीडर करते हैं? The strength of welded splices is taken as 80% of design strength of bar for tension splices, 100% for compression. तो वेल्ड किया अगर आपने बार को, तो अगर वो टेंशन में है तो 80% स्ट्रेंथ मानेंगे उनकी, और अगर कंप्रेशन में है तो 100% मानेंगे। 100% of design strength may be opted for tension at any cross section of member, not more than 20% of the tensile reinforcement is being welded. आप वेल्डिंग के अंदर जनरली 80% स्ट्रेंथ मानते हैं अगर आप वेल्ड कर रहे हैं और बार टेंशन में है तो। लेकिन अगर एक जगह के ऊपर मान लीजिए 10 बार थी और उस दर 10 बार में से सिर्फ दो को ही वेल्ड किया, उससे ज्यादा को नहीं वेल्ड किया, तब आप उनकी स्ट्रेंथ भी आप 100% मान सकते हैं। ये कह रहा है कि 20% से ज्यादा वेल्डिंग वहां पर नहीं होनी चाहिए, 20% से ज्यादा बार्स की वेल्डिंग नहीं होनी चाहिए। मैकेनिकल कनेक्टर्स अगर आप यूज कर रहे हैं तो उनकी स्ट्रेंथ हम 100% ही मान लेते हैं। सो ये इनके बारे में प्रोविजन है। बार बेंडिंग स्केड्यूल की अगर हम बात करें तो आपको फाइव सिंबल जो है वो ये बताता है प्लेन बार्स है, हैश सिंबल बताता है कि डिफॉर्म्ड बार है। तो अगर हम कहीं पर लिखते हैं एट हैश ट्वेंटी, इसका मतलब कि आपके पास 8 नंबर ऑफ बार्स हैं जिनका डाया है ट्वेंटी एम एम और वो डिफॉर्म्ड बार्स हैं, तो 8 बार्स ऑफ ट्वेंटी एम एम dia जो कि डिफॉर्म्ड है। यहां पर अगर हैश एट एट द रेट वन फिफ्टी हम लिखते हैं तो मतलब एट एम एम की डिफॉर्म्ड बार्स हैं जिनकी वन फिफ्टी एम एम की स्पेसिंग के ऊपर वो रखी हुई हैं। Five six at the rate two fifty का मतलब सिक्स एम एम की प्लेन राउंड बार्स हैं जिन्हें टू फिफ्टी एम एम के सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग के ऊपर रखा गया है। सर्विसेबिलिटी लिमिट स्टेट की अगर हम बात करें, ऑलरेडी हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। फाइनल डिफ्लेक्शन जो है वो स्पान बाय 250 और after the erection of partition and application of finishes span by 350 या फिर 20 एम एम, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कैंटिलीवर सिंपली सपोर्टेड, इनके लिए कंट्रोल ऑफ डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया क्या है। रिइंफोर्समेंट की स्प्लाइसिंग के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हम, ये तो रिपीटेड पोर्शन है, ये भी रिपीटेड पोर्शन है। एंड Lap splice is done. Hanging bars के अगर बारे में अगर हम बात करें तो हैंगिंग बार्स जो है वो जनरली टेन एम एम से डाया की बार ज़्यादा हम यूज़ नहीं करते। हैंगिंग बार्स को हम प्रोवाइड क्यों करते हैं? ये हम प्रोवाइड करते हैं कंप्रेशन साइड में टू सपोर्ट स्टिरप्स। स्टिरप्स को सपोर्ट करने के लिए भी प्रोवाइड करते हैं और मेन रेनफोर्समेंट को सपोर्ट करने के लिए भी हम प्रोवाइड करते हैं। ओवरऑल स्केड्यूल आपको पता है, कल शाम को छः बजे से आरसीसी की Unacademy ऐप के ऊपर स्पेशल क्लास शुरू हो जाएगी। अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन अब लेते हैं तो वन ईयर से ऊपर के सब्सक्रिप्शन के ऊपर सिक्स मंथ्स आपको फ्री मिलेंगे Sandeep डबल वन यूज़ करने से, और साथ ही साथ में टेन परसेंट एडिशनल ऑफ भी मिलेगा आपको यहाँ पर। तो आप यूज़ कर सकते हैं Sandeep डबल वन कोड अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन पर पढ़ना चाहते हैं। Unacademy के फ्री फ्री मॉक टेस्ट देने के लिए जो B P S C A E के लिए और U P P S C A E के लिए है, उनके लिए भी आप एनरोल कर सकते हैं। छः तारीख को सिक्स्थ ऑफ मार्च को वो होने वाला है, तो आप नीचे जाके एनरोल बटन जो होगा वहाँ पर उस पर क्लिक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। Unacademy की स्पेशल क्लासेस के अंदर भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। सब्सक्रिप्शन पर पढ़ने के लिए गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना होता है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी होती है। और आज के इस सेशन में अपना बहुमूल्य कीमती समय जो है वो देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे ये लाइव स्ट्रीम खत्म हो जाए आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं और आपके इन सेशंस के बारे में क्या विचार हैं। पीडीएफ भी जल्दी अपलोड कर दी जाएगी। Thank you so much. मेरा नाम है Sandeep Jyani और इसी तरीके से अपना प्यार, अपना सपोर्ट जो है वो बनाए रखिए। इसी तरीके से एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट बनाए रखिए जिसमें कि मेहनत करने में हमें बिल्कुल भी शर्म या फिर बिल्कुल भी आलस ना हो। जो भी हम काम कर रहे हैं, चाहे पढ़ाई से संबंधित है या भविष्य में कोई भी और काम करेंगे हम, तो एक जो मेहनत करने की और स्मार्टली मेहनत करने की जो हैबिट है वो हमें अडॉप्ट करनी है। अपना टाइम क्या है, अपने लिए इंपॉर्टेंस क्या है, अपनी जो करियर जर्नी है वो कहाँ पे हमें लेके जानी है, हमारे टारगेट्स क्या है, हमें खुद डिसाइड करने चाहिए और उसी को हमारी डे टू डे जो हमारी हैबिट्स हैं, हमारी एक्टिविटीज़ जो हैं, उनके अंदर हमें इनकलकेट करना चाहिए ताकि हमारी ग्रोथ जो है वो हम खुद कंट्रोल कर पाएँ, खुद हम इंश्योर कर पाएँ हमारी सक्सेस को। ये सिर्फ किसी पर्टिकुलर एग्जाम से लिमिटेड ना हो, ये हमारी ओवरऑल लाइफ तक लिमिटेड हो कि हाँ हमें how do we want to live our, how how do we want to lead our life. So thank you so much. मेरा नाम है Sandeep Jyani और टेक केयर। अगर आपने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं। Thank you so much.